चुलिए वेरी वेरी गुड इवनिंग स्टार्ट करें आज फर्स क्लास एक तरीके से लास्ट क्लास में हमने देखा था क्या इंडेक्स है क्या नहीं है यह सारी चीजे जिसमें से हम फर्स चेप्टर पहले मैं वह चेप्टर कराना चाहता हूं आपको जो पहले थोड़ा सा आता है ठेक ना और एक्जाम में भी पूछा जाएक लगब लगब करें पहले पाइनल एकटरं पहले या फरह डप्रीशेशन अ कि अबना हो फइनल अकवंट तो पहले करा हुआ है है ना डप्रीशेशन भी करा हूआ है तो कि पहले फाइनल अकाउंट कर लेते हैं क्योंकि वह करा हुआ है जल्दी करना है खतम उसको और यह फिफ्टीन मार्क्स का पूछा जाएगा तो अब देखो बीकॉम के अंदर आपको पता होना चाहिए कि एक कुश्चन बीस नंबर का आएगा आपका बीस से अठारा नंबर का वेटिज रहता है और सर यह रहेगा हमारा कितने नंबर का मैक्समुम मार्क्स 20 का और फाइनल अकाउंट मैं बात करूं तो इंक्लूडिंग GSTS में ठीक है मैं इसको थोड़ा सा स्पीड में लेके चलूँगा क्यूंकि आपके पास सर्फ और सर्फ तीन महिने है और चैप्टर मैंने लास्ट क्लास में बताया था 12-13 चैप्टर के असपास जो भी 8-10 चैप्टर बन रहे थे वह चैप्टर है और आपका सेमेस्टर 1 बहुत बड़ा रोल प्ले करेगा आगे सेमेस्टर 2 के लिए सेमेस्टर 2, 3, 4 अगर आपके सेमेस्टर 1 में अच्छे मा लाइफ में आप 12 पता है क्यों पढ़ाई करते हो आप सबसे पहले पढ़ते हो फर्स से लेके 10 तक है न हमें उस टाइम पर कोई यह नहीं बताता क्यूंकि बताना भी नहीं चाहिए था फिर बच्चा पढ़ेगा कैसे 10 तक आप सर्फ बेसिक नॉलेज लेते हो मतलब कोई हर बच्चा आपके जैसा है कोई special नहीं है आपके साथ में friend भी वही पढ़ रहा है और कोई भी वही पढ़ रहा है सभी एक जैसा पढ़ रहे है लेकिन जैसे ही आप क्या करते हो 11 में आते हो तो आप special skill के तरब बढ़ जाते हो commerce, arts, science है न और commerce, arts, science के अंदर जो आपको आगे further करना है आपने 11 भी बार भी पढ़ा और इसके अंदर majorly focus होता है हमारा कुछ new सीखना और प्लस दूसरे हमारे marks focus होते हैं इसको भी करके हमें कोई फाइदा मिलता नहीं है बसे आपने देख लिया 12th pass कर लिया तो ऐसे कोई आपको नौकरी बगर मिलेगे ने इसके बाद भी अब आप कर रहे हो क्या graduation अब graduation जो करोगे ना इसका एक ही परपस होगा जो जिसके लिए आप इस दिन से पढ़ रहे हो ठीक है ना तो बहुत सारे बच्चों को मैं यह कहना चाहूंगा कि उनका एक mentality बना होता है के sir b.com तो हो जाएगा या honors हो या प्रोग्राम है हो जाएगा इसके साथ के साथ क्या लेके चले अगर कोई बच्चा मुझसे कहता है sir 11 बार भी तो मैं करी लूँगा ऐसा ही मुझे करना CA है यह बताओ कि CA की पढ़ाई कैसे करें अगर आपके ग्यारवी बार भी के अकाउंट्स नहीं आते तो क्या आप CA की तयारी कर सकते हो कभी नहीं होगी आपकी तयारी ठीक है ना तो उसी तरीके से अगर आपने यकीन मानना मैं आपके डियू का स्लेवस को मैं बोलूं अगर आपने बीकॉम पढ़ करके एक होता है देखो कई वार बीकॉम के अंदर ये भी ट्रेंट रहता है अभी दीरे दीरे जब जाओगे तो सारा खेल टैनियर बगएर को होता है तो आपके अगर कुछ कोशन सेलेक्टिड होते हैं कि हर बार पूछे जाते हैं और आपको पता होता है इस चार- को याद करके चले जाते हैं सो देट हमारा एक्जाम के आओ जाए अच्छा चले जाए बस वह सबसे बड़ा biggest mistake होता है क्योंकि हमने क्या करा वह चीजे नहीं पढ़ी जो चीजे हमें पढ़नी चाहिए अगर आपने बीकॉम को बहुत इमानदारी से पढ़ा तो आपके आन सब्कत नहीं आगी और किसी में कोचिंग लेने की जुरत नहीं है कि बच्चे मैं देखता हूं जो बच्चे करते हैं स्वेशली कि दो दो लाग रुपे ट्विशन फीस लगती है उनकी टेड़ेट लाख एक लाख रुपे ट्विशन फीस जाती है और बीकॉम अगर आपन सब्सक्राइब करते हैं तो मैं यह कहूंगा कि आपको स्टार्टिंग से ना एकदम बढ़िया से पढ़के चलना है इसके अंदर ताकि आपको आगे चलके दिक्कत नहों और जितने भी कोर्सिस लिखें इन सभी कोर्सिस में अगर आपके 50% बनते हैं तो तो आप आगे यह MBA, MCOM, CA, CS या बैंक के अंदर जाने क्या कर सकते हो अगर 50% नहीं बना तो नहीं जा पाओगे क्योंकि उनका पहला ही कंडिशन होता है candidate must be graduate at least 50% अब मान लो आप graduate तो हो गए अगर सेम मान लो आप 12 पास कर लेते हैं और आप 34% से करते हैं और कोई college आपको admission ही नहीं देता 34% हर कोई बोलता भी है हम admission उसी को देंगे जिसके 40% हो तो क्या आपके 12th पास करने का कोई फाइदा होगा जवाब है सर कोई फाइदा नहीं है 12th पास करने का तो है ना चुकि आपका 12th के बाद की पढ़ाई रुख जाएगा in case आप वहाँ पर रुखते हो तो अब दुबारा final account का पहले भी जो करा है विद GST करेंगे इसके अंदर जो GST के साथ है हमारा ठीक है ना तो चलिए final account start करते हैं सबसे पहले final account जो है ना क्यों कराया जाता है ताकि आप business की दो चीजे पता कर पाओ एक आपका profit and loss और दूसरा balance sheet दो चीजों के लिए करते हैं basically एक profit and loss और एक balance sheet अब profit and loss भी दो पार्ट में बढ़ जाते हैं हमारे एक होता है हमारा gross profit एक होता है हमारा net profit जीक है एक होता है gross profit एक होता है net profit balance sheet के जानने के लिए आपको दो चीजों की knowledge होनी बहुत जरूरी है एक है हमारा asset और एक है हमारा liability अभी जो फिलहाल हमारे इस term, यानि इस semester में balance sheet है वही जो पुरानी balance sheet जो सीखते आए हो आप T-shape वाली वही है, ऐसा कोई special balance sheet नहीं है आपने 12th में एक balance sheet याद करी थी heading wise वो वाला नहीं है, simple balance sheet वो second semester में आएगा, वो वाला balance sheet ठीक है, तो एक gross profit एक net profit सर, सबसे पहले आपको निकालना होता है gross profit number one और फिर आपको निकालना होता है net profit number two और फिर finally balance sheet बनता है ठीक है, सर, gross profit को निकालने के लिए आपको knowledge होना चाहिए direct expense and indirect expense और सर, net profit निकालने के लिए, सरी, मैंने यहाँ गरत लेकिए, direct income direct income के अंदर मातर एक ही चीज़ आता है, expense बहुत सार है, वो देखेंगे, direct income के अंदर सिर्फ आएगा sales और इसके लिए चाहिए क्या, indirect इसके बीच में डिफरेंस जाना बहुत ज़रूरी है, direct, indirect ठीक है ना, तो सब direct और indirect को एक example से समझ लेते हैं मान लो आप कोई भी एक business start कर लेते हैं अब आपके बिजनस दो तरीके के होते हैं मैं एक simple से example से समझाता हूँ दो तरीकी के business हो सकते हैं आपके और जो बड़ा बिजनस मैं होते हैं उसके दो ही दुकान होते हैं सर दो दुकान कौन-कौन से हैं एक होता है हमारा factory और एक होता है हमारा office कहलो showroom कहलो अब factory में क्या होता है हमारा समान बताओ बनेगा और जो बनाके हम क्या करेंगे office में showroom में बेचेंगे यह कहानी होती है तो जो यह कहानी है कि हमारा ये दोनों भी कहीं न कहीं आपस में connected होता है है कि ने क्योंकि जो भी समान factory में बनाते हैं वो हम कहां भेज देते हैं office में फिर बेखता है factory में क्या-क्या काम हो सकता है एक बार उसको भी जान लेते हैं factory के अंदर समान जो खरीदा जाता है वो खरीदा जा सकता है कहां कहां से अलग-अलग जग ऐसे अगर मैं factory की बात करूँ तो यहां समान खरीदा जा सकता है या तो in India से ठीक है इंडिया से समान खरीदोगे या फिर दूसरा option आपके पास होता है out side जैसे कि अब तो वैसे government ने काफी जादा जोड दिया है काफी जादा बोला है के भाई made in India करो लेकिन उससे पहले आपको पता था और in fact अभी भी सारा product चाइना से आता था और फिर हम क्या करते थे यहां पर बस उसको assemble करते थे, assemble का मतलब क्या होता है जोड के और बेच देना यही काम करते थे जब सारा product हमारा चाइना से आ रहा था तो उस situation में न हमें एक खर्चा बीर करना होता है जिसको बोलते हैं import duty सर यह kind of क्या है text है जब हम समान खरीदते हैं कहां से खरीदते हैं तो एक परकार का हमें text देना होता है जिसको क्या बोलते हैं import duty अगर आप इंडिया के अंदर ही वो समान बनाते हैं तो एक परकार का text देना होता है जिसको बोला जाता है excise duty ठीक है कई बार word आएगा यह अगर बाहर से समान लोगे तो आपको देना पड़ेगा import duty और जो इंडिया के अंदर ही समान आप बनाते हो तो वहाँ पर भी एक text आपके उपर लगा देती है government that is excise duty लेकिन import duty जो होता है वो बहुत heavy होता है मान लेते हैं अगर 100 रुपे का समान है तो ऐसा भी possible है कि 100 रुपे का text हो possibility है लेकिन जो आपका excise duty होते न वो एक percentage है 10% इस percentage का हमारे exam में कोई role नहीं है बस एक general knowledge के लिए बता रहा हूं ठीक है तो आपको समान लाना है जब कभी भी समान लाओगे तो आप समान जब लेके आओगे तो आप by road या by ship बाइ air लेके आओगे तो जब कभी भी आप समान लाते हो ना तो यहाँ पे हमें किराय देना होता समान का जैसे ये है ठीक है तो जो transportation है इसको हमें देना पढ़ता है किराया किराय को हम बोलते है carriage या इसी किराय को बोलते है फ्रेट ठीक है ना इसी को हम cartridge भी बोल देते हैं इसी को क्या बोल देते हैं cartridge और समान को लाने के लिए आपको ये पैसा देना पड़ेगा किसी से भी मंगवाओ आपको तो पैसा देना ही पड़ेगा उस transport agency को और यहां पे ना आपके factory के अंदर जो worker काम करते हैं जर्नली इस factory के अंदर ज्यादा से ज्यादा लोग ना पता है किस टाइप के होते हैं मजदूर टाइप के मतलब के वो computer वगरे पर ज्यादा काम नहीं होता उनका उनका समान को उठाना इधर रखना मसीन चलाना इस टाइप का काम होते हैं मजदूर जैसे बोलते हैं तो जो इनको तनख़वा दी जाती है ना इस मजदूर को उसको हम बोलते हैं विज़स और फेक्टरी के अंदर जॉनली इलेक्टरी मित्रीख च्षोटे वह HOW इस होता है वह एक पावर होता है हमारे घर में तो छोटी मीटर लगा हुआ है इस कि छल जाएगा अगर अपने घर और बहुत सारी चीज आपने कई बार देखा होगा ज्यादा चीज अगर चला दो ना अपने घर में आप जैसे आपने गीजर भी चला दिया और तीन-चार एसी भी कनेक्ट कर दिया तो उस केस में मीटर में आग भी लग सकता है उतना पावर ही कैपिसिटी नहीं है उसके ले उस एलेक्ट्रिसिटी को हम नाम देते हैं कैंप आवर कई जगह पर तो यह बिजली से चलता है कई जगह पर ना वहां पर डीसल वगभारह भी यूज होता है जर्टरर से चलाने के लिए आप तो जब आ गया ना सोलर वगएर आ गया लेकिन पहले के टाइम पर क्या था कोल का यूज होता था चलाने के लिए यहाँ पर इसके बाद आप जो भी यहाँ पर समान बनाते हो उसके उपर एक खर्चा होता है समान बनाने को जिसको हम पता क्या बोल देते हैं मैनिफेक्चरिंग एक्समेंस मतलब माल को बनाने का एक तरीके से घर्चा हो गया manufacturing expense होगी यह power हो गया same हमारा सारा काम यहां पे हो जाएगा अब factory कई बार जादा से जादा factory जो होता है किराये पे नहीं लेते है क्योंकि factory कहा बनाओगे शहर के बीचों पीच नहीं बना सकते बनाओ कि कहीं बहुत दूर में और वहां की जमीन जैसे खेत वगेरे में दूर बना लिया आउट साइड में तो वहां की जमीन जनरली सस्ती होती है comparatively to आपका residential area में तो फैक्टरी रेंट पे नहीं होता अपना ही होता है अगर रेंट पे हुआ तो इसका जो रेंट होगा वो होगा फैक्टरी रेंट ठीक है ना अधरवाइस रेंट पे होता नहीं है हाँ गोडाउन वगेरा हम रेंट पे ले लेते हैं क्योंकि गोडाउन फिक्स नहीं है कि हमें हमेशा चाहिए जब समान जादा हो जाता है तो गोडाउन के वशक्ता होती है और समान जब कम मातरा में बना होता है तो गोडा को रखने के लिए हम क्या करते हैं गोडाउं और उसका भी रिंट हो सकता है ठीक है न मुझेट इसको पावर और एक-डो नाम से और भी जानते हैं जो जो को भी मैं लिख देता हूं पावर के बाद हीटिंग और लाइटिंग वोल देते हैं कई बार हीटिंग एंड लाइटिंग लाइटिंग टीक है तो यह सारी कहानी कहान कि है सर यह फेक्टरी के अंदर की कहानी है अब जैसे ही आपका माल बन के तयार होता है आप क्या करते हो उस सिद्टुइशन में अपने माल को भेज देते हो कहां भेज देते हो सर ऑफिस में अब जब ऑफिस में भेजते हो तब भी आपका ये जो है ना इसका खर्चा आएगा इसका किराया आएगा इसको भी कैरिज बोलेंगे लेकिन फरक यह है कि यह समान को लाने का है तो लाने के टाइम पे आपका क्या हो रहा है इन तो इसलिए कई बार इसके वर्ड के आगे इन वर्ड लगा दिया जाता है ठीक है ना? कैरिज इन वर्ड, कार्टिज इन वर्ड लगा दिया जाता है अब यहाँ से समान भेज रहे हो that is out तो कई बार समान के आगे ना जैसे carriage है तो मैं इसको बोल सकता हूँ carriage out और generally office के अंदर भी worker काम करेंगे तो यहाँ office के अंदर ना worker generally मजदूरी वाला काम नहीं करते इनको दिया जाता है salary इनको दिया जाता है salary जो office में काम करते हैं उनको क्या देते हम salary क्योंकि वो एक अच्छे level पे काम कर रहे होते हैं अब लेकिन office में भी कुछ होते हैं जो worker का काम करते हैं समान उठाना रखना उसको भी दिया जाएगा wages लेकिन फरक होगा यह office का होगा और फेक्टरी का होगा होगा always office current होगा ठीक है न ऐसा ही office में मैं बात करूँ तो यहां पर जो light जलेगी न वो light बहुत है भी नहीं होगा तो यह simple होगा आपका बिजली का बिल यानि electricity बिल electricity बिल यह simply आपका होगा electricity बिल ठीक है और भी office में बहुत सारे खर्चे होते हैं आपके जैसे कोई करना है office से होगा या फिर कोई भी stationery का खर्चा है office से होगा ठीक है अब यहां पर आपके दो जगए के खर्चे आपके divided हैं कुछ खर्चे तो आपके ऐसे हैं जो कि जैसे कि मान लो अगर मैं बात करो तो कुछ खर्चे आपको ऐसे दिख रहे होंगे जो कि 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 क्या बोलेंगे यह आपको ध्यान रखना थेक ना जो खर्चे आपके कहा के फैक्टरी के उसको कौन और जो ऑफिस के उसको क्या बोलेंगे तो सर्फ यह जितने तंबीं खरचें वो सारे का सारे डाइरेकट मैं बोल सकता हूं यहां पूर भाइंगे फैक्ट्री के खरचे है यानि आपको अगर ट्रेडिंग अकाउंन्स सीखना बनाना तो आपको डाया एकिस्पेंस और इंडारीक्ट नॉलिज होनी जरूरी है और अगर हम बात करते हैं इन डायरेक्ट एक्सपेंस तो यह कौन से खर्चे होते हैं हमेशा कि और इन डायरेक्ट इंकम में सर्फ एक मात्र चीज और कुछ भी नहीं है और ऑफिस के अंदर क्या है सारी चीजे जितने भी कवाई की खर्चे होतें इनकम बहुत सारे हो सकते हैं यहां पर जैसे की हो सकता है रेंट रेसीव को मैं को यह कमीशन रेसीव है और बी चीजे आएँ जैसे जैसे आएंगी याट एक ना इसके लिए हमें एक account बनाना पड़ेगा उस account से निकालेंगे that is called trading account यानि आपको gross profit निकालने के लिए आपको एक account बनाना पड़ेगा और उस account का नाम क्या है trading और trading account बनाओगे gross profit और उसके लिए क्या चाहिए आपको direct और नेट प्रॉफिट को निकालने के लिए एक आपको अकाउंट बनाना पड़ेगा यहां से हमें बस एक छोटी से पॉइंट पता चला के डायरेक्ट एक्स्पेंस क्या है इसको हम आगे दीरे जिए पढ़ेंगे अब आते हैं सर फॉर्मेट की बात करते हैं ट्रेडिंग और प्रॉफिट जो देख रहे थे ना तो वो ट्रेडिंग और प्रॉफिट अल्दो आपको थोड़ा बहुत तो पहले से बहुत कुछ पता है इसके बारे में फिर भी एक वार मैं फॉर्मेट बना लूँ कि जिसने नहीं पढ़ा हो पहले क्योंकि यह सेकेंड ट्रम का चेप्टर होता है हमारा इलेवन्थ क्लास में कि दोनों अकाउंट आमने सामने पीच पर ही बना नहींते हैं सबसे पहला अकाउंट है इस इसको बोलेंगे हम कि दोनों अकाउंट इखटे बनने हैं इसको हम नाम देंगे सीधा ट्रेडिंग एंड प्रॉफिट इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख सकते हैं प्रॉफिट एंड लॉज को पी एंड ल और यहां लिखेंगे पूर दा इयर एंडिंग जो भी साल का एंड का डेट है वह आ जाएगा ठीक है ट्रेडिंग अकाउंट के लिए आपको मैक्स टू मैक्स दस लाइने छोड़ना है जैसे कि मैं अपने एक्जाम मैं यहां पर मान लेता हूं मेरे लाइन इसमें कंप्लीट हो जाएगा जादस जादस दस इससे उपर नहीं छोड़ना ट्रेडिंग के लिए बस और उसके नीचे का हिस्सा जो यह देख रहे हो यह सारा किसमें काउंट होगा प्रॉफिट एंड लॉस में यहां पर पर्टिकुलर यहां अमाउंट और यह हो गया हमारा बैलेंश शीट नीचे लिखेंगे एज एड और डेट आजएगा ठीक है इस साइड में आएगा लाइबिलिटी इस साइड में एससेट्स अमाउट ठीक है अब हम ट्रेडिग अकाउंट या प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट की हम बात करें लैज सिंपल-सिंपल कुछ-कुछ खरचे हां पे लिख देता हूं था सबसे पहले आपने लिखना यहां पर ओपनिंग इस्टॉक ओपनिंग इस्टॉक यह बाहर आ जाएगा फिर दूसरे नंबर पर आपका आएगा परचेज और परचेज हमेशा अंदर के साइड लिखना है इसमें से हम माइनस कर देते हैं क्या माइनस कर देते हैं परचेज रिटन और परचेज रिटन का एक और नाम होता है रिटन आउट वर्ट फिर ऐसे लिखना है ठीक है इसके बाद यहाँ पर और भी खर्चेज आ सकते हैं जैसे आ सकता एक्साइज ड्यूटी जैसे अभी हमने देखा था पावर और जैसे बोला कैरेज ठीक है और क्या सकता है सर और भी यहाँ पर खर्चेज वेजिस एम्प्लोयर की जो सेलरी विख रहतेंगे वेजिस यह खर्चा हमने यहाँ लिख दिया इंकम में तो सर्फ मातर एक चीज़े रहेंगी बाई सेल्स और इसको भी अंदर ही लिखेंगे और अगर कोई रिटन हुआ तो यहाँ से माइनस कर देंगे सेल्स रिटन ठीक है अब इनका टूटल करेंगे हम एक पॉइंट और इधर आता है इसके उपर अभी मैं थोड़ा सा कुशन मार्क लगा देता हूं इधर एक और पॉइंट आता है क्लोजिंग स्टॉख कब आता है नहीं आता उसकी बात में बात करेंगे जब हम आ अज़्जसमेंट करेंगे ठीक है ना इसको ऐसे रहने देते हैं अब इधर से या तो यहां पॉफिट निकलेगा या तो इधर निकलेगा अगर इधर निकलेगा तो क्या एक ग्रॉस खर्चे कम कर देंगा और यह ना लाइन आमने सामने होना अच्छी है ध्यान रखिएगा यह उपर नीचे ना हो यह यह बैलेंसिंग फिकर आएगा अगर इस साइड बैलेंस निकला तो बाई साइड में तो क्या आएगा ग्रॉस लॉस आएगा सिंपल से कहानी अगर यहां ताप आप एक्जाम में सही कर लेते हो तो आपको पांच नंबर मिख जाएंगे यह बीस नंबर का कोशन आएगा एक ही आपका पांच कोशन पूरे पेपर में आने इस से उपर कोशन आएगा नहीं तो बीस नंबर का एक ही सवाल आएगा और सिंपल सीधा सवाल आएगा ठीक है अब जो यह ग्रॉस प्रॉफिट आपने निकाला है ना तो इस ग्रॉस प् ठीक है यहां पर यूज हो गया है यह जो ग्रॉस प्रॉफिट है इधर यूज हो गया अब इस साइड में सारे खर्चे लिख देंगे जैसे क्या क्या खर्चे हो सकते हैं जैसे सेलरी रेंट मकान का ओफिस का रेंट कमीशन डिसकाउंट प्रेड एक्स्पेंस और क्या हो सकता है और हो सकता है हमारा एलेक्ट्रिसिटी बिल इद्व Fr. बेंट्टिस्टन के लिए चनलए पैस्पीर एंट्रिस्ट्ट्ट्र अप्स्पेंस चनल एपन्स एंट्रस्ट्ट्ट्रिस्ट्ट्ट् इंट्रस्ट डेप्रीशिशन इंट्रस्ट के अंदर तो सारे खर्ची यहां लिखे देंगे इंकम बहुत गिने चुने होते हैं जैसे कि आपका डिस्काउंट रेसीव जैसे कि रेंट रेसीव जैसे कि कमीशन रेसीव और जैसे कि और भी एक्सेक्टरा इंकम हो सकता है यहां पर जो भी आंसर निकलेगा इसको यहां लखेंगे तू नेट प्रॉफित और जो यह नेट प्रॉफित निकलेगा हमारा यह ओल्वेज कहां चला जाएगा हमारा बैलिन हीट में चला जाता है ठीक है और इधर कुछ बैलेंस निकला तो उसके आगे लिखेंगे बाइन नेट लॉस अब इस लाइबलिटी साइड में सबसे पहले आपने लिखना है क्यापिटल और जो भी आपका नेट प्रॉफिट हुआ है उसके अंदर एड कर दोगे अगर नेट लॉस हुआ है तो इसी में माइनस करते ना और अगर कोई ड्रॉइंग भी यह तो वह भी माइनस हो जाएगा और इनका टोटल इदर आ जाएगा ठीक है और बचे वे जितने भी लाइबलिटी है वो सारा लाइबलिटी इदर आ जाएगा जैसे की बैंक लून आउटस्रेंडिंग एक्सपेंस बैंक ओवरड्राफ्ट इसके बाद बिल्स पेवल क्रेडिटर यह सारा इदर आ जाएगा और भी चीज़ें आ सकती एडवांस इंकम इस साइड में एसिट्स आजएगा क्या क्या आजएगा बिल्डिंग फरनीचर स्टॉक मसीनरी टेटर गुडविल हलाकि मैं गुडविल लिख रहा हूँ आता नहीं है अपर गुडविल हटा दो इसे कुछ कंडीशन है हम सीखेंगे उसमें पता चलेगा डेटर के बाद बिल्स रिसीवेबल कैश का बैलेंस बैंक का बैलेंस कि प्रीपेड Is कि इसको करने के बाद हमारा यह दोनों साइट जब हम कोश्चन करेंगे ना सिंपल सा तो देखेंगे इसको करने के बाद यह दोनों साइट मैच हो जाता है तब हम मानते के हमारा question क्या हो गया done हो ठीक है ना तो अभी तक हमने क्या क्या देखा सबसे पहले तो भी हमें एक profit and loss और balance sheet वही बनाना है जो कि 11 ग्लास में था इसमें कोई ज्यादा major changes ही नहीं अब इसके अंदर gross profit और net profit दो अलग-अलग account है लेकिन हम इसको एक एक अकाउंट पर merge करके चलेंगे ठीक है और इधर क्या बना लेंगे हम balance अब इससे related हम question देखेंगे तो एक बार फटा-फट से आप पहले एक बार note कर लो यहां से note करो फिर उसके बाद हम question के उपर चार्चा करेंगे advertisement expense बिल्कुल सही final account मैंने YouTube पे डाला हुआ है लेकिन फिर वही कहानी है के वो पुरानी वीडियो है और पिछली बार questions में कुछ नए adjustment आ गए थे तो वो सारे adjustment अब हम करके चलेंगे बुक जो लगेगी आपकी जे आर मोंगा बुक ले सकते हो टेलिग्राम पर क्या send करना है जो बच्चे live class में मैं भी offline में तो नोटिंग करने का टाइम दे रहा हूं जितने बच्चे भी live class में है ना उनको यह आपको कल वीडियो के format में भी और PDF के format में भी मिल जाएगा आपको यह सारी चीज़े जैर मोंगा का image पिछले बार white book था मैं कल चेक करके एक दो दिन में जैसे ही मैं यह publisher से पहले एक बार पूछ लेंगे कि भाई नई लेगा नहीं तो फिर confused हो देंगे बच्चे फुरानी बुक लेने का कोई फायदा नहीं नई बुक में बहुत अफडेशन आई है तो लेटेस बुक लेजिएगा चलो देखते हैं question एकना हम question try करते है और यह question सरफ format को समझने का है और question कैसे कैसे करना है वो भी देखेंगे मैंने side में छोटा question है visual कम होगा आपको हमेशा register का जो format open करना है जैसे like यह register है ठीक है आपको एक page इधर पूरा का पूरा यूज करना है profit and loss और यह पूरा का पूर page करना है आपको balance sheet के लिए हमेशा यह format follow करके चलना ताकि आपको पेज बार बार ना पलटना पड़े ठीक है और बनाने का तरीका दोनों एक साथ कभी ऐसा मत करना कि पहले trading बनाएंगे फिर P&L बनाएंगे फिर balance sheet जैसे मैं कर रहा हूं बिल्कुल same as it is करना आपका answer तभी जल्दी से जल्दी मैच होगा ठीक है तो सबसे पहले एक एक point से start करते जाते हैं और हम इसको लिखते जाते हैं पहला point है हमारा capital account और capital account है हमारे पास एक लाख 1500 आपके book का ही question number 2 है यह तो एक लाख 1500 तो सबसे पहले capital है तो capital कहा जाएगा इस side एक लाख 1500 कैपिटल हमेशा ना अंदर के side रखना इसका क्या logic है क्योंकि इसके अंदर profit या loss add less होगा ही होगा ठीक है तो आपने रखा एक लाख 1500 दूसरा क्या है आपका cash in hand तो assets होता है तो आप लिख दो cash in hand अभी without adjustment कर रहे हैं cash लिख देता हूँ जगह नहीं है तो सिर्फ cash 6470 ठीक है इसके बाद है cash at bank 17 190 तो bank लिख देता हूँ मैं यहाँ पे और simple सी बात है 17 190 अब आप notice करो मुझे यह नहीं मतलब कि कौन सा account बन रहा है मैं data सीधा ही सीधा उठा हूँआ फिर आपका आगया opening stock 40,000 रुपै तो opening stock सब से top पे लिखना है to short form में लिख देता हूँ थोड़ा stock इस पर कोई adjustment नहीं होता generally कभी-कभी होगा हम आगे देखेंगे 40,000 यह question सिर्फ format कैसे fill करना यह सिखाएगा आपको furniture account assets है that is यहाँ जाएगा furniture 6,000 assets में 6,600 अब इसके बाद क्या है sundry debtor अब debtor के अंदर ना काफे सारे नाम लिखे में जैसे आपका यह नाम है अलग-अलग तो यह तीनों ही debtor है ठेक है इसके बाद bills payable start हो गया तो sundry debtor की बात करें तो आपको जो दे रखा है न यह कि यह total debtor के आगे क्या है 18,500 ठीक है यहाँ पर एक amount शायद missing है कि 100 रुपे नहीं है आप छोड़िए debtor का नाम एक debtor ना आपका missing है amount यहाँ पर तो कोई दिक्कत नहीं हो टाइपिंग है रहा होगा बट इतना पटा है 18,500 रुपे का नहीं दोनों तो नहीं हो सकता एक मिनट एक मिनट यह पता ही क्या है इसका amount यह है यह समझो थोड़ा dark color ले देटें यह debtor यह है थोड़ा ऊपर नीचे हो गया है यह debtor यह है और यह debtor यह है ठीक है तो आपका debtor है तो आपको ऐसा नहीं है कि अलग अलग लिखने आप इन सभी को जोड करके भी डेटर लिख सकते हो आपको नाम दिखाने की जूरत नहीं है इन सभी को उधार माल बेचा गया था क्योंकि ये heading है और इसके नीचे ये नाम है तो ये तीन डेटर थे तो अठारा हजार पानसो चार हजार और चौंतिस सो पच्चिस हजार नौसो तो ये पच्चिस हजार नौसो लिख लिए ठीक है अब देखते है बिल्स पेबल अकाउंट ये है तेरह हजार ये अमाउंट थोड़ा शिप्ट हो गया ये तेरह हजार है तो बिल्स पेबल हैं तो मैं यहां पर लिख लेता हूं एड़िटीजमेंट कितने रुपए हैं तेरा हजार कि इसके बाद एड़िटीजमेंट के बाद पांसो इसके बाद आगे देखा जाये तो एड़िट एडल मैंने अड़िए रुपैं है सो ठीक है ट्रेड एक्स एक्स्पेंस के बाद आप देखोगे ट्रेडẫn के बाद आपका आजाता है सालडी एंड वेजिस अठाउट अम उद्द की बात है कि बाद सलड वेजिस अर कहीन वेजिस से अरक पहले वड होता है उससे कनेक्ट करते अगर wages और salary होता है तो wages factory का part है तो ट्रेडिंग में चला जाता salary and wages है तो salary को देखेंगे पहले priority तो office का है तो यहां जाएगा salary and wages amount क्या है 2000 चलिए अब इसके बाद office store account store assets होता है spare parts वगरा होते हैं तो मैं यहां पर लिख लेता हूं store कितने रुपए हैं मैं अंदर लिख लेता हूं एक इस पर adjustment है नीचे मैंने देखा हुआ है तो अंदर लिख ले store क्या होता है basically जो go down में जैसे की होता है कुछ समान वगरा रखा होता है तो उसे store के अंदर count कर लेते हैं आगे कहता है traveling charge पचास रुपए है तो expense है that is traveling charge पचास रुपए इसके बाद क्या आद कहता है आपको telephone charge 2500 रुपए तो ये भी खर्चा इधर आएगा इसके बाद क्या है rent भी खर्चा है अब देखो कई बार ना ऐसा नहीं बताता क्योंकि rent दे भी सकते हैं ले भी सकते हैं तो अगर rent बोला जाना है तो हमेशा मानना है आपको कि हमने दिया होगा लिया नहीं होगा ये पंद्रा सु है rent और देड़ सु है stationary है ना ये पंद्रा सु है ना और इसके बाद है stationary कितने का 150 आगे चलते हैं क्या है stationary के बाद discount allowed कितने 170 रुपए तो यहां पर आजागा च्छोड के लिखना नीचे क्योंकि यहां पर जीपी आएगा by discount receive कितने रुपए 320 है ना 320 आगे देखा जाए discount के बाद बेड़ेट्स बेड़ेट्स आपका होता है खर्चा तो इधर आ जाएगा नहीं नहीं expense होता है अभी adjustment करेंगे तो पता चलेगा कहां कहां जाएगा यह ठीक है न अभी तो simple सी बात है 3000 यह यहीं पर रहेगा और कहीं नहीं जाना कोई adjustment नहीं है अभी इस पे और नहीं अभी अभी अब trade creditor के बारे में बताता है भी है तीन creditor एक दो और तीन तीनों नाम है टॉनी भी नाम है रैतम भी नाम है modern भी नाम है जो भी है इन सभी को जोड़ लेते हैं 16,000 28,000 और 4,000 और एक और है sales account यह तो sales है ना एक यह भी है delight chef and company तो कई बार आपको जब नाम दिखेगा ना यहां पर जैसे कि यहां नाम दिख रहा है मानलो यह trade greater word नहीं देता हटा देता हाइड कर देता आपको Tony limited दे रहा है तो अब क्या मानलो के भाई Tony limited क्या है क्योंकि किसी का नाम तो यह justify नहीं क और debit में नाम आ रहा हो तो वो क्या होगा हमेशा assets यानी debtor होगा समझ में आई बात आपको तो यह नहीं भी देता तो मेरे पास जो है मैं जोड लेता हूँ 16,000 और 28,000 के बाद और क्या दे रखा है मारे 1600 38,900 तो कुछ और ही है ना 1600 तो 45,600 तो यहां creditor मैंने लिख दिया 45,600 जानकारी के लिए मैं यहां पर लिख देता हूँ क्या क्या है 16,000 प्लस 16,000 के बाद प्लस कितने हो गए 28,000 प्लस 4000 और प्लस था हमारा ठीक है यह इसका टूटल लिख दिया यह 45,600 है अब आगे आज़ते हैं परचेज दे रखा 91,940 तो सबसे टॉप पे यहां लिखेंगे परचेज और अंदर लिखना है 91,940 91,940 ठीक है इसके बाद अगर देखा जाया आगे परचेज के बाद सेल्स नहीं लिया ना बीच में रहे गया ना सेल्स हमारा साय आज यह रहा सेल्स अकाउंट रहे गया 38,900 सायद यह मुझे लग रहा है अमाउंट कम तो नहीं है पाई सेल्स 49,600 38,600 एक मिट इसका लिख लेते हैं सेल्स क्या है हमारा 38,900 मुझे लगता है यह कम अमाउंट है एरर हो सकता है अब है 16,800 4,000 अच्छा 49,600 49 अब और एक चीज़ और ध्यान दखना आपको कैल्कुलेटर अलाउट है एक्जाम में अब पहले जैसे नहीं होता था 12 तक अब आपको एक्जाम में अलाउट और सिंपल कैल्कुलेटर दो तीन तरीके कहाते हैं जो यह कैल्कुलेटर है ना नॉर्मल मार्केट में लोकल लोग लेते हो तो 100 रुपय का मिल जाता है और आप कंपनी का लेतो जैसे आप ओर्पेट वगज़रा का लेते हो जो कि चलेगा आपका तीन साल चल जाएगा तो वह आपको ढ़ाई 2000 तो इधर लिख लेते हैं 2000 और ऊपर वाली को अमांट को सिफ्ट अंदर कर देते हैं 389 अंदर लिख देते हैं ठीक है थोड़ा दिखनी रहोगा 389 लिख है इसके बाद और दिखते हैं क्या है इसके बाद पर्चेज रिटन दे रहा है आपको 32 रुपए तो माइनस कर दो यहाँ पर परचेज रिटन 3200 लाइं डाल दिया इसके बाद क्या दे रखा है पोस्डेटिट चेक सर्पोस्डेटिट चेक क्या होता है यह समझ लेते हैं ठीक है ना पोस्डेटिट चेक क्या होता है ध्यान से देखो जैसे माल लो यह हमारे पास यह माल लेते हैं एक दुकांदार है और उस दुकांदार का नाम मिस्टर राम है ठीक है और इसने समान बेच दिया सपोस्ड मोहन को समान किसको बेच दिया मोहन को बेचा मोहन को कितने का समान बेचा सपोस्ड करो 5000 का समान बेचा अब मोहन से इसने पूछा कि भाईया जो मुझे पेमिंट कप तक दोगे क्योंकि जब कभी भी कोई समान उधार बेचेगा ना तो आलवेज क्या कंसिडर करेगा भाईया मेरे कहा कि भी आप 20 तारिक को तो आप पेमिंट दोगे ठीक है और मुहन कहता है 20 तारिक को दे दूगा उसके थोड़ी देर बाद मुहन ने कहा 20 तारिक को तो मैं यहाँ पे हूँ लिए मैं 25, 20 से 25 तो बहार हूँ तो मैं 25 को दूगा राम ने कहा नहीं भाई आपको last तो कब तक देना पड़ेगा 20 तारिक तक तो पैसा देना ही पड़ेगा किसी भी हाल में किसने कहा मुहन ने कब तक payment देना पड़ेगा 20 तारिक तक और ये 20 से लेके 25 तक मान लेते हैं कहीं घूमने के लिए गया हुआ है तो अब मुहन ने बोला कि काम करता हूँ आपको 20 को ही पैसे मिलेंगे मैं एक चेक दे देता हूँ आपको आज और आज क्या तारिक है जिस दिन डील हो रहा है वो एक तारिक है मान लो आज ही मैं आपको चेक देता हूँ, इसके उपर एक आठ लिख देता हूँ, और आपके पांच हजार रुपे लिख दिये, और इस पर एक आठ नहीं, तारिक मैं बीस आठ डालूँगा इस पर यह दे कब मैं रहा हूँ, एक आठ को, तो आपके पास आज के दिन ही चेक आगिया, लेकिन इसके जब बैंक में लेने जाओगे न, कि बैंक में पैसे दे दो, तो बैंकर बोलेगा एक तारिक को भी है, इस पर देट 20 तारिक को डला हूँ, अब कब आना पैसे निकालने के लिए मेरे पास 20 तारिक को, अगर मैं 10 तारिक को भी जाओगा तो बैंकर मुझे इसका पैसा नहीं इसके बाद आगे देखें तो ड्रॉइंग दे रखा है पत्चिस सो रुपए का तो ड्रॉइंग हमेशा याद रखना लैस होगा क्यापिटल से अब नीचे जब कभी ये सारी जितनी जानकारी एक आपको ट्राइल बैलंस की मदद से बनाना पड़ेंगा ये गिवन आपको ट्राइल बैलंस ठीक है अब यहां पर टोटल करके इन्हों ने बंद कर दिया चुर्ण जोता है तूए एसे situation में उसके नीचे जितनी जानकारी होता है उसे क्या बोलते हैं हम adjustment that is called adjustment इस adjustment की हमेशा final account में दो entry की जाती है अभी तो एक basics है अभी मैंने adjustment करा है नहीं तो मैं बता देता हूं stock जो होता है न वो दो जगह जाएगा एक जाएगा ट्रेडिंग account में by closing stock और that is आपको given है कितने रुपे एक लाख रुपे और दूसरा पता है कहा जाएगा assets में चला जाता है closing stock क्योंकि आगे मैं questions नहीं कराऊंगा आगे पहले मैं कुछ 8 से 10 adjustment कराऊंगा उसके बाद हम questions पे आएंगे ठीक है अगला कहता है कि office store अब 500 का रहे गया है इसका मतलब है 500 तो assets था पहली कितने का था अभ ये कहा tensions in sweetness को में यतों आज जाएगा किस नाम आबद एससर के नाम Кितने कऊशन के नाम से करा क्रेडिट और एक डेबिट कर दिया और इसकी भी देखो एक यहां पर मैंने करा और दूसरे जगह भी लेगा मैं पांसो नहीं साथ सु आएगा कि डेप्रीशेशन जो लगा है वह साथ सो ठीक है तो यह क्या हो गया हमारा अज्जस्मेंट अभी हमें ऐसे अज्जस्मेंट ना खूब सारे देखेंगे मैं एक बार कुश्चन को चेक कर लूँ मुझे कुश्चन में थोड़ा सा डाउट है कि गलत ना हो यह पांसो तेरह तो आपको जो एक्जामनर कॉलिज के अंदर तभी मार्क्स जानते हो बहुत बड़ा नंबर है तो आपको सारी चीजे देखेगा वो फार्मिट देखेगा डेबिट देखेगा क्रेडिट देखेगा सब चीछ चेक करेगा उसके अंदर हो तो सबसे पहले हम इसको टोटल कर लेते हैं तो 38,900 माइनस में 2000 देट इस 36,900 अब एक लाक इधर का टोटल है तो 136,900 और इधर का टोटल ज्यादा किस साइड का और है मेरे हिसाफ से ज्यादा 9,4,13 इधर का ही ज्यादा हो रहा है न हाँ 136,900 और यहाँ पर आगया 9,1,940 माइनस में 32 यह आगया 88,740 अब 136,900 इधर भी लिखतेंगे जैसे आपको अकाउंटिंग का बैलेंस करते हैं और यहाँ पर आएगा ग्रॉस ब्रॉफिट माइनस में 136,900 माइनस में 40,000 88,740 81,660 ठीक है बाई जी पी चलिए अब इसका भी टोटल करेंगा ऐसे ही है ना अब 81,600 अब यहाँ पर हो सकता है नेट लॉस आ जाए क्योंकि दो हजार पंदरा सो तीन हजार दो तीन हजार तीन हजार तीन छे हजार तो यही हो गए नहीं प्रॉफिट ही आएगा प्लस तीन सो बीस यह आ गया एट फोर एट जिरो ठीक है कितने आगए एट फोर एट जिरो यहाँ पर क्या निकलेगा टू साइड में आप देखो मैंने टू नहीं लगाया तो कॉलिज के अंदर ना ऐसा नहीं है के टू लगाना है आपको टू और बाए आपकी मर्जी है लगाना चाहते हो लगाओ नहीं लगान 60 बस 60 रुपे का प्रॉफिट आया अब यह साट रुपे कहां चला जाएगा प्लस हो जाएगा ठीक है अब यह दोनों साइड आपका हमेशा एक्वल आना चाहिए मैं इसको नीचे कर देता हूं यह दोनों साइड आपका क्या होना चाहिए एक्वल तो पहले हम इसको देख लेते हैं 60 रुपे प्लस एक लाग एक पंद्रा सो माइनस में पच्छिस सो यह आगया 99 जीरो सिक्स जीरो प्लस तेरह हजार प्लस उननचास छे सो यह आगया 161 एक एक सट छे सो साट शिक्स फोर सैवन जीरो वन नाइन जीरो च्छासट सो पच्छिस नो सो पांसो पांसो पांस हजार एक लाग एक सट अब ये जो कोश्चन किया है हमने वो क्वोन सा किया है विदाउट अड्जस्मेंट अब इसके अंदर अट्जस्मेंट एडॉन होंगे टोटल हमारे हैं ने और यहा el 20-22 अपर जूप है तो उसके आंदर जितने भी चार्ट होते हैं वह चार्ट आपको उसके इंदर ठीक है बाद वाकि मैं पूरी क्लास के अंदर आपको पूरा प्रॉपर करवा हूं आई कि इसके यह एंट्री होगे जैसे कि हमने ग्यारवी क्लास में अगर जिसने पढ़ा है तो कर रहा था कि पार्ट होते हैं closing stock trading में पेंडल में तो इसलिए उस टामपे बोला जाता है घ्यारवी रेजिस्टर संभाल के रखना बारवी के रीजिस्टर को संभाल के रखना ग्यारवी के बूक को रीजिस्टर क्योंकि यह चीज़ है आपको आगे काम आएगे अभी बारवी वाले हैं अगली जैसे कि आगे जो हम करेंगे और फटाफट इसको नोट कर लो है आसर नोट करना कुछ्छण नोट करने की जुरत नहीं है अब जो हम स्टाइट करेंगे न वह अध्यस्मेंट स्टार्ट करने वाले अभी सिर्फ purely adjustment पर बात करेंगे क्या क्या कर लिया था सर हमने direct indirect expense देख लिया एक format देख लिया था कैसे करते हैं और उससे related questions भी देख लिया हमने ठीक है अब आगे हम चलते हैं सर adjustment के उपर जो भी adjustment है किताब मेरे हिसाब से जैसे भी बच्चे ले लेंगे उसके हिसाब से रहेगा तो adjustment number one सबसे पहले तो हम बात करेंगे सर adjustment क्या होता है यह तो पता चले हमें देखो होता क्या है normally हमारा accounts का जो based करें ना तो सबसे पहले हम क्या करते है journal और journal के बाद हम बनाते हैं laser और laser के बाद हम trial balance और जो trial balance होता है ना यह हमारा अगर match नहीं होता तो यानि कहीं न कहीं या तो journal में mistake किया हुआ है या फिर laser में mistake किया हूँ यही proof करता है अगर match नहीं हुआ अब यहां पे कुछ बाते अगर हम भूल गए या कुछ गलत कर दिया तो हमारा जब trial balance prepare हो जाता है तो इसकी मदद से सरफ trial balance की help से हमें बनाना पड़ता है अपना trading account, अपना profit and loss और अपना एक balance sheet किसकी मदद से बनाते हैं? trial balance अब देखो trial balance बनता है वो double entry के साब से बनता है क्योंकि general में आपने दोनों side किया कि जैसे cash account, debit to capital, debit भी credit भी laser में भी दोनों भी 2 और buy लेके चलते हैं trial balance में दोनों लेकिन अब trial balance के बाद अगर कोई चीज़े रह जाती है तो उसको हम point बना के लिख देते हैं दो entry होगा, एक debit और एक credit होगा और वो देखना पड़ेगा कि कहा debit होता है और कहा credit इसी को हम समझेंगे adjustment में तो adjustment क्या होता है? जो trial balance के बाहर points में कुछ points hint given होता है इसको क्या बोलते हैं? adjustment यानि आपको exam के अंदर trial balance पहले से बना बनाया मिलेगा और adjustment उसके नीचे मिलेगा आपको trial balance की मदद से और इस adjustment दोनों की मदद से आपको बनाना है एक final account ठेक है? तो adjustment number one से लेके कुछ जो भी adjustment है देखते जाते हैं सबसे पहले adjustment number one हम देखते हैं that is closing stock adjustment number one closing stock अब देखिए adjustment आपको कई बार ना मैं adjustment बोल रहा हूँ one लेकिन closing stock दो जगह देखने को मिल सकता है आपको एक में भी possible है कि आपको देखने को मिले trial balance में तो आप समझिएगा अगर आपको trial balance के अंदर चीजे मिल रही है तो already double entry होके आईए हो उसकी double entry कभी भी नहीं होगी जो भी आपको trial balance के अंदर मिलेगा उसका double entry कभी नहीं होता उसकी एक ही entry होती है और adjustment के में सब दो entry तो अगर आपको trial balance में मिलता है तो उसकी double entry नहीं करेंगे सर्फ एक ही entry करेंगे और वो चला जाएगा हमारा balance sheet में balance sheet में asset side कहां चला जाएगा हमारे balance sheet के asset side दूसरी बात करते हैं trial balance के बाद तो हमारा adjustment में हो सकता है अगर adjustment की में बात करूँ तो बताओ कहां होगा adjustment में trial balance के बाहर ठीक है और जब adjustment में होगा तो always दो entry करने पड़ेगी आपको सब्सक्राइब दो entry कहां एक चला जाएगा trading account में और एक चला जाएगा balance sheet में अगर trading account की हम बात करें तो trading account के किस side में जाएगा that is आपका credit side ठीक है जिसे हम buy side भी बोल देते हैं और balance sheet के में अंदर credit debit नहीं होता balance sheet में assets और liability होता है that is चला जाएगा आपका asset side आपको कई जगा confuse किया जाएगा कैसे कुछ note लिख लेते हैं सर नोट क्या है when closing stock market value market value मतलब market price and cost price जिसको हम book value भी बोल देते हैं बोथ हार गीवन कई बार आपको दोनों prices given होते है market value भी और book value भी तो तब क्या करेंगे तब जैसे example ले लेता हूँ में जैसे माल लो मैंने closing stock का market price दे दिया market price आपका है 2000 और मैंने लिख दिया आपको cost price भी cost price लिख दिया मैंने 2500 तो आपका यहां पर answer जो होगा वो answer होगा 2000 दूसरा example देखो जैसे मैंने माल लो example number two market price मैंने लिख दिया 1500 और cost price जो लिख दिया 1300 तो answer जो होगा वो होगा 1300 मतलब समझा ने सर आप यहां पर देखोगे कि answer जो दोनों में से कम है न यहां पर दो prices थे तो मैंने किसको choose किया record करने के लिए दोनों में से जो कम था यहां पर भी दो price था तो choose किसको किया दोनों में से तो यहां पर ऐसा नहीं होता and cost price whichever is lower जो दोनों में से कम है इसके आगे मैं continue कर रहा हूँ then we will be taken market price and cost price whichever is lower जो दोनों में से कम होगा आपको कैसे दे सकता है वो जैसे मान लो आपके सामने ये trial balance बनाया ठीक है और बाहर लिख दिया इसने closing stock 2000 और bracket में लिख दिया cost है इसका 1500 रुपए तो आपको ये तो पता है कि closing stock adjustment में trading और balance sheet में लिखना है लेकिन now confusion कि 2000 लिखें या 1500 लिखें तो ऐसे situation में क्या लो गया 1500 लोगे whichever is lower ये कौन कहता है कि ऐसा करना चाहिए तो ये हमारे जितने भी accounts चलते हैं वो किसीने किसी rule के उपर अधारी उतोते हैं और accounts के सारे के सारे rule जो है न वो accounting standard में mention होते हैं तो ये AS2 कहता है ऐसा करने को accounting standard 2 आगे हम पढ़ेंगे भी AS2 हमारे slaves का part है AS2 कहता है हमारे काम को इस तरीके क्या करने के लिए ठीक है न तो ये क्या था सर हमारा ये था हमारा closing stock ये क्या था closing stock चलिए आगे चलते हैं मैं adjustment करता जाओंगा ये adjustment number क्या था 1 एक ही साथ note कर लेंगे हैं expense या फिर unexpired expense या फिर होता है related to next next day हो सकता है next month हो सकता है next year हो सकता है कुछ भी बोला जा सकता है तो फिर कहां नहीं घुम फिर के आती है कि ये दो जगह हो सकता है given maybe possible है ये trial balance के कहां हो अंदर अगर ये trial balance के अंदर है अगर ये given कहां है trial balance में या फिर कहां given हो सकता है आपको trial balance के बाहर जिसे बोलते है adjustment अगर आपको ये ट्राइल बैलेंस के अंदर गीवन है तो तो कितनी इंट्री करेंगे एक और वह चला जाएगा हमारे बैलेंस शीट में कि बैलेंस शीट एसेट साइट ठीक है अब दूसरे साइट देखते हैं कि अगर हम adjustment की बात करें तो दो जगह एंट्री जाएगी सर दो जगह कौन सी एंट्री जानी है एक चला जाएगा हमारा बैलेंस शीट में या फिर एक पहले आजाते हैं प्रेडिंग और ये और ने प्रेडिंग हाँ और प्रॉफिट एंड लॉस या तो जाएगा ये ट्रेडिंग में या जाएगा ये प्रॉफिट एंड लॉस में ठीक है सर ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस और दूसरा जला जाएगा बैलेंस शीट सर ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस में क्या होने वाला है less from expense, अब देखो मैंने यहां trading और profit and loss लिखा है, तो अगर wages हुआ, तो trading में less हो जाएगा अगर salary हुआ, तो कहां less हो जाएगा वो P&L के अंदर less हो जाएगा, ठीक है, less कर देना है और जितना amount आपने less किया है, वही amount चला जाएगा हमारा कहां पे सर, यह चला जाएगा हमारा balance sheet के assets में asset side balance sheet के asset side, ठीक है तो simple सा है, कि अगर आपको prepaid expense या unexpired expense दिखेगा, तो एक trial balance के balance sheet के asset side आजाएगा, अगर trial balance में है, इक ही जाएगा, adjustment में है, तो आपने दो जगे करना है, ठीक है, अगरा चलते है, third number outstanding या फिर इसको बोल सकते हैं, payable या फिर इसको हम बोल सकते हैं, due या इसको बोल सकते हैं, unpaid या इसको बोल सकते है, area सब का मतलब एक ही है, ठीक है ना अब ये भी दो जगह हो सकता है हमारा mainly सर दो जगह किस-किस जगह पे हो सकता है हो सकता है ये trial balance में हो और हो सकता है adjustment में हो हो सकता है adjustment में हो अगर हम बात करें ट्राइल बालेंस में तो एक ये एंट्री होना है एक एंट्री आउटसेंडिग है तो चला जाएगा बैलेंस शीट के कहां पिसर लाइबलेटी साइट लाइबलेटी साइट लेकिन अगर अड़्जिस्मिंट में हुआ तो कहां चला जाएगा दो जगे एक हो जाएगा या तो ट्रेडिंग में और प्रॉफिट एंड लॉस या फिर प्रॉफिट एंड लॉस में दूसरा बैलेंश शीट तो ट्रेडिंग में कहां जाएगा एड हो जाएगा ये एड फ्रॉफिट एड इन्टु एक्स्पेंस अगर आपका सेलरी है तो पी एंडल के अंदर जाके एड हो जाएगा और अगर वेजिस है तो ट्रेडिंग में और बैलेंश शीट के कहां चला जाएगा लाइबिलिटी साइट ठीक है तो अभी तक क्या देखा हमने एक तो हमने देखा closing stock ये क्या treatment करोगे इसके बाद क्या देखा हमने prepaid expense उसके बाद क्या देखा outstanding क्या treatment होगा चलिए आगे आते हैं depreciation पर adjustment number 4 depreciation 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 कितनी जगह हो सकता है ये भी दो जगह देखने को मिल सकता है या हो सकता है trial balance में और या फिर आपको मिल सकता है कहां adjustment में adjustment में मिल सकता है trial balance में हुआ तो symbol चला जाएगा profit and loss के debit side बस डबल एंट्री होनी नहीं है लेकिन अगर हुआ adjustment में तो दो जगह है एक हो जाएगा हमारा less from पहले less from asset जिस assets के उपर होगा उसमें से क्या करेंगे अगर एक प्रोविजर फॉर depreciation भी होता है उसको हम बाद में cover करेंगे पहले simple depreciation नहीं ठीक है इसके बाद देखते हैं adjustment number कौन सा था यह पूर के बाद आजाए यह 5 पर बैड़ेट्स अगर हम बैड़ेट्स की बात करें तो बैड़ेट्स भी दो जगह हो सकता है जब इतने सारी चीज़े दो जगह चल रही है तो definitely यह भी दो जगह होगा कहां कहां दो जोगह हो सकता है एक हो सकता है अगर ट्राइल बैलेंस में गीवान है तो कितनी एंट्री एक और वो चला जाएगा हमारा प्रॉफिट एंड लॉज के डेबिट साइट लेकिन अगर ट्राइल बैलेंस में हुआ सॉर्य अडज्जस्मेंट में हुआ तो दो एंट्री कहां कहां जाएगा सर एक हो जाएगा less from debtor और debtor कहां मिलेगा हमें balance sheet के assets में और दूसरा आ जाएगा profit and loss के debit side झाल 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 आपका कौन से पॉइंट नहीं हुआ था बता दीजिए यहाँ पर मैं दुबारे रिपीट कर दूँगा पॉइंट नमबर कौन सा नहीं हो पाए छे पॉइंट कर लिए छे में से कौन सा नहीं हो पाए पॉइंट मैंने करवाए छे में से किसमें वोइस नहीं आई पर दुबारे रिपीट कर दूँगा बता दीजिए गा देखो 6 पॉइंट में वोइस नहीं आई थी मैं एक पर दुबारा बता देता हूँ 5 पॉइंट में क्या है बेट ट्राइल में गीवन है तो पी एंडल के डैबिड अट्जस्मेंट में गीवन है तो लेस फ्रॉम डेटर एसेट्स में और पी एंडल के डैबिड में लेंगे और थोड़ी लंबी क्लास भी लेंगे प्रोविजन फोर डावटफूल डेट्स में ट्राइल बैलेंस में होगा तो प्रॉफिट एंड लास के क्रेडिट में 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 यह तो लेस फ्रॉम डेटर और यह पी एंडल के डैबिड में यानि अट्जस्मेंट दोनों का bet dates का भी और provision for doubtful dates का भी same ही है लेकिन trial वाला ये credit में चला जाता है वो कहां चला जाता है हमारा debit में तो बस एक ये point रह गया था जिसमें वो इस नहीं था तो वो ही मैंने clear कर दिया आपको चलिए आपके book का जितने भी हमने जैसे हमने outstanding कर लिया bet dates कर लिया तो जो जो हमने part किये है adjustment उस adjustment के विहाब पर हमारे सामने question है इस question को हम कर लेंगे फिर आगे to be continue जाएंगे adjustment के ओपर ठीक है विजुलाइज जिनको नहीं है वो थोड़ा साथ देखेंगे बाकि आपके पास books है तो books के अंदर ये questions available है थर्ड तो क्या-क्या बना लेना है हमें एक बना लेना है हमें trading account थोड़ा adjustment करना हूँ और झाल ने इने ये पतीक वुक के लिग्सपस श्यू Schmidt भी मुशन लेना हमें जानसे बनात 5 लेना है हमें जाव लुक्षार्माराना हमें ख्शसरोड हमें कि उप साह सेहों क। कवां कि वीना हमें कि उज्ट वहांगे लेमागों फोटो नहीं आपको बुक्स लेनी पड़ेगी आप बुक्स पे देखोंगे सबसे पहले यही वर्ड लिखा हुआ है कि बुक्स की फोटो या पीडियाफ बनाओगे तो वो इल्लीगल है तो कुछ कॉपी राइट के इशू की वज़े से आपको इसके इमेज इस नहीं मिल सकती आप खीश सकते अपने पास बुक्स रखके तो बुक्स का मैं लिंक भी प्रोवाइड कर दूंगा फाइनल अकाउंट है ठीक है और जो अगर ग्यारवी वाला आपको थोड़ा याद हो अब है एक बार जगहे का अर्जस्मेंट हो जाए और यह सरिफ आज आज के दिक्कत रहेगी इसके बाद तो कोश्चन्स प्रिंट आउट होके मिल जाएंगे अब चली थोड़ा मैं अड्जस्मेंट भी करूँगा थोड़ा छोटा भी लिख सकता हूं कुश्चन्स भी दिख रहा है इसलिए थोड़ा सा यह है मारा बैलेंस शीट आपने भी ऐसे ही पेजिस रखने है आमने सामने ठीक है लाइबिलिटी अमाउंट एसेट्स और मैंने कहा कैल्कुलेटर अलाउड है अपको तो आप खरीद लें प्रेडिंग एंड प्रॉफट एंड लॉस आपका पर्टिकुलर अमाउंट अमाउंट देख लेते हैं कितना विज्वल है चलिए सारा दिख रहा है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है अगर कुछ पार्ट ना दिखे तो आप बता देजेगा सर बुक बुक की मैं इमेज बता देता हूं एक बड़ दिखाओ बुक मैं दिखा देता हूं कैसे कलर है expenses जो लेटिस्ट वाली बुक है वो इस कलर का है यह आपके सामने बुक और राइटर का नाम है जे आर मुंगा आपके कॉलेज में भी यही बुक लगाई जाती है दो बुक चल करने का तरीका आप समझ लीजे पहले सबसे पहले आपको न अर्जेस्मेंट पढ़ लेना है अगर पढ़ें तो क्या कहता हैba एंसर्ण स्विपेड है आपको पाल अपर यहां पर जब इन्सवर्ण प्रिपेड है तो जब भी मैं सैंस को लिखूंगा तो ध्यान रखूँगा electricity accrued accrued का मतलब outstanding है ध्यान रखूँगा rent and rates prepaid इसका भी ध्यान रखूँगा provision for bed debts है इसका भी ध्यान रखूँगा debtor को उपर तो total 4 adjustment है पहले हमने ये पढ़ लेना है ठीक है इसके बाद एक एक करके करेंगे सबसे पहले capital है तो capital कहा जाएगा इस side में और capital हमेशा अंदर की side रखना है क्योंकि इसमें हमें add करना पड़ता है profit और या फिर loss less करना पड़ता है 83 क्या है amount 83 887 ठीक है ना चलिए ये लिख लिए sales दे रखा है तो sales buy side में ये भी inside में रखिएगा reason इसमें sales return हो जाता है नहीं हुआ तो अच्छी बात है लेकिन कहीं बार हो जाता है तो 259 आगे क्या है 87 259 870 870 मैं बाद में adjustment कर दूँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँँ-बाद में 870 870 ठीक है बाद में मैं इसको adjust कर दूँआ क्योंकि question मैं side कर दूँआ और जहां तक मुझे लग रहा है question side तो हो सकता है चलिए साहा question तो side हो ही सकता है ठीक है अगर question side हो सकता है तो ये format भी side हो सकता है थोड़ा बहुत जगह बन गई अब तो और ये हो सकता है तो फिर ये भी हो सकता है चेक है चलिए अब बता दीजे एक पर दुबारा सील के है मैं proper लिख देता हूँ 259870 ठीक है proper लिख लिए हमने ये भी हमने capital भी लिख लिख लिए है sales भी लिख लिख लिए है अब creditor creditor 19.840 तो यहां लिख दीजे creditor कोई adjustment नहीं है तो सीधा लिख देंगे हम ठीक है ना तो याद रखिए जिसके उपर adjustment यानि जिस part पे आपको minus या plus करना है तो वो तो column के अंदर ही रखना है जैसे इसमें amount के अंदर ही रखना है लेकिन जिसके उपर आपको minus plus कुछ करना ही नहीं है तो directly लिख सकते हो ठीक है न आगे देखते है सर return out return outward का मतलब होता है purchase sales देख होता है sales return एक होता है purchase return तो मैं यहाँ लिख देता हूँ purchase return को purchase return को हम return outward भी बोलते है और sales return को हम return in word भी बोलते है ठीक है आगे कहता है provision for bad dates bad dates का provision है आपका return outward नहीं लिखाना है पहले purchase return है तो सबसे पहले top पे लिख देते हैं opening stock होगा तो लिख देंगे सबसे पहले लिखना है यह चीज़े ध्यान रखेगा नहीं दे रखा कोई बात नहीं जीरो लिख देंगा लेकिन लिख लीजेगा फिर क्या लिख लेते हैं तो पर्चेज नहीं पता लेकिन return दे रखा है तो less कर देते है return return कितने का दे रखा था हमें 13407 अब मेरा मानना है कि कई बार examiner ऐसा amount जान बूच कर देगा और इससे थोड़ा साना question तो आसान रहता है लेकिन time जादा ले लेता है क्योंकि calculating वही 13000 उता हम फटा फट लिख लेते हैं अब 13407 बड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा provision for bad debts अब बताओ provision for bad debts जो है वो trial balance के अंदर है या trial balance के बाहर है देखने को तो अंदर है ये वाला point बाहर भी है उसको छोड़ो अंदर है तो मैंने note में लिखवाए था कि जब trial balance का होगा तो कहां लिखेंगे profit and loss में इसके लिए बस 10 line छोड़ देते हैं यहां से यहां तक और कहां जाएगा debit में है credit में तो मैंने इसको बताया था कि provision for doubtful debt credit जाएगा और मैंने कई बार आपसे बोला था कि मैं गलत नहीं हूँ मैं गलती नहीं कर रहा हूँ इस बात का ध्यान रखिएगा आप तो buy side में आगया credit में आगया इसके बाद आगे देखा जाए तो discount allowed 206 रुपए का तो trading का पार्ट है तो to discount 206 रुपए इसके बाद क्या given है सर discount receive given है 1750 तो ये तो income होगी है सर तो buy side में आजाएगा buy discount अब सर आप allowed और receive तो लिख नहीं रहे credit का मतलब ही receive है और debit का मतलब ही allowed है तो मेरे पास space नहीं है इसलिए नहीं लिख रहा और नहीं भी लिख रहा तो कोई से गलत नहीं हो जाएगा 1750 रुपए ठीक है इसके बाद purchase दे रखा है कितने दे रखा है 1,680 रुपए purchase ये minus का होगा तो bracket निसान लगा देंगा ठीक है ना इसके बाद आगे चलते है return inward है sales return आगे हमारे पास तो buy sales return कितने का है 5,624 रुपए का ठीक है ना जैसे जैसे amount मिलता जा रहा है हम लिखते जा रहे इसके बाद carriage outward अब ध्यान रखे का carriage inward भी होता है और carriage outward भी होता है जो carriage inward होगा वो क्या होगा trading का part और outward क्या होगा पी इंडल का हमने किया था जब starting में देखा था यहां पर आजाएगा two carriage कितने रुपए का है 4,562 रुपए ठीक है इसके बाद drawing है drawing क्या होता है 18,440 less कर देंगे यहां से capital में से 18,440 ठीक है आप अगर amount सारा बड़े ध्यान से fill करते हो totaling थोड़ा patience रखे भागना नहीं है तो हमेशा match हो जाएगा अगर आप वही चीज़ जल्दी जल्दी match ही करना है तो फिर match नहीं होता carriage inward 11,830 तो यहां जाएगा carriage 11,830 रुपए इसके बाद क्या दे रखा है rent rates और इस पर हमें याद है adjustment था तो मैं rent लिख देता हूँ कितने रुपए का rent 25,973 मैंने अंदर इसलिए लिखा मैंने adjustment पहले ही पढ़ लिया था electricity इस पर भी adjustment है तो आपने जब भी adjustment होगा तो तीन लाइन छोड़ना है एक तो यह adjustment एक total के लिए थोड़ा सा gap दे के चलना है electricity बताइए कितने का है 11,010 रुपए ठीक है ना 11,010 रुपए यह भी होगे हमारा ठीक है इसके बाद postage and telephone stationary तो इसके उपर कोई adjustment नहीं है थोड़ा नीचे लिख देते हैं कितने रुपए 2410 रुपए ठीक है इसके बाद advertisement है कोई adjustment नहीं है advertisement भी यहीं आ जाएगा 2 advertisement कितने रुपए 5980 इसके बाद दे रखा है salary and wages ध्यान दीजिएगा पहले शब्द salary है फिर शब्द wages है तो पहले salary है तो इसका मतलब हमारा P&L का part है अगर wages और salary होता तो trading का part होता तो salary दे रखा है तो मैं यहीं लिख देता हूँ जगह है salary and wages कितने रुपए है कितने 38,521 ठीक है अब इसके बाद bed dates दे रखा है तो यह bed dates कहा जाता है 2008 रुपए आपको बताया था bed dates कहा जाएगा थोड़ा और size reduce करना पड़ेगा चलिए मैं उपर कर देता हूँ क्योंकि नीचे का जब use होगा तो देखेंगे आपको तो दिखाना है सारा bed dates यहाँ जाएगा two bed dates कितने रुपए है 2008 रुपए का है ठीक है cash in hand यह तो assets का part है तो मैं cash लिख देता हूँ नीचे लिख देता हूँ आपको दिखाने के लिए कितने रुपए है 534 रुपए cash at bank 4440 तो bank है हमारा 4440 stock दे दिया 15,654 रुपए तो 15,654 रुपए तो यहाँ जाएगा 15,654 रुपए लिख दिया मैंने इसके बाद क्या दे रखा है हमारा debtor दे रखा है तो debtor इस side आएगा by debtor और आपको याद है मैं short form में लिख रहा हूँ debtor है हमारा 24,500 इसके उपर adjustment है तो इसलिए मैं अंदर की side लिख रहा हूँ ठीक है debtor के बाद आपका fixture and fittings तो assets होता है provision for depreciation अब याद रखना provision for depreciation हलागे भी बताएं नहीं तो मैं अब बता भी देता हूँ provision for depreciation का क्या काम रहता है तो हमने adjustment कितने कर लिए थे सर adjustment 6 कर लिए थे 6 कर लिए थे न 6 यह थे 7 अब देख लो provision for depreciation provision for for depreciation इसका भी मैं अभी आधा ही पार्ट लिखूँगा पूरा नहीं लिखूँगा मैं अब ये दो जगे हो सकता है आपको देखने को मिल सकता है generally हम दो जगे कहां बोलते हैं हो सकता है trial में हूँ और हो सकता है कहां हो बताओ adjustment में adjustment में अगर trial balance में हुआ तो क्या करेंगे और adjustment में हुआ तो क्या करेंगे अगर trial balance में हुआ तो provision for depreciation दे रखा है तो आपके पास दो option available है ठीक है न यहाँ पर आपके पास दो option आ जाते हैं मैं बोलूँगा मैं यह करूँगा और आपकी इच्छा आप कोई भी कर सकते हैं एक तो आप इसे दिखा दिजिए balance sheet के liability side ठीक है न प्रोविजर फोर depreciation कभी भी हमारा profit and loss के debit में नहीं जाता ध्यान रखिएगा दूसरा आप क्या कर सकते हैं लेस कर सकते हैं फ्रॉम एसेट जिस एसेट के उपर है वहाँ से आप लेस कर दिजिए दो option available है क्या करिए एक एक आप कर दिजिए यहाँ पर दूसरा less कर दिजिए एसेट से दोनों में से कोई यह मैं कह देता हूँ यहाँ बीच में लिख भी देता हूँ और और का मतलब या तो यह follow करिए यह follow करिए आपके इच्छा है अगर adjustment में हुआ तो दो entry होनी तय है ठीक है adjustment में हुआ तो दो entry होनी तय है आप क्या करिएगा एक minus कर दिजिए एक दिखाईएगा आप less यहाँ पर भी दो category है दो part कर सकते हो आप ठीक है न एक तो profit and loss के debit में तो जाएगा यह तो fix हो गया debit side यह तो होगा अगर profit and loss के part में debit चला गया तो दूसरा option अगेन आपके पास यही वाले आ जाएगे या तो आप liability में दिखा दिजिए या कर दिजिए less from assets यानि यहाँ पर आपके दो option और आ गये या तो दिखा दिजिए balance sheet के liability में जब तक मैं करके नहीं दिखाऊंगा ना liability assets वाला आपको समझ में नहीं आएगा दूसरा दिखा दिजिए आप क्या कर दिजिए less from अभी आएंगे आगे इस type के question तो हम देखेंगे वहाँ पर कैसे क्या करना है ठीक है तो अभी हमारे पास फिलहाल मैं भी इसको ज़्यादा detail में नहीं समझाऊंगा क्योंकि मैं इसके उपर अलग से कराऊंगा फिर मैं अभी हमारा trial में है तो आपके पास दो option है या तो less कर दिजिए assets में या दिखा दिजिए liability में ठीक है तो आजाइए चलिए तो हमारे पास दे रखा है क्या असर provision for doubtful debts दे रखा है और किसके उपर है provision for doubtful debts देखो आप किसके उपर है हमारा furniture and fixture तो आपके पास दो option है या तो furniture and fixture में से minus करो अब मेरे पास जगह नहीं है तो दूसरा option मैं इधर ले लेता हूँ and for doubt provision for depreciation कितने रुपए का है 63 अब इससे न आपके किताब का answer balance sheet के total में फरक आएगा क्या पता बुक वालों ने इधर minus किया होगा तो 63 से कम आएगा answer लेकिन दोनों ही answer 100% valid माने जाते है और 100% ठीक है अशा नहीं कि कोई answer आप बोलोगे इसके बाद क्या कहता है 12 0 74 तो depreciation तो सर खरचा है तो depreciation तो normal खरचा है आपको depreciation कहा लिखना है 2 depreciation मैंने आपको बताया है था कितने आगे 12 0 74 याद होगा मैंने बताया था नः depreciation का करभा है नँग करभाया हुँ हमने ये करवा रखा ये देखो अगर trial में है तो P&L के debit में लिख दो और adjustment में है तो ये कर दो simple सा हमने कर रखा ये ठीक है आज़ेगे आगे आगे चलते हैं सर इसके बाद closing stock है अब कौन बताएगा मुझे ये closing stock की क्या entry करेंगे बताओ closing stock का क्या किया जाएगा बताइए फटाफट balance sheet के asset side में आ जाएगा balance sheet के assets में मैं closing stock लिख देता हूँ कितने रुपए आ गए 17 और और बताओ जितने बच्चे लाइब हैं वो भी बताएं भाई by contact number don't share फिर मैं यहां से chat block कर दूँगा उसका बताइए आप बस एक ही जगह entry जाएगा आपका अब आप खुद सोचो ना कहां given है trial balance के तो एक ही जगह जाएगा दिमागी नहीं लगा ना दूसरी entry कहां होना है एक जगह लिख दिया क्या कहा था trial balance के अंदर होता है तो एक entry trial balance के बाहर होता है तो दो entry बाहर होता तो trading में जाता बच्चे बहुत बड़ी गलती करते हैं कि क्लोजिंग स्टॉक सुरू से पता होता है assets में trading में assets में trading में तो वो भूल जाते हैं के trial balance के अंदर और paper में वो करेंगे गलती फिर miss match हो जाएगा ठीक है अब adjustment कर लेते हैं चलो एक एक करके पढ़ लेते हैं adjustment में अलग color से कर लेता हूँ insurance कितने हैं prepaid है 1120 रुपे तो prepaid का क्या बताया था assets में आ जाएगा prepaid 1120 रुपे ठीक है इसके पाद electricity accrued है यानि दिया नहीं है तो electricity में add हो जाएगा कितने रुपे accrued है 1360 accrued का मतलब भी outstanding होता है यह minus हो गया तो दूसरा liability में चला जाएगा accrued 1360 इसके बाद है rates have been unprepared अब देखो हमारा एक ही word था अगर ध्यान से देखो तो कहा गया कहा गया यह था rent, rates and insurance तीनों एक ही में है तो अब पहले तो उसने insurance बोला तब इसमें से minus कर दिया अब बोलता है rates तो rates भी इसमें से ही minus होगा अध्यान देजिएगा क्योंकि इसी के अंदर है वो जूड़ा हुआ तो less rates prepaid कितने रुपे का prepaid है कुछ बच्चे कहेंगे सरी खटा जोड़ के कर सकते हैं नहीं अलग-अलग करना है कितने है 435 और यहाँ पे लिखोगे rates prepaid prepaid rates अब यह होता क्या है कितने है अब देखो rent rates and insurance वह यह तीन-तीन नाम क्यों जोड़ दिया एक सवाल यह मन में आना चाहिए आपके rent तो पता है मकान का किराया अब यह rates क्या होता है rates टेक्स के लिए लगाया जाता है अब सब टेक्स कौन सा आपका house tax नाम का एक होता है point कि आपको house tax देना होता है तो कभी भी मकान किराया पे लेता है न कोई किरायदार या हम किरायदार ऐजा मकान लेंगे तो मकान माली क्या बोलता है भाई मकान का किराय भी तुझे ही देना है टेक्स भी तुझे ही देना है और बिजली बिल पानी बिल सब तुझे ही देना है ठीक है न? तो उस situation में अब उस जहां पे house tax लगता है उसके लिए क्या हो गया rent and rates तो rent किराया और rates क्या हो गया tax जो कि हमें देना ही देना है उसके बाद insurance कई बार हमें मकान का insurance भी कराना पड़ता है अपने business के premises का तो वो insurance भी तो इसलिए इसका नाम हो गया rent, rates and tax यसे खटा बोल देते हैं ठीक है हाला कि बहुत लोगों को पता नहीं होता rates वर्ड क्यों लगाते हैं बस बोल देते हैं rent and rates एकी चीज़ है लेकिन rates होता है house tax दिया जाता है हर जगा दिया जाता है लेकिन ये बहुत few amount होता है बहुत कम amount होता है जैसे कि अगर एक घर है तो वहाँ का house tax मान लो साल का 1000 रुपे ऐसे आएगा तो आप उसको न rent से separate नहीं कर सकते rent आपका 30,000 रुपे आपका house tax आ रहा है तो महिने का 200-300 रुपे पढ़ रहा है 300 रुपे भी नहीं पढ़ेगा तो आप उसके लिए अलग से rates का column बनाऊगे तो अच्छा नहीं लगेगा तो वो क्या करते है रेंट के अंदर ही अड़ कर देते है पूरे साल का रेंट और प्लस पूरे साल का tax एक खटा दिखा देते है तो इसलिए यहाँ पर आगया rates का पार ठीक है समझ में आई यह rates क्या होता है यह house tax होता है इसके बाद क्या दे रखा है provision for doubtful debts 3% on debtor तो minus कर देते हैं यहाँ से क्या क्या करते थे provision का PFD देखो मैंने लिखवाया था अर्जिस्मेंट में 3% minus कर देंगे तो 3% कितना एगा कितने हमारे 24-500 735 रुपए अब इसको minus करेंगे दूसरी entry कहा जाएगी बताओ provision for doubtful debts profit and loss के debit में जाएगी या credit में debit में to PFD अब ध्यान देना book वालों का answer हमारा net profit ठीक आएगा कई बच्चे ने book के word to word tally करने की कोशिस करते हैं तो हर किसी का adjustment और करने का थोड़ा तरीका अलग होता है book वाले क्या करते हैं इसी provision for doubtful debts में से minus plus करके दिखाते हैं आप अभी देख लेना solution और मैं simple चलता हूँ जिसमें बच्चों को कोई दिक्कत ना है तो इसलिए जो है मैंने simple अपना एक बना रखा इसे debit में लिखेंगे इसको credit में लिखेंगे तो कितने रुपे का आगे हमारे 735 रुपे लेकिन हाँ answer एक रती भर भी फरक नहीं आएगा net profit में कहीं सोचो मैं अपने अलग तरीके से कर रहा हूँ तो answer भी सरका अलग आएगा ऐसा नहीं है answer तो हमेशा same होगा हमने सारा का सारा adjustment कर लिया और adjustment का double entry भी कर लिया अब totaling करने का भी एक process होता है जो कि आप देख लेजिए मैं इसको थोड़ा सा कम कर देता हूँ आपको देख रहा है या नहीं देख रहा है I don't know थोड़ा बढ़ा देते हैं चलिए totaling करता जाओंगा और लिखता जाओंगा totaling white से करके लिख देते हैं तो सबसे पहले 1,35,680 minus में 13,47 तो यह आगया 1,22,2 7,3 थोड़ा patience रखके धीरे-धीरे total करना है जल्द बाजी करेंगा गलत हो जाएगा 2,59,8,7,0 minus में 56 यह आगया 2,5,4 24 ठीक है अब total कर लेते हैं यही आएगा 2,5,4 246 2,5,4 246 अब minus कर देंगे इसमें से minus 156 54 minus 1,22,273 minus 11830 तो gross profit हमारा आगया चेक कर लीजे जीपी आ रहा है मेरे पास तो 104,489 चेक कर यह ठीक है gross profit अब पता है क्या है कई बार ना हम gross profit को GP भी लिख देते हैं तो मैं short form यूज करूँगा लेकिन मैं आपको suggestion करूँगा paper में आप short form मत यूज करना आपने क्या लिखना है पूरा gross profit और यह gross profit उठा के इधर लिखना है ठीक है अब इसका total यहीं आ जाएगा हमारा 104489 104489 अभी यहां क्या आएगा two net profit two net profit एक एक करके minus करते हैं पहले plus कर लेते हैं 512, 1750 मैंने गलत कर दिया यहां totaling करें बिना लिख दिया मैंने ठीक है तो इसका total कुछ और आ रहा है सर क्या रहा है 106,751 106,751 यानि एक लाग छे हजार साथ सो इक आवन हाँ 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 बुक का नहीं हम net profit मैंने बोला ना बुक के total पे मच जाओ net profit पे जाओ अब इसमें से minus कर देते हैं एक एक करके धीरे धीरे ठीक है क्या है 25 973 कुछ बच्चे चेक करेंगे बुक से सरी है तो total नहीं मैच हो रहा हम total थोड़ी मैच करने के लिए बैठे है हम आंसर देखेंगे न माइनस 54 पैंटिस उननिस 418 उननिस 418 11,0,1,0 माइनस में 1360 या गए 96 पचास ठीक है तो 106,751 माइनस 38,521 माइनस 30,06 माइनस 45,62 माइनस 19,418 माइनस 96,50 माइनस 24,10 माइनस 69,80 माइनस 200,8 माइनस 120,74 माइनस 735 यह आ गया 9087 9087 यह profit चेक करिया 6000 आ रहा है 9087 6000 आ रहा है कितना बताने क्या आ रहा है 367 मैंने कोई टोटल माइनस 27,20 रुपए 27,20 रुपए देखो कोई छोड़ा तो नहीं है आपने एक मिनिट 38,521 2306 45,62 यह पता है क्या करा मैंने यह देखो हमने माइनस कर दिया है जबकि एक रूड क्या होना है इसको प्लस होना है ठीक है प्लस 1307 अब आ जाएगा हमारा 12,370 मैंने 2700 ही बोल रहा था ना यह 2700 का यही डिफरेंस था अब चलिए चेक कर लेते हैं 106,751 माइनस 38,521 माइनस 23,06 माइनस 45,65 माइनस 194,18 माइनस 123,70 माइनस 24,10 माइनस 6,80 माइनस 12,74 यहा रहा है और माइनस 7,65 63,67 यहा गया 63,67 आप बुक में देखेंगे न तो मैं सारी चीज़े देखो बताते जा रहा हूँ कि बुक में यह होगा 63,67 तो बुक में जब आप देखेंगे तो provision for bad debts और bad debts का adjustment कुछ हलक तरीके से करा होगा तो वो आपको नहीं ध्यान देना आपने ऐसे सीखा है आपका answer हमें accurate होगा क्योंकि उस case में होता क्या है वो इसमें से minus करते है old provision, new provision हम जब adjustment करेंगे ने उनों वाला तो हमें समझ में आ जाएगा तो मैं बता भी दूँगा बुक वाले ऐसे क्यों करते है और वहां क्या समस्या है कई बार इधर भी आ जाता है answer कई बार इधर भी आ जाता है तो confusion है मैंने सीधा बोला भाई, trial में होगा तो इधर लिखना वो automatic account में adjust हो जाता है ठीक है और add कर देंगे net profit और that is आ जाएका 63,67 और ये आ गया net profit लीजिए इसको total कर लेते हैं 63,67 plus 83,87 minus 18,440 ये 71,814 71,814 अब ये total है match नहीं होगा लेकिन एक साथ आएगा क्यूँ, may भी possible है कि उन्होंने provision for bed dates for nature में से minus किया हो तो ये भी possibility बन सकता है ठीक है 19,640 आपको हर तरीके के counting आनी चाहिए ये नहीं कि जैसे book में दे रख़ा है बस वही चीच करके सीखो आप या गया 156 156,034 दूसरी साइड भी सेम आना चाहिए नहीं तो फिर आपका गलत है 735 27 765 प्लस 102 990 प्लस 54 35 प्लस 17 50 प्लस 534 प्लस 1120 या गया 156 बुक वालों का देखो क्या है आपके पास कितने है सर्फ 93 है आप समझ रहे हो 93 क्यों है क्योंकि ये जो हमारा ये 63,000 है न वो अगर आप यहां से 63,000 माइनस करोगे तो exactly 93 बनेगा क्योंकि उन्होंने क्या करा वो इधर से माइनस किया हुआ है आप बुक में भी चेक कर सकते हो तो इस वज़े से है जबकि provision for depreciation कहा गया है कि आप चाहे liability में दिखा दीजिए चाहे assets में से दोनों ही answer क्या माना जाएगा accurate माना जाएगा ठीक है clear है ठीक है आपने बता दिया 149 देता हूँ आप इसको note करिए पहले मेरे इसाब से उपर particular debit credit तो लिख लेंगे बाकी ये note कर लिजिए आप उसके आगे चलते हैं हमने सबसे पहले हमने provision for doubt foot numbering पर मत जाएगा numbering आगे पीछे हो सकता है क्योंकि मैंने ये पहले ही slide बना लिया है so that आज मैं लगभग लगभग adjustment खतम कर दू पहले हमने bet debts कर लिया था bet debts में क्या था अगर trial balance में given है तो profit and loss के कहां चला जाएगा debit side में और अगर adjustment में profit and loss के debit side में अगर adjustment में given है तो balance sheet से less हो जाएगा debtor में से दूसरा profit and loss के debit side में चला जाएगा same हमने देखा था भईया provision for doubtful debts तो अगर trial में given हो तो profit and loss के credit मैंने ये भी बोला था ये गलत नहीं लिख रहा हूँ ये credit में ही जाएगा लेकिन adjustment में हो तो profit and loss के debit और debtor से minus हो जाएगा ठीक है अब concept ये आता है सिर्फ में reminder है और मैं चाहता हूँ इस chapter को खतम करके हम वो chapter जल्दे से जल्दे start करें जो कि आपके लिए एकदम new है ठीक है अबना हमारा तीन चीजे हैं देखो debtor कही बारना question में provision for bed dates और सिर्फ bed dates और discount on debtor discount on debtor ये तीन बाटे ना इकटे ही आ जाती है लेकिन हम पहले इन तीनों को समझ लेते हैं कि ये है क्या पंगा आप सभी ने अभी से पहले बहुत बार सुना होगा bed dates होता है और एक provision for bed dates होता है दोनों में फरक क्या होता है ठीक है let's suppose एक example से समझते हैं कि हमारा जो debtor है हमारा जो debtor है एक example से समझते हैं कि एक लाख रुपे का है इसका मतलब क्या है हमारा debtor एक लाख रुपे का इसका मतलब क्या है हमने उधार माल बेचा हुआ है कितने रुपे का एक लाख रुपे का किसी सामने वाले विक्ति को माल लेते हैं let's presume कि एक परसंट नहीं है यह दो से तीन परसंट है कि यहां पर मैं क्योंकि debtor है तो बहुत सारे debtor है माल लेते हैं इसको मैंने बेचा हुआ है बीस अजार इस इसको बेचा हुआ है मैंने कि आ साथ हजार या फिर अमाउंट थोड़ा सा चेंज कर देते हैं सत्तर हजार और इसको बेचा हुआ है दस हजार कुछ इस तरीके से जब मैंने बेचा ना तो हमारा डेटर पता है कितने का बना ये एक लाग का बना ठीक है अब हमें हो सकता है में भी पॉसिबल है कि तीन सिचुएशन है सबसे पहले बेचेट्स का मतलब क्या होता है दो वर्ड है बेचेट्स का मतलब क्या होता है बेचेट्स बेचेट्स का मतलब होता है पैसा डूबना पैसा डूबना मतलब जब हम बोल देते हैं बेचेट्स हो गया तो इसका मतलब है कि भाई अब ये पैशे आपको जीवन में नहीं मिलेंगे अगर मैं बूलू बैडेट्ट्स हो गया तो ये पैसे आपको लाइफ में कभी भी नहीं मिलने वाला पहली बात आप ध्यान रखना क्या मैंने कहा अगर आप बोलते हो कि मेरा बैडेट्स हो गया तो इसका मतलब क्या है कि ये पैसे आपको लाइफ में कभी भी नहीं मिलेगा हो गए डूब गए इसके बाद होता है हमारा एक आपने नाम सुना हो प्रोविजन ओन डेटर अब प्रोविजन फोर डेटर को बहुत तरीके से जानते हैं प्रोविजन फोर डेटर भी बोलते हैं और रिजर्व फोर डेटर भी बोल देते हैं ठीक है ना दोनों का मतलब एक ही है प्रोविजन फोर डाउट फोल डेटर का मतलब है कि आपको डाउट है कि शायद पैसा डूब सकता है पैसा जो है न जो हमारा है डूब सकता है यानि यहां पे आपकी शियोटी है हंडिट पर्चेंट और जो प्रोविजन फोर डाउटफूल डेट का मतलब है कि शायद डूब जाए क्योंकि हमारे अकाउंट का एक लौ है एक प्रिंसिपल है प्रोडेंस प्रिंसिपल यह कंजरवेटिव वो क्या कहता है हमारा कि future मैं अगर आपको अंदाजा भी हो रहा है लेकिन अगर लगता है आपको future में फाइदा होने वाला है तो जब होगा तब करना, यह rule है, तो अगर मान लेते हैं, for example, हमने बहुत सारे लोगों को समान पेचा, मैं student का ही example ले लेता हूँ, मैंने मान लेते हैं, 100 बच्चे बैच में हैं, और मुझे लगता है कि इसमें से कुछ बच्चे मेरी fees नहीं देंगे, मेरा ये क्या है, ये अ बच्चे फीस नहीं देंगे, अब कुछ का कोई definition नहीं है, तो accounts के rules के आप बोलते हैं, कि कुछ मत बोलिए, आप certain percentage अपने determine कर लिजे, 2%, 4%, 5%, तो अगर मैं बोलता हूँ कि मेरा अंदाजा है कि इतने पैसे डूब सकते हैं, ठीक है, और यहाँ पे अगर मैं आपको बताओ कि जो हमारे last वाले debtor है, मैं नाम भी बता देता हूँ, इनका A, और यह B, और यह C, मैं simple सी बात करता हूँ, कि जो last वाले debtor है, सपोज करो, जो last वाले debtor है, यह वाले debtor, यह debtor जो है ना, last वाला, इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है, इस debtor की death होगई, C की death हो गई और ये भी मान लो कि C का कोई family member भी नहीं है अकेला था इसकी death हो गई अब बताएए आपके 10,000 रुपए recover होंगे या नहीं होंगे नहीं होंगे, यानि 0% chance ही से कि आपके पैसे मिल जाए वापसी, है के नहीं तो इस situation में बोलूगा ये तो मेरा पैसा डूब गया, यानि क्या हो गया ये ये हो गया हमारा bad dates, ठीक है पहले समझिएगा bad dates किसको बोला मैंने अब मेरे पास दो बचे है अब इन दोनों में से भी मुझे doubt है कि हो सकता है maybe A मेरे थोड़े से पैसे ना दे सारा नहीं ठोड़े से और हो सकता है कि भी मेरे पैसे ना दे ऐसा नहीं है कि इसकी death हो जाएगी मुझे ये doubt है कि कई बार customer क्या होता है कि last minute ना हाँ करते करते होता ही है आज तक कोई सा ऐसा business नहीं बना जो a cruel concept follow करता हो और उसका bad dates ना हुआ होता जरूर है चाहे रुपय का हो लेकिन डूपता जरूर है ऐसा कोई business नहीं बना चाहे school हो college हो दुकानदारी हो हर किसी में अब मुझे इन दोनों पर doubt है इन दोनों के ओपर क्या doubt है कि ये सायद मेरे कुछ पैसे नहीं देगा और मेरे मन में चल रहा है कि suppose करो 10% मेरे पैसे सायद और डूब जाए तो अगर मेरे मन में ये चल रहा है 10% डूब जाए ठीक है तो इसका मतलब जो मेरे पास debtor बचा हुआ है अब मेरे पास debtor कितने थे तीन टोटल कितने का था एक लाग रुपए का अगर मैं बूलू कि मेरे एक लाग पे मुझे लगता है कि मेरे 10% डूब सकते हैं तो ये गलत होगा क्यों गलत होगा क्योंकि जो चीजे आपको confirm है उस पे क्यों doubt कर रहे हैं ये वाला point तो आपको confirm है केस से पैसे नहीं मिलेगा अगर एक लाग पे मैं provisioning करूं provision का मतलब होता है कि आप अभी से मान ले तो मुझे किसके 90,000 पे 10% हिसाब लगाना चाहिए that is 9,000 रुपए मेरे और पैसे शायद डूब जाए हो सकता है कि ये 8,000 ही डूब है और हो सकता है कि ये 11,000 भी हो सकता है और हो सकता है exact 9,000 भी हो लेकिन हमारा अंदाजा कितना है डूब जाएगा 9,000 ठीक है न तो अब सबसे पहले चैलेंज चैलेंज आ गया क्या हमारे मेरा एक question है आप से क्या एक organization में bed debts और provision for bed debts दोनों हो सकता है नहीं हो सकता हो सकता है पहले ये clarity होना चाहिए क्योंकि bed debts तो भी अब वो है जो कि मेरे पैसे नहीं दे रहा और provision का मतलब जो बच गए है उनके उपर मुझे finally एक फैसला लेना है कि इसमें से भी कितने percent नहीं डूबेंगे तो अगर मैं इसमें से minus करने की बात करूँ तो दो चीजे minus दोनों ही debtor से minus करेगा bed debts होगा तब भी मेरा debtor कम होगा और provision होगा तब भी मेरा debtor कम हो जाएगा लेकिन एक बात और ध्यान रखिएगा provision में debtor कम नहीं होता बस हम accounting purpose से कम कर देते हैं क्योंकि provision अगर करा है मैंने और मुझे अंदा जाए कि मेरे 9000 डूब जाएगे तो इसका मतलब ये थोड़ी मेरे debtor 9000 से घट जाएगा वो तो मिल भी सकता है लेकिन accounting treatment के लिए हम माल लेते हैं कि हमारे debtor क्या होगा कम हो जाएगा ठीक है तो अब मुझे सबसे पहला मेरे पास challenge क्या है मैं इसमें से bad debts पहले minus कर दूँ या फिर मैं पहले provision minus करूँ अगर मैं पहले provision करता हूँ तो इसका 10% तो 10,000 हो जाएगा जो कि क्या हो जाएगा गलत हो जाएगा तो पहले मुझे क्या minus करना चाहिए पहले हमें number one पे minus करना चाहिए bad debts और जो हमें दे रखा था that is 10,000 अब हमारा जो बचा नब्बे हजार अब इस नब्बे हजार पे आपको फैसला लेना है तो अब क्या minus करोगे provision for doubtful debts that is 10% लिया तो 9,000 अब जो 81,000 है आपके मन में आपको एक उमीद है कि 81,000 रुपिस मेरे अब मिल जाएंगे है के नहीं अगर मैं आप discount की बात करूँ आप से के discount debtor को देना है तो आप उन्ही debtor को discount देना पसंद करोगे जो आपके अच्छे debtor है ठीक है अब इसको discount दे के क्या कर लोगे जो मर चुका है उसको discount दोगे क्या नहीं दोगे कोई फाइदा ही नहीं है उसको discount दो तो पहले ही चला गया सारा लेके वो तो पूरे discount बें चला गया तो हम इसके बाद finally सबसे last में क्या minus करते है provision for doubtful provision for discount माल लेते हैं फिर नमबर दो पर माइनस होता है PFD नमबर तीन पर होता है माइनस हमें सा discount adjustment चाहे ऐसा भी हो ना कि पहले आपको adjustment में provision दे रखाओ फिर discount दे रखाओ फिर bad dates दे रखाओ उससे फरक नहीं बढ़ता आपका sequence यही होना चीए biological समझ मैं है अब एक question raise होता है कि sir आपने provision for doubtful debts ना credit में भी लिखवाया था ठीक है थोड़ा सा उसके उपर भी बता दीए पहले यहाँ पर आपको systematic पता चला पहले क्या माइनस करना है अब आपने यहाँ पर अंदाजा लगाया और माल लेते हैं मैं यहाँ पर एक आपको trading account बना देता हूँ 2023 के और 2023 में आपने अंदाजा लगाया adjustment में तो आपने यहाँ पर लिख दिया PFD कितने का 9000 debit में लिख दिया PFD कितने लिख दिया 9000 debit में लेकिन हुआ यह कि actual जो budgets हुआ था ना 2023 में वो मात्र 8000 ही हुए और यह कब पता चलेगा actual budgets साल बंदुक खतम होने के बाद पता चलेगा क्योंकि आप तो provision करते हो 31 मार्च को और 31 मार्च को माल लेते हैं कि मैंने दोनों पर provisioning लगा रखी है 31 मार्च को लगा कि मेरे भाई 9000 डूब जाएंगे लेकिन फिर जैसे मई आया तो मई में इन्होंने तो पैसे दे दिये है ठीक है अब जब इसने मई में पैसे दे दिये है तो अगले साल पैसे मिले ना अगले साल आ चुका हूँ तो अगर मैं ध्यान से पिछले profit and loss को देखूँ तो बोलूँगा यार पिछली बार तो हमने गलत दिखा दिया कि इससे पैसे नहीं मिलेंगे यही हुआ ना लेकिन एक्च्छल में पैसे मिल गए तो यानि पिछली बार हमने खर्चा दिखा रखा है इसका मतलब सर अगर आप April में 31 मार्ज को सोचो तो आपका यह P&L बिल्कुल ठीक है लेकिन वही मही में सोचो आप तो आपका यह P&L क्या है? तो इसको ठीक करने के लिए माल लेते हैं कि 8000 ही इसमें से डूबे फिर भी तो 1000 आपने ज़्यादा दिखा रखा है तो इसको ठीक करने के लिए जिस साल में है उस साल अपनी अगर हम income को बढ़ा दे उतने से जितना पिछली साल हमने ज़्यादा खर्चा किया था तो वो चीज़े balance हो जाएगा इस साल आपने खर्चा ज़्यादा करके profit कम दिखा दिया था इस साल आप क्या करो अपना income दिखा दो तो इस साल का profit बढ़ात हो तो वो क्या चीज़े हो गए आपस में compensate हो गया ठीक है आप कुछ बच्चों के mind में खयालात ये भी आ सकते हैं सर ऐसे income tax वगरा भरते हैं तो दिक्कत होगी क्या income tax के लिए अलग से P&L बनता है ये वाला P&L हमारा नहीं चलता उसका बिल्कुल अलग ही P&L चलता है तो जब हम income tax पढ़ेंगे ना semester 5 के अंदर तो मैं बता हुआ कि नया P&L कौन सा बनता है income tax के लिए इसका income tax से कोई लेना देना नहीं है किसी के mind में कोई 1% खयाल आ रहा है इसलिए मैंने बोल दिया है तो अब आपको एक यह भी clarity मिल गए कि profit and loss में मैंने जब provision trial में होता है ना तो trial balance का मतलब होता है यह पिछले साल का credit में ही मिलेगा आपको तो इसका मतलब है यह पिछले साल का आपने जो debit दिखा रहा था का आप credit करिए इसलिए मैं P&L में credit कर देता हूँ और adjustment में होता है इस साल मानिये तो जो इस साल है आपका अंदाजा वो तो debit करोगे पंज मेरी बात आपको अब जब दोनों mix adjustment आजाए तो क्या करना है तो पहले यहां तक आपको clarity कि number number किसका क्या होना चाहिए अब adjustment मेंने दोनों का को बना रख रहे इंफेक्ट से कि आपको दिक्कत नहीं होगी और मैं उससे पहले न मैंने questions भी लिखा हुआ है in fact एक आपके सामने question है और मैं क्योंक्यां कर दिया चलो मैं इसको मिटा देता हूँ question को ना answer को मिटा देते हूँ आंसर मिटा देते हैं और आंसर मैं फ्रेश कर देता हूं आपके लिए एक दम कुश्चन आपके सामने है ओहू चलिए चलिए आंसर मैंने मिटा दे आपके लिए फ्रेश कोश्चन है अब इसकोशचन में आप देखेंगे आपको खुद ही लगेगा देखो मैंने कितने सारे डेटर वगरे लिख दिया जिससे कि आपको थोड़ा confusion होगा और मेरा परपस ही है कि आपको confused किया जाए ताकि clarity हो जाए आपको डेटर दे रखा है आपको प्रोविजन फॉर डेटर दे रखा है आपको प्रोविजन फॉर डिसकाउंट भी रखा है नीचे अड़्जस्मेंट में भी प्रोविजन फॉर डेटर है और ऊपर भी प् तो इसका treatment क्या है? आपको trial balance के हिसाब से सोचना होगा. हम adjustment बात में करेंगे, पहले trial balance को देखते हैं. तो trial balance के हिसाब से देखा जाए, तो debtor assets है, that's why debtor यहाँ जाएगा हमारा. है कि नहीं? debtor कितने का दे रखा है? मैंने 1,00,000 रखाएगा. इसके बाद bet debts, trial balance में अगर bet debts हो, तो P&L के debit में बताया है, bet debts, कितने रुपए का हो गया? पाँच हजार. और अगर trial balance में provision for doubtful debts हो, तो यहाँ भी देख लो, भूल जाओ, तो credit है, तो credit ही होगा, लेकिन P&L में, YPFD यादा आ रहा है, तो 6,000. और trial balance में provision for discount हो, तो यह भी credit होगा, same asset treatment है. हाला कि trial balance में अक्सर होता नहीं है, मैंने maximum से maximum इससे बाहर कुछ नहीं हो सकता, तो हमने trial balance को खाली कर लिया, यहाँ तक सभी बच्चों को clear है, जितने बच्चे live हैं, उन सभी को भी clear है, ठीक है, यहाँ तक सभी को clear है न, क्या क्या, अब हम adjustment को na, adjustment की तरह सोचेंगे, adjustment 3 है पहले provision for debt, फिर bad debts free है, तो आपको number के हिसाब से चलना होगा, या फिर जो sequence हमने concept wise देखा है, वो चलेंगे, जो sequence है, पहला sequence किसका आता है, bad debts का, फिर किसका आता है, provision का, last में discount होता है, तो इसलिए मैंने जान बूच के, जब example मैं लिख रहा था यहाँ तो जान बूच के मै पहले है, तो इसका मतलब यह नहीं है, कि हम 10% पहले minus कर देंगे, पहले क्या minus करेंगे, यहां से हम, bad debts minus करेंगे, तो हम minus कर देते हैं, यह देखो bad debts, और bad debts कितना है, 5000 रुपे, अब हर adjustment की double entry, अगर adjustment में bad debts हो, तो मैंने बताया था, दो जखे जाएगा, कहां कहां जाएगा एक तो less from debtor, और दूसरा P&L के debit में, लेकिन सर, P&L के debit में तो एक और bad debts है, तो अब यह वाला जो bad debts है इसको हम नाम देंगा further bad debts, further का मतलब क्या होता है, और, उसके बाद और हो गया बई, further और भी ज़्यादा हो गया, तो further bad debts, कितने होगे further bad debts सर, 5000 रुपे, clear है, अब क्य और 95 में से minus कर लेते हैं, PFD मैं थोड़ा short form use कर रहा हूँ समझाने के लिए, और PFD हमारा 10% that is 9500, अब आप चेक करिए, मैंने adjustment में हो तो क्या बताया था, यह तो current year का है, तो current year का तो आपको नुकसान सोचना है इसको, तो debit जाएगा, तो P&L के debit में लिखिए, PFD that is 95, 100, अब इसमें से अगर मैं minus कर दूँ, तो 10, 85,500, अब finally हमने discount कितना कर रखा है, 5%, तो अगर discount हो, इसको आला कि मैंने लिख दिया है, अभी पता चल जाएगा आपको, discount, 5%, इसका 5%, अगर हम निकालते हैं, तो 8, 5, 5, 00, 5%, 4,000, 275 है, ठीक है, और finally minus करके, 8, 1, और मैं बार-बार बोलता हूं, आपके ने, calculator allowed है, ठीक है, ध्यान देजिएगा, तो अब यहां पे आपका, यह कहां जाएगा, सर, खर्चाईए, तो provision for discount, TIS कर रहा हूं, डिसकाउंट में, ठीक है, 8, 1, 2, 2, 5, समझे, ठीक है, तो यह हमारा है, पूरा का पूरा, जो treatment आपने देखा है, इसी treatment को एक में systematic तरीके से, मैंने लिखे दिया है, जो कि आपको समझ में आ जाएगा, systematic तरीके से क्या लिखे है, आप देखे सामने आपके है, कि जब सर आपको provision for doubtful debts, bed debts और discount तीनों चीज़े गीवन हो, तो हम क्या करते है, अगर trial balance में गीवन है तीनों चीज़े, तो bed debts P&L के debit में, provision P&L के credit में, और discount P&L के credit में, वही किया था हमने, और जब adjustment में हो, तो सबस से पहले debtor लिखेंगे, debtor में से minus करेंगे, bed debts, फिर जो बचेगा, फिर minus करेंगे, फिर जो बचेगा, फिर minus करेंगे discount, और ये सारे amount, जितने भी minus हो रहे हैं, ये P&L के कहा चला जाएगा, debit में, clear होगे आपको concept bed debts, provision for doubtful debts का, हमने एक example भी देख लिए, और concept भी सीख लिया ठीक है, यहाँ तक clear है, चलिए, इसके आगे एक और adjustment देख लेते हैं हम, adjusted purchase, question में आएगा, adjusted purchase, sir, adjusted purchase क्या होता है, देखिए, adjustment number ना, आप अपने हिजाब से लिखिएगा, जो चल रहा है, यहाँ पर नीचे हो सकता है, क्योंकि मैंने पहले slide बनाये, यह, तो उपर नीचे हो सकता है, आप अपने continuous में चल रहा होगा, वो लिखेगा, adjusted purchase, कई बार question में दे देता है, तो adjusted purchase का मतलब होता है, opening stock plus purchase minus closing minus purchase return, यह क्या होता है, adjusted purchase, तो जब कभी भी आपको adjusted purchase given होगा, तो हमें opening stock, क्योंकि वो purchase में add हो गया है, और closing stock, क्योंकि वो purchase में से minus हो गया है, और purchase return, क्योंकि यह purchase में से ही minus हो चुका है, और इन सभी को एक नाम दे दिया, adjusted purchase, तो अगर आपको सवाल में opening stock दिखता भी है, तो आपको नहीं लिखना उसे दुखारा, क्योंकि वो कहां जा चुका है, पर्चेस में ही जा चुका है, अगर closing stock भी दे रखा हो, तो उसे भी ignore करना हो purchase return, तो adjusted purchase जब हो, when adjusted purchase given, then opening stock, closing stock will be ignore, उसे क्या करेंगे, जैसे कि मैंने एक example लिया था, वैसे मेरे हिसाब से इसमें बस simple सी बात थी, आपको एक adjusted purchase का बारे में बताना था, ये टाइम पर note करवा देंगे, अगले adjustment पर चलते हैं, एक हमने depreciation करा था, तो depreciation का एक point ना pending रह गया था, that is provision for depreciation, और सवाल में आया था, और मैंने कहा था, कि इसको मैं बाद में कराऊँगा, देखो हमने depreciation का तो कर लिया था, अगला क्या है provision for depreciation, मैंने बता दिया था, शाइद एक बार चेक करो, या नहीं बताया था, करवा दिया था, अगर trial balance में given हो, तो या दो option है, या तो balance sheet के liability में दिखा दो, या फिर less from debtor, मैंने कहा था, हम ना debtor से less करेंगे, question भी किया था, अगर मैं आप से कहूँ, account की बात करूँ, तो आपको पता, एक account दूसरे side से balancing होता है, अगर मैं यहाँ पे लिखूं 50,000, माल लेते हैं, यहाँ debtor लिखूं, debtor यहाँ पे लिखूं मैं 50,000, और PFD, यहाँ पे लिखूं 5000, तो इस account के अंदर, जो भी account है, भी account पे ध्यान नहीं देते हैं, इस account में actual impact, जो final answer निकालोगे, वो कितना होगा, आप simply balancing करते हो, यानि 50 में से 5 को minus करोगे, तो आप बोलोगे sir, इस account के अंदर net में, जो सब कुछ बच रहा है, वो debt is कितना है, 45, दूसरा एक तरीका यह भी हैं, आपके पास, अगर मैं यहाँ debtor लिखूँ, पचास अजार, और यहाँ से minus कर दूँ, PFD, 5000, तो यहाँ भी कितने बच रहे हैं, 45 बच रहे हैं, ठीक है, यहाँ भी कितने बच रहे हैं, 45, समझ बा रहे हो यह चीज़े, तो accounting करने करने हैं, दो तरीके हैं, नहीं करना चाहते हैं, तो उसके opposite side लिख दो, तो इसका मतलब भी वही है, कि minus कर रहे हैं, यासे आपके सामने same example है, मैंने यहाँ minus नहीं किया, कहां लिख दिया उसके opposite side, तो net amount तो 45 ही है, और इस वाले में क्या कर दिया हैं, हमने minus, कर दिजिए, या फिर कहां दिखा दिजिए, उसके opposite side, ठीक है, तो उसी से related, यह है हमारा पूरा का पूरा, adjustment, that is, provision for depreciation, और इसका बहुत ही एक, थोड़ा सा लंबा नाम है, लेकिन काफी popular नाम है, that is accumulated depreciation, ठीक है, अकसर यह आएगा, हमारा एक न, हम PPE, property, plant and equipment, नाम से एक chapter है, that is depreciation, ES10, वो करेंगे, तो वहाँ पर बहुत पर नाम का discussion होगा, तो अगर दे रखा हो, तो अगर trial balance में given हो, तो आपके पास दो option है, whether आप क्या करिए, balance sheet में से, liability side में दिखा दीजे, या फिर less कर दीजे, debtor, दोनों में से ठीक है, मिर से पूछो के सर क्या करें, मैं बोलूँ, आप ये follow करेंगा, जादा से जादा, ये जादा से जादा examiner follow करते हैं, अगले adjustment में given हो, तो आपको क्या करना है, दो option है, या तो आप ऐसा कर सकते है, current, provision, previous, कई बार ऐसा होता है, हमारा पुराना भी provision होता है, नहीं भी बनाना होता है, तो लेस करने वाले में पता है, क्या करना, पुराना भी minus कर देना, और नहीं वाला भी minus कर देना, सुझ मैं है, और अगर आप करना चाहते हैं, कि liability side वाला option चुड़ना चाहते हैं, तो भी या liability में पुराने वाला जो है, उसी में नहीं वाला add कर कर दिखा देना, इसकी double entry भी होगी, क्योंकि adjustment की बात चल रही है, तो double entry तो हो नहीं है, तो कहां जाएगा profit and loss के debit में, और वो भी कौन से वाला, सिर्फ current year वाला जाएगा, ठीक है न, इससे related आगे भी questions आएंगे, ऐसे नहीं है कर नहीं हैंगे, तो बस एक छोटा सा यह point है, जो कि आपको याद रखना है, 10 year market में आगिया, मैंने बिल्कुल 10 year के अंदर, आप देखोगे न, तो same exactly मैंने notes भी दे दिया है, जो बच्चे पढ़ रहे होंगे, तो notes उसके अंदर same as it is, मैंने वहाँ पर print करा दिया है, जिसमें कोई दिक्कत नहीं होगे आपको, समझ में आ जाएगा, बागी मैं पढ़ा रहा हूँ, तो note तो करी रहे हूँ, आप उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है, चलिए, provision for bed dates होगे हमारा, adjusted purchase भी होगे हमारा, और आगे चलते, आगे चलते हम बात करेंगे सर goods use की, अब सर goods use, goods use का मतलब होता है, कि आपने goods को इस्तमाल कर लिया, goods का मतलब stock को इस्तमाल कर लिया, जैसे मेरा काम माल लेते हैं, कि अगर मेरा काम furniture का है, तो मैं goods को कैसे कैसे इस्तमाल कर सकता हूँ, एक तो अपने घर के लिए furniture बना लिया, that is personal use के लिए हो सकता है, दूसरा अपने दुकान के लिए, एक मैंने chair बना लिया, या table बना लिया, customer के लिए, तो दुकान के लिए use हो सकता है, ठीक है, तीसरा, अब माल लेते हैं charity में दे दिया, माल लेते हैं कहीं पे charity में बृधा असरम है, वहाँ पे मैंने बोला कि भाईया, जो बुज़र्ग है, उनके लिए मैं ऐसा करूँगा, कि पांच कुर्से डोनेट करना चाहता हूँ, ताकि वह अपना बैठे वगएरा, ठीक है, तो वह क्या हो गया, charity में चला गया, या फिर मैं ऐसा कर सकता हूँ, कि एक cheer लीजिए, और एक cheer free लीजिए आप, यानि ऐजा, मैं free sample दे सकता हूँ, आपको advertisement के purpose के लिए, ठीक है, और ये सारे जगहें पर हम goods का इस्तमाल कर सकते हैं, तो जब कभी भी goods का इस्तमाल होगा, तो दो जगहा impact आएगा, आप simple से पहले चीजों को समझ लेते हैं, फिर देखेंगे, जैसे देखो, अब माल लेते हैं मेरी मिठाई के दुकान है, और ये रहा मेरे पास, और इसके अंदर खूब सारे रसगुले हैं, ठीक है, किल लेते हैं, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, दस ही है माल लेते हैं, ठीक है, इसको छोटा कर देते हैं न, ठीक है, दस रसगुले हैं, ठीक है, अब भहिया, दस में से, एक रसगुल्ला मैंने, ये दस में खरीद के लाये था, मेरा मिठाई के दुकान हैं, तो ये बनाया था, मैंने, तो बनाया था, तो यनी, purchase इसका मतलब मेरा goods है अगर मैं आपसे goods की बात करो तो कितने रसगुले है मेरे goods के अंदर 10 है अब एक इसमें से मैंने खुद खा लिया, use कर लिया मैंने खुद खा लिया, personal तो अब मेरे रसगुले कितने बचे नो, तो मैं बोलगा मेरा purchase पहले 10 रसगुले थे मेरे पास purchase, अब मेरे पास रसगुले कितने बचेंगे, नो बचेंगे, बड़ी सीजी सी बात है, यानि मेरा कम हो गया purchase, देख रहे हो, और जब drawing करेंगे, तो impact capital पर आएगा, क्योंकि भाई, तुमने business में एक capital लगाते हो, तो दूसरा impact कहाएगा, capital, capital क्या हो जाएगा, minus, तो दो impact बद सोचो, मैंने अगर use करा, एक तो purchase गटी है मेरा, और एक मेरा क्या हुआ, capital, minus, दूसरा में बात करते हैं, एक रसगुला मैंने कोई आया मेरे दुकान में, bagger, मैंने उसको दे दिया, जा तो खा ले, यानि charity दे दि अब बचे कितने, आठ, फिर purchase कम हो गया, एक तो purchase कम हो ही रहे, दूसरा क्या है, charity में दिया, तो मेरे लिए दुकानदारी का खर्चा आई है, तो ये कहाँ चले जाएगा, expense, that is कहाँ चले जाएगा, P&L के, debit side में समझ में आ रहा है, एक रसगुला, एक customer आया, उसको मैंने free में दे दिया, एक बार तुम खा के देखो, तब लेना, as a free sample, अब मेरे रसगुले फिर कम हो गए, अब कितने बचे साथ, दूसरा free sample दिया, तो मेरा खर्चा ही है, तो ये भी कहाँ चले जाएगा, P&L के, debit में, तो आप देख रहे होगे, अगर हम कभी भी goods का use करेंगे, तो हमारा जो है, purchase हर बार क्या हो रहा है, कम हो रहता है, ठीक है न, तो simple सी बात है, तो इसी के उपर मैंने ये adjustment जो है, कहीं भी पूछा जाता है, के goods use के लिए, तो दो-तीन points है, जो कि मैंने पहले से लिखा है, और इसका लिखने का बस एक ही purpose है, कि आपको जल्दी से समझ जल्दी काम कर पाए, personal use होगा, तो drawing होगा, अगर trial balance में दे रखा है, तो less from direct capital करना है, लेकिन अगर adjustment में दे रखा है, तो एक तो less purchase से करिएगा, और एक less किस से करिएगा, capital से, ठीक है न, अब कई बार ऐसे दे रखा होता, कि जैसे रसगुले की मैंने बात करी, मैंने 2 प्राइस कितना है उसका, पांच रुपया, और कितने के लाया था मैं खुद, दो रुपया, तो अब भी है, दो दो प्राइस है, capital से क्या माइनस करें, और purchase से क्या माइनस करें, तो जब कभी भी आपको देता है, market price और cost price, तो हमेशा हम कौन सा लेते है, cost price, लेकिन हमारे drawing वाला समझ में आगे आपको, अगला point चलते हैं, हम free distribution, free distribution मतलब, बांट दिया free में भाई, जिसको हम advertisement के purpose के लिए यूज करते है, अगर trial balance में गीवन है, तो profit and loss के, खर्चा यह तो free sample, अगर adjustment में गीवन है, तो less from purchase, समझ में आ रहा है, purchase क्यों कम हो रहा है, दूसरा profit and loss के debit side में, और कौन सा लेंगे इसमें भी हम, हर जगह पर cost price लिया जाएगा, ठीक है, अब charity में दे दिया हमने, तो charity में given होगा, अगर trial balance में तो कहां दिखा देगे, debit में, adjustment में होगा, तो कहां चले जाएगा, profit and loss के, debit में, और less from purchase हो जाएगा, less from purchase हो जाएगा, ठीक है न, less from purchase loss by fire के उपर मैं अलग से लूँआ, क्योंकि न, इसके अंदर insurance claim भी आ जाता है, इसमें, insurance तो, हाँ मैं example सारे दिखा दूँआ जी और सारे चीज़े मैं बता दूँआ, tension मतलो, मेरा भी सिर्फ आप concept पो focus करो, मैं पूरा PDF दूँआ आपको, आप आराम से नोट करना है, क्योंकि मेरा purpose है, मैं ज्यादा ज्यादा खतम करा हूँ, ठीक है न, तो, दूसरा मैंने loss by fire भी हमारे goods हो सकता है, और loss by fire का अलग से होता है insurance claim मिला नहीं मिला कुछ इस तरीके से, इसको मैंने बाद में अलग से ही कराना है, तो पहले goods insurance premium, insurance premium, एक adjustment होता है, इस adjustment को अभी रुख जाईए, पहले एक कर लेते हैं, पहले हम करते है, omitted purchase, ठीक है, या फिर fix assets, इसको भी समझ लेते हैं, omitted का मतलब क्या होता है, भूलना, omitted का मतलब होता है, का मतलब भूलना, और हमेशा याद रखना हम भूलते तभी हैं, जब हम उधार खरीदते हैं, नगत वाला हमेशा याद रहता है, ठीक है, उधार अगर किसी से लिया हो, किसी को पैसे देना हो, तो भूल जाते हैं, भा लाकर हम भूल गए तो एक तो हमारा जो पर्चेज है वो पर्चेज भूल गए तो कम लिखा होगा तो इससे प्लस करना चाहिए आपको सही करने के लिए रवा डूसरा आपने कैसा खरिदा होगा यह कब फे तो एक लाईबलीсьव시면 चला जाना चाहिए है तो आप क्या करोगे एक तो अगर आप एसेट्स खरीद के भूलते हो तो एसेट्स के अंदर annually हो जाएगा और दुसरा περι Lesson में चला जाएगा अगर आप गुट्स को करेंटे हो तो पर चैश में एड जाएगा और दूसरा लैपले चैश चैट्नट्स, उसरी if प्रचेज का मतलब भूलना या फिक्स एसेट ठीक है अगर एसेट है पहले हम गुट की बात कर लेते हैं अगर गुट्स भूल गया यह ट्राइल में कभी नहीं दिखा होगा अगर हम भूली गया है तो ट्राइल में कहां से आएगा भई समझो ना अगर ट्राइल के अंदर है आपके भूले निया जो बूलने का मतलब है आपको ट्राइल में मिलेगा नहीं हमें साह मिलेगा ऑल्वेज अज्जेस्मेंट पर मिलेगा तो अगर गूट्स भूलते हो तो एक क्या करोगे आप एड़ कर दोगे कहां पर दूसरा बैलेंशीट के लाइबिलिटी में अब ए 3 क्यार्वीक पढ़ा थोड़ा सा कि उसमें छंते यूज क्या और चार में यूज किया तो चार मेंद ठोसकता है साल के बीच में भीच कर भूल थो जब भीच में ऐसे ऐसे उसमें यूज क्या है तो जो पुराना है इस चित्वीट में डेहां बूंन ह Sin इफ डेट ऑफ पर्चिस गीवन देन डेप्रीशेशन विल बी कैलकुलेट अकॉर्डिंग तो अगर डेट ऑपर्चिस बोलता है का भाई मैंने खरीदा जुलाई में तो भाई जो भूले उना एसे उसे जुलाई से लेकर मार्च तक डेप्रीशेशन केलकूलेट करो फीक है केस में पूरे साल का डेप लगा देना होगा ठीक है तो दो कॉंसर्ट बन सकता है अगर आपको डेप्रीशेशन के बारे में उस सवाल में कुछ बोला ही नहीं मानलो मैंने फरनीचर खरीदा और फरनीचर भूल गया और पूरे सवाल में डेप्रीशेशन का अडिसमेंट प क्या हो सकता है कि आपको अडिसमेंट में डेप्रीशेशन भी दे रखा रख और डेट नहीं दे रख तो इफ given in adjustment depreciation should be charged if given in adjustment depreciation on acid अगर adjustment में बोल रहा है कि depreciation लगेगा बट लेखिन date of purchase not given अब यहाँ problem आ गया है ना अगर नहीं कुछ बोल रहा है तो ignore कर रहा है लेकिन आपको adjustment में है कि depreciation लगाई है लेकिन date नहीं पता तो ऐसे situation में पूरे साल का लगाऊगे then तब क्या करना है आपने then depreciation calculate full year फुल यह ठीक है ना then depreciation calculate फुल यह करेक्ट clear रहे हैं आपर सारी चीज़े ठीक है तो यह adjustment था हमारा depreciation ठीक है एक और आगे adjustment देखें अभी एक prepaid वाला pending है उसको भी करेंगे हैं चलिए interest on capital और interest on drawing मैं सारा adjustment इसलिए करा रहा हूं आपको noting आज करने का वक्त नहीं मिलेगा आपको मैं PDF भेजूँगा और घर पे noting करोगे और अच्छे से revise करोगे के कौन सा कहा जाता है इसके बाद सिर्फ अमारा काम रह जाएगा क्लास में questions करना और जो adjustment है आपके देखोगे note निकालोगे और उसमें से चेक करते जाओगे ठीक है interest on capital और interest on drawing तो पहली बात interest on capital होता है वह हमेशा business के लिए क्या माना जाता है expense माना जाता है क्योंकि business अलग है और honor अलग है अगर honor ने business को पैसा दिया है तो business उसको liability treat करता है capital डाल देता है इसलिए liability side में और अगर उस पे interest की बात करें तो business honor को देगा expense है तो अगर trial balance में हुआ तो profit and loss के debit में चले जाएगा क्योंकि भाई यह खर्चा है अगर यह adjustment में हुआ तो profit and loss के debit में तो जाएगा दूसरा add capital में हो जाएगा ठीक है ना दूसरा क्या होगा हमारा capital में add हो जाएगा क्योंकि जैसे मान लेते हैं मैंने सामने आले business अलग है और मैंने business को क्या करा पांच लाग रुपए दिया तो capital हो गया मैंने बुला भाई तेरे ब्याज भी लूँगा मैं और ब्याज मान लिया नहीं तो मेरे business के उपर पता है कितने होगे पांच लाग तो थे ही और यह वाला 20,000 भी बिजनस पर ही रहे गया मेरा भी आज वाला तो total कितने होगे पांच लाग 20,000 इसलिए add हो गया ठीक है interest on drawing business के लिए क्या माना जाता है income माना जाता है ऐसे situation में क्या होगा एक त व्यक्त बार दोना करे Rec ic on तो इस बात को ध्यान रखेंगों बहूत को चोड़ी सावागिन से जचीज है और इसके आगे हम कौन-कौन देखने वाले कि कि एbot को रिवेल्यूएशन एसेट्स चलिए इसेट्स चलिए इसेट्स हमें प्रैक्टिकल कुशन के साथ ही करना पड़ेगा जब तक मैं प्रैक्टिकल नहीं बता हुआ तब तक नहीं होगा इंट्रस अन कैपिटल हो गया इसके बात देखते हैं इंट्रस अन लून की बात कर लेते हैं पहले हम कुछ चीजे ये ना हमारा हीडन अर्जिस्मेंट का पार्ट होता है हमने अभी तक क्या देखा था अभी कभी भी अभी तक जो मैंने सिखाया यही सिखाया आपको कि कभी भी अगर आपको ट्राइल बैलेंस दे दे और ट्राइल बैलेंस के बाहर सपोस करो कुछ भी बाते लिखी हो जैसे कि ये ट्राइल बैलेंस है आपका माल लेते हैं और मैंने यही सिखाया कि ये ट्राइल बै के बाहर कुछ भी बाते लिखो like depreciation like bad debts कुछ भी लिखा हो तो that's call यह किसे क्या बोलते हैं adjustment बोलते हैं यह सिखें लेकिन कुछ ऐसी चीजे हैं जो कि trial balance के बाहर information नहीं भी देगा फिर भी कि वह adjustment का पार्ट माना जाएगा कैसे सर्फ जैसे कि loan मैंने लिखा 10% loan और loan लिख दिया मैंने credit में 50,000 इसका मतलब loan 50,000 लिया लेकिन अब उसके ऊपर हमें 10% ब्याज देने हैं तो यह adjustment ही बन गया एक तरीके से आपको बाहर ना देखें यहीं पर percentage दे दिया और percentage के साथ- कि loan मैंने 1-4 को लिया है तब तो भी आ पूरे साल का निकालो ऐसा भी हो सकता है मैंने loan लिया आपका 39 को तो भी अच्छे महने का निकालो ठीक है ना तो date से हमें पता चलेगा हमें कितने tenure का कितने duration का interest calculate करना है और date नहीं दे रखा तो कितना निकालोगे पूरे साल का निका investment है तो एक profit and loss के debit में चला जाएगा और क्योंकि अभी इसका payment नहीं किया है आपने तो इसे outstanding interest के नाम से समझे बात लेकिन मुद्दी की बात यह है कि अगर आपको यहां पर सपोस करो पहले से ही interest on loan आपने paid भी कर रखा है for example 3000 रुपए तो इसका मतलब very clear कि भी आगर आपने पहले से ही 3000 payment कर रखा है total तो 5000 बन रहा था agree करते हैं लेकिन तीन तो payment हो चुकी है तो अब जो adjustment बनने वाला है वो 2000 का बनेगा क्योंकि पांच में से तीन तो payment हो गया तो 2000 चला जाएगा आपका add हो जाएगा profit and loss में interest के अंदर ही किसके नाम से as a outstanding interest और दूसरा चले जाएगा balance sheet के liability में किस नाम से outstanding interest चीक है अगर मानलो यहां पर दे रखा हो आपको 5000 रुपए तब तो adjustment ही नहीं बन पाएगा यह क्योंकि 5000 ब्याज बन रहा था और 5000 की payment ही कर दिया आपने तो तब तो कुछ ना लेना ना देना तो कोई adjustment नहीं होगा ऐसा situation में अगर interest बन रहा हो 6000 का तब तो एक्स्ट्रा दे दिया भाई साब तो अब prepaid हो जाएगा तो एक minus हो जाएग तो सबसे पहले loan अगर हम किसी को देते हैं तो उसके ओपर कैसे होता है उसी की हम बात कर रहे हैं यहाँ पर तो adjustment 15 मतलब number छोड़ दीजेगा interest on loan अभी आप जब note करेंगे ना तो आप adjustment का number मत डालिएगा मैं numbering मैं करवा दूँगा interest on loan और hidden adjustment का hidden adjustment क्यों बोला क्योंकि trial balance के बाहर देखने को नहीं मिलेगा like ठीक है अगर trial balance में गीवन हो तो हमेंसा profit and loss के debit में चला जाएगा जैगा जैसे मैंने एक example भी यहाँ लिखा हुआ है example में देखो यह मैंने एक trial balance बनाया है और इस trial balance के अंदर मैंने लिखा हुआ है एक लाक रुपए और यहां interest लिखा हुआ है मैंने कितना 2000 रुपए और rate 10% है काईदे से देखा जाए तो पूरे साल का 10,000 बनना चाहिए लेकिन मैंने bracket में date भी दिखा है तो 6 मैने का निकलेगा ठीक है क्योंकि 39 है तो October, November, December, January, February, March तो 6 मैने का 5000 बनना चाहिए तो 5000 में से 2000 तो trial balance में है तो adjustment कितने की बनी इनके तो अब देखिए जो 2000 पहले से trial balance में है वो तो trial balance में दे रखा है तो profit and loss के debit में चला जाएगा लेकिन जो पार्ट कहां दे रखा है adjustment में, तो adjustment की दो entry होती है ना, adjustment की, तो एक चला जाएगा कहा profit and loss के debit, profit and loss के debit में कितना जाएगा, 3000, दूसरा balance sheet के liability side में कितने चले जाएगे, 3000, ठीक है, और interest कैसे निकाला आपने, 10% निकाल दिया और 6 महीने का था, मैंने अलग-अलग example लेके कर रहा था यहां पे, छोड़ी आपको यह वाला point अगर समझ ही आ गया तो इस वाले example को लिखने की जोरत ही नहीं है, ठीक है, clear रहा था, कोई दिक्कत, ठीक है, अब ऐसा भी हो सकता है, क हम किसी को लोन दे सकते हैं, है न, कि मेरे पास कोई employee काम करता है, उसने बोला, मेरी बहन की शादी है, मुझे 5 लाग रुपे चाहिए, मैंने लोन दे दिया, यह लो 5 लाग रुपे, और धीरे धीरे अपनी salary में से कटवा ले ना, या दे दिना 5 सल बाद, क्योंकि जो trusted employee होत है कि interest on investment हो गया, एक तरीके साफ ने किसी को दे दिया, या फिर interest on investment कहलो, तो interest on investment हमारे business के लिए ये भी hidden adjustment होगा, like same, लेकिन ये business के लिए income माना जाएगा, क्योंकि जब मैंने loan किसी को दिया है, या मैंने कहीं पे माल लेता है, debenture खरीद लिया, या bank में FD करवा तो उससे हमें ब्याज मिलेगा, ठीक है, तो same condition है, दिखें, जैसे मैंने 10% एक लाख बोला, interest 2000 बोला, तो 10% का मतलब 10,000 होना चीए, अगर 10,000 में से आपको 2000 मिल गया है, तो adjustment कितने की बनी, 8,000 की, तो अगर आपका इस पे given होगा, तो profit and loss के credit side में कितना चले जाएगा, सबसे अगर trial balance में हो, कहाँ पे given हो, मैं लिख देता हूँ, अगर trial balance में given हो, तो profit and loss के credit side कितने रुपे, 2000 लिख देंगे, ठीक है, और जो adjustment में given है, तो adjustment के हिसाब से देखा जाए, तो 2 तो दे ही दिया हमने, तो adjustment के हिसाब से कितने बने यहाँ पे, 8,000, तो एक तो profit and loss के adjustment में दे रख 8,000 रुपे, ठीक है, और दूसरा balance sheet में accrued interest के नाम से चले जाएगा, that is, 8,000, तो total P&L में कितना जाएगा, दस ही गया न, 8,000 तो add हो गया न, इस ही अंदर जाके वो, finally देखो गये तो, क्योंकि यह भी कहां गया, P&L के debit में, और adjustment वाला भी कहां गया, P&L के credit में, और adjustment व 10,000, समझे ही बात आपको, लेकिन आपका assets कितना बना, जो मिला नहीं है, तो मिला कितना नहीं है, 10 में से 2 तो मिली चुका है, तो 8,000, तो 8,000, that's why यहां चला जाएगा balance sheet के assets, समझे बात आप, इसके बाद हम देखें, outstanding rent, कई बार examiner, जो है न, कुछ इस तरीके से आपके साथ game plan करता है, चीक है, outstanding rent हमने देख लिया, हाला कि adjustment है, outstanding, क्या outstanding होगा, trial में, तो balance sheet के liability में, adjustment तो add in expense और balance sheet के liability में, लेकिन वो adjustment है, अभी हम hidden adjustment का part कर रहे हैं, कई बार आपको ऐसे लिखेगा, rent और bracket में लिख देगा 11 महिने, तो इसका मतलब जो यह 22,000 है, वो 11 महिने का है, और आप हमेशा याद रखना, जो आपका profit and loss बनता है, profit and loss, always पता है, कितने म energy time का बना सकते हो, लेकिन हमारे slivers के according, यह हमेशा 12 महिने का बनेगा, तो अगर आपने 11 महिने का rent है, तो इसका मतलब होगा rent तो 12 महिने का ही, लेकिन आपने payment कितना कर रखा है, क्योंकि यह trial balance है, trial balance के अंदर जो भी कुछ होता है, वो चीज हो चुका होता है, past event होता है, त अगर debit में तो payment हो चुका है, तो अब इसका मतलब हमारा एक महिने का rent अभी देना बागी है, यहां से पता चलेगा, एक महिने का rent कैसे निकालोगे, that is आपका rent जो है, वो दे रखा है आपको 22,000, और यह है 11 महिने का, तो अगर हम 11 से divide कर दें, तो यह एक महिने का आगिया, ठीक है न, अब आपको पता है, एक महिने का outstanding है, तो into में 1 कर दीजिए, अगर दो महिने का outstanding होता, तो into में क्या कर देते, दो, सपोस करो मैं bracket में 11 के बदले 10 लिखता, तो मैं यहां पर क्या करता, यहां पर करता 22,000, और divided by 10, और into में क्या करता, दो, तो जो answer निकल के आत और यहां वाले case में निकल का है, 4400, ठीक है, तो ऐसे situation में जो answer निकल का है, सारा outstanding है, तो एक तो अगर profit and loss, trial balance क्या होगा इसका adjustment, trial balance में given है, profit and loss के debit side add expense में हो जाएगा, यानि क्या होगा, जो profit and loss बनेगा, उस पे से पहले से हमारा rent लिखा होगा, जो rent था हमारा, that is 22,000, और इसके अंदर add कर देंगे हम, outstanding rent, और that is आपका 2,000 रुपी, तो टोटल profit and loss में कितना आ जाएगा, 24,000, अब outstanding क्योंकि इसमें कितना है, सिर्फ और सिर्फ, 2000, तो balance sheet के liability side में चला जाएगा हमारा मात्र, 2000, समझे, हाँ, क्योंकि hidden adjustment हम कर रहे हैं, तो hidden adjustment trial balance के बाहर होगा ही नहीं, वो हमेज़ा कहां दिखेगा, आपको trial balance के अंदर ही दिखे, ठीक है, आगे हमारा revolution, revolution अलग से होगा, आपका ये assets अलग से करेंगे हैं, और revolution के बाद sales approval basis भी अलग करेंगे हैं, पहले आप यहां तक एक बार सारा adjustment में दिखाता जाता हूं, सिर्फ, आपने क्या करना है, एक बार फटा फट जो मैंने बताया, recall है, दिमाग में याद है, या नही है, सिर्फ वो देखना है, ठीक है, मैं सारा दिखा देता हूं, एक एक करके जो भी doubt होगा, पूछ लेना, ठीक है, फिर हम आगे बढ़ेंगे, और आगे फिर adjustment पे चलेंगे, अगर आप बोलोगे कि सर ज्यादा हो जाएगा adjustment, तो मैं skip करके कल क्लास रख लूँआ, नहीं त स्टार्ट किया था, आज किस से स्टार्ट किया था हमने, प्रोविजन फॉर, बैट डिट्स हमारा पहले हो गया था, प्रोविजन फॉर बैट डिट्स भी हो गया था, इसके बाद हमारा प्रोविजन फॉर डाउटफुल लेट्स समझा हमने, इसका treatment मैंने यहां पे बता दिया है अब देखिए यह समझ में है पूरा याद है अब इस है दोनों रिजर्फ और डिटर भी सेम है अब प्रेंट पेज यहार मुंगा के दिखा दू बच्चों को दिखा देता हूं जेयर मुंगा का फ्रेंट पेज पूछ रहे हैं ग्रीन कलर का है यह ग्रीन है यह देख लिजिए लास्ट लास में बताया था और मैं इसका लिंक ही डाल दूंगा आप डिस्क्रिप्शन में आप बाए कर लेंगे ताकि यह जेयर मुंगा का फ्रेंट पेज है कि इसमें किसी को दिक्कत है जितने बच्चे लाइव है अगर किसी को दिक्कत है तो आप पूस सकते हो बाकी ओफ-लाइन में आप भी देख लो क्लियर है यह वाला पॉइंट चलिए आगे चलते हैं इसके ट्रीटमेंट हो सकता है यह मैंने आपको एक्सांपल समझाया था करेंट एर करेंट एर नहीं टूटल करेंट एर प्लस है वह बीच में देखा यहनि जो प्राना था वह भी माइनस कर दो वह भी माइनस कर दो तिक है क्लियर ए है यह समझाय था आपको डारो भी हो गया प्रोविजिन फो फोर द्ट दो निलाए लिए त कि इसके बाल EMेगा और प्रींट कर देख ले पहरी है रहे है वあ कि नाइन तब भी नहीं जाता हमारा एक तो परचेश माइनस हो रहा है वह कि ट्रेडिंग हो रहे है वह छो प्रेडिंग वाह णिए अगर आप मुझे बिजनस समझना ठीक है और आपने मेरे से पैसे निकाल लिए तो ड्रोइंग हो गया अब मैं बोलूँगा भाई जो तुमने मुझे पैसे निकाले हैं मुझे उसका ब्याज लाओ तो वह तो मेरे लिए इंकम है और जैसे ही मैं आपसे ब्याज लूँगा या लेने वाला हूं मैं अपने पी एंडर के क्रेडिट में दिखाऊ आँगा समझे बात लेकिन जो ड्रोइंग है वह मेरे ना तो इंकम है ना तो खर्चा है जैसे ड्रोइंग निकाला तो मैं बोल द यह साथ त्यूज्डे ना इस वीक इस चप्टर को वाइंड अप कर देंगे हम क्लियर इसके बाद हमने देखा एक्जांपल था एक्जांपल के बाद लाइफ इस वारेस मैंने बाद में कराना है ओमिटेड पर्चेस एसेट्स का हो क्या हो गुट्स में तो दिक्कत नहीं ह है जो कि मैंने तीन पॉइंट लिख दिया है आपको यह दियान रखना है कि देख लेजे किसी को ड़ा हुआ है क्लियर है चलिए आगे चलते हैं इसके बाद हमने क्या देखा सर इंट्रस ऑन क्यापिटल और इंट्रस ऑन ट्रॉइं ठीक है जब अट्जस्मेंट में हो तो क क्या होगा रसे डिया इंट्रस ऑन लून जब हम लोटेंगे तो वहां पर क्या करक्त में ठीच होगता है क्या होता है कैसे कैसे होता है उसके वाद इसको मैंने एक तरीके से लिखा हुआ था जो कि अपको सौंझ में आपको मंगवा के ना टैनियर मैं दिखा दूँगा नेक्स क्लास में दिखा दूँगा आपको मैं सारे सेंपल समगा के फिर मैं आपको दिखाई दूँगा टैनियर वैसे नियर वाई शॉप पे लो तो ज्यादा बढ़िया है मैं दिखा दूँगा पेज कुन सा है ठीक है अब इंटरस्ट ऑन इन्वेस्मेंट यह इसका उल्टा था वो खर्चा था यह इंकम हो जाता है क ठीक है तो इंडी वीजिस्वल के हिसाब से निकम्कमdoor कंपनी लिया है यारु बिजनस से किसी से पैसा लिया है तो उसके उपर यह ना इसमें बिजनस ने लोन ही लिया है दिया हो तो उसके लिए यह है सब कुछ सामने है कि किसी को हम देते हैं न तो इन्वेस्मेंट होता है वो एक तरीके से क्योंकि हमने इन्वेस्ट कर रखा है भाई ठीक है इसलिए इन्वेस्मेंट लिखती है और जब loan to होता है तो इसका मतलब loan दिया है और loan from का मतलब लिया है ध्यान रखेगा है Accrued income Accrued income add in income हाँ जो P&L के credit side है वहाँ पे income में add कर देखें ठीक है Out sending rate देख लो आप तो हमने यह adjustment अभी किये हैं अगर आप बोलते हो सर आगे चला जाए तो और भी चलते हैं हम आगे पताईए Revolution assets तो हम करेंगे पता है कब property plant equipment PPE के नाम से एक चप्टर होगा उस नहीं पर हाँ अभी देखो एक sales on approval है मैं दिखा देता हूँ एक loss by fire मैंने बोला था अलग से कराऊँगा यह loss by fire भी है इसके अध common dates है इसके बाद फिर bills receivable है इसके बाद फिर overvalued of stock है इसके बाद stock closing stock है इसके बाद commission manager का है इसके बाद फिर आपका इस ओवर वेल्यूड of closing stock हाँ तो मैं पहले से लिख रखा है सिर्फ मेरा काम बोलने बोलने का है ठीक है ठीक है इसके बाद फिर हमारे GST भी होंगे आप पीछे paper में देखेंगे ना आपके पास book है तो देखो final account का कैसा question आये था लास्ट में paper का question देते हैं शायद है देखो मिल जाएगा बीस number का question आया वा था final account का आपके बुख उसने ले लिए है कि कल लेके आएंगे आपके लिए हैं आप लेके आगे बुख तो मैं थोड़ी जाता रहूंगा तो एक एक बुख लेना आप चले जाओ इसकी भी आना मैं पैसे देता हूं कि आपके पास टाइम नहीं मेरे पास टाइम है तो साम को तो बैठे रहते हैं यहां पर अभी कल वाली क्लास जो होती है ना आपकी जो टीटेस वाली होती है वाली तो भी नहीं चल रही है हुआ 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 है तब क्लास में अभी कैसे आयो हुआ है ऐसा ही कर लो बस एक घंटे की दुबाद है एक घंटा भी नहीं लगना स्कूटी से जाओगे आप इसकूटी है क्या है नहीं है कि सर एक बार टैनियर दिखा प्लीज टेल प्रांशी सिंग क्या डाउट है आपका सर जी आर मुंगा के बुक का फ्रेंट मैंने दिखा दिया जी आर मुंगा का दिखा दो एक बार और दिखा देते हैं मैं लिंक भी डाल दुआ ना जिन बच्चों का घर क्यूंकि बच्चे दूर दूर के भी होते हैं यह देखे बुक और प्रोग्राम और ओनर सबका यही है इसके ओपर लिखा हुआ है in fact BCP और BCH दोनों लिखा हुआ हुआ बीकॉम बीसी एच बीकॉम ओनर और बीकॉम का मतलब होता है सिर्फ प्रोग्राम यह दोनों के लिए अब एक ही बुका रही है क्योंकि स्लेवर्स सबका सेम कर दिया है पहले दो दो बुकाए करती थे तो कल क्लास रखा जाए कि कल कितने बज़े रखा जाए छे बज़े शाम को ठीक रहेगा कल साथ बज़े तो मेरी ओर्डेडी कलास राती है साथ बज़े में तो पॉसिबल नहीं है उससे पहले का टाइम बताओ आप मुझे छे बज़े इसलिए बोल रहा हूं कि छे से साथ लेके फिर साथ से मेरा बैक टू बैक हो जाएगा आपके कितने बज़े क्लास है छे बज़े क्लास है आपकी छे बज़े अगर आपकी क्लास है सुबह देख लो अगर कल क्लास रखवाना है तो एक तो छे बज़े का टाइम है नहीं तो फिर परसो रखवा हो परसो तो होती है रखवा होगे क्या रख रहे हैं कल 6 वज़े और कल 6 वज़े हम आगे अड्जस्मेंट जो रह गया है और आपको इन सभी का अगर अभी नूट करना है तो नूट करने के लिए मैं टाइम दे सकता हूं मैं तो बैठाई हूँ अगर आपको पीडियाफ चाहिए तो मैं पीडियाफ भेज दूँ अगर पीडियाफ अगर देता है तो प्रस्नली सबको तो पीडियाफ फीडियाफ फिर पीडियाफ सुबह 10 बजे मिलेगा अब को अभी नूट करें कर लो हाँ ज्यादा थोड़ी नहीं है अभी नूट कर लो जो लाइव वाले बच्चे हैं वह लीव करना चाहते कर लेंगे उनको तो पीडियाफ मिली जाना है नहीं ट्रेलिग्राम नहीं आपका ग्रूप ना पहली अप्लिकेशन पर बना हुए देखो आज हमने यहां से गया स्टाट आज है क्यों यहीं से यह तो जिस पर आप क्लास ले रहे हो उसी पर आप चैट में जाके देखना जो सिक्षा धाम का एप्लिकेशन है अगर आप लैप्टॉप से ले रहे हो तो फिर एप्लिकेशन डाउनलोड कर लो वहां पर मिल जाएगा आपको कि पहले प्रोविजन दिखा दे चलो पहले प्रोविजन देख लो यह रहा कि यह है कि नंबर कौन से चल रहा था कि आपने अकॉर्डिंग चलना यहां के नंबरिंग से मत देखना कि कल की क्लास जितने बच्चे लाइव में कल शाम को छे बज़े अगेन क्लास रखेंगे और छे बज़े हम इसको कम्प्लीट कर लेंगे जितना हो सकता है मैक्सिमुम मेरा टार्गेट तो यह है इस वीक में उसे खतम कर दें ठीक है कि सो देट हम नया चप्टर स्टार्ट कर पाएं क्यूंशन देखा कैसा आया वाथ एक्जाम में था पीछे पीपर में अट्जस्मेंट कितने थे उसमें छे अट्जस्मेंट है जी एसटी भी आया वाथ है अनो पर दो पर दो अब आप अगर आप नोट कर रहे हैं तो साथ के साथ नोट करते जाहिएगा और जिनको लगता है कि पीडिएफ से कर लेना चाहिए मेरे साब से अभी कर लिजिए मैं बहुत दीरे दीरे चलूँगा यस चले ठीक है अब जितने बच्चे नए एंडरोल हो रहे हैं उनको स्टार्टिंग से जो लाइव क्लासिस चल रही है वहीं से देखते चलिए कोई दिक्कत नहीं होगा फाइनल अकाउंट ही स्टार्ट किया है और जो बच्चे पुराने हैं उनको तो कोई इशू होना नीची हम कंटीनू चल रहे हैं पहले हमारा टॉपिक क्या है सारा अरजस्मेंट खतम कर लेंगे फिर जी एस्टी खतम करेंगे फिर हम सीधा सीधा कुश्चन करेंगे इस हपते में हमने कहा था कि लगबग लगबग चैपटर खतम कर लेंगे यानि अडजस्मेंट शारा तो जितने भी अडजस्मेंट हमने कर लिए हैं नमरिंग डलवा रखा है अब उससे आगे बढ़ने वाले हैं अब बात को पहले समझ लेंगे, अब बात को पहले समझ लेंगे, अप्रूवल का मतलब होता है, के डिपेंड करता है, मतलब के काम वर्ग जो है न, किसी के इच्छा पर डिपेंड करना, जैसे आपको मानलो 12th क्लास में हो, और आपको छुटी चाहिए, 10 दिन के लिए गाउं जाना है, तो ये अप्रूवल क्लास टीचर के उपर डिपेंड करेगा, वो छुटी आपको दे भी सकते हैं, और नहीं भी दे सकते हैं, दोनों चीजे हैं, सेम मैं इसी बिजनस के पॉइंट अभी से देखूँ, तो मानलो मेरी एक दुकान है, ठीक है, आप समझना बात होगो, ये मेरी दुकान है, ठीक है, और मैं जब बिजनस कर रहा हूँ, तो मैंने अपना, एक ट्रेडिंग पी एंडल भी बनाया ही है, सिंपल सा एक बना लेते हैं, ट्रेडिंग पी एंडल, और बैलेंशिट, ठीक है, ये मेरा बैलेंशिट, और एक मेरा ये ट्रेडिंग अकाउंट, मेरे पास जो परचेज है, माल लेते हैं, एक लाक रुपे का है, और जो मेरा सेल्स है, पहले की कहानी बता रहा हूँ है, माल लो दो लाक रुपे का है, ठीक है, और, मेरे पास डेटर, माल लेते हैं, पचास अजार रुपे का है, टोटल ये, ठीक है, हमारे पास, जो स्टॉक वगेरा, हम बाद में थोड़ा सा, मैं इसमें अपने हिसाब से कर दूँ आँ, माल लेते हैं, मेरी जो दुकान है न, वो क्लॉथ का है, यानि कपडे का, और जो मेरा कपडे का दुकान है, और मेरा एक फ्रेंड है, ठीक है, और एक फ्रेंड जो मेरा है, और मान लेते हैं, यह मिस्टर A है, अब जो मेरा दोस्त है, वो दोस्त मेरे दुकान पे आता है, और वो कहता है के भाईआ, मुझे न, कुछ cloth देखना था, मुझे चाहिए आपके दुकान से, तो जब friend है, तो दुकानदार, यानि मैंने कहा आपने दोस्त को ले सकता है, मैंने तीन-चार चीजे दिखाया, जीन्स भी दिखाया, शर्ट भी दिखाया, जीन्स और शर्ट दिखाया, इसको ठीक है, अब मेरे दोस्त को न, कोई भी कपड़ा पसंद ही नहीं आए, बोला नहीं यार, पसंद नहीं आ रहा मुझे, और ये पता नहीं घर वाले अलाउड करेंगे नहीं करेंगे मान लेते हैं कि ये ठीक नहीं लग रहा तो मैंने उसको suggestion किया यार ये दोनों चीजे ले जा मेरी बात मान ये अच्छा कपरा है और तु इसे लेके जा और उसको मैंने ये समान बेचना पता है कितने का है 2000 रुपए का तो और मैं जो इस समान को चाहे कितना भी दोस्त है कोई अपने बिजनस थोड़ी ना बिना प्रॉफिट पे बेचेगा और ये समान मैंने खरीदा था 1800 का यानि ये मेरे लिए क्या है और ये हमारा सेल्स है मैंने अपने दोस्त को मेरे दोस्त को लेना नहीं था पसंद नहीं आये लेकिन मैंने बोला तू इसे ले जा और पसंद आये तो ठीक नहीं आये तो मुझे बापसी दे दियो मैं थोड़ी जबर दस्ति कहा रहा हूँ कि तिरे को लेना ही पड़ेगा और पैसे भी अभी मत दे तो अगर समझ में है तो रख लिए अगर ऐसा option आपको मिले तो आप एक पर को avail कर ले तो ठीक है यार ले जाते हो दिखा लेते हैं घर पे पसंद आ जाएगा तो ठीक नहीं तो तिरे कल दे जाओंगा मैं जैसे ही मैंने इसको दिया समान वैसे ही मैंने सोचा यार ये मना कहां कर देगा इतना अच्छा समान दे रख है तो ये consider कर लेगा ये तो बिक्या जैसे ही इसने सोचा बिक्या तो सबसे पहले इसने अपना सेल्स बढ़ा दिया बोला मेरा सेल्स दो हजार रुपय का और हो गया जो कि मैंने अपने दोस्त को बेचा था ठीक है और सपोस करो यहाँ पे मेरा क्लोजिंग स्टॉक जो पहले था मैं कलर सेम रखता हूँ जो पहले से मेरा क्लोजिंग स्टॉक था तो मैंने का भाईया चल भाई सेल हो गया तो इसमें से मेरे समान निकल गया समान पता है कितने का निकला क्योंकि मेरे लिए इसका स्टॉक का कॉस्ट प्राइस था यानि मैंने 1800 का समान 2000 का बेचा तो मेरा सेल्स बढ़ गया कितने का 2000 का और मेरा यहां से माइनस कितना हो गया 1800 ट्रेडिंग में से सेम बैलेंश शीट में भी क्लोजिंग स्टॉक आता है नहीं आता है तो balance sheet में भी पहले मेरा closing stock कितना होगा 2000 मेरा यहां से minus कर दूँगा कि मैंने समान बेचा है sale कर रहा है कितना minus करूँगा और मेरा debtor बढ़ जाएगा क्योंकि उधार बेचा है अभी पैसे तो मिले नहीं तो debtor बढ़ जाएगे तो debtor को मैंने कहा sales कर दिया है कितने का 2000 जब मैं अपने दोस्त को बेचूँगा तो आप यहां तक देखो कि यही करने वालों मैं और आप होगे तो आप भी यही करोगे न इसके अलाबा तो कुछ नहीं होगा सोचो दिमाग लगाओ अब ऐसे करते करते जितना मैंने काम किया ऐसे करते करते आ गया 31 मार्च और 31 मार्च को हमें final trading and profit and loss बनाना है मैंने अपने दोस्त को phone लगाया यार वो तिरको मैंने jeans और shirt दिया था तो घर पे दिखा लिया उसने कहा कि घर पे तो दिखा लिया लेकिन घर वालों को पसंद नहीं आया मैं कल तुझे दे जाऊँ किसने बोला अब जो मैंने ये काम करा हूँ ये तो accounting गलत होगी भाई हो गई ने गलत क्योंकि मैंने तो सोचा थे ये तो लही लेगा मैं इतना confidence में था तो गलत क्या किया मैंने जो मैंने sales यहाँ पे दो लाख दो हजार दिखाया हुआ है जो मैंने ये stock अपना दिखाया हुआ है जो मैंने यहाँ debtor बावन हजार का दिखाया हुआ है पहले से और जो मैंने यहाँ यहाँ पे अठारा हजार दो सो का दिखाया हुआ है 18-100 rupy है मैंने 48 rupy यह सब गलत हो गया अब मुझे ठीक करना है तो ठीक करने के लिए क्या क्या करना पढ़ेगा क्या मुझे sales बदलना पढ़ेगा क्या मुझे sales को बदलना पढ़ेगा या नहीं पढ़ेगा पहले यह बताया मतलब मेरे दोस्त ने मना कर दिया मेरे दोस्त ने मना कर दिया कि भाई हम नहीं ले रहे लेकिन मैंने जो एंट्री कर रखी है पहले से अकाउंटिंग यह क्या मान के कर रखा है यह काम तो तो भाईया सेल्स पर फरक पड़ेगा क्या पढ़ेगा सेल्स पर फरक जो आपने सेल्स दिखा रहा है क्या गलत है तो यहां से लेस कर देंगे कि वो सेल हुआ नहीं उसको बोलते हैं सेल्स on approval basis मैं short form थोड़ा ले रहा हूँ कितना माइनस करूँ है यहां से 2000 यानि अगेन मेरा जो सेल्स है अब 2,00,00 का ही रह जाएगा चीक है ना क्या मेरा डेटर पर फरक पड़ेगा क्योंकि जो मेरा डेटर 52,000 है अब वो 2000 तो रहा ही नहीं मेरा डेटर तो यह भी क्या हो जाएगा हमारा यानि देटर इस कितने यह 11 वी में यह अड़िस्मेंट नहीं था आपका अब इसके बाद स्टॉक पर फरक पड़ेगा स्टॉक मेरा क्योंकि वो जब समान मुझे वापसी दे के जाएगा तो मेरा स्टॉक क्या हो जाएगा दे के जाएगा ना हमें समान तो मेरे तो गोडाउन में प्लस हो जाएगा अब जितने का समान मैंने माइनस किया था अठारा सो का और यहां भी क्या होगा हमारा क्लोजिंग स्टॉक में भी समझ रहे हो यानि जो मैंने ग्रीन मारकर से कराई यह अड़िस्मेंट है क्योंकि अड़िस्मेंट तो लास्क में पता चलेगा ट्राइल बनने के बाद तो अब आपका अड़िस्मेंट देखो क्या हुआ दो जगहे से सेलिंग प्राइज माइनस हो रहा है सेल्स में से क्या माइनस हुआ है दो प्राइज है यहां पे एक है हमारा cost price, एक है हमारा selling price, तो sales में से क्या minus किया, और debtor में से क्या minus किया, और हमने closing stock में क्या plus किया, यानि entries की 4 जगा जा रही है, लेकिन ये सवाल तब तक आपके लिए possible नहीं होगा, जब तक आपको दोनों price पताना हो, कि एक दोस्त को मैंने 5000 का समान 6 में बेचा था और उसने मना कर दिया, अगर ये बात पता चल गई आपको, तो 5000 का समान 6 में बेचा था तो 6000 sales से भी minus कर देंगे, और 6000 debtor से भी minus, और 5000 का समान 6 में बेचा था तो मतलब 5000 closing stock में दोनों जगा एड हो जाएगा, समझ रहे हो, अगर मैंने बोला, मैंने 6000 का समान बेचा था दोस्त ने मना कर दिया, तो नहीं बन पाएगा ये काम, आपको ये पता होना चाहिए, अब examiner यहां पर पहले यहां तक clear है आपको, examiner यहां पर पता है क्या चलाकी करता है, examiner यहां पर एक बात दिखाता है चलाकी में, आपको बोले मैं आपो लगा, समझ रहो, तो हम percentage का भी देख लेंगे कि क्या कर सकते परसंट हैं करते हैं, यहां परसंटेज का चली आएए, देखी लेते हैं, सबसे पहले अरजक्षमेंट का information का information देख लेते हैं, और फिर मैं इस percentage कीत in खरहों कि क्या करनी है percentage में ठीक है यह मिट रहा है और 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 आपके लिए चार एक्जामपल में सुरू से करूँ आए इसके दो तरीके होते हैं लेकिन अभी हम लॉंग प्रोसेस में चलेंगा हम जल्दी जल्दी भागने की जूरत नहीं है अब देखें सबसे पहले sales on approval basis आपको दिख रहा है दिख रहा है ना sales on approval basis पे होगा तो एक तो debtor sales में से क्या हो जाएगा selling price समझ में आ रहा है दूसरा क्या होगा debtor में से भी यह भी समझ में आ रहा है क्यूं कर रहे है तीसरा क्या होगा closing stock में add हो जाएगा लेकिन कहां पे trading में और फिर से closing stock में add हो जाएगा कहां पे वही चीज़े मैंने आपको यहां बताई है सारी चीज़े समझ में है तो पहले बताओ यह adjustment clear है अब जब आपको examiner percentage के terms में देगा तो उस percentage को हम कैसे calculate करेंगे समझना होगा देखो चार example है यह चार example से ज़्यादा कुछ नहीं बनता मैंने बोला यहां पे sales है आपका कितने 500 रुपए GP on sales 20% जो formula होता है आपका sales का हमेशा याद रखिएगा होता है sales is equal to cost और plus में gross profit ठीक है cost plus में यही सी खाया है हमने आज तक अब आपको GP किस पे sales पे और यह भी क्या है sales आप देखे यह भी sales पे और यह भी क्या है sales है तो इस situation में हमें sales तो पता है और हमें question में करने के लिए क्या चाहिए अब cost चाहिए होगा तो कॉस्ट कैसे निकलेगा आपका इस formula में put कर दीजिए sales कितना है cost नहीं पता इसको x ले लीजिए और GP किस के उपर है sales के उपर कितने percent 20% तो इस 500 पे 20% कितना आएगा सही है आप x का value निकालेंगे तो कितना आ जाएगा तो आपने देखो बड़े आसानी से आपने क्या करा cost निकाल लिया और आपने sales आपको जब दे रखा हो clear है चलो आगे आपको कहता है sales दे रखा है लेखिन GP किस पे है यहां पर आजाता है पंगा कोई ज्यादा दिक्कत नहीं है आप सीधा समझे formula क्या बताया हमारा sales is equal to cost plus GP आपको क्या sales दे रखा है जी दे रखा है क्या cost दे रखा है नहीं दे रखा लेट कर ले अब GP किस पे कह रहा है cost पे 25 परसेंट इसका मतलब x का 25 परसेंट क्योंकि cost तो x ही है ना समझ रहे है बात को तो अब x की value solve करोगे और x की value क्या result आएगा x किसको माना है हमने cost को अब x की value solve करेंगे तो यह आ जाएगा 500 is equal to x plus में x by इसको पूरे 4 से divide हो जाएगा x by 4 अब जब इसको solve करेंगे तो कितना हो जाएगा 45 x divided by 4 तो 500 is equal to 5 x divided by अब multiply कर दो इसके आगे मैं यहां कर रहा हूं कितने आ जाएगे 400 तो x की value क्या आ गई हमारी 400 आप solve कर लिजेगा इसको अब देखो cost पता चलिया सर यह दो क्यों निकाल रहे हो cost क्योंकि आपको चाहिए ना एक cost प्लस करना है और sales क्या करना है minus अगर दोनों amount के terms में देजाए तो कोई दिक्कत नहीं है लेकिन in terms of percentage देदे तो समस्य आ जाएगा हमारे ठीक है अब देखिए यहां पर आपको क्या दिया है cost और मैंने बोल दिया suppose करो GP on cost 20% ठीक है अब formula क्या है sales is equal to cost plus GP sales दे रखा है नहीं पता एक्स माल लो cost दे रखा है पता है कितना है हमारा 500 रुपए और GP किस पे cost पे तो cost पे 20% निकालो की कितना है 100 तो x का value कितना आ गया 600 यानि मैं यहां पर एक चीज़ देख रहा हूं कुछ point में तो सीधा ही निकाल रहे हूं और इस यह वारा थोड़ा से लंबाए नहीं है इन दोनों से तो फरक पता ही क्या है यहां पर आपको sales दे रहा है और GP sales पे दोनों सेम बात कह रहा है यहां प अब लेंदी calculation हो जाता है जब आपको sales दे दे और GP बोले cost के उपर यह cost दे और GP किस पे बोले आप देखो इसमें cost दे रखा है 500 और GP सिर्फ 20% बोला यह नहीं बोला किस पे है तो जब कभी भी GP किस के कितना percent है ना पताया जाए तो हमेशा पता है किस पे consider करना सहाब यह कि cost plus में sir sales कितना है नहीं पता है ना x मान लेते हैं cost कितना है पता है 500 GP किस पे sales पे है ना इसका 20% या नहीं x by 5 हो जाएगा अगर इसको पूरा solve करे तो हम अब x की value solve कर लो x minus में x by 5 is equal to 500 यहा जागा 4x 5 is equal to x की value निकल जाएगी क्या एगी x की value 25 divided by 400 पच्चिस सो divided by 4 625 आ गया मैंने direct निकाल दिया तो आपको sales भी पता चल गया और cost भी पता चल गया हाँ बिल्कुल separate separate अभी question देखेंगे तो अलग अलग ही दिखाते है वैसे तो यह कौन सा adjustment था sales on approval basis इसमें दो चीजे चाहिए आपको एक cost price चाहिए और एक selling price अगर रुपए के terms में दे रखा है तो कोई जंजटी नहीं है percentage के terms में दे रखा हो तो यहां दिक्कत आएगा अभी मेरे पास book का लगावा नहीं है अगली class में मेरे पास book का print out जैसे भी आता है मैं question पूरा typing करवा रहा हूं तो उसके accordingly आपको फिर मैं दिखा भी दूँँगा देखो इसमें जिनके पास book है लास्ट में बता दूँगा इसमें चेक करो ऐसे दे रख आपके किताब में है question ठीक है चलिए अगले adjustment में चलिए यहां तक किसी बच्चे को doubt clear है यहाला point अब एक goods use में हमने छोड़ दिया था कुंसा point loss by fire चलिए अब loss by fire को दिख लेते हूं देखो loss by fire अब loss by fire का मतलब एक था हमारा goods use इसमें था loss by fire सर loss by fire क्या होता है goods का जल जाना और नॉर्मली देखो छोटे business में तो ऐसा नहीं होता बड़े business में जो मैं बता रहा हूं insurance का concept होता है अब सर पहले आपको समझना होगा insurance कितने type के होते है जो insurance है न वो insurance होते हैं दो type के हाला कि तीन होते हैं लेकिन जर्नली हमें दो से ही मतलब है एक होता है जर्नल इंस्वरेंस और एक होता है life insurance सर जर्नल इंस्वरेंस कौन सा होता है और life insurance कौन सा होता है एक marine insurance होता है जो हमारे अभी कोई मतलब नहीं है उसका discussion करने का ठीक है न जर्नल इंस्वरेंस और life insurance कौन सा होता है जर्नल इंस्वरेंस हमेशा किसी ना किसी goods का कराया जाता है पहला point किसका कराया जाएगा goods का दूसरा आप health का भी करा सकते हो और तीसरा आप किसी assets का करा सकते हो तीन का होता है इसका premium जो होता है न यानि इसका किस्त बहुत low होता है बहुत कम और जितने भी पैसे आप इसमें देते हो पैसे वापसी नहीं मिलते हैं आपको तोगी जैसे मैं example लेता हूँ mobile phone का insurance कराया या mobile phone का अगर आपने नहीं सुना हो तो bike, scooter का तो insurance होता है बिना insurance का तो चलान कर जाता है तो अगर मैंने किसी car का या motorcycle का या scooter का motorcycle का या bike का मैंने insurance कराया और उस insurance में मेरे गए मान लेते हैं 900 रुपए ज्यादा नहीं जाता 900 पूरे साल का अगर अब मेरे car का या फिर मैंने bike का जो कराया है उसका क्या कराया insurance क्यों करवाया अगर चोरी हो जाए तो वो insurance company पैसे देगा हमें अगर accident में टूट जाता है तो उसका भी कौन देगा insurance अब मैंने 900 का insurance कराया है ना तो मेरा bike चोरी हुआ ना ही मैंने कोई accident किया तो ऐसे situation में जो 900 रुपए मैंने दिये थे 900 गए आपके चले गए वो आपसी नहीं मिलेंगे वो आपके लिए business के लिए खर्च आई है लेखिन अगर चोरी हो जाता तो insurance company आपको bike का cost दे देता जिसे बोलते है insurance claim क्या बोलते है insurance claim ऐसे loss by fire का होता है हमने अपने goods का insurance करा लिया अगर आग लग जाता है तो हमें उसके पैसे मिल जाते है बहुत कम amount है देखो 900 रुपए है और आपकी bike मान लेते है लाक रुपए की है तो साल का 900 रुपए एक बहुत बड़ा amount नहीं है लाक रुपए के comparison और आपकी bike फिर आप कहीं भी रख सकते हो और अगर घर के बाहर से ही चोरी हो गया तो at least आपको जो पैसे आपके गए है वो safe तो है अगर आपका accident हो गया और आपने किसी का accident कर दिया तो उसके भी दबाई के खर्चे दे देते हैं तो यह इसलिए करवा लेते हैं सेम होता है medical यह तो मैं हर किसी को बोलता हूँ कि यह करवाल हो यह health insurance जैसे कि एक simple सा example लेता हूँ 10,000 रुपे का खर्चा होता है साल का एक साल का जिसमें आपके मम्मी पापा और दो बच्चे और बच्चे क्या होने चाहिए माइनर होने चाहिए मीजर नी तो मम्मी पापा और दो बच्चे जो होंगे वो कबर हो जाता और 10,000 साल का जाएगा और पूरे साल में कोई भी बिमारी हो अगर 10,000 रुपे तक आपका दवाई में खर्चा होता है तो वो insurance company देती है आपने क्या देना है सरिफ 10,000 और 10,000,000 तक क्योंकि बिमारी में बहुत जादा खर्च भी हो जाता हो सकता है कि पूरे साल अब बहुत fit and fine है अच्छी बात है आप पूरे साल fit and fine है तो जो आपने 10,000 रुपे जमा किये वो गए आप ऐसे नहीं बोलोगे मैं तो बिमारी नहीं पड़ा प्राइबेट में और जाके ट्रीटमेंट कराओ चाहे लाक रुपे का खर्चाओ दो लाक रुपे का खर्चाओ पांच लग का खर्चाओ आपको insurance company और आपको वहाँ जाके पैसे भी नहीं देने सिर्फ insurance का कार्ड होता है वो दिखा दो और आपका सारा काम शुरू हो जाएगा यह होता है health insurance तो यह जी आई में आता है जिसे जर्नल insurance कहते हैं short form में जी आई एक होता है life insurance life insurance हमेशा personal होता है ठीक है इसके अंदर जो हम premium देते हैं इस situation में होता है कि जो भी हम insurance premium देते हैं लाइक यह ना premium जो जाता है ना यह ज्यादा और कम यह totally ही करते हैं कि आप 10,000 साल का भरना चाहते हो 10000 साल का भरना चाहते हो यह एक ह्रूपे साल म Star का बरना चाहते हो सपोज आपने अपने एस लाख रूपैं का इस हाल आप आपको उसने बोला कि आप एक काम करो पचास हजार रुपे हर साल भरो और ये आपको दस साल तक भरना है और आपको दस साल तक भरोगे तो आपके जमा कितने होंगे पाँच लाक और उस सिचुएशन में के बाद आपको पाँच लाक रुपे जो आपने जमा किये है उस 5 लाग के बदले आपको 10 लाग रुपे मिल जाएंगे और इन केस अगर कोई भी हैपनिंग होता है मालो आपने किसी ने एक किस्त दिया और उसका देथ हो जाता है तो उसे कोई किस्त नहीं देना होता पूरे 10 लाग रुपे उसके परिवार वालों को मिल जाता है समझ रहे हो बाद तो ये क्या है हमारा Life Insurance Life Insurance हमेशा समझना ये क्या होता है ड्रॉइंग ये क्या होता है हमारा अगर मैंने बोला कि मैंने Insurance दिया है पचास अजार का Insurance Premium मेरा पचास अजार का आप ध्यान से मुझे जवाब देना Insurance Premium पचास अजार का है इसके अंदर बीस अजार रुपे Life Insurance का है Life Insurance Policy है तो आप बताइए अगर पचास अजार का Insurance में बीस अजार का Life Insurance Policy है तो बाकी जो बचे तीस अजार वो तो जर्नल Insurance Policy होगा ना तो जो तीस अजार रुपे है ना ये हुगता है हमारे बिजनस का खर्चा ये क्या होता है हमारा बिजनस का खर्चा और जो ये बीस अजार रुपे ये बिजनस का खर्चा नहीं है ये ड्रॉइंग है ये क्या हमारा तो आपको इंस्वरेंस क्लेम मिलेगा मान लेते हैं आपका गुड सा पांच हजार का और आपने इंस्वरेंस करवा रखा था और इंस्वरेंस में आपका यह लॉस्बाय फायर हो गया insurance company से आपको पूरे 5000 रुपे मिल भी गए तो बता आपका नुकसान कितना हुआ कुछ भी नहीं हुआ नुकसा एक तो लेकिन आपका जब 5000 का stock जला है तो purchase तो कम होगा तो एक purchase कम हो जाएगा दूसरा ये पैसा आपको मिल जाएगा assets में चला जाएगा समझने हो क्यों assets क्योंकि मिलेगा आपको ये पैसा दूसरा कर मैं बोलू कि आपका 5000 रुपे का समान जला इसमें से 3000 रुपे आपको claim मिल जाना है तो अब यहाँ 2000 रुपे का क्या होगा आपका loss 2000 कहां चले जाएगा profit and loss में नुकसान 5000 रुपे आपका purchase से तो कोई claim मिलेगा आपको नहीं तो पूरे 5000 रुपे क्या है आपके loss एक तो पी एंडल में चला जाएगा पूरे 5000 और एक purchase से क्या होगा माइनस हो जाएगा नहीं और भी बहुत सारे method होते हैं cost निकालने का पीछे पूछ रहे हैं तो उसमें हम अभी नहीं जाएंगा भी long method से करेंगा short cut branch वाले chapter में करेंगा इसके बाद में branch ही start कर दूँ है तो चलिए देखते हैं देखे insurance claim का मैंने पूरा adjustment बनाया हुआ है और एक example भी लिख लेते हैं यहां पर इसके इसाब से सारा समझ में आ जाएगा lost by fire या lost by theft दो चीज़े हैं या तो आपने goods का insurance करवाया होगा या goods का insurance नहीं करवाया होगा अगर करवाया होगा तो आपको पूरा claim मिलेगा या फिर आधा claim मिलेगा दोई चीज़े हो सकता है अगर आपको partly जैसे मेरा goods जला मान लेते हैं कितने का एक हजार का पार्टली claim बाले में क्या होगा एक तो less हो जाएगा आपका कहां से purchase से पूरा एक हजार दूसरा profit and loss में 300 नुकसान हो गया तीसरा claim balance sheet के assets में 700 अगर आपको full claim मिलता है तो दो ही जगए entry जाएगा एक purchase से minus एक balance sheet के assets में पूरे 1000 रुपया जाएगा ठीक है अगर आपका goods insured ही नहीं है तब तो कोई claim नहीं मिलेगा तो एक purchase से तो minus हो गई होगा और दूसरा profit and loss के debit में 1000 रुपया एगा समझे बात को clear है ठीक है ना यहां ता कोई दिक्कत तो किस तरीके से हमारा purchase से minus यह goods less यह सारी चीज़े clear होगे आपको आगे देखें अभी हमने क्या करा सब दो adjustment करें बड़े बड़े एक sales on approval basis और एक करा हमने insurance का ठीक है ना एक और adjustment करते हैं जबकि insurance premium include हो जाता है life insurance premium यह तो लास क्लास में हो गया था यह तो लास क्लास में हो गया था चलिए सर पहले हम इसके उपर जब life insurance include insurance या insurance include life insurance जो अभी मैं बता रहा था आपको पहले हम समझ लेते हैं करना कैसे है फिर आ गया थे ठीक है पहले समझते हैं चलो अब मान लेते हैं मैं एक example ले रहा हूँ ठीक है दो example कराऊंगा उसके बाद वो सारा समझ में आ जाएगा example number one मैंने कहा कि मेरा जो है insurance जो insurance premium है मान लो बीस हजार अब इसके नीचे मैं adjustment लिख देता हूँ मैंने कहा insurance premium इंक्लूड दो हजार और लाइफ इंसॉरेंस यानि insurance premium में जो 2000 इंक्लूड है वह किस चेज का है लाइफ इंसॉरेंस का है अब इसका treatment क्या होना चाहिए एक आपके सामने बना देते हैं trading और P&L और एक बना देते हैं आपके सामने balance sheet यह हो गया balance sheet और यह हो गया trading या P&L कह दो सबसे पहले insurance आपका 20,000 है तो P&L में डालो गया insurance है ना कितना लिखोगे अब adjustment में पता है कि 2000 रुपे किस से related है और life insurance क्या होता है हमारे लिए drawing होता है life insurance क्या होता है drawing तो इसका मतलब P&L में यह गलत लिखा हुआ है इसको कैसे ठीक किया जाए इसमें से सबसे पहले minus कर देंगे क्या life insurance premium और अब P&L में जो बचेगा कितना बचेगा और यही क्या होगा मान लेते हैं पहले से आपको क्रेडिट यहां पर आपका debit में से माइनस करने का मतलब क्रेडिट हो गया और क्रेडिट में माइनस करने का मतलब क्या हो गया तो पहले यह वाला देखिए insurance premium में जब कुछ भी include होगा तो उससे कैसे करेंगा यहां तक बताई है कोई doubt है तो समझ में आ रहा है एक और adjustment देखे मैंने बुला दो एक्जामपल लेंगे उसके बाद फिर हम जो चार्ट बना रख था उस चार्ट को समझेंगा कोई फरक नहीं पड़ेगा एक और देखे एक्जामपल मान लेते हैं मेरा insurance है फिर से बीस अजार और इसमें कहा include adjustment तीन लुगा इंफेक्ट में एक जामपल ठीक है इसमें मैंने कहा insurance insurance include रुपीस आठ हजार यह आठ की जगह पे थोड़ा simple data लेते हैं आठ छे हजार छे भी नहीं लेते हैं आठ ही लेते हैं पहले वाले में आठ हजार ठीक है insurance include आठ हजार फोर life end balance balance till तिल 31 37 36 36 तो हजार तेईस ठीक है 36 दो हजार तेईस और हमारा साल जो चल रहा है ना एक चार दो हजार बाइस से लेके 31 तीन दो हजार तेईस तक का हम काम सारा करने पहले हैं ठीक है चले अगेर हम दो चीज़े बना लेते हैं एक पी एंडल और साथ के साथ एक क्या बना लेंगे हम ट्रेडिंग मतलब स्वरी balance sheet यह लीज़े यह बना लिया पी एंडल और यह बना लिया हमने balance sheet ठीक है यहां तक clear है अब question को हम समझते हैं सबसे पहले insurance हमारा 20,000 तो पी एंडल में आ जाएगा insurance है कि नहीं अब इसमें से LIC पहले माइनस मतलब life insurance माइनस करोगे कितने तो बचे कितने और दूसरा capital मान लेते हैं मेरे पास पहले से था एक लाक अब यहां से भी माइनस कर दोगे कितने समझे लेकिन इसके बाद ना date है अगर हम बात करते हैं date की और यहां तक आपको पहले भी कोश्चन में देखा देखा है और यहां तक तो आपको पहले भी कोश्चन में देखा है और अभी भी आपने देख लिया ठीक है ना यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं अब पंगा गया सर यह तारीक का क्या दिक्कत है तो अब तारीक के बारे में देखो जैसे माल लो मैं आपके सामने टाइम पूरा लाइन बना देता हूँ और हमारा जो साल स्टार्ट हुआ है ना वो हुआ है एक चार दो हजार बाइस और यह माल लेते हैं खत्म यहां हुआ है एक अतिस तीन दो हजार तेज़ आपको पूरे questions में यह नहीं कहा कि जो यह insurance है वो कितने टाइम का है बस इसने बोला कि insurance का जो payment है वो कहीं न कहीं इस date से cross कर गया that is वो है तीस छे दो हजार तेज़ लेकिन आपको पता है कि आपको जो खर्चे दिखाने चाहिए अपने पास वो दिखाने चाहिए कहा से कहा तक के एक साल का सरफ यहां से यहां तक का क्योंकि ट्रेडिंग पी एंडल जो बनता है बनता है हमेशा एक साल का लेकिन खर्चा जो है हमारे साल से exceed जा रहा है अब मुद्दे की बात आती है कि जो यह insurance का है खर्चा यह कितने टाइम का है तो जब आपको इस तरीके से given हो तो आप हमेशा मानेंगे यह insurance है एक साल का ही जो बचावा insurance 12,000 है न यह एक साल का ही है तो सर जब यह 12,000 रुपे एक साल का ही है तो फिर extra भी तो जा रहा है फिर उसका क्या अब देखना जरूरी नहीं है कि insurance उसने इस date पे लिया हो हो सकता है कि साल के बीच में insurance लिया हो और insurance की किस तो जाती है हमेशा साल की जाती है लगबग हो सकता है मेभी मैंने यहाँ पर 1 जुलाई को insurance लिया हूँ मैंने 1 जुलाई को अपना insurance business का करवा लिया था ठीक है और जो किस insurance की बात कर रहा हूँ यह 12 जर्नल insurance इस date को लिया तो यहाँ से लेके अगर यहाँ तक हम time count करें तो एक साल ही हो रहा है अगर मैं इस date पर insurance लूँगा और मैं annual कराऊंगा तो यह तो मार्च से आगे जाएगा ही ना मार्च तक तो एक साल हो इनी सकता इसका मतलब यह 12 हजार है 12 महीने का लेकिन कुछ पार्ट इस 12 महीने में से कुछ महीने इस साल में जा रहे हैं और कुछ महीने हमारे अगली साल जा रहे है तो अगर ध्यान से देखें तो भाई यह 12 हजार रुपे का जो खर्चा है उससे अगर डिवाइड 12 से कर दे तो हमें कितने महीने का मिल जाएगा एक महीने का हिसा अब हम time count कर लेते हैं जुलाई अगस सेप्टेंबर अक्टुबर नवंभर दिसम्बर जन्वरी फ़रवरी मार्च यानि यहां से यहां थक के tenure को अगर देखे तो 9 मंथ होता है और यहां से यहां के tenure को देखे तो 3 मंथ होता है यानि इसमें तीन महिने का prepaid है क्योंकि जब आप साल से ज़्यादा payment कर देते हैं तो वो हिस्सा क्या माना जाता है आपका prepaid तो यहां से तीन महिने का क्या है तो अब इसको अगर एक महिने का है अगर इससे multiply तीन से कर दें तो यह क्या निकल गया हमारा प्रीपेड निकल गया तो ऐसे situation में less यहां करोगे प्रीपेड और यहां पर पीडल में आपके रह जाएंगे टूटल और जो तीन हजार प्रीपेड था बैलेंशीट के assets में भी आ जाएगा प्रीपेड देखिए तो पीछे वाले में एक स्टेप आगे बैढ़ गया पीछे वाले में कोई ऐसा प्रीपेड आउस्टेंडिंग नहीं था इस वाले के अंदर एक डेट आ गया तो डेट के वज़े से सब कुछ क्या हो आपका चेंज हो गया एक तरीके से समझे यहां तक तो नेक्स्ट यर में तो काउंट है 36 तभी तो हम प्रीपेड कंसिडर कर रहे हैं तो बीस अजार दिया होता तो सिर्फ लाइफ इंसॉरेंस भी सजार तो फिर तो जैनल इंसॉरेंस को कोई सबाल नहीं है 20,000 यहां आता है नहीं सिधा ड्रॉइंग से मुएनस भात ही खा तो अब को एर्जस्मेंट ही नहीं पर रहा ड्रॉइंग एडवान्स कभी नहीं होता मैंने अगर पांच लाग रुपए अपने बिजनस से निकाला है और वो पांच लाग रुपए मैं हाँ इसके अंदर जो life insurance ने पेड किया है 8000 रुपे उसने 8000 रुपे बिजनस से निकाल के payment किया है हमें यह नहीं देखना कि वह 80000 एक साल का या 6 महिने का है या 15 महिने का है हमने ये देखा कि इस duration में जो ये वाला साल था इस साल के अंदर हमने 8000 रुपे अपने निकाल लिये हैं और 8000 रुपे निकालने के बाद और वो drawing कहलाएगा that's it और इसमें कोई रोल नहीं है अब इसके अंदर ये नहीं सोचना के सर इसके अंदर भी तो 3 महिने का एक्स्ट्रा होगा वो प्रिपेड नहीं है प्रिपेड आउटस्टेंडिंग बिजनस से रिलेटेड इंकम और खर्चे पे अप्लाई होता है प्रस्टनल कभी भी अप्लाई नहीं होता समझे बात ठीक है एक और पॉइंट कर लेते हैं चलो इसी के एक और आड़ेसमेंट देखते हैं मान लेते हैं मेरा इंस्ओरेंस कि निए भी सजार है कि अड़ेस्वेंट कि इंस्ओरेंस इंक्लूर्ण पीस छे हजार यह छे के जगह पे गड़ते हैं पांच हजार लाइफ इंस और एंड बैलेंस पेड़ एक चार दो हजार वाइस टू तीस छे दो हजार तैस ठीक है चलो अगेन एक ट्रेडिंग पी एंडल बना लेते हैं यह बन गया हमारा पी एंडल और यह बन गया ट्रेडिंग और सॉरी बैलेंस शीट ठीक है सबसे पहले इंसॉरेंस बीस अजार है तो आप पी एंडल में लिखोंगे इंसॉरेंस इसमें से एलाइसी यानि एलाइपी कितना है पांच तो माइनस कर दूगे लेस आप यहां ड्रॉइंग भी लिख दो या एलाइपी लिख दो आपकी इच्छा है बचे कितने और यहां पर मान लेते हैं कैपिटल हमारा से पहले से ही है कुछ अमाउंट यह मैं अजम्शन ले रहा हूं पांच लाइप और इसमें से माइनस कर देंगे हम एलाइपी पांच यह तो हमने पहले वाले पॉइंट में भी देख लिया था अब अगली बात आती ह कि инд्टर यहां और पिछले वाले से थोड़ा हट के डीट यहां पर स्टार्टिंग से लिके एंडuest अगर मैं साल को काउंट अगर मैं यहां पर फिर से वही टाइम लाइन बना देता हूँ यह देखो, ठीक है, सपोज मैंने कहा यहाँ पर यह जो डेट है, यह है एक चार, यह जो डेट है, एक चार दो हजार वाइस, और हमारा साल जो खतम हुआ, वो खतम हुआ, 31, 3, 2,023, और यह डेट मैं बदे देता हूं आपको, 36, 2,023, तीन डेट से हैं आपके पास, तीन डेट से, आपका जो अकाउंटिंग चल रहे हैं सेशन, अकाउंटिंग सेशन यहां से लेके यहां तक का है, एक साल, इसके बाद यह वाला जो टाइम है न आपका, यह सारा साल के ब्योंड है, जिसका टाइम बनता है 3 मन्त, और इसका टाइम बनता है आपका 12 मन्त, है की नहीं? अब इस बार जो मैंने इंस्वारेंस कराया है, वो कोश्चन आपको खुदी बता रहे हैं के भाईया, इंस्वारेंस आपने जो लिया है, वो एक चार को लिया है, यानि आपने insurance इस date पे लिया है इस date पे insurance और इसका payment गया है तिल 2023 तक यानि जो insurance premium इस date से आपने total यहां तक का payment किया है यह यह इसका मतलब इसका मतलब यह जो insurance है आपका आपका कितना है 15,000 यह 15,000 जो है वो 12 और 3 15 महीने का है अब divide 15 से करना होगा आपको पिछले वाले सवाल में divide किस से किया था क्योंकि वो insurance annual वर्ड सा कुछ नहीं बोला हुआ तो मान लेना जो balance insurance है वो है यह बारा महीने का है भले ही आगे जा रहा था लेकिन इस वाले में आपको date का ब्लॉकिज दे दिया यह यहां से यहां तक का यहां तो आपको confusion नहीं है कितने महीने बना रहे यहां से यहां तक का वो एक्स्ट्रा है यानि प्रीपेड है तो अब तीन से मल्टिप्लाई करेंगे तो तीन हजार अगें क्या आगे हमारा प्रीपेड मैंने एक्जामपल ऐसा लिखा है कि पिछले और इस वाले का सेम रहे आपको क्लियरिटी रहे ठीक है यहां से अब फिर से माइनस करेंगे ल एक्जामपल में 12 से डिवाइड हुआ था क्योंकि एन वल था और इस वाले एक्जामपल में कितने से डिवाइड हुआ 15 समझ में आरहाए बात आपको किसमें मंथ मंत कैसे जैसे कैसे के अगर्यों मंत कि 18 महीने ऐसे लिख दे अच्छा यहां पर 36 लिखना भूलिया यह 36 है आप ऐसे कह रहे हो न यहां 36 है वो मैंने लिखा नहीं चलो 36 2023 यह बोल रहे हो न चलिए यह रहेगा वो मिस होगे है मेरे से ठीक है समझ मैं अब हम इन तीनों को मिलाके चार्ट बना लेतें कि कैसे कब कब क्या होगा समझ रहे बात को आजएए अब देखें इन्सोरेंस में क्या है ऑगर आपका क्या हो लाइफ इंसोर्इंस और क्या हो आपका इंक्लूड इंसोर्इंस trial balance में अगर given होगा life insurance तो सीधा वो capital से minus हो जाएगा किस से minus हो जाएगा वो क्योंकि drawing है और अगर सिर्फ insurance देता है normal वो कहाँ चला जाएगा आपका प्येंडल के debit में अगर trial में है बोलता है life insurance trial के अंदा तो भी आव वो drawing है और अगर सिर्फ insurance बोलता है तो वो प्येंडल में जाएगा अब बात करते हैं अगर adjustment में आया तो adjustment में जो insurance है उसके उपर prepaid outstanding आपको normal adjustment करना होगा calculate करके वैसे तो अक्सर prepaid होगा outstanding होगा नहीं तो prepaid और outstanding आपको calculate करना पड़ेगा और life plus journal दोनों है तो first calculate life insurance फिर जो बचेगा वो क्या रहेगा जर्नल उसके according adjustment होगा ठीक है ना अगर सिर्फ insurance है तो अगर आपका prepaid हुआ insurance मैं इसके अंदर से यह हटाई देता हूँ outstanding prepaid जो चलो मैं बता देता हूँ normal adjustment होगा prepaid वाले को prepaid के इसाब से और outsending वाले को prepaid वाली की दो entry हो जाएगी एक less हो जाएगा और एक चला जाएगा balance sheet के asset site outsending वाली की दो entry हो जाएगी एक add हो जाएगा कहाँ पे पी एंडल ट्रेडिंग जो भी है और दूसरा चले जाएगा हमारा add हो जाएगा यानि balance sheet के liability site जो सीखा है हमने अगर आपका दोनों चीजे include हो तो यहाँ पे दो बाते होंगी ठीक है इसको फिर इसमें लिखने पे थोड़ा confusion हो जाएगा एक्जामपल से तो समझ में आई गया कि कब क्या करना है नहीं करना है तो इसमें chart में अगर बनाएं तो बन सकता तो है लेकिन फिर वो डिटेल हो जाएगा फिर confusion ना हो जाएगा पहले यहाँ simple समझ में आ गया तो इसमें ज्यादा कुछ करने की जूरत है नहीं मुझे लगवाज तो हमने कितने adjustment कर लिया आपके आज एक यह करा sales approval यह भी बड़ा adjustment था थोड़ा सा sales and approval भी थोड़ा बड़ा था और एक loss by 5 अब देखते है common dates का आगे ठीक है आ जाईए आ जाईए आ जाईए आ जाईए loss by 5 भी हो गया अब आजए यह common dates ठीक है सबसे पहले समझ लेते है common dates क्या है फिर तो समझ में ही आ जाएगा common dates और आज जितने adjustment मैं करा रहा हूँ न यह adjustment ग्यारवी class में नहीं था कुछ बच्चों का मानना होता है कि फाइनल अकाउंट बिल्कुल ग्यारवी जैसा होता है तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है जो अभी यह adjustment कर रहे हो यह 11 पे नहीं था और इसमें से एक adjustment exam में पूछा जाता है question मैं attach होगा आप last year का question paper उठाओ इसमें से एक adjustment आपको मिल जाएगा इस्टाइब का common debt मैंने क्या लिख दिया यह comment लिख दिया मैंने common debt ठीक है अब सर common debt क्या होता है कई बार ना हम ना एक ही व्यक्ति को तो समान खरीदते भी हैं और कई बार हम उसको बेच भी देते हैं खरीदते भी और कई बार अब मैं एक example लेता हूँ suppose करो किसान की बात करते हैं किसान क्या करता है गन्ना को गाता है और वो सारा का सारा जो गन्ना है वो एक sugar meal यानि चीनी के meal को बेच देता है थिक है तो अगर मैं किसान की बात करता हूँ तो एक farmer है यानि किसान गष्ट की वह भी विवेपारी है वह पहले खेती करता है फिर उसको पूरे तरीके से बनाता है फिर उसको को बेचता है तो भी क्या एक बिजनसमेन है वह अलग बात है कि बिजनस के अंदर मतलब के इंडिया के अंदर किसान को बिजनस के तरीके से ट्रीट नहीं किया जाता है लेकिन बहुत सारे ऐसे हैं जो कि बहुत बिजनसमेन होते हैं तो किसान के अंदर क्या है आपका देखा तो मान लेते हैं इसका बिजनस है और इसके बैलेंशीट को भी बना देता हूं एक थोड़े से टाइम के लिए बैलेंशीट भी बना देता है में लिए बैलेंशीट पर पड़ेगा इसके चलिए इसके बैलेंशीट में डेटर है और इस किसान ने पता ही क्या करा समान बेचा एक किसी फैक्टरी हो अब सुगर मिल बहुत सारे है बजाज हिंदुस्तान है धामपूर सुगर है बहुत सारी कंपनीज होते है तो मैं माल लेता हूं कि फैक्टरी जहां पर के चीनी बनाया जाता है उसको बेचाए अब इस फैक्टरी का भी बैलेंशीट बना देते है अब माल लेते हैं पहले से इसका 50,000 रुपophone था डेटर किसान का और पहले से ही इसका क्रедिटर माल लेते हैं 40,000 था पूराना ठीक है और पहले से ही इसका डेटर भी ये कुछ माल लेते हैं कि एक लाग का था कहीं से होगा इसका डिटर और किसान का की 54 क इसी को किसीको पैसे देने थे मान लेते हैं पांच अजया Ear हम अगतर मालने लेते हैं वी सज़ुर्व आध्र है ऐसर अब जो समान बेचा ऑना इनको वह समान बेचा है suppose करते हैं मैं एक्जामपल ले लेता हूं तो जैसे किसान ने दस अजार का समान बीचा है और कैसे बीचा है पता है तो जो फार्मर है किसान है अपने डेटर बुक करेगा क्योंकि उधार बीचा है वह अपने डेटर लिखेगा प्लस सेल्स किया उसने उधार में और कितने रुपे तस अजार तो वो कितना आ जाएगा यहां पर और जो फैक्टरी है वह अपना क्या लिखेगा इसने खरीदा है क्रेडिटर लिखेगा परचेज तसजार ने ट इस पचास अजार पहले यह देखो सिंपल सा पॉइंट सरह के बाद मान लेते हैं कि शांट जो हमारा फार्मर है उस फार्मर को अपनी बेटी की शादी करनी है कि अपनी डॉटर की शादी करनी आपनी टॉप्टर की तो उसके लिए वह क्या करगा कि जो इसको अपनी डॉटर के जौ आटपम वहां पर उसको चीनी के जुरत पड़ेगी उसको तो और उसे पता है कि भाई बहार से लूँगा तो मुझे 50 रुपे किलो मिलेगा चालिस रुपे किलो मिलेगा और मेर फैक्टरी में देता हूं मेर से करता है तो वह डारेक्ट इसी से भी ले सकते हैं फैक्टरी को बोलेगा भाई गन्ना दे रहा हूं मैं पचास किलो चीनी तयार रखना मुझे जुरत पड़ेगा और फैक्टरी वाला जो इसको देगा वह कम मार्ज प्रॉफिट कमा के देगा ठेक है वह माल लेते हैं तीस रुपे केजी देगा तो किसान इसी से खरीदेगा रुपे का चीनी बेचा इसको जैसे इसको चीनी बेचा तो यह क्या करेगा अपना डेटर बढ़ा लेगा क्योंकि यह बेच रहा है यह इसने हां बिल्कुल तो यह क्या करेगा अपना डेटर बढ़ा लेगा और डेटर में लिख देगा सेल आठ हजार यानि इसका टोटल अब एक लाख आठ हजार का डेटर है है कि नहीं और इसका क्या बढ़ जाएगा क्योंकि खरीदा इसने मैं एक्जामपल के लिए ले रहा हूँ तो इसने पर्चेस किया है कितने का आठ इसका टोटल हो गया अब देखो ये दोनों आपस में डेटर क्रेटर हो गया ये क्या इसको डेटर मान रहा है मान रहा है क्या ये इसको क्रेटर मान रहा है मान रहा है इसको बोलते हैं common debt यानि common ही हो गया एक ही वेक्ति को देना भी है और एक ही वेक्ति से लेना भी है तो यहाँ पर होना क्या चाहिए? इसको जाना चाहिए इसके पास और बोलना चाहिए ला भाई मेरे 1000 रुपे दे और फिर ये इसके पास आएगा ये बोलेगा ला भाई मेरे 1000 रुपे दे या फिर ultimately एक common एक बोले करे भाई अधे किसान बोलेगा मुझे 30-10,000 लेने हैं और तुझे 8 देने हैं तो एक काम कर 2,000 देदे, बात कदम कर settlement हो जाएगा na 2,000, तो common debt settle होगा तो इसका मतलब हम अग़र business की बात करते हैं factory की accounting कर रहे हैं किसान की नहीं कर रहे हैं तो factory का debtor धट जाएगा कितने से settlement, 8,000 से, और factory का creditor भी घट जाएगा, कितने से, 8,000 से, क्योंकि जो किसान है, settle करेगा, तो किसान का settlement होगा, तो इसने किसान का 10,000 रुपे इसमें add-on किया हुआ है, लेकिन इसने बेचा कितने का था, किसान को 8 का, तो यहाँ पे settlement हो जाएगा, कितने का और जो debtor था, इसने किसान से कितने लेने थे पैसे आठ इसको कितने लेने थे आठ इसने समान देखो, बेचा आठ का है तो कितने लेने थे आठ का तो इसका debtor भी घठ जाएगा कितने का दोना तरफ से अब इसके क्रेडिटर में दो हजार पेंडिंग रह जाएंगे तो दे देगा ना बाद में उसका सोचना नहीं कि सब्सक्राइब आपको कि पहले यह देखो कि समझ मैं आ रहे आपको यहां पर अब मैं इसको थोड़ा से अमाउंट बदल देता हूं आपका और भी जो क्लेर सब्सक्राइब आ या मैं एक काम करता हूं थोड़ा सामाउंट चिंज कर रहा हूं इससरे white Wam मैं और ध्यान दे ला मैंने जो बेचा आये नवा कkeln Deep है और जो कि यह खरीदा है वह 20.000 उल्टा कर दिया थोड़ा पहले इधर जादा इधर कम था। आप इधर जादा कम कर दिया। अब जब अब इसके point B से सोचो, इसने खरीदा कित्ने का है। और बेचा कित्ने का है। अब settlement कित्ने का हो सकता है। 5000 रुपए इसको लेने या देने हैं। इसने की तो अब यह क्या करेगा क्यूंकि इसको देने कितने थे 15 तो अपना क्रेडिटर 15 का माइनस कर देगा और लेने कितने थे इससे 20 लेने कितने थे 20 लेकिन 15 सेटलमेंट हो रहा है तो डेटर भी कितना माइनस हो जाएगा क्योंकि जो इसके डेटर में 20,000 रुपए शो होगा 15 माइनस करूँगा तो इसका डेटर ओटोमेटिकली कितना बच जाएगा समझ रहे हैं बात तो दोनों ही सिचुवेशन में एक चीज पता है common देखोगे वैसे समझने में complicated लग रहा है common देखोगे कि इन दोनों में से कम amount कौन सा था तो 15 इधर भी minus किया इधर भी minus किया इन दोनों में common amount किया था कम आठ आठ उसमें इधर भी minus इधर भी minus तो जब कभी भी एक ही वेक्ति से खरीदा या बेचा जाता है और दोनों amount दे तो दोनों में से कम होगा दोनों साइड माइनस करना होता है ठीक है ना और इसका अंदर कैसे लिखा होगा due to him due from him हमने लेना है और देना भी है question में mention होगा ठीक है तो इसका adjustment दीखें मैंने क्या simple लिखा हुआ common debts होगा तो less from lower amount debtor से और less from lower amount creditors से समझ में किस lower की मैं बात कर रहा है यहां ठीक है यह कौन सा अजस्मेंट था हमारा common debt बहुत important रहता है एक्जाम में कई बार पूछा जाता और पूछा भी गया है ठीक है अगली क्लास में जितने भी adjustment सारे adjustment को मैं दिखा भी दूँगा अभी मैं इनफेक्ट बुक के अंदर भी आपने ले रखाओ बुक तो मैं दिखा दूँगा देखिए अभी हमने जो adjustment देखा है बुक के अंदर देख लेते हैं आप बताना दिखाओ आपका बुक का यह जो चैप्टर है ना बुक मैंने लास्ट क्लास में भी बोला था जेयर मोंगा बुक रहेगा और टेनियर फिर हम बाद में करेंगे पहले हम बुक को खतम करेंगे फिर टेनियर के उपर आ करेंगे बुक करेंगे बुक कर थे शेखा जेखा है थांतर है patient EART खतो है कि करेंगे डुक क मैंने वह तेखता है वह सहार है झाल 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 अब देखें चेक कर यह आगया होगा आपके पास ना मैंने इलिस्टेशन नमबर 18 बताया था 18 में जो आज हमने करा है न वो सारे के सारे अर्जस्मेंट देखने को मिल गए है आपको अर्जस्मेंट नमबर 2 अर्जस्मेंट 3, अर्जस्मेंट 4 दोनो ना तीनो जितने आज हमने टॉपिक करें यह मैं पहले मुद्दा है कि मैं थोड़े से कुछ मतलब के अर्जस्मेंट खतम करा दूँ उसके बाद टू भी कंटिनु हम आगे बढ़के करते जाएंगे सारे चीज़े ठीक है अब एक और डिसंट वाला अजस्मेंट मुझे दिख रहा है तो मेरा मन कर रहा है मैं डिसंट वाला भी करा दूँ पहले से मैंने करा हुआ बिल्स रिसीवेबल और डिसॉनर्ट वाला डिस्कांटिंग वाला ठीक है कर ले डिसॉनर्ट हाँ फिर यह question आप homework में भी कर सकते हो अब देखो dishonored यह homework में देदूँगा question 18 ट्राइ करना है अपने ठीक है ना अब देखो dishonored में क्या होता है bills receivable adjustment number अपने according यहाँ वाले number से मत चलना bill dishonored एक तो होता है bill dishonored और एक होता है bill discounting फिर dishonored पहले दोनों को समझ लेते हैं देखो Mr. A इसने समान बेचा Mr. B को समान बेचा मान लेते हैं 20,000 रुपए का ठीक है तो इसके पास समान बेचा सिर्फ समान समान बेचा 20,000 का तो A बोलेगा मेरे debtor जो है 20,000 है समझ ये बात को लिखिन अगर B से मैंने कोई चीज return में लिखित ले लिए है return में क्या लिखा कि B भाई तू मुझे लिखके देदे कब payment देगा तो B ने लिख दिया I promise और एक bills of exchange दे दिया that is BR और बोलता है कि मैं promise करता हूं कि मैं तुझे ना 15,000 रुपए दे दूँआ तो अब जो debtor है वो 20 का नहीं रहेगा क्यूंकि इसके पास BR आ चुका है bills receivable तो debtor में से minus हो जाता है हमारा BR 15,000 यानि जो मेरा debtor बचेगा वो बचेगा सिर्फ और सिर्फ कितने का 5000 का और bills receivable जो होगा वो कितने का होगा हमारा 15,000 अब दोनों चीज़ा अलग-अलग दोनों है assets लेकिन दोनों क्या हो चुका है अलग-अलग हो चुका है समझ रहे हैं यहां तक पता है यानि सबसे पहला fund up पता चल गया बी-आर से debtor से ही बी-आर निकलता है ठीक है अब मान लो इसने time दिया था कि भाई यह पैसा मैं तुम्हें दो महिने बाद दूँगा अगर दो महिने बाद दूँगा तो ऐसे situation में यह पैसा हमें जब दो महिने बाद मिलेगा तो हमारा bank बढ़ जाएगा और बी-आर घट जाएगा यही होगा ना पैसे मिल गए लेकिन अगर यह देने से मना कर दे डिसॉनर्ड हो जाए तो डिसॉनर्ड का मतलब भाईया पै आप तो बचा नहीं ने बी-आर क्योंकि उसने मना ही कर दिया और वापस से डेटर जो आपका 5000 था उसके अंदर वापस से बी-आर एड होके 15000 और डेटर बन जाएगा आपका कितना 20,000 पहले इस बात को समझे यानि जब बी-आर डिसॉनर्ड होता है तो डेटर बढ़ जा आगे वह देख लेते हैं अब इसने समान इसको 20,000 रुपे का बेचा है और इसने पूरे 20,000 रुपे का मान लेते हैं गैरंटी भी दे दिया कितने का guarantee दे दिया बीस अजार का guarantee दे दिया अब now A को ना इसने बोला कि मैं payment जो दूँगा वो दो महीने बाद दूँगा कि इसने बोला ये बात B ने बोला कि भाई मैं तुम्हे दो महीने के बाद payment कर दूँगा लेकिन जैसे ही इसके पैसे दो महीने बाद आपके पास आ जाएंगे, इसको कर दो, डिसकाउंट, इसको क्या कर दो, यानि प्लीज मुझे पैसे दे दो, बैंकर ने क्या करा, इसको इसके बदले 18,000 रुपे दे दी और बाकी का डिसकाउंट काट लिए, ऐसे सिचुएशन में, अब इसके प पाक जब पैसे देने से मना करता है, तो यह किसको मना करेगा, बैंक को या फिर एक को, क्योंकि एक के पास तो बियार है ही नहीं, जब बैंक को मना करेगा, तो बैंक क्या करेगा, एक बैंक खाता माइनस कर देगा, एक बैंक खाता को बोलेगा, मैंने तेरे को पहले पैसे दिये थे अब तेरा bank खाता क्या कर रहा हूं मैं minus करते गा ठीक है पहले तो यह समझो bank account क्या होगा इसमें minus दूसरा दूसरा इसके पास BR bank वाला वापसी देगा किसको देगा bank वाला वापसी बी आर और A फिर वापसी किसको देगा और फिर से हमारा debtor की condition बढ़ जाएगी उस case क्योंकि हमारे debtor बन गया है और bank क्या हो गया minus हो गया तो ये कब possible है जब discounting हो जाए जब discounting नहीं होगा तो simple था पीछे देखा discounting के case में तो अब देखें यहाँ पे क्या होगा एक तो क्या होगा बिया discounting dishonored होगा तो bank में इसे minus हो जाएगा और add हो जाएगा debtor में तो क्योंकि जायतर person जो है वो सुर्ण dishonored होआ तो dishonored पी ही रहते हैं लेकिन discounting dishonored अलग बात है और सरफ dishonored अलग बात है सरफ dishonored में यह treatment है BR minus add in debtor और discounting dishonored में bank minus और add in समझ में आ रहे बात अब ठीक है है हाँ पैट नहीं मना किया है कि मैं यह बिल का पैसा नहीं दूँआ अब यह ऐसा थोड़ी बोला मैं पर्मनेंट नहीं दूँआ अब यह उससे बोलेगा भाई तेरा बिल तो डिसनर्ड होगे अब मेरे को पैसे दे तू बैसे ही पैसे दे दे गरेंटी फेल हुआ है अब वो जिंदा है लेकिन पैसे तो लेंगे उससे ठीक है तो इसी के अंदर कुश्चन में अट्जेस्मेंट यही दिखेगा आपको यह अज चेक पांच हजार उपर नोट रिसीब एक्सपेक्टेड़ ट्विल भी रिकवर तो यह चेक के उपर है तो चेक का भी ऐसा ही रहेगा कि चेक डिसनर्ड होगा तो बैंक हमारा क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा और बोलता है ट्विंटी परसेंट अमाउंट विल र ट्विंटी परसेंट मतलब पांच हजार का जो ट्विंटी परसेंट होता है रिकवर होगा और जो चेक डिसोनर्ड हुआ वापस से डेक्टर बढ़ जाएगा क्योंकि हमने किसी डेक्टर से ही तो चेक लिया होगा ठीक है चलिए आगे एक और देखें स्टॉक ओवर वेल् और लगेगा अट्जस्मेंट पहले यहां तक देखें किसी का डाउट चलिए देखें आप आज हमें करना था ओवर वेल्यूड ओफ स्टॉक कि कि द्यान देजिए हम स्टॉक के बात कर रहे हैं और स्टॉक में भी पता है कौन सा क्लोजिंग स्टॉक अब ध्यान देजिए अगर मैं क्लोजिंग स्टॉक की आप से बात करूँ तो इसके दो आस्पेक्ट हैं उन दोनों को समझ लिया जाए मैं आपके सामने दो साल का डेटा रखता हूँ एक एक एक्जामपल के थूँ चलिए माल लेते हैं ये दो हजार दस और ये भी दो हजार दस देट इस बैलेंच शीट और ये ट्रेडिंग ट्रेडिंग पी एंडल कुछ भी गया लो ये आगया दो हजार ग्यारा और ये आगया दो हजार ग्यारा देट इस बैलेंच शीट और यह trading and profit and loss ठीक है मैंने यहाँ लिखा आपके सामने sales पचास हजार sales पचास हजार है और suppose मैंने यहाँ purchase लिखा and closing stock लिखा 20 हजार तो आप simply बात करते हैं माल लेते हैं कोई खर्चा ही नहीं है इसके लाबा यह 70 होगा और यह भी 70 और पहले से मैं capital लेके चल रहा हूँ पहले से मेरे पास 2,00,000 का capital था और इसमें अब जो भी यहाँ से profit आएगा 70 और 30 चालिस आएगा profit अब इसके अंदर मजे की बात यह है कि मैं बताओं कि इसके अंदर ना एरर है actual था यह 15 था तो क्या फरक पड़ेगा calculation बताना तो मैं क्या पूछ रहा हूँ कि अगर यह एरर है एरर क्या है कि मैंने closing stock लिखना 15 था और लिखा 20 ठीक है तो आप बताइए जो मैं इस साल लिखूंगा इस साल जब जाएगा तो यह वाला closing opening stock बनेगा हा के ना और इस साल जो opening stock लिखूंगा मैं वो 20 लिखूंगा जो कि यह भी गलत है और इस साल जो capital लिखूंगा वो मैं capital लिखूंगा कितना लिखूंगा इस साल मैं capital 42 यह भी गलत है समझो बस link करना आप न story को link करो क्या कहना चाहरा हूँ तो सहाब अगर सही लिखता मैं तो यहां पर यह जो है न वो आता हमारा 35 क्योंकि यह होता हमारा 65 65 में से 30 जाते तो बसते 35 समझ रहे हैं और यह 35 होता तो यहां भी add कितना होता 35 इसका मतलब हमारा जो capital होता वो 235 होता है न यह होता अगर मैं इसके अंदर correction करने के लिए बोलू हूँ तो सही माइने में यह होना चाहिए 15 और यह होना चाहिए 25 तो इसको ठीक करने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ यहां मैं माइनेस कर दू 5000 और यहां भी माइनेस क्या कर दू तो ठीक हो जाएगा नहीं हो जाएगा हो जाएगा यानि इन केस हमारा स्टॉक कभी भी closing stock पिछले साल का closing stock कभी भी हमारा overvalued हो overvalued मतलब 15 के जगह आपने 20 लिखा तो इसको बोलेंगे overvalued तो उसके वज़े से दो जगह impact पढ़ जाता है कहां कहां पढ़ता है एक तो current year के opening stock में closing में नहीं current year के opening और current year के capital में समझ में आ रही है बात आपको ये कभ केस था हमारा overvalued कभ हो overvalued तो आप देखिए यहाँ पर अगर overvalued हुआ तो opening stock में से minus हो जाएगा दूसरा capital में से भी minus हो जाएगा समझ में आया क्या करा मैंने और दूसरा aspect देखें अगर मैं चलो ये वाला समझ में आ गया इसको मैं हटा देता हूँ अब मैं फिर से एक बार ना कम करके दिखा देता हूँ मैं फिर से changes कर रहा हूँ इसके अंदर आप बताना ये हमारी पहले वाली कहानी आगे repeat होके अब मैं इसके अंदर changes ये कर रहा हूँ कि actual में जो था ना वो जो था वो होना चाहिए था 25 लेकिन आपने कितना लिखा हुआ है इसका मतलब क्या है undervalued अगर 25 होता तो ये होता 75 और ये 75 होता तो ये होता और ये 45 होता तो ये भी यहाँ 45 ही एड होता और ये भी 5 अब ये जो closing stock था हमने 20 ले गए लेकिन होना actual कितना चाहिए था तो अब मुझे ठीक करने के लिए क्या करना चाहिए 5 एड और यहाँ भी 5 तो देखे अगर ये क्या है undervalued तो अगर undervalued का case हुआ तो opening stock में add और capital में भी add मैंने example के साथ बता दिया काफी बच्चों को न समझ में नहीं आता सर opening में add था तो closing stock लेकिन आप opening में क्यों कर रहे हो क्योंकि सर पिछले साल का closing stock इस साल का तो ultimately क्या बनना है opening बनना है बिलकुल जो बताया adjustment समझ में आगया है clear है आगे चले adjustment पे चलो एक तरह से last adjustment कह सकते हो that is आपका manager commission ठीक है यह सबसे last adjustment है और चलो बने हाला कि पहले लिख दिया था लेकिन दुबारा बता देते हैं अगला adjustment है commission to manager अब जब commission to manager होगा ना तो commission on net profit before charge commission होगा या फिर होगा after charge ठीक है अगर आपका before charge commission हुआ अगर जो भी rate दे रखा है rate बटे में 100 लेकिन अगर after charge हुआ तो ऐसे situation में formula लगाते हैं commission is equal to rate sorry commission is equal to net profit into my rate divided by 100 plus में rate छीक है अब इसको एक example से समझ लेते हैं सर यह है क्या बग्धिक है देखे जैसे आपके सामने मैंने एक पी एंडल बनाया ठीक है और मेरा जीपी दे दिया मैंने हमें सपोस्छ टेन थाउसिल और इधर कुछ खर्चे हैं सपोस्छ करो साल्री दे दिया और साल्री मैंने एक हजार तो आपके पास अपे नेट परसқ निकाल सकते हैं और आप नेट पर्फट लिखना नहीं है मैं that is 9000 आ गया है ना तो अगर before charge हुआ in case मैं मान लेता हूँ 10% rate है अगर before charge है before charge 10% rate है तो ऐसे situation में क्या करोगे ऐसे situation में करोगे commission is equal to 9000 into में 10 by 100 that is 900 ठीक है अब ये 900 commission यहां दिखाओगे अब final profit अब निकालना होगा आपको final profit क्योंकि commission भी एक परकार का खर्चा ही है और खर्चा है तो पी इंडल के debit में होना चाहिए तो हम ऐसा नहीं कि directly लिख देंगे तो पहले निकालेंगे अब जो profit आएगा that is हमारा 8100 ये वाला net profit माना जाएगा और ये net profit कहाँ add on हो जाएगा हमारे capital में add हो जाएगा समझ रहे बात कहाँ add हो जाएगा हमारा capital में जाके इसको add कर देंगे ठीक है ये किसका था case और इसके दो entry होगा क्योंकि आपको पहले से ये commission पता था या नहीं पता था नहीं पता था क्योंकि निकाला है और जब पहले से आपको नहीं पता था तो आपने payment भी नहीं किया होगा इसका मतलब ये outstanding भी रहा होगा तो ये एक दूसरे जगा चला जाएगा कहाँ पे sir liability side में अगर before charge वाला आपका case बनता है तो आपने क्या करना है before charge वाले case के अंदर simply आपको दो जगा जाएगा ये entry कहां कहां जाना है आपका एक चला जाएगा हमारा P&L के debit side में जैसे भी मैंने दिखाया था आपको debit side और दूसरा चला जाएगा balance sheet के liability side ठीक है बताईए कोई दिकत अगर after charge हुआ मान लीजिए इसी question को मैं फिर से करता हूँ और after charge के case में मैं बताता हूँ क्या होगा अगर ये after charge हुआ तो थोड़ा सा amount भी बदर लेते हैं ठीक है इसको हम कर लेते हैं एक लाक मतलब बारा हजार कर देते हैं करेक्ट ठीक है और ये सब भी change होगा फिर तो ये सब बदल गया ठीक है अगर after charge हुआ तो मैंने कहा 10% commission on net profit after अब देखें यहां पर क्या करेंगे हम बहुत सिंपल सी बात है यहां पर after charge के अंदर सबसे पहले आप net profit internally निका लिए यहां लिखना नहीं है तो बारा में से एक जाएगा तो कितने बचेंगे ग्यारा तो हमारा net profit जो है ग्यारा है अब इस ग्यारा के उपर commission apply होगा that is आपका ग्यारा हजार और after charge वाले case में 10% था तो 10 बटे 110 हो जाएगा that is आपका 1000 अब commission फिर से आएगा 1000 अब net profit कितना आएगा सर 10,000 यह net profit capital का part होगा और यह commission फिर से दो जगा चला जाएगा ठीक है यानि अगर हम देखें यह commission दो जगा कहां जाएगा सर दो जगा जाएगा एक चला जाएगा मैंने यही करा है rate by 1 plus 100 एक चला जाएगा कहां पे हमारा एक चला जाएगा पी एंडल के debit side और एक चला जाएगा हमारा balance sheet के liability side देखिए एक तरीके से last adjustment था लेकिन without GST ना complete नहीं होगा GST तो करना पड़ेगा हमें उससे वह commission given ही नहीं होगा यह है manager commission तो फिर percentage देखा क्यों हो सिर्फ trial balance में given हो वो तो सिर्फ खर्चा है commission वो P&L के debit में डाल देंगे बस नहीं ठीक है यहाँ तक कोई दिक्कत clear रहा है यहाँ तक तो हमने कितने adjustment कर लिए एक बार इसको भी noting कर लिए पहले फटा फट से noting कर लिजे जो आज करा है आज दो ही करा है ना यह करना ही किया आपने note यह हो गया है ना मैंने PDF भेज दिया था इसको example note करना है डारेक्ट यहीं से समझे यही कर लो डारेक्ट समझ में आ जाएगा कितने number है यह 21 चलो एक बार note करो फिर हम आगे देखने है चलो एक कुश्चन करते है इलिस्ट्रेशन नमबर शिक्स हम आपको कुश्चन विज्वल होगा पहले amount amount फिल करेंगे उसके अधा adjustment करूँगा तो मैं इसके उपर adjustment दिखा दूँगा ठीक है कुश्चन नमबर शिक्स है पहले format बना लेते हैं क्या क्या बनेगा सर एक trading और P&L adjustment register आपके पास होना चाहिए क्योंकि बिना adjustment register के आपको फिर दिक्कत होगे इसमें क्यों क्योंकि तो व पर्टिकुलर अमाउट ठीक है सीक्वेंस पर पढ़ते जाएंगे और आगे करते जाएंगे देखते हैं सर क्या क्या गीवन है सबसे पहले गीवन है हमें कैश इन हैंड चौदा सो रुपए यहां आगया कैश चौदा सो अराम से लिखते जाएंगे इसके बाद कैश इट बैंक 2600 कैश इट बैंक 2600 है न इसके डेटर 86000 लेकिन एक बात ध्यान रखना है हमें न अड़्जस्मेंट एक बार जरूर नजर मार लेना है स्टार्ट करने से पहले तो अगर स्टार्ट करने से पहले एक बार adjustment देखना है तो यह रहा adjustment और मैं adjustment पे देख पा रहा हूँ depreciation है building पे furniture पे office equipment पे motor car पे closing stock है debtor के पे उपर भी है reserve for bed debts debtor पे भी है इसके बाद आगे देखें insurance premium पे भी है ठीक है last में देखा जाए तो decided to the management revalued the office equipment before charging current depreciation और इस वाले adjustment को अभी skip करेंगे हम जब question करेंगे न तो जो यह वाला adjustment दिख रहा है न मैं इसे हटा देता हूँ यहां से आपकी किताब में although है यह भी हमने नहीं किया है तो हम apply नहीं करेंगे यह वाला ठीक है इसको जब हम समझेंगे तो करने वाले हैं यह सारे चीजे हमारे पास है आ जाईए यानि हमने एक मोटा मोटा tentatively idea ले लिया कि किसके लिए जगह छोड़ना है और किसके लिए जगह नहीं छोड़ना है ठीक है हो गया है तो अभी देखा जाए तो सबसे पहले data data के बाद यहां पर देखो stock opening है तो मैंने यहां लिख लेना opening stock है ना थोड़ा इदर कर लेते हैं जगह बनेगा हमारा opening stock यहाँ जाएगा 2 कितने रुपय है कोई adjustment नहीं बाहर इसके बाद क्या है furniture इस पर adjustment था debtor का amount नहीं लिखा that is 86,000 इसके बाद furniture कितने का है 21,400 इस पर भी adjustment मैंने देखा था इसके बाद office equipment इस पर भी था तो जितने भी adjustment होंगे देखो मैं अंदर लिख रहा हूँ आपने भी अंदर ही लिखना है office equipment कितने हो गए 16,000 इसके बाद building कितने का 60,000 motor car सारा assets में 4 है हमारा इसके बाद sundry creditor that is हमारा 43,000 43 इस पर है नहीं बाहर लिख रहे है इसके बाद loan दे रखा है 30,000 इस पर भी कोई नहीं है कोई ना percentage दे रखा है तो loan 30,000 इसके रिजर्व और डेट फूल डेट तो यानि यह सा trial balance के अंदर है तो पी एंडर के credit में चला जाएगा by reserve कितने रुपे 3,000 मैंने बताया था adjustment register के accordingly यह आ जाएगा इसके बाद और क्या दे रखा है purchase 1,40,000 तो हमें inside में लिखना है purchase हमेशा क्योंकि इसके उपर adjustment होता है 1,40 अंदर लिखेंगे इसमें से return minus करना होगा और क्या है इसके बाद purchase के बाद purchase return तो इसमें से देखो minus हो जाएगा less PR कितने है 2600 ठीक इसके बाद sales दे रखा है तो सबसे पहले buy sales कितने रुपे है 230,000 minus में sales return के लिए जगह छोड़ देते हैं अब साथ के साथ ही दे दिया 4200 कई बार आपको सवाल में sales return और purchase return नहीं बताएगा सिर्फ लिखेगा return तो आपने समझना है कि जो debit में दे रखा है जो debit में दे रखा है वो debit के अंदर हमारा sales return होगा और जो credit में दे रखा है purchase return इस बात का ध्यान रखना ठेक है आगे देखा जाए sales return भी हो गया इसके बाद देखा जाए salary salary 11,000 कोई adjustment नहीं था तो यहां तक मेरा trading बन जाएगा इसके नीचे salary कितने 11,000 कोई adjustment नहीं था इसलिए अंदर लिख लिए इसके बाद rent for go down simple rent है यह अब rent for go down depend करता है कहां का rent है यहां office भी होता है factory जाए तर factory में होता है तो इसलिए यहां लिख देते है rent for go down कितने रुपे पच्छ पंसो ठीक है मैंने मान लिया कि factory का go down होगा इसलिए direct में डाल दिया है अगर बोलता office तो यहां आ जाता interest and loan 2100 रुपे 2700 2700 interest and loan के बाद rates and taxes rates and taxes है कितने 1200 यह भी बाहर की side आ गया है इसके बाद है discount allowed to debtor यह भी दर आ जाएगा कितने रुपे है 2400 ठीक है इसके बाद देखा जाए discount receive from creditor तो by discount आ जाएगा कितने 1600 इसके बाद क्या दे रखा है freight 1200 रुपे 1200 इसके बाद carriage outward यहां होता है invert यहां होता है ध्यान रखना कितने रुपे drawing capital में से minus पहले capital लिख देंगे बाद में amount लिखेंगे minus में drawing कितने है printing and stationary तो यहीं आएगा अठारा हजार अठारा सो इसके बाद electricity चार्ज यहीं आएगा इसके बाद क्या है जर्नल office expense वो भी यहां जाएगा कितने जर्नल इंस ओरेंस तीन अजार चलिए इसके बाद क्या है अब इस पर adjustment मैं अंदर लिखूँगा कितने है पचपन सो और ठीक है इंस ओरेंस इंस ओरेंस के बाद दे रखा है हमें इंस जर्नल expense office पहले लिखवा दिया बेड़ेट्स बेड़ेट्स यहां आएगा तो हम यहां लिखे देते हैं टॉप पे बेड़ेट्स बताओ कितने 2000 इसके बाद bank charge इसको थोड़ा नीचे लिखेंगे मैं इसको उपर कर दूँगा क्योंकि कोई फरेक नहीं पढ़ना आपने amount देखना है bank charge कितने है 1600 इसके बाद motor car sir motor car expense कितने 3600 और capital कितने है 162 तो liability में आ जाएगा 162 कि अब आगे देखा जाए खतम तो अब इसका काम है नहीं तो मैं ऐसा करता हूं इसको थोड़ा सा ऊपर शिफ्ट कर देते हैं हम ले लेंगे इसके बाद क्या हम ले लेते हैं adjustment इसको उपर भेज देते हैं ठीक है थोड़ा सा इसका कोई roll नहीं है तो मैं यहां adjustment लिया आता हूँ ठीक है यह रहे adjustment और धीरे-धीरे adjustment कर लेंगे सारा adjustment कर लेते हैं दूसरे color से कहता भई है building पे 5% depreciation तो minus कर देते हैं building पे less depreciation 5% that is 3000 और 3000 minus जब कर दोगे तो बचेगा हमारा 57,000 और इस 3000 की double entry भी होंगी और इस 3000 की double entry कहां होंगी यह यहां पे होगा तो मैं simple लिख लेता हूँ depreciation और यहां पहले building 3000 ठीक है इसके बाद अगला adjustment किस पे है furniture पे furniture पे 10% तो less depreciation furniture 2140 और यहां पे भी लिख दिया furniture पे 240 अगला देखें किस पे है office equipment पे 15% तो यहां से minus कर देते हैं depreciation कितने 2400 बताया आपने और दूसरा आजाएगा यहां पे equipment 2400 आगे देखा जाए क्या कहता है motor car पे 20% less depreciation motor car पे 4000 हो गए और यहां motor car 4000 और आगे देखा जाए कहता है closing stock है 44000 का sir closing stock जो है वो है 44000 का तो दो जगा जाएगा एक trading में चला जाएगा buy closing stock और एक चला जाएगा assets में closing stock 44000 का कहता है reserve for doubtful debts debtor पे 5% बनाओ तो minus में debtor पे bad debts reserve कहलो reserve 4300 adjustment भी check करते जाना जो मैं कर रहा हूँ reserve for debtor किदर डाले ita डाल देते है reserve कितने होंगे 4000 अब bad debts adjustment में होता तो minus होता और वो जो bad debts दे रखा था कहां दे रखा था हमें trial में तो वो तो minus नहीं होता adjustment देख लो आप वो सबसे main adjustment ये वाला तो मैंने मना ही कर दिया कि ये वाला valuation वाला पार्ट अभी नहीं करने वाले सबसे main adjustment हमारा ये है कहता है insurance premium में insurance premium में included चार हजार टूओर प्रोप्राइटर लाइफ इंसॉरेंस तो भाईया insurance में life insurance है तो माइनस कर दो life insurance policy चार हजार रुपए अब बचे कितने 1500 और ये life insurance policy हमने पहले भी discuss किया है क्या होता है ये हमारे लिए इसको थोड़ा small कर दे पहले भी discuss किया ये हमारे लिए drawing होता है तो less drawing चार हजार रुपए ठीक है इसको बड़ा कर देता है चली कोई नहीं होई गया आगे कहता है ध्यान देना मैं मिटा देता हूं थोड़ा और इसको बड़ा करके दिखा देता हूं ध्यान देजेगा अब देख रहा होगा आपको आगे कहता है देखो insurance ये वाला पार्ट तो करना ही नहीं अब ही आगे कहता है चार हजार रुपे तो था life insurance policy का balance insurance इस तारीक से लेके इस तारीक तक का है यानि जो balance insurance है वो एक चार दो हजार बीस से लेके तीस छे दो हजार एकेस तक का है इसका मतलब यहां से यहां पूरे समय का है date दे दी आपको तो इसका मतलब यह हमारा महिना खतम हो जाएगा 31-3-2021 तो 12 महिने उसके बाद April, May, June यानि 3 महिने और तो 15 महिने का insurance है total insurance 1500 था जो बच रहा था divided by 15 और 3 महिने का prepaid तो मतलब 300 prepaid होगा तो यहां पे क्या करने वाले हम insurance में मैं यहां adjust कर देता हूँ यहां पे prepaid हो जाएगा 300 यहां आएगा total 1200 और यहां prepaid आ जाएगा 300 रुपे 300 रुपे यह question बड़े बड़े हो जाते हैं इसमें यह दिक्कत है चलिए अब बस totaling का काम है totaling का काम आप करते जाएगा पहले इसका total करके बताईए आप सभी बच्चे को visual है जो online में है आप बता दीएगा visual नहीं हो तो मैं थोड़ा zoom कर दूँआ क्योंकि इस पूरे चैप्टर में थोड़ा adjustment रहेगा 137 400 2500 269 800 और टू क्या आज आएगा यहां जीपी जीपी आगया 63-700 पाई जीपी अब इसके आंसर बुक से मत मैच करिएगा रीजन हमने एक adjustment छोड़ दिया है तो हमारा जो balance sheet मैच हो जाएगा लेखिन हाँ 68 300 और यह आगया 68 इसमें से माइनस कर लेते हैं 2000 11000 45 27 27 21 24 2000 1800 1200 3000 1200 1600 36 2400 यह आगया 17860 तो net profit आगया 17 और यह net profit सेम एड्ड हो जाएगा 17860 चलिए प्लस 162 माइनस यह आगया 136860 टोटल प्लस 30000 यह आगया 236807 सेम इदर का टोटल देख लेते हैं 8600 यह यह दोसू चालिज आगया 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 इसका टोटल देखते हैं चौदा सो सतावन हजार सोला हजार चौवालेस हजार और तीन सो क्यों? तीन हजार लोना है नहीं तीस ही होगा बुक में देखो लोन तीस हजार है तीन हजार है अगली क्लास में वो अडजस्मेंट हो जाएगा पीपी वाला यह गलत हो गया 19.260 हो गयी ठीक है? यहां कि दो पैंतिस आठ सो साथ वह यह एक हजार का क्या करवड़ी है एक हजार रुपय कहीं टोटलिंग में मिस्टेक तो नहीं है जी पी चेक करना बुक में जी पी है जी एल कितना है आप में 69 है ठीक है इसने रेंड नीचे लिया जी पी ठीक है एंड भी चेक करो झाल हौँ झाल प्रओ किशफे में एल सम्किरक जाल बाल, नीचे में एल ज axial वे लिए रीक है जीक है जीक है ल्याओ करूब्याब भी अ झाल झाल उल लग्ए झाल झाल खत्तिस भई एक हजार कोई अमाउंट आप बताना भूल गए या तो ये चेक करो 24 तो या ये अमाउंट चेक कर लो नीचे अमाउंट चेक कर लिजे बसाँ हजार रुपए कही ना कही छोड़ दिया है ट्राइल बैलेंस में चेक करो हजार रुपए एसेट साइट 35 है इस साइट 36 है या तो एसेट साइट कम है एक वर आप नोटिंग करिये मैं बता देता हूँ मिस्च का है पेज नमबर क्या है किस पे वहां बीच आ रही है किस पेज रही है देखा दिखा दियोगा देखा कर दो मानल कर दो झाल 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 इलेक्ट्रिक चार्ज जो है ना बाइस सो है आपने बारा सो रुपे लिखवा दिया है कितने हैं सब्सक्राइब तो इलेक्ट्रिक चार्ज कितने होने चाहिए तो यह कितना हो जाएगा जब 1000 होगा तो यह 16 और जब यहां पे 16 हो जाएगा तो यहां 62 हो जाएगा और यहां 35 हो ठीक है वो लिखने में एरर हो गया जो डूढ़ने में टाइम लगा है नोट करिए कही मेरे टाइपिंग वाले में तो एरर नहीं था एलेक्ट्रिक चार्ज कहा गया है कहा एलेक्ट्रिक चार्ज आँ तो आपने गलत बोल दिया था उस्टेंप लिखे आप होमवर्क में पता ही क्या ट्राइ करेंगे समय पिकलेंगा क्वेशन नमबर थ्री पूर हाई लिखेशन थ्री पूर सेवन एट त्री फूर सेवन एट ट्राइ करेंगे आप अब मैं क्या करूँआ आपको डेली कुश्चन दे दिया करूँआ और जो डाउट रहा करेंगा वोट पे करूँआ मैं थ्री फूर सेवन एट चले जो ऑनलाइन वाले बच्चे हैं उनको पीडियाफ मिल जाएगा तो मिलते हैं नेक्स क्लास में सेम टाइम पे अगली क्लास दो घंटे का और जीएस्टी भी करेंगा अगली क्लास के अंदल ठीक है जीएस्टी और कुश्चन अगर आप बेचते हो तो नॉर्मल परसन आप नहीं रहें तो ऐसे सिचुएशन में अगर आप एक राज्य से दूसरे राज्य में समान बेचते हो तो आप नॉर्मल परसन नहीं हो और नॉर्मल परसन नहीं हो तो उस केस में आपके लिए कोई लिमिट नहीं है अगर आपका सिंगल रुपी भी हुआ ना इवन सिंगल रुपी भी तो आपको टेक्स देना पड़ेगा आपको टेक्स देना पड़ेगा एक बार वोइस चेक करना मेरे को लगा कि वोइस आ रही थी या नहीं आ रही थी पहले तो बच्चों क्लियर ने बोल दिया था क्लियर है मुझे लग नहीं रहा था कि क्लियर आ रही है तरीगा कि इसको क्लियर एक पर बताईए जितने बच्चे लाइव है क्लियर है ओके ठीक है तो इसका मतलब सर मैं पहले इस वाले पॉइंट पर आता हूं फिर पीछे भी आ जोगा इस पॉइंट पर क्या है कि अगर आप एक राज्य से दूसरे राज्य में कोई भी समान बेचते हो तो उस केस के अंदर आपका सिंपली एक रुपे का भी समान बेचोगे तो आप जीएस्ट के अंदर कवर्ड हो जाते हैं ठीक है जीएस्ट के कुछ रेट्स है जैसे कि एक जीरो परसेंट भी रेट लगता है पांच परसेंट बारा परसेंट अठारा परसेंट और अठाइस परसेंट जीरो परसेंट का मतलब है कि उस समान पर अभी टेक्स नहीं लग रहा लेकिन फ्यूचर में अगर गवर्मेंट को लगता है कि उस समान पर टेक्स लगाए सब्सक्राइब करने पड़ेगे किस पर कितने परसेंट लगेगा तो सर इसके हिसाब से देखा जाए तो यह पूरा हमारा GST का कुछ थोड़ा सा इंट्रो है जैसे आपने बोला कि इसने कितने जोड़े कि हां कि तो कि पंद्रह हो रहा था है हां कि बिल्कुल कि हां टेक्स का वो कस्टमर से लेगा ना तो कस्टमर तो इसको 19 देगा उसमें से पिछला कार्ट देगा जो पेमिंट कर चुका है खरीदने में वो तो कि हम बात करते हैं अगें अब ध्यान दीजिएगा अगर मैं जीएस्टी की बात करता हूं तो सर जीएस्टी को केटिग्राइज करा जाए तो जीएस्टी हमारे दो चीजे हैं एक जीएस्टी लगता है विद इन स्टेट जिसको हम बोलेंगे जिसको हम बोलेंगे इंट्रा जिसको बोलेंगे हम इंट्रा स्टेट और यहां पर दो तरीकी का जीएस्टी कॉंबिनेशन बैठ सकता है एक हो सकता है SGST और इसके साथ CGST या फिर हो सकता है UTGST और इसके साथ CGST यह कॉंबिनेशन बैठ सकता है यहां पर अगर इंट्रा स्टेट हुआ तो इंट्रनेशनल में IGST लगेगा अगर होता है यह OUT OF STATE हम इंट्रनेशनल में भी उसे हम एक OUT OF STATE ही कंसिडर कर लेते हैं अगर हुआ OUT OF STATE तो ऐसे सिचुएशन में सिर्फ लगने वाला है ONLY IGST ठीक है यहां तक क्लियर है कि हमारे GST का जंजाल कितना है यह यह लगने वाला ऐसे से लगेगा अगर यहां 18% तो नो नो और यहां 18% रेट बोलु तो नो और यहां 18% रेट बोलु तो सिंपल 18% इस उपर नहीं होगा आगे बढ़ते हैं इसी को लेखें जब कभी भी हम कुछ भी समान सेल्स करेंगे या सेल्स की बात करते हैं हमारे लिए तो भी सेल्स ही है या फिर मैं सिंपल बात कर देता हूं जब कभी भी आपका कैस रिसीव होता है हर जीज़ोपे नहीं कुछ एक पॉئंट पे जैसे रिंट रिसीव हो गया या या अलग पॉइंट जब कभी भी आप सेल्स करते हो या मैं सेल्स करते हो तब हमेशा आपका सेल करने का मतलब क्या होता है सेल करने आउट्पुट और इसके अंदर क्या होगा जैसे आपका 100 रुपय का समान है आप बेचोगे 10 रुपय का माल लेते हैं टेक्स एड किया तो आपने जो समान बेचा टोटल 110 का बेचा किसको बेचा किसी कस्टूमर को 110 का बेचा तो 100 रुपय तो आपके हो जाएंगे और 10 और यह 10 रुपए आपके लिए लाइबिलिटी माना जाएगा क्योंकि आपके पास सरकार का पैसा आया हुआ है और आपको सरकार को रिटन करना है यह पैसा अगर आपने परचेस किया या आपने पेमिंट किया हर किसी पेमिंट पेफली केबल नहीं होता यह मैं अगर पर्चेज या पेमिंट किया तो आपने टेक्स अल्रेडी पेड कर दिया इसको बोला जाएगा इन्पुट तो पर्चेज करते टाइम पे आप टेक्स दोगे ना दुकानदार को तो आपने भी समान बेचा नहीं लेकिन टेक्स तो आपने पहले दे दिया है तो ऐसे सिचुएशन में यह टेक्स का पैसा एडवांस में सरकार के पास होता है तो यह हमारे बिजनस के लिए एसेट माना च होता है यह वो क्या होता है सर वो होता है OUTPUT is टेक्स माइनस इन्पूट कि इसको हम यहां दस आया और खृषके टाइम पे मैंने सरकार को आठ रुपे पेमिंट कर दिया है तो नेट में जो मुझे पेमिंट करना होगा उनली दो रुपए गवर्मेंट को पेमिंट करना होगा इसको हम आउट्पूट टेक्स या टेक्स लाइबलिटी भी बोल देते हैं यहां तक समझ मैं है यानि सर अगर मैं बात करूं टेक्स की तो टेक्स कितने टाइब क्यों होगे जी एस्टी तो है लेकिन इसके अंदर si gst sgst उसमें भी पंगा आगया इन्पूट और आउट्पूट हमेशा याद रखना सेल्स करते टाइम पर क्या लगेगा आउट्पूट और परचेस करते टाइम पर क्या लगेगा इन्पूट ठीक है चलिए सर यानि सर अगर यह लाइबलिटी है तो तो यह क्या होना चाहिए और यह assets है तो यह क्या होना चाहिए ठीक है चलिए एक और जबाब दीजिएगा जैसे मैंने कहा मैं एक general entry करने जा रहा हूँ मैंने good sold किया चेज़ार एंड जी एस्टी एटीन परसेंट अब इस सवाल में आपको वैसे पता नहीं चल रहा है कहां है center में स्टेट में कुछ नहीं पता चलता है तो आप मान लो स्टेट के अंदर ठीक है तो अब यहां पर हमारे सिंपल एंट्री जो सेल्स की करते हैं वह हम क्या करते हैं पता है कैश अकाउंट डेबिट और टू सेल्स सेल्स तो हमारा छे हजार यह है अब इसमें जी एस्टी एड हो के मैं कस्टमर से लूँगा तो अगर मैं देखा जाए तो छे हजार में मैं कस्टमर से लूँगा सी जी एस्टी के नाम का कितने रुपे लूँगा सी जी एस्टी नाम का एक मतलब 9% यह तो 6% है 9% लूँगा सी जी एस्टी आधा हो जाएगा यह रेट तो 9% कितने होंगे कि 540 और प्लस एस जी एस्टी के लूँगा में 540 यानि टोटल आ जाएंगे मेरे पास साथ हजार असी क्यों छे जा रहे तो यह भी तो जोड़ूँगा ना कैश में तो यह देंगे ना कस्टमर साथ हजार असी देंगे ने कस्टमर पैसा और डू में आ जाएगा हमारा आउट पूट सी जी एस्टी और टू आउट पूट पान सु चाल्ड़्स यह कैल्कुलेशन थोड़ा नीच ले जाते हैं यह जनल एटरी है यह दिखिए और जिनको जनल एंट्री मान लेते हैं कि क्लियर नहीं है स्टार्टिंग में सपोस्ट जनल एंट्री उन्होंने नहीं करा हुआ और जो बच्चे साइन्स वगेरा के होते हैं उनलाइन में तो उनको पहले 11 की जनल एंट्री करनी पड़ेगी तब जाके उनको सौट आउट ह हुआ बेसिक्स वाले जिनका बेसिक्स स्ट्रॉंग नहीं है लेकिन यही चीज़ अगर मैं बोलू कि गुड्स रिटन 600 रुपे अब रिटन हो गया जब यह रिटन हुआ तो सेल्स के टाइम पर हमने जीएसटी को क्रिडिट किया था और कौन सा जीएस्टी क्रिडिट किया था आउटपुट जीएसटी लेकिन जब गुड्स रिटन होता है ना तो जीएसटी आपकी वापसी कर दिया तो सरकार को देना अब आपको टेक्स लाइवलिटी नहीं है तो आपका जो आउटपुट GST है उस टाइम पर डेबिट हो जाएगा इस वाद का ध्यास करते हैं तो इस टाइम पर एंट्री क्या होगा आपका सेल्स रिटन अकाउंट डेबिट चनल एंट्री तो आपको पता ही है और टू जिससे रिटन हुआ है देट इस आपका मोहन है तो मोहन अब भीया रिटन जो हमने किया है समान वो समान हमने रिटन किया है कितने का 600 रुपे का तो यहाँ पे तो 600 आ जाएगा लेकिन आउटपुट C GST और आउटपुट S GST वो भी 54 यही होगा ना टोटल देखा जाए तो 700 अब मेरा बस यह समझाने का परपस था कि जब हम नॉर्मल चलते हैं तो उसका नीचर वही रहता है जब गुट्स रिटन हो जाता है तो उसका चेंज हो जाता है आपका होगे ने कैसर आउटपुट GST जो है वो क्रेडिट होता है तो बिल्कुल सही है नॉर्मल केस में लेकिन रिटन के केस में यह क्या हो जाता है डेबिट रिवर्स करना पड़ता है कर तो दिया पहले आपका 540 अब 54 अब ले रहा हूं जित ने रेट वही रहेगा जिस रेट का आपने कस्टमर से लिया है उसी रेट पे उसको वापस करोगे नहीं तो आप मैं आपको वापस करूँगा तो आप बोलोगे नहीं कि पहले तो आपने टेक्स के नाम पे मेरे से ज़्यादा पैसे लिए थे अब टेक्स के नाम पे आप कम दे रहे हो मेरे वापसी कस्टोमर भी तो यह चाहेगा ना कि जितने का हमने समान खरीदा था जब वापसी करूं तो उतने ही पैसे वापसी मिले हमें ठीक है अगर मैं बात करूं पर्चेश का आप सिंपल जनल एंट्री बताना मैं कहूं गूड्ट पर्चेश प्रॉम मोहर रुपीज 10,000 एंड आई जी एस्टी 5 परसेंट अब जनल एंट्री क्या होगा इसका देखो 10,000 का समान है इसके उपर आई जी एस्टी एड हो जाएगा that is 5% कितने होंगे और यह आजएगा 10,000 और समान मोहन को बीचा है तो उधार बीचा है तो एंट्री हो जाएगा पर्चेश अकाउंट डेबिट अब पर्चेश अकाउंट डेबिट में कितने का समान खरीद है सर दस अजार और यहाँ पर जो यह जी एस्टी होगा पर्चेश करते टाइम पर अभी देखो बताया था पर्चेश करते टाइम पर कौन सा होगा और इंपुट एसेट होता है तो देट इस क्या होगा डेबिट तो यहाँ आ जाएगा इंपुट अई जी एस्टी अकाउंट डेबिट अब पांच परसेंट यह नहीं पांसो और सारा का सारा पैसा हमें लेना है मोहन से और कितने लेने हैं मोहन से तस अजार पांसो बिइंग बगर ज़्यादा जरूरी है मैं समझा रहूं सेम अगर मैं कह दूँ यहाँ पर गुट्स रिटन तू मोहन रुपीज एक हजार अगर मैं कह दूँ तो अब यहां पर क्या होगा रेट जो है अगर मैंने नहीं दिया रेट तो आप समझ जाना यही रेट वाला वापस होगा अपको रेट ना बताए तो आपको कुश्चन में पता कर लेना चाहिए भाईया जितने के रेट पर खरीदा था उतने रेट पर यह वापस ही हुआ होगा तो मैंने रेट नहीं दिया तो सपोस करो अब परचेज रिटन है तो क्रेडिट होगा एंट्री क्या होता है परचे यहां पर इंपुट क्या हो गया क्रेडिट हो गया और यहां पर आएगा एक हजार और पांच परसेंट पचास और यहां एक हजार चास यह देखिए यानि कहने का मतलब है कि जो जीएस्टी है वो जीएस्टी आपका इंपुट और आउट्पुट एक नॉर्मल केस में तो पता है कि इंपुट ऐसे से डेबिट होगा लेकिन अधर केस में जरूरी नहीं है कि यह डेबिट हो यह क्या हो सकता है हमारा ट्रेडिट भी हो सकता है आपके सामने एक साम ठीक है मैंने कहा अब आपने बताना है मैंने कहा रेंट पेड एक हजार एंट जीएस्टी ट्वेल परसेंट अब इसकी जनल एंट्री क्या होगी कि रेंट अकाउंट डेबिट और टू कैश कि यह तो नॉर्मल एंट्री हमें पता है अब जीएस्टी इसमें सबसे पहले आपको पता करना होगा कि आपको ध्यान रखना है यह बात है कि आप पेमिंट कर रहे हो या रिसीव कर रहे है तो पेमिंट में कौन सा लगेगा और इंपुट है तो क्या होगा इसलिए मैंने वहां पे लिखा था तो यानि यहां पे लग जाएगा मैं कहा देता हूं सब्सक्रों थोड़ा कम लेंदी करने के लिए इसको पता चलेगा पूरा कॉंसप्ट याद हो कि इस पर इंपूट लगना चाहिए या आउट्पूट कोशन नहीं बोलेगा आपको अगर मैंने कहां कैस रिसीव प्रॉम कैस रिसीव यह चलिए यह बन नहीं रहा आपको नौर्बल पता तो चलिए ने कब क्या लगना है ठीक है कि यहां तक क्लियर है पॉइंट सारा कोई दिक्कत इसमें यानि अगर मैं फिर से एक बार रिपीड घरूं स्टार्टिंग से जो जी स्टी को आम बड़े ध्यान से और स्टार्टिंग से ही कर रहे हैं कि सार जी स्टी के अंदर दो पॉइंट है पहला पॉइंट होता है direct टेक्स और इंडारेक्ट टेक्स यह टेक्स क्यों आया क्योंकि गवर्मेंट को आपको जो बेनिफिट देना होता है यह सारी चीजों पर जो खर्च होता है वह यहीं टेक्स से लेता है जो हमारा डारेक्ट टेक्स है उसका एक और नाम है इंकम टेक्स और इंकम टेक्स और चा सारे हैं, जिसके दुकानदार आपसे टेक्स लेके government को देता है, और ये सारे के सारी क्या है हमारे indirect टेक्स, इन्ही टेक्स को merge करके एक नाम दे दिया गया, that is goods and services tax, जो की क्या था, GST का नाम लिया, sir GST का history 1954 का है, 160 country में है पहले से इंडिया में सबसे पहले अटल विहरी वाजपई ने 2000 में बोला कि जीस्टी आना चाहिए और एक काउंसिल का इन्हों ने गठन कर दिया कमेटी का और 2004 में जो कमेटी बनाया था केलकर टास्क फॉर्क उन्हों गठने अपना रिपोर्ट समट कर दिया, 2006 में पीच इताम दरम ने कहा कि भाइया जीस्टी 2010 եक आ जाना चाहिए लेकिन 2010 थक गठने दोहजार जार जीस्टी तो इसके बाद 2014 में जब गवर्मेंट आए तो उन्होंने कहा कि भहिया amendment कर दिया है GST आ जाना चाहिए लेकिन ये लोक सभा में तो पास हो गया बिल राज्य सभा में रुखे गया फिर 2015 में भी राज्य सभा में पास करवा लिया गया है इस बिल को इसके बाद 2016 में राज्य सभा में जब बिल पास हुआ तो उसमें अमेंडमेंट आया 101 Constitution में और एक GST Council बना दिया गया कि भी या जो भी फैसले लोगे तुम्हें एक अलग लेट इस पर सेंट्रल जीस्टी आपका लेजिस्टेट वर पास इन लोग सभा और चार कौन-कौन से बने आपका CGST, SGST, IGST इन सबको अलग-अलग नाम देके एक जुलाई को इसको क्या कर दिया गया पास जैसे कि यह सारा का सारा आप देख सकते हैं यहां पर नाम कहता है GST, Council, Recommendate, CGST, SGST, IGST और UTGST कितने होगे टूटल चार इनको चार जो सेंट्रल टेक्सिस थे इनको बना के पास कर दिया गया एक जुलाई को पूरे हिंदुस्तान में अपलाई हुआ था लेकिन जमुएन कश्मीर में एक जुलाई को अपलाई नहीं हुआ था ऑधा-धा कर लेते हैं की सहमनी बघ थी इंडिया चिम है और जो यूची है उसके अंदर घवरण करता है तो यहां पर करें करते हैं तो यह उटी करते हैं यहँ एस एसटी तर स्टेट में जब हम समान बीचेंगे तो वहां पर लगने वाला है IGST इसके बाद बात हमने करा था यहाँ पर जो यह देख रहे हो impact के text के उपर text नहीं लग रहा है तो इसको बोलते है cascading effect इसको बोलते हैं cascading effect इसके बाद देखा जाए तो turnover के basis पे 40,00,00,00,00 और 20,00,00,00,00 normal state के अंदर और hilly area में वो 20 और 10 हो गया लेकिन IGST कितने का भी करो आपको देना ही देना पड़ेगा GST को part कर दिया जाए तो sir within state होता है और out of state होता है within state को हम intra state कहेंगे out of state को क्या कहेंगे हम interstate sir within state में दो circumstances बन सकता है हो सकता है कि union territory की बात हो रहा है और हो सकता है normal state की बात हो रहा है तो यहां पे दो परकार के text और out of state में single text that is IGST इसके बाद देखा गया कि जब कभी भी sales करोगे या पैसे receive करोगे मैं generally पैसे receive वाले को मैं लेके चल रहा हूं ताकि आपको idea लग जाए समझने में तो वहां पे output लगेगा और output हमारे लिए liability credit हो जाएका और जब purchase करेंगे पेमिट करेंगे तो input assets हो जाएका यहां पे goods हमने शूर्ल कर दिया इसकी जर्रेंटरि हो गिया तो इसकी जर्रेंटरि और सेम ऐसे यहां पे goods purchase कि जर्रेंटरि रेटन अब सपोस करो कि मैं simple सी बात क करता हूं कि यानि जब जब आपका परचेज कम होगा जैसे कि मान लेते हैं मैंने समान खरीदा हुआ है और मैं कहूं कि मैंने गुड्स को कि यूज किया फूर परस्नल परपरस ठीक है और हजार रुपए का और इस पर प्रसंट का आई जीएस्ट लगा था तो जो गुड्स प्रस्नल यूज करते हो तो एंट्री पता क्या होता है रॉंग टू पर देश जनरल एंट्री नर्मल ये होता है ड्रॉइंग अकांट डेपिट टू परचेस लेकिन अब तो जीएस्ट भी इनकॉर्प्रेट करना पड़ेगा तो इसमें कैसे होगा ड्रॉइंग अकांट डापिट तो परचेस और क्योंकि परचेस आपका क्रेडिट हो है तो परचेस के टाइम पर कौन सा जीस्टी लगा था यह सोचो इन पूट अब इन पूट होता है लेकिन क्योंकि यह परचेस रिवर्स हो गया तो इसलिए हम क्या करतेंगे अब यहां पर गरेडिट करतेंगे डेट इस इन पूट तो यह होगे हमारा एक हजार परचेस और रेट मान लेते हैं कि हमारा दस परसेंट है तो सो रुपए और यह होगे ग्यारा सो सेम ऐसे कब-कब रिवर्स हो सकता है आप फ्री सेंपल में गुट्स दोगे तब हो जाएगा जब आप गुट्स से कोई एसेट्स बनाओगे तब हो जाएगा जब आपका लॉस बाइफायर हो जाएगा आपने देखा पहले जो आपने देखा तो गुट्स यूज वाला हम ड्रॉइंग माइनस करेंगे टोटल ग्यारा सो रुपए कैपटल से माइनस समझे वो जब हम कुश्चन देखेंगे प्रॉपर इंप्लीमेशन कैसे होगा तो वहां तक हम देखोंगे यहां तक क्लियर हो रहे हैं ठीक है अब हमारा एक रहता है सेट ऑफ जी एस्टी पहले यहां तक देख लिए पूरा क्लियर है तो एक बार जिसको नोट करना है क्योंकि नोटिंग में भी आपका टाइम जाएगा तो आप फटा-फट से नोट कर लिजिए यह सारा उसके बाद फिर हम कल नो बजए मेरी एफम की क्लास है और कि दस बजए कि कल आपकी कोई क्लास इस नहीं है कि नहीं पता ना कल मैं कि चलो कि कल सुबह रखते हैं हम क्लास को क्यूंकि पर्सों फिर छुटी है क्या क्या कांसलिंग जैसे अच्छा अब देखो हर चीज है अभी फ्री हो तो जाओ देखो क्या हो रहा है नहीं होना कुछ नहीं है लेकिन देखो कई बार होता है स्कूल जाने से कुछ थोड़ी नहीं होता है कि जाना पड़ता है किसमें कांसलिंग में लेकिन जाकर देखो होता क्या है एक तो पता तो चलेगा भाई क्या चल रहा है नहीं चाल रहा है हाँ तो कुछ तो नॉलेजी मिलेगी कल जाना है परसो आनंद के वहां चुटी है दो अक्टूबर तो एक बार मुझे परसो कन्फर्म कर देना कल नहीं रखते परसो रख लेते मंडे को सुभे सुभे 10 बजे मंडे क्लास रखेंगा सुभे 10 बजे अब इस नोट करते जाए जिस किसी का जो भी रहेगा पॉइंट मुझे बताते जिएगा मैं स्लाइट को आगे कर दो कर दो झाल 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 ठीक है चलिए वेरी वेरी गुट एवनिंग तो हम एक कुछ एक कोशन्स करते हैं जो होमवक में भी दिया था और बच्चों का डाउट भी था तो उसके हिसाब से अट्जेस्टिट पर्चेस अट्जेस्टिट पर्चेस में एक चीज बताना था मुझे एक पॉइंट बताना था ठीक है adjusted purchase के अंदर मैंने formula पहले जो लिखवाया था उसमें purchase return भी कर दिया था तो adjusted purchase होता है हमारा सही से लिख देते हैं इसको side देखिए adjusted purchase क्या होता है यह ध्यान रखना है इस इकल टू आपका परचेज प्लस opening stock माइनस closing इसमें purchase return नहीं होता ठीक है इस बात का बस आपको ध्यान रखना है कि इसमें purchase return नहीं होता इसमें कोई दिक्कत नहीं है और वैसे मैंने class hold करके रखा था क्योंकि एस्वेल का admission अब 30 को खतम हुआ है जाके ना तो अब मैं थोड़ा से speed करूँ है क्लास का क्योंकि 30 तारिक तो आपके admission चल रहे था तो इसलिए मैं बहुत slow भी चल रहा था कोई बात नहीं पुरानी recording मिलेगी live मिलेगी सारी चीज़े आपको मिलेगी उसके अंदर आप कर सकते हो है ना चलिए मैंने यह सारे adjustment वकाइदा करा दिया है एक सेकंड दीजेगा मुझे मैं चलिए मैंने उल्दो सारे adjustment करवा दिये हैं लगभग लगभग ठीक है और बीच में कोई आ जाएगा तो सीखना होगा तो यह वाला जो questions है आपको homework में दिया गया था insurance minimum provision और यह अब इसके अंदर एक point आ जाता है 10% general reserve वाला यह काफी बच्चों का doubt रहा था कि sir 10% general reserve का कैसे करना है देखो आपके पास ना देखो मैं concept बताऊंगा जो question में बहुत तिर्की adjustment रहेगा वो पूरा हम solution कर लेंगा और जुसका कम रहेगा ना उसका आप solution करोगे डाउट होगा उसका मैं doubt sort out कर दूंगा इस पूरे adjustment में से कि यह वाला ऐसा adjustment था जो डाउट में रहा था इसके उपर मैं बता देता हूं क्या होगा चलिए देख लेजिए हम कहतना है ट्रांसफर टू जनल रिजर्व यह ओल्वेज अर्जस्मेंट में होगा हमेशा और ट्राइल में तो होगा ही नहीं तो अगर आपको ट्रांसफर जनल रिजर्व में देता है तो इसकी दो एंट्री होगी एक तो प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड होता है जाएगा हमारा कहां पर प्रॉफिट एंड लॉस के डेबिट साइड secondary हो जाएगा हमारा liability के credit side यानि liability side बोल लो हम एक्जामपल भी देख लेते हैं आपको clarity मिल जाएगा और आपने महनत करना है तभी कुछ कुछ बात बनेगा नहीं तो आप बैठे रह जाओगे आप पता नहीं चलता बच्चों को कि कब समय निकल गया और कब पेपर आ गया और पेपर में हमने कुछ पढ़ाई नहीं ठीक है तो इस बात का आपको ध्यान रखना स्पेशली कि सपोस्पोस करो मैंने आपके लिए एक एज़ पी एंडल बना रहा हूँ मैं कुछ अपनी मर्जी से डेटा डाल रहा हूँ यह हमारा पी एंडल है बाई जीपी आ गया है हाँ पे मान लेते हैं बीस अजार और है टू से सेलरी लिख दिया मैंने एक हजार और टू मैंने यहाँ स्टेशनरी लिख दिया मान लेते हैं तीन हजार और अब फाइनली हमारा जो प्रॉफिट आएगा निकलके मैं यहाँ पे नहीं लिखना चाहता तो मेरा यहां नेट प्रॉफिट जो निकलके आएगा वो पता है कितना निकलके एगा बीस में से हम चार को माइनस कर देंगे तो और अडिजस्मेंट में कहता है कि 10% अमाउंट नेट प्रॉफिट का ट्रांसफर टू जनल रिजर्व यह कह रहा है अडिजस्मेंट के अंदर इसका मतलब भाया जो आपका जन प्रॉफिट आएगा उसका 10% जनल रिजर्व में रखना है तो हमारे पास तो प्रॉफिट 16, हजार आ रहा है तो 16,000 का 10% एक तो डेबिट में लिख दोगे यहां पर जनल रिजर्व और यह लिखोगे शोला सो और दूसरा इसी शोला सो की एंट्री कहां कर देंगे हम बैलेंस शीट के लाइबलिटी साइड में और अगें प्रॉफिट आप फाइनल करके निकालोगे यहां पर नेट प्रॉफिट कितना आ जाएगा हमारा माइनस कर दोगे यानि 16,000 में सो 16,000 माइनस कर दोगे तो 15,000 चौहदा हजार चार सो करेक्ट यह अजस्मेंट बनना था हमारा किसका सर जो यह वाला अजस्मेंट थाना इसके लिए यह था तो मुझे सारा कोश्चन करा पाने की जुरुत नहीं है सिर्फ इस एजस्मेंट पर बताना था दूसरा एक यहां पर पॉइंट और आया है कि चैटर जी लून अब चैटर जी ने लून टेकन किया है कब किया है एक दस को 18 परसेंट तो यह तो मैंने बताया था डेट के इस आप से 6 महीने का निकालों के इंटरस्ट यानि आप 25,000 पे 25,000 पे 6 महीने का इंटरस्ट निकालों के 18 परसेंट और इंटो 6 by 12 तो होना यह चाहिए आपने लून लिया है तो देर 25,000 का 18 परसेंट डिवाइड़े बारा इंटो 6 तो यह 250 आएगा है कि नहीं और आप पहले चेक करोगे तो कहीं ना कहीं दिया हुआ हो भी सकता और नहीं भी हो सकता है तो इंटरस्ट है नहीं कहीं भी है ना मैंने चेक कर लिया कहीं भी इंटरस्ट नहीं है तो यह सारा का सारा आउटस्टेंडिंग माना जाएगा जो कि एक हिडन अट्जस्मेंट का पार्ट रहने वाला है क्लियर है सर मेरे पा पहले बताईए यह समझ में आ गया जो बच्चे सुरू से पढ़ रहे हैं उनको जो बच्चे आज जोइन हुए हैं उनको दिक्कत आ सकती है वह पहले सारी अर्जस्मेंट वाली क्लास और कंटेंट में जाके देखेगा LockS зад का अगर न एक सच्छे चोड़कर आ वं सब्केंट यैंक कर लिया था में लि मसीन ओए कि यह कि यह कर लिया था इक टति जोड़ा दो कि नहीं यह करा था हमने है ना यह वाला रह गया इसमें चलो यह भी देखते हैं और देखते हैं कि यह दिया था मैंने हां कि इसमें कोई डाउट रहा है या अंसर आगे बताइए जिस बच्चे का डाउट है बताओ ये आगे अंसर इसका डाउट रहा तो बताइए जो बच्चे स्टार्टिंग से है अगर डाउट रहा तो बताइए आप और जो मैंने वर्टसप नंबर कंटेंट में दिया हूँ है वहाँ आप डाउट भेजेंगे प्रॉपर सुलीशन मिलेगा आपको एक यह डाउट हो गया था बच्चों का यह मैं पूरा कुश्चन कर देता हूं ठीक है यह मैं पूरा कुश्चन पढ़ भी देता हूं और कर भी देता हूं तो फटा-फट से फार्मेट बना लेते हैं ंज जूआए जूआए वार्मेट से ढूए हूं प्रवर पró उए हैं देता हूं WHY लेता हैं झाला कुश्चनات का देता है अजT खोड़ा इसको साइड कर देंगा जैसे जैसे जुरत पड़ेगी हम देखते जाएंगे वस आपको फोकस करना है बैलेंशीट भी यहीं बना लेगे ठीक है अब यहां यह बैलेंशीट है किसी बच्चे को अगर वीज्वल ना हो तो बताना कुश्चन मैं भी दिखाऊंगा वैसे तो और यह ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ठीक है चलिए कुश्चन पर दिखाने का काम कर लेते हैं यह थोड़ा इधर हो जाएगा यह उपर हो जाएगा ठीक है जगह बन गई हमारे पास और कि अधर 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 लास में दिखेगा मैं बढ़ा करके दिखा तूँ आपको और मैं हर बच्चों को एक ही बात सज्जेस्ट करता हूं कि आपना बुक ले लिजिएगा भरही आपके पास पुराना हो नया हो इतना मैटर नहीं करता लेकिन आप बुक ले लेंगे तो उसे कि फाइदा यह होगा कि क्या फाइदा होगा कि जो मैंने चोटे चोटे कुश्चन यहां लिखे वे हैं यह आपको प्रॉपर दिखे जाएगा ओपर एडजस्टेट परचेस इंड सेल्स दे रखा है मैंटर नहीं करता थोड़ा बड़ा कर दिया मैंने ठीक है दिख रहा है कि आप सभी को कुश्चन बताइए कमीशन डेट वाला उस वो भी करेंगा आज हम कुश्चन करेंगा ऐसी बात नहीं है इसमें बताइए कुश्चन दिख रहा है आपको क्या हम स्टार्ट करें कुश्चन सिर्फ अमाउंट देखना है आपको दिख रहा है कुश्चन ठीक है चलिए यहां भी बच्चों को दिखी रहा होगा अमाउंट देखना है थोड़ा मैनेजिबल करना पड़ेगा भई ठीक है यह है तो सबसे पहले हम ना अट्जस्मेंट को पढ़ लेते हैं एक्जाम कैसे अटेम्ट करना है वो भी मेर पहले इसके बाग है सिक्स्टी थाउजन कर देते हैं लेस सुक्षित ट्राइंग 60,000 देखो मैं शॉट फॉर्म में यूज करूँगा लेकिन आपने नहीं करना एकजाम में यूज इसके बाद ओपनिंग स्टॉक दे रखा है आपको और क्यूंकि कुश्चन में अब परचेस को एक बार फोकस कर लेला हैं ओपनिंग स्टॉक लिखने से पहले कही परचेस तो नहीं दे रखा चेक कर लेते हैं नहीं दे रखा तो आपको ओपनिंग स्टॉक डेट इस 75,000 तो ट्रेडिंग अकाउंट में आ जाएगा टू ओपनिंग स्टॉक 75,000 ठीक है इसके बाद आगे क्या दे रखा है आपको परचेस 15,95,000 और परचेस हमेशा अंदर लिखना है पंदरा लाक थोड़ा चोटा चोटा हो गया लेकिन देख जाएगा और नोटिंग आपको पीडिएफ मिल जाए करेगा हमारा ना मैं देख रहा हूं नोटिंग में टाइम चला जाता है तो मैं पीडिएफ दे दिया करूं आपको इसके बाद फ्रेट अन परचेस तो सर्फ फ्रेट की बात आ गए तो डायरेक्ट ही हो गया तो फ्रेट अमाउंट क्या है पच्चिस हजार नेक्स क्या दे रखा है बताईए वेजिस में यहीं आ जाएगा बताओ कितने अमाउंट का है कितने 66,000 हाँ और क्या दे रखा है हाँ वेजिस आपका 11 मं εδώ का है तो यह भी अज्ञेसमेंट देखो मैंने बताया था तो 66,000 हाँगर आपका 11 मंत का है यह ज्याजहसमेंट इसरुम महीन जा इक बनता है एक मेंने का आउटसेंडिंग रहा होगा तो इसके अंदर आउटसेंडिंग एडुक्ट कर दोगे शेज़़ुआर यह हो जाएगा हमारा 172 ताउजन और यह छेज़़ार जो आउटसेंडिंग है यहां पर लिख देंगे आउटसेंडिंग wages 6,000 रुपए है समझ में आया यह adjustment ठीक है करा था मैं नहीं adjustment समझ में आया आपको adjustment बताईए adjustment में कोई doubt है जो मैंने किया ठीक है चलिए आगे देखते हैं इसके बाद sales है 23,10,000 तो buy sales 23,10,000 ठीक है इसके बाद sales के बाद salary दे रहा है 1,40,000 तो salary पी एंडल का पार्ट है और मैं मान के चलता हूँ इसके बाद मेरा पी एंडल स्टार्ट हो जाएगा तो salary दे रखा है 2 salary 1,40,000 next क्या है तो इस पे भी adjustment नहीं था तो अंदर ही लिखूँगा postage कितने का है 12,000 next क्या है अगला है हमारा miscellaneous नहीं printing and stationary तो ये भी धरी आएगा amount क्या है 18,000 कोई adjustment है नहीं इसके बाद miscellaneous expense क्या होता ये छोटे मोचे खर्चे कितने है ये 30,000 रुपए इसके बाद creditor liability है तो यहां लिख देते हैं creditor amount और 3,000,000 रुपए इसके बाद investment assets है that is यहां लिख देते हैं investment amount एक लाख एक लाख है ठीक है यहां लिख देते हैं ये asset है और ये liability है इसके बाद discount receive that is income तो यहां लिखेंगे by side में by discount receive 13,000 इसके बाद 15,000 इसके बाद debtor assets है adjustment था तो इसे अंदर लिखेंगे amount 2,50,000 इसके बाद चलो को bet debts bet debts trial में है तो simple सी बात है खर्चा है two bet debts two bet debts 15,000 इसके बाद provision for bet debts क्योंकि trial में है तो यह इधर आ जाएगा pfd कितने 8,000 book में मैं अगेन कह रहा हूँ कि वो न माइनस प्लस करते है तो आपको उसमें tension नहीं लेना आपको इसी तरीके से करना आपका match होगा definitely होगा ठीक है इसके बाद हमने देख लेते हैं ये भी देख लिया ये भी ये भी ये भी ये भी ये भी यहां तक हो गया building कितने का है 3,000,000 तो building लिख देते है adjustment इस पे भी है 3,000,000 machinery पे भी है 5,000,000 furniture पे भी है depreciation furniture कितने का है 40,000 commission on sales 45,000 इस पे भी adjustment है तो two commission 45,000 ठीक है इसके बाद interest on investment 12,000 income है ये तो by interest on investment 12,000 वैसे इस पे भी adjustment होगा शायद देखेंगे insurance का expiry date दे रखा है year यानि 31,000 तो सर इस पे भी adjustment है insurance पे बताया नहीं है लेकिन internally adjustment बन जाता है इस पे अरे इसको उपर ले जाते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है थोड़ा नीचे देखे insurance कितने का insurance 24 यहाँ पर prepaid जो भी निकलेगा हम देख लेगे ठीक है न इसके बाद bank balance इस डेड़ लाक है तो सीधा bank लिख दिया मैंने हाँ एक लाक पचास हजार यह मैंने सारा item ट्रांसफर किया exam में भी आपको ट्रांसफर करना और adjustment पहले आपने पढ़ लेने उससे फाइदा क्या मिलेगा कि मैं इस बार बार नहीं पढ़ रहा हूँ बार बार और same as it is page रखना है आपको आमने सामने ताके आप फटा फट कर पाओ चलिए अब आ जाते हम adjustment करने को पहला closing stock है तो सबसे पहले इधर आ जाएगा trading में by closing stock और that is कितने का है दो लाग पच्चिस हजार जितने भी adjustment है मैं इसी marker से करने जा रहा हूँ और इधर भी आ जाएगा closing stock that is दो लाग पच्चिस हजार secondary ध्यान दीजेगा कहता है machinery 45,000 purchase एक दस बीस को so as a purchase जिसको purchase में show किया गए freight paid on machinery 5000 which include in freight यानि simple सी बात क्या कहना चाहरा है question में कि हमने न एक machinery पहले हमारे पास old हमारे पास दो चीजे गीवन है एक तो आप ध्यान दो हमारे पास यहाँ पर purchase है जो भी x, y, z और यहाँ freight भी है और एक balance sheet के अंदर हमें machinery भी दे रखा है अब कहता है हमने जो machinery खरीदा है उसके आगे specific date गीवन है तो इसका मतलब जो नई machinery खरीदा है आपने उसके उपर उतने दिन का ही डैप लगना चाहिए जिस हिसाब से वो है पहली बात दूसरी बात जो machinery खरीदा है अगर आपने machinery में ना जोड़ के आपने गलती से इसे purchase में जोड़ रखा है तो यहाँ से क्या कर देना चाहिए freight में एट कर दिया तो भी आप फ्रेट भी गलत हो गया हमारा तो ऐसे situation में क्या क्या होगा एक तो हमारा purchase से माइनस हो जाएगा machinery और कितने रुपे का purchase में जुड़ा हुआ था हमारा पैन तालेस अजार और एक freight में से भी माइनस हो जाएगा सर सर फ्रेट में से क्यों माइनस होगा क्योंकि freight हमारा कितने का था पच्चिस का फ्रेट जो हमारा था वो था पच्चिस का कितने का फ्रेट है नहीं पहले पच्चिस का था और उसमें से less कर दोगे freight कितने 5 क्योंकि हो machinery पे ultimately ये 20 का हो जाना है और machinery को तो अपर चीस को तो दे मसीनरी जो है यह गलत होगा क्योंकि वो सारी चीजे वहां जुड़ गई तो यहां पर नहीं आया होगा तो यानि 45 और 5 50,000 का मसीनरी में एड और होगा मसीनरी 50,000 और जिसके उपर depreciation हम पूरा साल का नहीं लगा सकते because इसके उपर depreciation लगाने के लिए आपको डेट गीवन है कि एक दस 2020 में खरीदा है तो इसके बाद 6 महिने का इस पर डेप लगेगा और बाकी इस वाले पर पूरे साल का लगेगा जब depreciation लगाएंगे तब देखेंगे ठीक है इसके बाद हम आजाते हैं अगले adjustment पे कमीशन पेबल धाई परसेंट उन सेल्स जितना भी सेल्स था उसके उपर धाई परसेंट कमीशन पे करेंगे लेकिन उससे पहले हमें एक adjustment करना पड़ेगा कौन सा सर investment कहता है भया investment हमने 10% profit पे बेच दिया और जिसको हमने sales मान रखा है यानि ये investment आपिने sold कर दिया है कितना बेचा है पूरा investment sold कर दिया तो investment जीरो बचिया और आपने इसको sales शामान लिया तो भया 되어 sales में तो नहीं होना चाहीं ना investment है और कितने का बेचा है आपने investment 10% profit यानि एक लाग का समान एक लाग दस अजार में बेचा है तो मतलब सर आपका sales जो था वो ultimately 22 लाग का बना अब जो 10 अजार का मुनाफ़ा कमा लिया मुनाफ़ा तो P&L के credit में होना चीए by profit कितने का 10 अजार का ठीक है अब देखें आइक से कितना माइनस कर दिया एक लाग तो credit हो गया और यहां से हमने एक 10 माइनस कर दिया तो क्या हो गया debit हो गया तो debit एक 10 और credit कितना एक लाग और एक credit यहां तो यह हमारा match हो गया ठीक है बताइए किसी बच्चे को इसमें doubt है clear रहे हैं तो अधिया रहे हैं तो साइड कैसे जाएगा अधिया तो तो साइड कैसे जाएगा अधिया ना नहीं ट्राइल बेलेंस में अगर और परसंटेज दे तो हमेशा महां पर दो साइड जाता है वह भी एक अर्जस्मेंट ही होता है हमारा यह मैंने कहा था आपको ठीक है ना बढ़ जाया आगे आप बोलें तो सर वेजिस का वेजिस तो अभी आया नहीं है अच्छा वेजिस का पॉइंट डाउट में है मैं वेजिस का भी क्लियर कर देता हूँ वेजिस क्या कहता है देखो बड़ी सिंपल सी और सीधी सी बात है हम जो अपना पी एंडल बन आते हम 12 महीने का अगर मैं कहूं कि मैंने यहां पे 11,000 रुपे दिखाया है वो भी 11 महीने का तो अगर मैं अपने पी एंडल में 11,000 रुपे कोई भी पॉइंट दिखा रहा हूँ जो कि 11 महीने का है जबकि पी एंडल कितने महीने का बनना चाहिए 12 इसका मतलब 1000 रुपे औ और बिनТब में दिखानाPhone है आपने सिंपन निकाल लिया सुगर सब्सक्राइब क्लिए के और दिखाना यहां है धें दिखाने से और यहिक खजार रुपनार्न की का मैंने क्या हुआ है क्या क्या कहा था यहां पर देखे है ग्यारा महिने का वेजिस दिखा रहा है और 66,000 है तो अगर मैं 66,000 को ग्यारा से डिवाइड करूँ देट इस आ जाएगा हमारा 6000 और यह 6000 एक महिने का बकाया होगा जो कि मैंने वेजिस में एड कर दिया है और दूसरी इंट्री कहा दिखा दिया है मैंने बैलेंच शीट के लाइबलिटी साइट ठीक है चलिए आगे बढ़ जाते हैं अब कमीशन बोलते हैं कमीशन कहता है भी है धाई परसंट दो सेल पे तो सेल्स जो हमारा है वो 22,000 है तो अगर मैं कमीशन निकालू तो कमीशन 22,000 पे निकलना चाहिए देट इस आपका 2.5% निकालोगे तो 55,000 आएगा जबकि आप कमीशन देखोगे अल्रेडी रिकॉर्डिड पैन तालिस हजार रुपे तो हमें और एड करना होगा आउटस्टेंडिंग कमीशन के नाम से देट इस 10,000 तभी तो जाके ये बनेगा पचपनग और 10,000 अभी तक पेमेंट नहीं हुआ तो आउटस्टेंडिंग कमीशन के नाम से लाइबलिटी में आ जाएगा 10,000 देखिए अज़ेस्मेंट 1 हो गया 2 हो गया 2 का भी डप्रीशेशन का पार्ट पेंडिंग है 3 हो गया 4 हो गया आगे कहता है राइट ओफ थाउजन रुपीज बेड़ेट्स एंड 5% क्रियेट अन डेटर तो सबसे पहले यहां माइनस करेंगे बेड़ेट्स कितने का बेड़ेट्स मा पांच परसेंट तो इसका 5% निकाल लोगे तो क्या आएगा 12,000 अब 12,000 रुपेस का 5% आ गया अब जो हमारा यह बेड़ेट्स है उसको हम यहां भी दिखाएंगे एक तो बेड़ेट्स यहां दिखा देते हैं कम स्पेस है बेड़ेट्स देट इस आपका 10,000 और जो यह वाला हमारा प्रोविजन है इस प्रोविजन को हम प्रोफिट एंड लॉस के डेबिड में ही दिखाएंगे क्योंकि यह कहां गीवन है हमें अट जिस्मेंट में गीवन है तो मैं इसको यहां दिखा देता हूँ किस नाम से दिखाऊंगा मैं यहां पे यहां पे दिखाऊंगा पी एफ डी टैट इस आपका बारा हजार रुपे ठीक है थोड़ा सा साइज रिडियूस कर देते हैं आपको पूरा देख चाहिए और थोड़ा साइज भी छोटा हो जाए फिर से देखो क्या किया सबसे पहले बेड़िट माइनस किया फिर प्रोविजन माइनस किया यह बेड़िट भी पी एंडल के डेबिट में चले गया लेकिन इसको हम एक नया नाम दे सकते हैं जो कि क्या होता है फर्दर बेड़िट उसके प्रोविजन था वह पी एंडल के डेबिट में चला गया ठीक है अगला कहता है डेप्रीशेशन बिल्डिंग पे धाई परसेंट लगाई है ठीक है सर लेस कर दीजे लेस कर दीजे डे पूरी कहानी बिगड़ का सर मसीन्री के अंदर मसीन्री एक हमारे पास है w05 लाग का इसपे लगेगा पूरे 10 परसेंट घैट इस हजार रुपएँ हैं और एक मसीन्री जो की बाद में लिया गया यह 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 पीश्य सो सो depends ह हो जाएगा यानि 5.5 लेक पे हम अगर depreciation माइनस कर दें एचे करते हैं माइनस depreciation तो यह depreciation आएगा 5250 आप इस बात का ध्यान रखेगा सुरी 5500 टीक है इस बात का ध्यान रखेगा सारे डैप को मैं खट्टाई लिख दूँगा है यहां पर एक साथ जोड़ के bracket में खबान वालत कर दोड़ जो लिड़का भiggly खड़ laborator का यहां भी muffin झाल हिएगा जी साहवा तो थैंपलि ट्राइब काऊ़ की अ जारी खणील साहस Defवब का लिवमाना है साह को बात कर वादे долларов भी है एक जा पम धदémentार का वालना है झाल झाल एक बार बताईएगा मैं एक बार दुबारा कर देता हूँ मैं रिफ्रेस्ट करने जा रहा हूँ मैं एक जाल इन रहा हूँ भायव लोग बीफाईदिप्स झायं एक जे में कि देखे क्लियर आ गई साइद अभी चला गया था स्क्रीन अब होफ़ली आपको आ गया होगा अब आगे कहता है कि मसीनरी के बात फरनीचर पे भी दस परसेंट लगाईए तो यहां माइनस कर देता हूं डेप्रीशेशन फरनीचर पे दस परसेंट इस फूर के अब मैं टोटल अब डेप्रीशेशन कितने हो गए एक दो तीन अब हर किसी का डेप्रीशेशन यहां लिख देते हैं और तू डेप्रिशेशन और मैं ब्रैकिट में लिख रहा हूं आपने क्या करना है सभी का डेप अलग अलग करके दिखाना है तो पहला डेप क्या था 75 के मेरे पाइब स्पेस की कमी है स्वरी 7500 पहला डेप है 7500 दूसरा डेप है बावन हजार पांसो और तीसरा डेप होगे हमारा 4000 यह टोटल इखटा करके हम दिखा देंगे बाद में खिक है अब एक अड्जस्मेंट रहे गया फाइनली लास्ट इन्सॉरेंस कहता है तीस साथ तक इयर का दे रखा है अब यहां पर स्पेसिफिक डेट नहीं है यहां से लेके यहां तक तो इसका मतलब यह है तो 12 महीने का इसका मतलब इन्सॉरेंस 24000 जो दे रखा है यह 12 महीने का है और इसको तीन महीने आगे चले है क्योंकि अप्रिल के बाद मई जून होगा इस कितने हो जाएंगे हमारे 6000 और इस 6000 को माइनस कर देंगे किस नाम चाल प्रिपेड के नाम से 6000 और इसी 6000 को हम एसेट में दिखा देंगे त्रिपेड इंसॉरेंस 6000। यहां पर जंशन भी दोगे कि हम यह मान के चल रहे हैं यहां पर डेट मेंशन नहीं है यहां यह मान के चल रहे हैं कि जो हमें इन्सौरेंस दे रक्राइए यह 12 महिने का ही है यह लो जी ठीक है बुक में चेक कर लीजे कोई एजम्शन वगएरा ले रखा है कि इन्होंने सेम है कि याड़ तालिस्सों आठजार हमारा टाइम देखें एक बार कब कहता है यह कब तक का यह अच्छा यह तो प्रहसर अब फटा वट से मैं टोटलिंग का और प्रोसेजर करतें आँ तो सरथ 22 लाग का ये हो गया 45,000 माइनस 15,95,000 माइनस 15,95 इसके बाद ये भी हो गया ये भी हो गया और 24 में से 8 गये तो माइनस 8,16 PFD बगरा दिखा दिया depreciation एड कर देते हैं 75,64 ठीक है सबसे पहले हम trading का profit निकाले 22,000,000 25,000 24,000 25 25 25,000 2 क्या जाएगा हमारा gross profit 2 gross profit आजएगा माइनस 75,000 चेक भी कर लेता है 20,000 तो 7,8,000 और यही क्या बन जाएगा by gross profit 7,8,000 प्लस 15,000 प्लस 8,000 प्लस 12,000 प्लस 10,000 7,53,000 7,53,000 मैं थोड़ा उपर कर देता हूँ दिखाने के लिए और यह तो बहुत उपर चले गया चलिए चलिए साथ लाख तरिप पर नजार यहां लिए देते हैं साथ पर अब इसमें से माइनस कर देते हैं माइनस दस हजार माइनस एक चालिए माइनस बारह हजार माइनस अठारह हजार यह आगया 38,000 तीन लाख की क्या सी हजार चेक कर यह नेट प्रॉफिट 381 अब इस नेट प्रॉफिट को हम एड कर देंगे वापस अब हमारा उपर का काम नहीं है तो नीचे लिए आते हैं एड नेट प्रॉफिट 381 चलिए प्लस प्लस आठ लाख माइनस में 60,000 यह आगया 11,21,000 इसका टोटल कर लेते हैं और इसका टोटल कर लेते हैं प्लस में 6,000 प्लस तीस तीन लाख प्लस दस हजार टोटल आगया 14,37,000 इधर भी टोटल कर लेते हैं यहाँ पर तो बहुत ज़्यादा होचपूच बारा माइनस करोगे तो दो लाख तीस अठाईस हजार बारा माइनस करोगे तो दो लाख पानवे पानसो पांच पचास में से बावन माइनस करोगे तो चार लाख सत्तानवे पानसो 36,000 यह मैंने कर दिया ठीक है टोटल चेक कर लेते हैं 2,88,000 2,92 500 5,000 92,500 49,666 36,000 3,00 8,000 कुछ रहे गया क्या 2,28,000 39,500 49,75 36,000 1,5,00 चीक है और 8,000 14,37 यह लिखा है 14,37,000 तो लीजिए यह कोस्चन हमारा हो जाता है डन यहाँ पे एक पीच पे सारा दिखा देते हैं बताइए किसी बच्चे का डाउट कोस्चन तो आपके पास होगा बुक में सर मोंगा के पूरे हाँ मैं पूरे इलिस्ट्रिशन जितने भी में अड़्जस्मेंट है वो मैं सारा ही करा हुआ मैं जो आपके बताने लाइक होगा वो बता दें गहाँ जो нетकराने लाइक होगा वो कर लेंगा ठीक है कहिए किसी बच्चे का कोई डाउट अड़्जसमेंट में पूस सकती हूं नहीं तो हम आगे चले कि ए चलिए आगे देखते हैं आगे हमारा कुश्चन नमबर 9 इसका न मैं आपको वीडियो प्रोवाइड करूँगा मैं इसे रिकॉर्ड कर लिया था इसका मैं वीडियो दूँगा ठीक है खूब सारे अजस करना है इसको हो गया है फिर भी कर लेते हैं क्योंकि ओनलाइन में नहीं हुआ नहीं हुआ इस तोर बैलेंस शीट पीछे बना लेते हैं यहां पर ना बड़ी दिक्कत हो रही है बैलेंस शीट यहां पर पूरा रिजस्मेंट करकर के करकर के ना बहुत छोटा हो जा रहा है तो बहतर है बैलेंस शीट पीछे बना लिए इसका एक काम कर सकते हैं हम कोश्चन इस पेज पे भी दिखा दें ताकि आपको दिक्कत ना हो यह पूरा कॉपी अब दोनों पेज पर कुश्चन रहेगा तो दिक्कत नहीं रहेगा हमें ठीक है सेम कुश्चन है यह हमारा क्या है ट्रेडिंग और प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट ठीक है और जो दूसरे साइट है डैट इस बैलिंशीट मैं फॉर्मेटिंग में टाइम नहीं लेना चाहता जाथा मैं सीधा कुश्चन करवा हूंगा इसलिए फॉर्मेटिंग आपको एक्जाम में तो करके याने चलि बना देंगे सबसे पहले पर्चेस है एक लाख असी हजार तो मैं टू पर चेज लिख रहा हूं एक लाख असी हजार इनसाइड में इसके बाद क्या है ओपनिंग स्टॉक देट इस दस हजार टू ओपनिंग स्टॉक तेट इस 10,000 बाहर के साइट लिख दिया और क्या दे रखा है इसको थोड़ा सा इदर कीछ लेते हैं इसके बाद क्या दे रखा है पी एफ इस पर ध्यान देजेगा पी एफ रेमिटेंस इंक्लूडिंग दा प्रोप्राइटर कॉंट्रीब्यूशन 50% अब पी एफ रेमिटेंस क्या होता है सबसे पहले हमें समझना होगा सर पी एफ क्या होता है सबसे पहले समझना होगा अब आप ध्यान दीजिएगा जो मैंने एक homework दिया वहाँ पर भी काम आएगा मान लेते हैं कि आप एक business है इस business के अंदर मान लेते हैं ये x, y, z कोई भी business है company है और एक employee जब job करने जाएगा यहां पर तो normally आप सभी जब पढ़ रहे हैं तो आप लोग का एक target जरूर set होगा कि हम job पर चले जाएगे इतने time बात तो job पर चले जाएगे ठीक है न ये set रहता है target मान लेते हैं कि ये 25 साल कि जब इसकी उमर होगी तो ये क्या करेगा जौब के लिए चले जाएगा कहीं भी जाए जौब के लिए जरूरी नहीं कि वहाँ जाए तो ये फाइनली 25 साल के बाद ये जौब के लिए company के अंदर चला जाएगा कौन चला जाएगा Mr. A चला जाएगा अब बताओ इसकी नौकरी करने की capacity कितने साल तक रहेगा क्या ये 100 सालों तक नौकरी कर सकता है याँ पर नहीं कर सकता कुछ limits जब तक इसके बुड़ापा नहीं आ जाता तब तक नहीं करेगा तो normally government का रूल है कि आप किसी भी वेक्ती को 14 साल से कम वाले बच्चे को नौकरी पे नहीं रख सकते और 60 साल से उपर वाले वेक्ती को नौकरी पे नहीं रख सकते ये labor law का रूल है ये वो अलग बात है कि आप देखते हो बच्चे कर रहे होते हैं वो छुपा के करवा रहे होते हैं काम अगर 14 येर बिलो कोई बच्चा कहीं काम करता है आप कंप्लेंड करोगे तो उस दुकान वाले के दुकानदारी बंद हो सकती है और 60 साल से उपर को नहीं रखनाते और हलाकि 60 साल से उपर के वेक्ती को कभी भी ना जनरली दुकानदार मतलब बिजनस में रखना भी नहीं चाहता क्योंकि वो उतना इफिसेंसी काम नहीं कर पाता ठीक है न तो अब ये अपनी उमर का देखा जाये तो इस बिजनस के अंदर टोटल 45 येर और इसको देगा 45 जाता हो गया न 35 येर और देगा इसको 35 येर अब यहाँ पे इसको मान लेते हैं लेट सपोज के हर महने का इस वेक्ती को 30,000 रुपे सेलरी मिलता रहा था हर महने इस वेक्ती को 30,000 रुपे का सेलरी मिल रहा था जब इस वेक्ती को हर महने 30,000 रुपे का सेलरी मिल रहा होगा तो ये यूज भी कर रहा होगा लेकिन अब मान लेते हैं कि इसकी उमर 80 साल तक ये जिन्दा रहता है तो आने वाले 20 सालों तक इसको अपना जीवन जो है वो चलाना काफी कटिन हो जाएगा और इसको डिपेंडेंट होना पड़ेगा अपने बच्चों के उपर या किसी और के उपर तो गवर्मेंट कहता है कि भाईया हमें आपके बिजनस में इसने अपनी पूरी जीवन लगा दी तो बिजनस आपकी जिम्मेदारी बनती है आपकी रिस्पॉंसिबिलिटी बनती है कि आप इसका आगे तक खयाल रखे मतलब 20 साल आपने तो इसका मान लेतने ही कि एकदम वो वाला लाइफ जो कि आपके यूज का था आपने यूज कर लिया बाकि आपने फैक दिया इसका मतलब आपको आगे तक ध्यान रखना होगा और इसके लिए आपको क्या-क्या देना होगा आपको इसको पैंशन देना होगा जो कि अभी देखा जाए तो एक मान लेते हैं अंदुलन वगरे भी चल रहा है कई जगभे पैंशन का आपको इसको ग्रेजूटी देना होगा और आप एक काम और करो इसको 30,000 रुपे मत दो इसको एक काम करो आप 3,000 रुपे इसके salary में से काट लो और इसको कितना दो मातर 27,000 और अब इसके hand में इन hand की बात करें तो employee के hand में कितना जाएगा 27,000 लेकिन employee की salary कितनी consider की जाएगी 30,000 अब employee बोलेगा 27,000 क्यों तो government का rule है काट लिया गया अब ये जो 3000 आपने काटा है उसे एक government का office होता है government office ये 3000 रुपए आपको काट के अपने पास नहीं रखना ये जो 3000 आपने काटे हैं इसके salary में से इस 3000 रुपए को जमा करवा दो जाके government office में और सिर्फ 3000 नहीं आपको अपने pocket से भी 3000 और निकालने पड़ेंगे और ये भी 3000 रुपए आप जाईए और जमा करवा दिजिये कहाँ पे government office में तो देखा जाए तो इसका total जो है हर महिने का कितना जमा होगा अब हर महिने का 6000 काम कितने करेगा 25 साल तो 25 into में 12 महिने तो आप देखो कितना जमा कर पाएगा ये पूरे 25 सालों में 25 into में 12 300 महिने into 6000 तो एक 18 लाक रुपए इसका जमा हो जाएगा और इसके उपर ब्याज ब्याज लगा के करीब 25 लाक रुपए मिलेगा और मेरे हिसाब से इसको अगर इतने सारे पैसे दे दिये जाएं ये हो गया पैंशन हो गया ग्रिजुटी हो गया तो इसको अपने 60 साल के उमर के बाद अगर इसको अपने बेटे-बेटी की शादी करनी है वो भी मैनेजिबल कर लेगा अगर अपने लिए छोटा सा घर वर लेना है सांती के लिए वो भी तो गवर्मेंट इस बुढ़ा पे का ख्याल रखने के लिए अगर गवर्मेंट ये रूल नहीं बनाया तो फिर गवर्मेंट को वोट तो ये तो पूरी जिंदगी दे सकते हैं ऐसा तो है निके 60 के वाला वोट नहीं दोगे तो जब वोट लेने जाएंगे त इसके कमपनी का जो पी एंडल के अंदर डेबिट साइड में अकर सेलरी देखेगा तो सेलरी पता है कमपनी कितना दिखाएगा वो तो दिखाएगा 30,000 ठीक है और 3000 रुपे और अपने जीब से काट के जमा करेगा तो इसका मतलब सर एक्चुल देखा जाए तो कमपनी इस 3,000 प्लस 3,000 अगर गवर्मेंट के पास जमा नहीं कराया अपने पास ही होल्ड करके रख रहा है तो कमपनी के लिए लाइबलिटी है कि आज नहीं तो कल इसको ब्याज के साथ जमा करवाना पड़ेगा और यह जो 3,000 रुपे यह काट के अपने पास रख रहा है इसको क्या बोलते हैं प्रोविडेंट फंड इसको शॉर्ट फॉर्म में पीएफ या इपीएफ भी बोला जाता है तो जब भी किसी इंप्लोई के सेलरी में से एक सर्टेन अमाउंट रिड़क्ट कर लिया जाता है और वो अमाउंट जाके हम किसी को गवर्मेंट को पीएफ ऑफिस मे डिपॉजिट नहीं किया तो हमारे उपर लाइबिलिटी बन गई कि हमें जमा करवाना है किसको जमा करवाना है हमें गवर्मेंट ऑफिस को पीएफ हमारे लिए एक तरीके से अगर आपको पीएफ क्रेडिट में दिख रहा है तो यहां पे कोश्चन में सेम देखा जाए त मालिक भी 50% देगा जो कि इसके अंदर included है यानि total इसके उपर लाइबिलिटी जो बन रही है वो total लाइबिलिटी कितनी बन रही है सहाब इसके उपर तो simple सी बात है यह 1200 रुपे का जो है यह लाइबिलिटी है इसने अभी तक जमा नहीं कराया इसलिए लाइबिलिटी में शो हो रहा है तो इसको सीधा जाके हम कहां जमा कर देंगे balance sheet के लाइबिलिटी में दिखा देंगे तो जो यह हमारा PF था इसको भी थोड़ा side में ही कर लेते हैं देखने के लिए तो जो हमारा यह PF का पैसा था वो लाइबिलिटी में दिखा दिया जाए प्रोविडेंट फंड और देट इस बारा सो इसके उपर जब adjustment आएगा तो हम देखेंगे ठीक है clear है आपको तो PF का पैसा दिखा दिया रेंट 2500 रुपे का महीने के अगर 2500 रुपे महीने है और 12 महीने का है तो क्या वाक्य में 27500 बन रहा है यह चेक करना पड़ेगा तो 2500 इंटू में 12 तो जी यह तो 3000 बन रहा है जबकि आपने रेंट 2750 ही पेड किया है तो रेंट तो साहाब profit and loss debit का पार्ट है तो हम यहाँ पे 2 रेंट तो दिखाएंगे लेकिन rent inside रखना पड़ेगा 2750 क्योंकि total 3000 था तो add कर देंगे outstanding rent और outstanding rent कितना बन जाएगा minus 2750 यानि 2500 पर मन्त देने का मतलब ही यह था sorry यह plus होगा यह और इसके बाद दूसरी entry कहां चले जाएगा liability में outstanding rent यह balance sheet है और यह low आ गया 2500 रुपे है ठीक है clear है कि सेलरी कि सेलरी में amount नहीं डाला अच्छा भूली है सेलरी कितने का च्छ्यासट सो का तूस सेलरी च्छ्यासट सो ठीक है आगे देखा जाए machinery कितने का 39,000 बैलेंशीट की बात कर रहा है तो machinery कितने का है 39,000 तो machinery अब मैंने एक गलती कर दी adjustment नहीं पड़ा पढ़ लेना चाहिए पहले adjustment में क्या कहता है machinery 5000, sold 4000, credit machinery account ठीक है सर wages include 1000 रुपे paid wages के उपर adjustment है इसके बाद फिर machinery erection है ठीक है purchase include moped scooter इसके उपर adjustment है proprietor taken goods यानि purchase पे भी adjustment है sundry debtor include become insolvent इसके उपर भी adjustment है electricity outstanding bill पे भी adjustment है goods costing 50,000 destroyed goods पे भी adjustment है इसके बाद कहता है providing depreciation 10% machinery furniture moped scooter provide depreciation 5% building closing stock सारे adjustment पढ़ लिए हमने अब इसको साथ के साथ करते जाते हैं इसके बाद wages पे भी adjustment है that's why हम wages अंदर ही रखेंगे कितने का वेजिस है हां 3000 इसको अंदर ही रखेंगे इसके बाद wages के बाद आ जाओ furniture and fittings तो furniture and fittings की बात कर रहा है कितने है 5000 थोड़ा gap देखे 5000 इसके बाद है electricity इसके उपर भी adjustment है electricity पे तो यहां पे two electricity अंदर लिखेंगे कि दॉट लगा दिये कितने रुपए का electricity है 500 इसके बाद trade expense है trade expense पी अंदल का हिस्सा होता है तो इसने इहीं लिखा देंगे रीड expense कितने 1500 रुपए ठीक है debtor balance sheet का पार्ट है तो चलिए आ जाईए debtor के उपर यहां debtor दिखाया कितने रुपए debtor है 10,500 इसके बाद interest on loan दे रखा है पी अंदल का पार्ट है तो interest on loan कितने रुपए है interest on loan कितना है 900 और इसके उपर भी adjustment है तो inside रखेंगे क्योंकि आप देखोगे question में date दिया हुआ है तो आप चलिए लिख लिजे यहां पे 900 चलिए हमें थोड़ा size reduce करना है और और जगह चाहिए पी इंडल में इसको बढ़ा देते हैं देखने के लिए ठीक है यहां तक चल रहा है सब कुछ ठीक इंट्रस्ट हो गया Commission दो अब डेबिट में दे रखा है तो टू कमीशन आ जाएगा है ना प्रू कमीशन दो सो अब आगे आज़ते हैं बिल्डिंग दे रखा है तीस हजार तो लाइवलिटी में असेट्स में आजएकर बिल्डिंग तीस हजार इसके बाद कमीशन बिल्डिंग सेज दे रखा है दो लाग पांच हजार तो आजएए दो लाग पांच हजार वाई सेल्स इसके बाद लोन 10% है कहता है लोन 10% इंटरस्ट रेट है तो लोन जो दे रखा है लाइवलिटी में आ जाएगा 10% और कितना है हमारा 10,000 अब इसके उपर पूरे साल का ब्याज होगा जब डेट नहीं दे रखा तो इसके उपर अगर इंटरस्ट निकाले ना तो एक हजार बनता है और आप पहले से देखो इंटरस्ट जो दे रखा था ना आपको देट इस कितना दे रखा था 900 यानि इसका मतलब सर क्या हुआ कि इंटरस्ट पे 100 रुपे आउट्स्टेंडिंग इंटरस्ट रहेगा देट इस 100 रुपे और यह बनेगा पूरा हजार और बैलेंश शीट के लाइबलिटी में आउट्स्टेंडिंग इंटरस्ट के नाम से आ जाएगा हमारा कितना 100 रुपे हैं इसके बाद आ जाते हैं क्रेडिटर हमारा 10 क्रेडिटर कितने का है बताईए दस अजार पंद्रह है पंद्रह हजार क्यापिटल दे रखा है पचपन हजार 55,000 इसके बाद drawing 5,000 तो minus drawing इसके बाद cash दे रखा है 1200 तो cash तो assets में आएगा cash 1200 यह थोड़ा खुला खुला हो गया है ना अब adjustment कहते हैं कहते है machinery जो है ना हमारा machinery इसको अब मैंने यह सारा पढ़ लिया है तो मैं एक काम करता हूँ ना इसको थोड़ा बड़ा करके दिखा देता हूँ इसकी जुरत है नहीं ताकि आपको adjustment अच्छे से दिख जाए यह धियान दीजेगा ठीक है मिटा देते हैं इसको adjustment में क्या कहता है कहता है 1-1-2020 यानि सर 1-1-2020 और हमारा year end होगा 31-3-2020 को हमने machinery खरीदा कितने का 5000 का वर्थ 5000 रुपए का हमने बेच दिया 4000 में यानि इस machinery को हम 9 महने एक machinery कीमत था 5000 उसको पहले हमने 9 महने इस्तिमाल किया और फिर बेचा ठीक है क्योंकि year तो हमारा start 14 4-2-0-19 में ही हो गया था हमने 9 महने इस्तिमाल करके बीचा तो सबसे पहले तो डेप लगेगा फिर बेचेंगा और बीचा कितने का 4000 का तो हमने पहले हमें क्या करना पड़ेगा माइनस करें करना पड़ेगा इस पर depreciation और 9 महने का depreciation लगाएंगे और depreciation rate दे रखा है 10% तो 5000 पे 10% डिवाइट 12 इंटू में 9 मैं इधर भी करके दिखा देता हूँ 375 रुपे यानि 5000 पे 10% इंटू में 9 बाइट 12 यानि 375 रुपे तो पहले 375 रुपे का ड़ेप आएगा यानि 5000 में से 375 माइनस करोगे तो 4625 रुपे अब इसको आपने sold कर दिया जाके 4000 का तो यहाँ loss हो गया loss कितने का हो गया 625 रुपे का समझे बात आप एक जनवरी को start है यह account 31 12 2020 अच्छा यह जनवरी वाला है तो यह जनवरी वाला है तो इसका मतलब साल के सुरू में ही कर दिया इसने का तो अब ध्यान रखेगा चलो एक बात आप सीख भी गए साथ के साथ यानि यह depreciation आपका जो लगा है वो साल के सुरू में ही बेच दिया तो डैप तो लगा ही नहीं तो अब डैप नहीं लगेगा इस पे अगर अप्रेल वाला होता तो जो मैं सोच रहा था वैसे होता ठीक है तो इसका मतलब सार इसे आपने सिंपल सा सोल्ड किया चार हजार का और जो लॉस काउंट होगा डैट इस एक हजार रुपे लॉस लॉस तो चला जाएगा प्रॉफिट एं लॉस के debit में अब यह नहीं रहेगा यह वाला जो मैंने calculation किया नहीं रहेगा और दूसरा sale जो है अब देख लेता है क्या कहता है and credit machinery account और हमने machinery account को credit कर दिया है wages 1000 रुपे paid for machinery election charges तो अब इसका मतलब भाई साहब आपने कितने का बेच दिया इसको 4000 का तो सबसे पहले आप अपने machinery को घटा दीजिए, machinery कितने से घटेगा, less कर दीजिए machinery को किस से 5000 से, less sold, आपका तो machinery पूरे 5000 का निकल गया, है की नहीं, minus हो गया, ठीक है, और बेज के कितना पैसा है आपके पास, that is 4000, तो 4000 आपके पास पैसा आया होगा, तो आपको cash में add कर देन चाहिए 4000, बारास होथा ना पहले, तो प्लस कर दीजिए, sold machinery cash में, 4000, अब भाई साब, 1000 रुपे का रहे गया, नुकसान, तो नुकसान आ जाएगा, पी एंडे के debit में, to loss on machinery, 1000, इसको थोड़ा clear लिख दे, loss on machinery, ठीक है, समझवाई बात आपको, अगर ये कहता कि sales में include है ये, तो हम sales को minus कर देते हैं, है ना, जैसे कि पिछले question में investment था हमारा, ठीक है, चलिए, आगे क्या कहता है, adjustment में, और देख लेते हैं, कहता है, wages include 1000 रुपए paid for machinery erection charges, machinery erection क्या होता है, चलो मैं दिखा देता हूँ, जहां पर machinery बनाई जाती है ना, उसे बोलते हैं, Erection, E-R-E-C-T-I-O-N, यह देखिए, इमेज देख लीजिए, आपने देखा होगा, जैसे कि machinery जैसे यह है, इस stand पर खड़ा किया गया ना, machinery को, that is erection, यानि जहां पर आप machinery को लगाते हैं, उसके लिए जो base तयार करते हैं, उसे बोलते हैं, Erection, simple सा AC बाहर अगर outdoor में लगा रहे हैं, तो उसके लिए AC का stand लेना पड़ेगा, that is erection, तो machinery पर कोई भी erection का खर्चा हो रहा है, तो वो machinery का ही हिस्सा माना जाएगा, तो machinery का हिस्सा होना चीए, लेकिन कहता है कि wages में जुड़िया है 1000 रुपे, तो भाई यहां पर पहले तो एक plus करो, आपका erection, 1000, और wages में से क्या कर दो, minus कर दो, less कर दो, erection, 1000 रुपे, ठीक है, चलिए, आगे आ जाते हैं, यह थोड़ा सा जगह ज्यादा लेगा, तो इसको हम सभी को नीचे सफ्ट कर देते हैं, आ जाओ, सभी को नीचे लिए आता है, ठीक है चलो, आगे पढ़ते हैं, क्या कहता है, कुश्चन में कहता है, परचेज, जो हमने खरीदारी करी है, include cost, moped, scooter 5000, भाईया, scooter तो हमारा assets होता है, लेकिन आपने किसमे add-on कर रखा है, यह परचेज में, तो आपको परचेज से क्या कर देना चाहिए, इसको, माइनस और balance sheet के assets में ले जाना चाहिए, तो सबसे पहले हम लेके आते हैं, balance sheet के assets में, किस नाम से, moped, moped जानते हों क्या होता है, पुराने टाइम पे, car, scooter वगएरा होता था, उसको हम बोला करते, तो moped 5000, और किसमें से माइनस कर दिया जाए, less moped, पांच हजार, एक असी में से, ठीक है, चलिए, आगे देखते हैं, और क्या कहता है, अगर आगे देखा जाए, कहता है, प्रोप्राइटर टेकन अ गुड्स कॉस्टिंग 1000 रुपए, विच वाज नो एंट्री हैस बेन मेड, यानि मालिक ने 1000 रुपए, किसके लिए ले लिया, प्रोप्राइटर ने लिया, तो प्रसनल यूज हो गया, तो 1000 रुपए, एक तो ड्रॉइंग हो गया, जब हजार रुपए, ठीक है, अब इस पर और भी अज़्जस्मेंट है, इसको हम थोड़ा से इन सभी को नीच लिए आते हैं, पर चेस को उपर लॉस भाइफायर भी है, यहां रखते हैं इसको, ठीक है, चलिए, संडरी डेटर इंक्लूड 500 बिकम बेड, और प्रवाइट 10 परसंट रिजर फोर बेड़ेट्स, ओके, संडरी डेटर पे, आप माइनस करिए, पहले 500 रुपए, एज़ बेड़ेट्स, लीजिए 500, अब जो बच गया हमारा 10,000, इस पे माइनस कर दीजिए, क्या, पी, एफ, डी, कितने परसंट, 10 परसंट, इस हजार, ये कितना बच्चा, 9,000, तो ये 500 और ये दोनों ही आएंगे पी एंडल के डेबिड में, तो एक तो आजाएगा हमारा, बेड़ेट्स, पांच पांसो, और एक आजाएगा, पी, एफ, डी, एक हजार, ठीक है, आगे आजाते हैं, इलेक्ट्रिसिटी, आउट्स्रेंडिंग, पचास, तो लाइबिलिटी हो जाएगा एक तो, आउट्स्रेंडिंग, इलेक्ट्रिसिटी, कितने का पचास, और दूसरा कहां चला जाएगा हमारा, एड हो जाएगा, आउट्स्रेंडिंग, इलेक्ट्रिसिटी, पचास, देट 5000 रुपए का समान आग लगने की वज़े से जल गया तो पर्चेस कम अगर आपको याद होगा तो क्या करते थे पर्चेस कम अब इंसॉरेंस है नहीं है वह देखेंगे एंद इनसॉरेंस से क्लें रिसीवड 4000 रिसीव हो गया 4000 तो 4000 तो मेरे माइनस कर दीजिए परचेस लॉस बाइफायर कितने पांच हजार अब देखे कितने अर्जस्मेंट होगा दूसरी एंट्री लॉस है आपको यहां लिख देते हैं टू कि लॉस और लॉस बाइफायर लॉस बाइफायर एक हजार और जो पैसा आपको मिल गया है वह या तो यहां पे cash में ही plus कर देता हूं क्योंकि एससे कुछ बताएं नहीं सवाल में तो दोनों जगह ठीक रहेगा प्लस claim अगर बोला जाता नहीं कि insurance claim बस है claim received नहीं हुआ तो बस insurance claim के नाम से दिखा देए यहां बोल रहा है claim received होगी है तो पैसा मिल क्या होगा भाई कितना मिला होगा चार हजार ठीक है अगले point पर चलते हैं प्रवाइड depreciation 10% on machinery तो भाई अब यह जो machinery बचा है हमारे पास अब सही माहिने में बचा है कितने रुपए का 25,000 और इस पर माइनस कर देंगे depreciation डैट इस 10% का मतलब पच्चिस सो रुपए ठीक है पहला point done और furniture पे और क्या कहता है अब machinery के बाद furniture एंड मूपेड पे भी ओके फर नीचर पे भी मूपेड पे भी लगाओ माइनस डैप्रीशेशन 500 पे आगे continue में क्या कहता है लेकिन 5% प्रॉइड करना है डैप्रीशेशन बिल्डिंग पे ओके बिल्डिंग पे माइनस करो डैप्रीशेशन पांच परसंट इस 1500 ठीक है और कहता है क्या है क्लोजिंग स्टाउक हमारा कितना है सर्मारा है 12,000 तो यह तो यहीं खतम होगा कि यहीं दिखा देते हैं दिखा देते हैं दिखान दिखा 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 दिया जएगा कितने 12000 और दूसरा यहां जाओगा बाई क्लोजिंग स्टाउक कि 12000 सभी के सभी Depreciation को नीचे दिखा दिया जाएगा हैं ईलिया इलिया और ग्रुकत में कि इछ ड्यप्रू है तक पच्छिस सो पांटिस तीन हजार पैंतिस सो पैंतिस सो के बाद फंदराइशना यानि कि पांच अजार बस पांच कर लीज़े कि यह अब भी चेक कर लीजिए गए एक बार क्लोजिंग स्टॉक सब कुछ हो गया और तो कुछ रहा नहीं हमारा अब इसके उपर मैंने कहीं गैप छोड़ा हुआ है छोड़ा हुआ है कहीं भी रही छोड़ा सब कुछ फुल्फिल हो चुका है तो फटा फट से अब बस अज़स्मेंट को हम कर तो लिया हमन सब्सक्राइब और यह आजाएगा दो हजार ठीक है यह कुछ भी नहीं रहा तो दो लाग पांच हजार और बारा हजार तो लग दो लाग सत्रा हजार और आगे हमारे हां पर दो लाग सत्रा हजार हाँ कोश्चन देखो पुरानी बुक में कहीं न कहीं थोड़ी बहुत चेंजिस कर दी होगी बाकि आपको सामने कुश्चन है इससे मैनेज करना पड़ेगा तू जीपी हां 36,000 यह लेजिए और बाइ साइड में आ जाएगा जीपी 36,000 अब टोटलिंग का प्रोसेस देखते हैं बस अकेला यही है लॉस तो नहीं है टू एन पी कितना रहे हैं यह तीन हजार और इधर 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 सब जगह को 14,200 चलो आ जाते हैं अब यहां पर सिर्फ काम हैं प्लस एन पी 14,200 55,000 माइनस में 5,000 माइनस 1,000 प्लस 14,200 63,200 प्लस पचास रुपए बारा सो धाइस सो ए दस हजार सो रुपए पंद्रह हजार 89,800 अब इस सब को टूटल को बाहर कर देते हैं 22,500 और यह पान सो पैंतालिस सो और यह पान सो यह हो गया बाहर 30,000 अठाईस पान सो और इसका टूटल आठ 9,200 और यह पैंतालिस सो टूटलिंग चेक कर लेते हैं 22,500 पैंतालिस सो बारा हजार नो हजार अठाईस पान सो बानवे सो और पैंतालिस सो यह आ गया नबे आठ दो सो किसमें से तो क्या कर रहे हैं नहीं तो कैस में भी तो एड़ नहीं कर रहे होंगे न यह भी देखो न तुवारा चेक कर लेते हैं 29 प्लस एग माइनस 5000 उन्होंने नेट कर दिया हो चिंता मत करो कि नौहाजार अठाइस पान सो कि बानवे सो कि एंतालिस सो नब्बे दो सो कि बुक में क्या है बैलेंश इट का टोटल कि एट हंड़ यह नहीं चार सो रुप है मोटा मोटा चार सो रुप है कहा छपड़ दिया हमने कहीं माइनस तो गलत नहीं करा पैंतालिस सो पैंतालिस सो आपने पी इंडल प्रॉफिट ही था सेम सब आपका यहां तो कम नहीं है क्योंकि आप कि अब कितना है कि यहीं पर फरक आ रहा हूं कि चार सो का चौदा च्छे सो है यह कि यह चौदा च्छे सो आना चाहिए अब एक बार अजस्मेंट मसिंडरी भर तो आशे जर पर सोल्ड एक अप्रिल को ही बेच दिया हूं ठीक है चौदा च्छे सो इसको ठीक करिए अपने बुक की आंसर को तो यह आ जाएगा हमारा नब्वे दो सो नोट डाल देंगे ऐसे कुश्चन में क्या नोट डालेंगे सर नोट मसीनरी सोल्ड रुपीज पांच हजार इंक्लूड इन दे मसीनरी रुपीज ट्विंटी नाइन थाउसिंड तो हमने मान लिया है क्योंकि ऐसे कहीं भी पता नहीं चले का कई भी है यह पांच हजार रुपे अलग हो चुका है ठीक है बुक में नोट दिया है नहीं दुआ आपको सुल्डूशन यह हो गया यह था हमारा एक और कोश्चन एक ही जगह दिखा देते हैं और आजाए इधर भी आपको दिखा देते हैं यह दो दिखी राएक है और चोटा करना पड़े कैसे हैं जाकर राजाए चलो चोटा करते हैं लिखाने के लिए इसका कोई लाज तो होगा इस सब को इधर सिफ्ट मारो और इसको थोड़ा सा हो गया बड़ा है चलो तो दिख जाएगा ठीक है यह था हमारा कुश्चन नमबर टैन टोटल कितने कुश्चन है तीस हैं पत्तिस है सर्थियोरी कैसे करने थियोरी आपके ज्यादा ज्यादा दस पंदर नमर का वह मैं सारा बता हूंगा क्या थियोरी रहेगा अभी आपको थियोरी नहीं सर्फ फ्रैक्टिक्वल पर फोकस करिए कितने कुश्चन है टोटल बुक में 21 जिसमें हम 10 तक पहुँच चुक है ठीक कुश्चन नमबर 11 कमीशन आफ्टर चार्जिंग यह भी मैं ही करा दूँगा मैं एक होमवग दे रहा हूं आपको ठीक है और वह होमवग आप करेंगे यह भी होमवग में आपको जैसे नहीं होगा न होमवग तो रेजिस्टर में आप छोड़ देंगे उतनी लाइन ठीक ह इस पर इसपर ईस भी ए जेस्टीति है जीस्टी है जी यह क्लास जो दो स्थमीच में च्छोड़ा हैने रिवाइज मेली मैं वाला मैैनेजूईन्ट वाला वह भी कहतम करने ओमवग और ऑ एक यह भी होंवग या उनिस्टेट दफॉलुविंग एडिचल इंफॉर्मिशन प्रॉफिट अिरिंजिए नहीं यह मैं परें आइनध पार्टनर्श इंट करा। पाहिए आपको पीडियॅफ मिलेगा उसमें होमड्वक नोट करें यह भी नहीं पार्टनर्शिप कि यह भी नहीं बस दो तीन कोश्चन होमवक में है बाकी नहीं है अ कि टोटल कितने कोश्चन बताया आपने नहीं नहीं वैसे चलो हो जाएगा बस थोड़ा से इसके अंदर होमवक आप थोड़ा फोकस करके कर लो कोई दिक्कत नहीं होगी यह वाला आज मैंने करवाया था जिसको नोटिंग करना है यह समझाया था यह रिजर्व का एक और अट्जस्मेंट है अट्जस्मेंट के जग झाला आट झाला हो कर सुपखा हो मैंने मैं आट bye चलिए अब चेक कर लीजे आ रही होगी वोईस वोईस चेक कर ये अब आ रही होगी तो मैं ये कह रहा था कि जो बच्चे नहीं है सबसे पहले उनको क्या करना है पुरानी क्लास देखेंगे फाइनल अकाउंट और कोई भी नहीं उसके बाद टू भी कंटीनू करेंगे बेटर है बाकी आप आज वाली भी क्लास देखो समझ में सारा आएगा क्योंकि ये चेप्टर ना आपके लिए नियू चेप्टर नहीं है इसको आपने पहले कभी न कभी तो किया हुआ है सर पहले कभी न कभी का क्या मतलब है पहले आपने ग्यारवी ग्लास में किया हुआ है एक्जेक्ली सेम अगर जिस बच्चे ने ग्यारवी में बिल्कुल भी नहीं पढ़ा था ये चेप्टर या ध्यान नहीं दिया था तो उसके लिए प्राउबलम हो सकता है बागी तो बिल्कुल एक्टम सही चप्टर है चलिए सर एक एक करके पढ़ते जाएंगे अमाउंट डालते जाएंगे और जो अज्जेस्मेंट है वो सीखेंगे हम ठीक है पहला पॉइंट कहता है कि हमें 31 मार्च का बनाना है 3.0221 में उप्पनिंग स्टोक कर दे रखैंग एक लाक रुपे तो मैंने यहां पर लिखे मिए टू ऑपनिंग स्टाउक माकर पारलते जिर्णिया कुल्भ सभाक्त है जब्रबल्लावक्त का ऺधूट च्टिक है इसके बाद डाक себя देका है कितर हमारा एक बार नजर मार लेते हैं सर हमें क्लोजिंग स्टॉक दे रखा है सर देर वाज लॉस स्टॉक बाइफ दे रखा है ठीक है डेटर पर भी अजस्मेंट है और फरनीचर ऑफ दा बुक्स ऑवेल्यू और चलो यह तो डेप्रीशेशन सूल्ड है और एक और दे रखा है आपका डेप्रीशेशन डिसॉनर्ड ऑफ दे चेक काफ़े सारे अजस्मेंट है बैंक पर भी हो गया तो मैं थोड़ा गैप दे के लिखूंगा यहां पर और बैंक लिख दिया रहे ले और बैंक का माउंट कितना है कितने है दो हजार और क्यूंकि डिसॉनर्ड और चेक है तो इसलिए मैं इसे अंदर लिखूंगा यह भी हो गया सर यह भी हो गया यह भी संडरी एसिट्स अब यह संडरी एसिट्स नॉर्मल एसिट्स है थोड़ा गैप देखे संडरी एसिट्स सर संडरी एसिट्स बैडेट्स, Sir, बैडेट्स P&L का पार्ट है, तो यहां तक हमारा ट्रेड़िग खतम हो जाएगा, ट्रेडिग थोड़ा सब बड़ा बनेगा, इसमें, reason being, क्योंकि इसमें काफी adjustment है, तो two बैडेट्स, ये लेजिए आगया bed debts कितने रुपए का bed debts है हमारा bed debts है एक हजार रुपए इसके बाद क्या accrued income accrued income हमेशा हमारा assets होता है तो यहां लिख लेते है accrued income accrued income कमा लिया लेकिन मिला नहीं ये income तो assets है ठीक है purchase दे रखा है एक तेईस पान सो तो यहां पर लिखेंगे टू purchase इस पर खूब सारे adjustment है तो मैं अंदर लिखूँगा purchase एक तेईस पान सो इसके बाद depreciation आपका trial में है तो भईया P&L के debit में जाएगा that is depreciation amount है 4,500 income tax drawing होता है drawing होता है हमारा क्या income tax LIC और income tax दोनों क्या होता है drawing तो drawing है हमारा income tax कितने 10,500 तो सबसे पहले हमें क्या लिखना चाहिए capital और capital में से minus क्या कर देना चाहिए drawing कितने है 10,500 चीक है इसके बाद income tax के बाद salary है P&L का part है sir 2 salary कितने रुपे 4,600 adjustment है इसलिए बाद में हम बाहर लिखने हैं से wages 28,000 तो थोड़ा gap देखें यहाँ 2 wages 28,000 बाहर लिखना है कोई adjustment है नी interest on loan 6 month 6 मैने कह रहा है यानि खुद कह रहा है कि 6 मैने का भ्याज का हिसाब किताब हो है interest on loan तो इसके उपर भी adjustment बनता है तो इसलिए two interest और 6 मैने का कितना 1000 बागी देख लेंगे क्या रहता है हमारा यह बुक आपकी Jr.monga है और पूरा का पूरा हम बिल्कुल डियू का स्लेवर्स पोलो करेंगे जो Jr.monga है आपके कमेंट में भी मैंने डाला हुआ है बुक का description लिंक आप Amazon से buy कर सकते हो चाहो तो या कहीं भी nearby shop से अपना ले सकते हो चलिए हाँ जी आगे क्या देखें आगे इस साइड आ जाते है that is आपका capital एक लाग साथ हजार तो capital आ जाओ जी एक लाग साथ हजार इसके बाद क्या दे रखा है capital के बाद दे रखा है हमें creditor 35,100 35,100 इस पे adjustment है common debt का तो इसलिए अंदर लिखेंगे sales दे रखा है 3,2,000 तो buy sales इस पे भी adjustment है 3,2,000 discount अब देखें discount में ये नहीं बोला कि discount receive है allowed है तो आपको पहचानना पड़ेगा कि debit में है या फिर credit में तो credit में है that's why discount यहाँ आ जाएगा buy discount और discount है हमारा 4,000 इसके बाद PFD देखो credit में है तो हमें पता है यहाँ simple लिखना है PFD 6,000 salary outstanding trial के अंदर है तो सर्फ और सर्फ liability में जाएगा outstanding salary कितने रुपए है 2,000 और loan 10,000 है तो loan भी liability में loan कितने है एक बार किताब में check करिए क्या इसके आगे rate वगरा दे रखा है या नहीं दे रखा नहीं दे रखा चलिए कोई बात अब हम rate खुद भी निकाल सकते हैं 6 महिने का दे रखा हम पूरे साल का निकाल लेंगे कैसे निकालेंगा भी देख लेंगे adjustment करके पढ़ते जाएंगे और करते जाएंगे यहां तक सभी को clear है मैंने सारे के सारे points जितने भी थे ये सारे points मैंने transfer कर दिया जहां भी जाना था आगे देखा जाए कहता है closing stock 31 March को 20,000 था तो closing stock की दो जगा एंट्री हो जाती एक तो balance sheet के assets में लेकिन क्यूंकि इस पर adjustment है इसलिए मैं इसे inside लिखने वाला हूं that is आपका 20,000 और एक चला जाएगा कहा हमारा by closing that is 20,000 adjustment मैं थोड़ा इससे कर देता है ठीक है आगे पहला adjustment डन हो किया दूसरा there was a loss by fire 25,000 25,000 का loss by fire हुआ था और क्या loss by fire हुआ था stop ये बात ध्यान रखना है loss by fire में हुआ क्या loss है हो सकता है building हो सकता है machinery तो जिस पे हुआ है उसको minus करेंगे तो loss by fire क्या कह रहा है 25,000 20,000 अब एक बात ध्यान रखना है loss by fire में के भाई साब आग कहीं ऐसा ना हो के 1 April 2021 दिखाए हुआ यानि date अकसर क्या करता है वो आगे का दे देता है confused बच्चा देखता है के चलो इसका adjustment कर देते हैं लेकिन date हाँ आप confirm है 20 March इसी साल हुआ है however claim आपका receive नहीं हुआ claim 10,000 रुपे admitted by the insurance company यानि सर्थ 25,000 रुपे का मेरा stock जल गया तो हमारा purchase कम हो जाएगा less loss by fire that is 25,000 claim हो गया हमारा 10 का तो हमारा नुकसान हो गया that is loss by fire यहां से और जो यह loss by fire में जाएगा यह जाएगा 15,000 और क्योंकि question कह रहा है कि claim मिलेगा तो insurance claim आ जाएगा assets में कितने रुपे का 10,000 तो आप ध्यान से देखिए हमने यह वाला adjustment done कर लिया है कौन सा adjustment number 2 adjustment 3 hopefully आपको adjustment अगर नहीं दिख रहा न तो मैं ऐसा करता हूँ न इसको मैं बड़ा कर देता हूँ ताकि adjustment adjustment वाला area आपको अच्छे से दिख जाए चलिए adjustment वाला area अच्छे से दिख जाए question तो देखी लिए आपने यानि एक ही वेक्ति debtor है और एक ही वेक्ति creditor है तो ऐसे situation में मैंने क्या बताया था जो common debt होता है common debt का क्या solution बताया था दोनों में से जो कम amount है वो दोनों तरफ माइनस कर दो तो सर दोनों में से कम amount अगर आप देखते हो तो पांच हजार है तो सर डेटर में से भी माइनस करो common debt common debt पांच हजार और creditor से भी माइनस करो common debt पांच हजार दोनों में से lower जो है ठीक है बाकि इसको थोड़ा और छोटा कर दें ताकि आपको दिखने में ठीक रहे है चलिए अगले adjustment में चलते हैं कहता है sales include इधर आ जाते हैं पीछे यहां पर ठीक दिख रहा है कहता है सर क्या कहता है अगले adjustment में कहता है sales include छे हजार रुपे send to credit customer on approval basis 25 मार्च मैंने एक ग्रहा को 25 मार्च को बोला था भाई या मेरा समान खरीदना चाते है तो खरीद लो approval basis पे जिसके उपर profit one-fifth किस पे था cost पे था और यह क्या है सर selling price है इसका मतलब सर इस point में आपको selling price दिया जा रहा है that is 6000 और जो profit है ना वो profit दिया जा रहा है one-sixth of किसका cost का one-sixth of one-fifth one-fifth of cost का one-fifth of cost का ठीक है सर has been added determine the sell price has been added to the determined sale price में जुड़ा हुआ है however the customer not approval customer ने भई यह मना ही कर दिया तब हमें यहाँ पे दो चीज़े निकालनी है एक तो cost जानना एक selling price तो पता चल गया अब formula क्या होता है सर sales is equal to cost plus में profit कहलो GP कहलो sales तो पता है 6000 cost नहीं पता x और इसके उपर है तो x by 5 solve करोगे 6 x आ जाएगा तो x की value क्या जाएगी पताओ 5000 x की value क्या आ गई 5 तो 6 x upon me 5 30 divided by 5 5000 आ गया तो x का value 5000 तो x क्या था sir that is x cost था तो यहाँ इस में यह पता चल गया कि हमारा cost कितना है और यह भी पता चल गया selling price कितना है अब सबसे पहले selling price का treatment करते है एक debtor से minus और एक sales से minus क्योंकि यह हमारा sales हुआ ही नहीं sales on approval basis के adjustment में देखा था एक तो debtor से minus और एक sales से minus तो लीजिए minus कर देते हैं sales on approval basis sales on approval basis कितने रुपए सर सेलिंग price 6000 उसके बाद debtor में से भी minus करो less sales on approval basis sales on approval basis कितने minus करने सर 6000 अब कॉस्ट की बात कर लेते हैं closing stock में add हो जाएगा add sales on approval basis कितने है 5000 और यहां भी add हो जाएगा हमारा add sales on approval basis 5000 यह हो गया हमारा चार देखिए आप अभी मेरा प्रोविजन प्रीविएस लेक्चर बचे हैं उन्हें complete करूं या मैं continue करूं आप दोनों कर सकते हैं अभी आपको यह चीज़े साथ के साथ लेके चलना होगा इतना टफ नहीं है बागी प्रीविएस लेक्चर फटा फटा आप निप्टा देंगा उसको ठीक है अब देखिए क्या कहता है debtor include bet debts amount 3000 भाई साब debtor में 3000 bet debts है और उसके बाद 5% का क्या बनाना इस पे provision बनाना इसके अंदर 5% का provision चलिए provision सबसे last में बनाये जाता है ठीक है इससे पहले कहता है 1200 रुपे paid rent was debit landlord account and include in debtor हमने landlord को debit कर दिया यानि 1200 रुपे paid क्या किया था paid as a rent was debit landlord account including debtor और हमने landlord को क्या मान लिया debit कर दिया debtor जबकि हमने paid किया था तो इसका सही entry क्या होना चाहिए सब debtor में से minus हो जाना चाहिए ठीक है debtor में होना ही नहीं चाहिए तो भईया debtor में से minus कर दो ये entry हमने कोई adjustment नहीं है कुछ ऐसे points आएंगे जो कि आपको common sense से सोचना पड़ेगा जैसे तो debtor में से minus कर दो landlord कितने 1200 और सर ये rent payment किया है तो rent में जाना चाहिए तो rent हमारा कहां गया ये रहा rent नहीं है rent यहां तो to rent और that is 1200 रुपे देखिए adjustment ये थोड़ा सा अलग adjustment आया तो कुछ एक point होंगे जो कि आपको खुद समझना पड़ेगा किसी बच्चे को डाउट इस adjustment में है तो बताईए adjustment क्या कहता है बारा सो रुपे paid rent rent paid किया तो भाई आप इंडल के debit में दिखाओ लेकिन debit कर दिया landlord account and include in the debtor या नहीं आपने अज़र debtor मान लिया उसको और debtor में कर रखा तो भाई यह debtor से हटा दो और rent में दिखा दो ठीक है अगला furniture के उपर है वो तो अलग से भी recover और इसमें से हमें सिर्फ कितने percent amount recover हुआ है एक परसन तो एक चेक था यानि बैंक में से मेरे 5000 रुपे का ज़ाया है बैड डेट सर सवाल खुद ही कह रहा है कितना बैडेट से बताओ कितना बैडडिक्ट कह रहा ता सवाल आप देख के सवाल में कह रहा है के भाया बैडीट बैडड डडेटbenड डडेट बैडड़ तीन हजार लिख लेते हैं इस सभी point को नीचे लिए के चलता टेटर पर देख रहे हूं कितना अर्जेस्मेंट हो गया पंदरा सो दस अजार चलो अब इस सम्में से माइनस कर देते हैं पहले डेटर में उसी के बाद प्रोविजन लग सकता है हमारा चालिस हजार माइनस पांच हजार माइनस छे हजार माइनस बारा सो माइनस तीन हजार तो चौबिस हजार आठ सो 24,800 इसमें से माइनस कर दो PFD PFD सर कितना कह रहा है PFD question में देखो 5% तो इस पे 5% that is 1240 और लगे हाथ माइनस करके मैं बाहर लिख देता हूँ 23,560 अब हमें 3,000 और 1240 पी इंडल के debit में दिखाना होगा तो टू बेड़िट्स तीन हजार और ये वाला PFD हाँ लिख देंगा 2 PFD कितने था 1240 ये लो हम अजजस्मेंट को अगर देखें सुरू से एक बार फटा फट क्लोजिंग स्टॉक डन लॉस बाइफाइड डन कॉमन डेटर डन डेटर इंक्लूड डन बारा सो रुपे डन to pay the furniture of the book value 6,000 on 31,3,2,021 यानि 31,3,2,021 की बात कर रहा है यानि last में ही बात कर रहा है एक furniture जिसकी कीमत 6,000 था was sold off कितने का कर दिया इसको 4,000 का 4,000 एक्सचेंज न्ञीव फटरिंचर इसने खरीद लिया कितने का 5,000 हॉयवर दो देखो समझो कहना क्या चाहता है यह कहना यह चाहता है कि भाई मेरा एक फरनीचर जिसकी कीमत था 6000 ठीक है और उसको आपने sold off और बोला market में कितने का बेच दोगे तो market में बिख जाएगा 4 का यानि यहां तो आपका loss आपने उठा लिया कितने का तो यह loss तो पी एंडल के डविड में पका आएगा लेकिन आपने in exchange कर लिया इसको और आपने एक और new furniture खरीद लिया कितने का 5000 रुपे का जब आपने 5000 का furniture खरीदा तो आपको तो 1000 ही देने है ना उसको आपका पुराना समान कितने का बिग्या चार का और नया समान खरीद रहे हो 5 का तो आपको 1000 रुपे और देने तो जो 1000 रुपे आपने देने थे ना आपने उसे purchase book में include करा हुआ है कहां पे include किया हुआ है आपने तो purchase में तो जाना नीच चाहिए तो assets होना चाहिए तो simple सी बात अगर आपने purchase book में include करा हुआ हजार रुपे तो less furniture कितना include करा हुआ हजार रुपे और आपका assets बन जाएगा कितने का assets बनेगा that is आपका 5000 का new assets कितने का खरीदा 5 का और पुराना assets आपने बेचा भी है कितने का बेचा है नहीं 4 का बेचा है उसका value कितना था छे तो 2000 का loss तो हम loss को दिखा देते हैं loss to loss on furniture कितने रुपे 2000 अब देखिए आपका अब आजाते हैं इधर furniture तो कहीं भी assets में नहीं दे रखा तो बेचा कौन सा है भी है इसके अंदर जुड़ा होगा sundry assets में तो sundry assets में जुड़ा होगा तो सबसे पहले तो यहां से minus कर दीजिए sold जो sold किया है वो कितने का cost निकल गया 6000 का और फिर plus कर दीजिए जो आपने खरीदा है यानि purchase परचेज कितने का किया है आपने तो आप देखेंगे net में इसमें 1000 का ही फरक आया है ठीक है कितने का फरक आया 1000 और आपका net में 1000 यहां और 1000 कहां से minus कर दिया आपने purchase में से आपने minus कर दिया और एक मिनिट 5000 5000 5000 1000 4000 परचेज आपने कितने का किया परचेज आपने का किया अब एंट्री को देखना 6000 यहां minus होने का मतलब 6000 हमारा credit हो गया आ जाईए और पांच purchase आपने कितने का किया 5000 का तो एक 5000 रुपे का इसेट्स चुड़ गया तो अल्टीमेटली आपका एसेट्स जो है 1000 ही जोड़ पाए हो आप है ना और वही 1000 रुपे आपने यहां purchase से minus कर दिया यहां पर loss कितने का हो गया आपका 2000 रुपे का नुकसान हो गया तो हमारा वहां पर 1000 1000 2000 का जो भुक्सान हो उसके दूसरी एंट्री एक रह गई है नहीं एक इधर हो गया एक मिनट रुको एक मिनट लॉस हमारा हो गया 2000 लॉस आ गया 6000 एक्चेंज अफ निव पर नीचर पांच हजार नेट इन्वाइस 1000 और 5000 का पर नीचर हमारा जोड़ गया वहां पर भी 1000 का परक पुड़ा है पेमेंट तो आया नहीं ने इसका तो हम क्या कर सकते हैं इसको एक काम करते हैं हम च्छे हजार के जगह पर अगर हम फर नीचर स्टिल वन थाउजन माइनस है यानि एक हजार यहां से माइनस है और वहां पर यह एक हजार हमारा हो गया क्रेडिट और यहां भी एक हजार ठीक है ठीक है सही है अब देखो मैं वह सोच रहा था डेपिड क्रेडिट मैच कर लेता हूं यहां पर हजार रुपए अभी भी हम नुकसान में है नेट में तो यह भी हजार रुपए क्रिडिट कर दिया 2000 रुपए क्रेडिट करीडीट होगा और ist में अध्विशाथ सब्सक्रेशं 않아요 क्रेषर कर घा 캡 दीات मिश्य, सबुंह चर्ण haar को च्षोड़ दो लॉस हमने बुक कर दिया, कोई दिक्कत, अब कहता है, डिसॉनर्ड ऑफ चेक, पांच हजार है, एक चेक डिसॉनर्ड हो गया, तो चेक डिसॉनर्ड में तो मारा बैंक माइनस हो जाता है, और वापस से हमारा डेटर बढ़ जाता है, ठीक है, लेकिन इट एक्सपेक्टिट टू दा, अगर 20% ही रिसीव हुआ, तो यहाँ पर इस 20% का कोई रोल नहीं होने वाला, अब देखें, यहाँ पर क्या करेंगे, सर, यहाँ पर करेंगे, एक तो हम बैंक को माइनस कर देंगे, किस से माइनस कर देंगे, डिसॉनर्ड, कितने रुपे, पांच हजार, अब एक गलती हो यहाँ पर, माइनस तीन हजार हो गया, तो यहाँ ना लिखके, हम ओवर ड्राफ लिखेंगे, ठीक है, यहाँ पर हम ब्लैंक छोड़ देंगे, क्योंकि माइनस में चला गया पैसा, और यह कहाँ चला जाएगा, हमारा ओवर ड्राफ में चला जाएगा, अब वापस से जब होगा, तो किसी पार्टी से लिया होगा, हमने, कोई डेटर होगा, या कोई बियार होगा, तो वापस से यह क्या बनेगा, डेटर बढ़ जाएगा, वापस से क्या होगा, डेटर इंक्लूड हो जाएगा, लेकिन समस्या यह है, कि सर डेटर के उपर, तो हम प्रोविजन भी लगा चुके हैं तो यानि वो provision भी क्या हो जाएगा इस situation में गलत हो जाएगा ठीक है तो यानि अब पहले हमें इसे add-on करना पड़ेगा और फिर वापस से हमें क्या करना पड़ेगा प्रोविजन यानि यह provision हमारा गलत आ गया आपको समझ में आ रहा है यहां तक मैं क्या बो जोड़ दो वापस से जोड़ दो यानि आपका cash में 20% जोड़ दो गया और जो बागी का 80% नुक्सान हुआ पी इंडल के debit में डाल दो debit में लेकिन यहां पर क्या वर्ड है मतलब अभी expectation है bad debts तभी मानते हो आप जब आपका 100% हो जाता है तो एक तरीके से यह तो provision हो गया expectation किसका होता है हमारा प्रोविजन का होता है तो सेम अब हमें debtor को थोड़ा सा सुधार ना पड़ेगा आपका पहले दीखे प्रोविजन क्या दे रख्था है दिखाना एक बार इसमें प्रोविजन क्या लिया हुआ है हो जब है तो यह दो किसके है व्रेट आपका प्रोविजन क्या दो जो झाल झाल चलिए ठीक है यहाँ पे आपको नोट देखे जैसे मैं बता रहा था कि यह हमारा अट्जस्मेंट गलत हो गया गलती क्या करा क्योंकि expected लिखा हुआ है word इसको ध्यान दिजेगा expected का मतलब कभी ऐसा नहीं होता या फिर हमारा ऐसा होता है कि company को लगता है कि इतने पैसे डूब सकते हैं तो कभी नहीं होता अब यहाँ पे एक note देखे क्योंकि मैं पूरा सही तो करूँगा तो फिर पूरा हिल जाएगा आपके exam में भी ऐसा हो सकता है यहाँ पे हम एक note दे सकते है we assume that कि जो expected है वो actual occur हो चुका है हम यह मान ले तो अब यहाँ पे हमारा काम क्या हो जाएगा आसान हो जाएगा और examiner को भी पता चल जाएगा कभी है इसने expected का meaning समझ लिया है तो actual हो चुका है तो इसका मतलब sir 5000 रुपए का हमारा debtor था मतलब वापस हो गया इसमें से 20% expectation है तो 1000 मिलेगा तो मतलब और कितने टूप जाएगे मेरे 4000 तो मैं उसको करने के बजाए मैं क्या करूँ मैं क्या कर सकता हूँ कि मैं सिर्फ और सिर्फ 4000 रुपए यहां दिखा देता हूँ उसको करने के बजाए मैं यहां पे as a two bed debts और bed debts हो गया further कितने का 4000 अब 1000 मिले हैं आपको recover हुए हैं आपके debtor से expectation है मिल जाएगा तो आपके पास दो option है या तो आप एक काम करो overdraft को आपको समझ लो के मिल गए हैं पैसे अगर पैसे मिल गए हैं तो यह overdraft कितना हो जाएगा 2000 क्योंकि 1000 मिल जाएंगे आपके तो कम हो जाएंगे या मान लो कि अभी debtor देगा दे निरा ऐसे situation में वापस से debtor add हो जाएगा लेकिन आपने जब final decision बनाई लिया है तो यह आपका recover हो जाएगा तो recover होने के बाद मैं यहां पे कर देता हूँ इसको थोड़ा सा यह complicated हो गया 3000 और plus recover कितने 1000 तो आप आपने दिखाना है overdraft 2000 समझ मैं आई बात आपको अगर मैं यहां करता तो पता है क्या करता less plus कर देता recover recover कितने 1000 अब net amount करके फिर भी negative था तो इधर आजाता minus करना minus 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 तभी तो दो आएगा minus करने को ठीक है तो दिक्कत और क्या रहेगी कौन सा interest कर रहे रहा है कौन सा sales approval देखते हैं अब चलिए एक और entry जो था hidden adjustment यह कह रहा है खुदी कह रहा है कि भाई interest यह 6 महीने का है अगर यह interest 6 महीने का हजार है तो बाकी के 6 महीने का कितना होगा 1000 होगा तो वापस से हम add on कर देते हैं interest प्लस outstanding interest that is 1000 और यह अगेन आगया 2000 और एक liability में चला जाएगा outstanding interest और 1000 अब बताइए आपको जो जो adjustment दुबारा पूछना है मैं दुबारा clear करता जाओंगा आपको बुखाओंगा आपको बुखाओंगा तो इसको मिठा दें इसको जितना भी किया है इसको मिठा दिया जाएं और सारा adjustment जो भी आपके दिक्कत है मैं सारा बता दूँगा मैंने कर तो दिया है लेकिन एक पर फिर से बता देते हैं ताकि आपको clarity हो जाए अच्छा यह हुआ है और ध्यान दीजिएगा ठीक है सबसे पहला adjustment closing stock मेरे हिसाब से इसको बताने की कोई जुरत नहीं है यह दो जगए entry चला जाता है एक चला जाता है कहां पे balance sheet और एक चला जाता है trading account में तो इसको कोई बताने की जुरत नहीं है यहां तक clear अगले point पे आते हैं देर वाज loss by fire 25,000 पच्चिस हजार रुपे का जब कभी भी नुकसान होता है हमेशा purchase कम हो जाता है हमारा क्योंकि हमारे stock ही जला होगा कई बार book के अंदर यह stock को कम करते हैं लेकिन हम purchase का fix रखेंगे कि purchase कम हो जाएगा तो पच्चिस हजार से हमारा purchase कम हो जाएगा जो कि मैंने देखोगे तो पच्चिस हजार से purchase माइनस कर दिया पांच हजार रुपए डेटर में इंक्लूड है खुशी से लेने और दस हजार हमें देने हैं तो ऐसे situation में ज्यादा दिमाग लगा होगे confused हो सकते हो तो simple है जो दोनों में से कम amount होता है वो डेटर में से भी माइनस करो और तो वही काम हमने यहां पर किया है यहां पर मैंने डेटर में से भी माइनस कर दिया दोनों में से कम था पांच हजार तो common डेट यहां से भी 5000 माइनस किया और यहां से भी 5000 माइनस किया डेट इस आ गया आपका 30,100 रुपए ठीक है चलिए अगले adjustment पर आ जाते है sales on approval basis कहता है sales में 6000 जुड़ा हुआ है अगर कह रहा है कि sales include 6000 है तो इसका मतलब सर यह तो selling price हुआ 6000 अगर मैं कह रहा हूँ sales में 6000 जुड़ा हुआ है तो selling price हुआ 6000 आगे क्या कहता है question में credit customer approval 25 मार्च और उसके अंदर profit one-fifth of cost यानि मैं इसके उपर profit जो कमाता था न अगर मै बोलता one-fifth of sales तो tension ही नहीं था इसी का निकाल लेता क्या कहता one-fifth of cost तो ऐसे situation में हमें क्या करना होगा हमें cost निकालना पड़ेगा तो formula क्या लगाया हमने sales is equal to cost plus में GP कह लो profit कह रहो तो sales हमें पता था 6000 cost नहीं पता तो x GP x का 5 हो जाएगा हमारा तो यहां पे x की value निकल क्या गई 5000 अब पहले हम selling price को देख लेते हैं तो sales minus करो selling price को यह कर दिया जी minus एक दूसरा क्या करो आप minus debtor minus करो तो देखे मैंने यहां debtor भी minus कर दिये हैं अब आ जाते हैं cost की बात तो cost ना आपका stock बढ़ जाएगा क्यूंकि आपका वह समान भी काई नहीं जो आपने माना तो एक तो यह closing stock plus हो गया that is आपका आगया पच्चेस हजार और एक balance sheet के assets में भी जो है वो भी plus हो गया that is आगया पच्चेस हजार देखिया क्लियर हो गया adjustment debtor include bet debts 3000 तो reserve debtor में 3000 था तो यह सबसे last में adjustment इसलिए मैंने किया क्यूंकि यहां पे 1200 रुपे rent debit दे रखा है landlord को जो कि debtor में माना हुआ है तो हमने क्या करा बहिए debtor में से minus किया और rent में actual में जहां पे जानना चाहिए वहां दिखा दिया अब बेड़ेट सीन हजार है तो वहां भी minus किया और P&L के debit में भी लिख दिया मैंने 3000 रुपे इसके बात कहता है प्रोविजन तो प्रोविजन वहां लिखा और प्रोविजन यहां पे भी दिखा दिया मैंने जो भी निकल किया है 1240 रुपे कहता है फरनीचर में कहता है फरनीचर हमने 6000 रुपे का था उसको बेच दिया तो भईया मेरा 6000 फरनीचर गया तो हमने assets में 6000 माइनस कर दिया लेक लेकिन कहता है जो 1000 रुपए हम पर्चेस में जोड़के बैठे हुए हैं तो भाइया वह पर्चेस का पार्टी नहीं है तो हमने क्या करा पर्चेस से भी उसको फरणीचर को माइनस कर दिया ठीक है आगे क्या कहता है सर अब डिसोनर्ड चेक किस से हम डेटर से मान के चल रहें तो जैसे ही चेक dishonored हुआ तो पांच हजार रुपए मैंने किस से माइनस कर दिया डेटर से भी माइनस कर दिया डेटर नहीं बैंक से माइनस क्यूंकि चेक dishonored होगा तो बैंक पर फरक पड़ेगा दूसरा मैंने माल लिया कि 20% जो है वो बैट डेट्स हो मिल जाएंगे बाकि ड कि नहीं पहले टोटल दो करें इसका क्या गया है कि टू लैक और यह टोटल तीन लाग एक के सजार थ्री लैक ट्विंटी और नेट प्रॉफिट कहाएगा और फाइवंड़ेड नैंटी फाइव फाइवंड़ेड चेक भी कर लीजेगा आप बाइग्रॉस प्रॉफिट यह नेट प्रॉफिट नहीं है यह ग्रॉस प्रॉफिट है यह आगे हमारा 95500 कितने आ रहे हैं कि बुक से मैच मत करिए क्योंकि बुक वालों का लग आएगा यह आगे एक लाग माइनस सेलरी का कुछ पार्ट था नहीं, चेहालिस सो आज़ाओ माइनस बार सो, माइनस एक हजार, माइनस 45-V saya-66, माइनस 200-15, माइनस 3,000-1,240-2,ou ,-4,000-669.60 66960 आप बुक के अंदर देखोगे ना तो यह डेटर इतने सारे देखने को नहीं मिलेंगे उन्होंने एक ही जगाई खट्टा अरजस्मेंट करके दिखा दिया हाँ भाई माइनस प्लस तो आपको उस अकाउंट से कोई लेना देना नहीं है आपको सिंपली समझ में आता गया उस स्ट्रेप आप करते जाओ ठीक है चलिए नेट प्रॉफिट कहां चले जाएगा 66960 एड हो जाएगा नेट प्रॉफिट 66960 बैलेंशीट का टोटल अलग न दो सोला चार सो साथ प्लस एक हजार प्लस तीस एक सो प्लस दो हजार प्लस दस हजार प्लस दो हजार हजार रुपै दोनों साइट कम आएगा क्योंकि मैंने उधर नहीं माना इसे तो 26 पंदरह साथ चेक करिए आप 26 1560 ठीक आप इधर का टूटल चेक कर सकते हैं माइनस 2 3560 माइनस 1500 माइनस 1500 यह थोड़ा गड़बड हो गया इसको ठीक कर लेने यह 1500 नहीं होगा दो लाग अब इसको टूटल कर लेते हैं क्रॉस वेरिफाइग करना बहुत जरूरी है तो यह थो यह थो बावन 561 और कुछ रह गया उससे मतलब नहीं उससे नहीं एग मिनट 23 560 प्लस यह सही माइनस के है न यह हाँ ठीक है बीस पंदरा सो फिर पंदरा सो एक्रूड इंकम फिर पच्चिस हजार है अच्छा फिर दस हजार है मैंने एक हजार ले लिया था तो ठीक आ रहा है दोनों साइट ना कोई फरक नहीं है ठीक है तो यह हमारा ठीक हो गया कहना है सर एस्वेल की पीडिया फ्रॉम में बुक परवाइड पढ़ने की नहीं है देखो जो एस्वेल के अंदर ना किताबे मिली है आपको सारी किताबी की बात नहीं कर रहा है अकाउंट के किताब आपके लिए इतना बेनिफीशल नहीं है एवन दो एस्वेल के अंदर ना आपका तो कुछ ऐसे भी चैप्टर डाल दी है बुक में जिसका कोई मतलब नहीं है एस्वेल के अंदर आप देखोगे सिंगल एंट्री स्लेवर्स का पार्ट नहीं है किताब में सिंगल एंट्री मिलेगा ठीक है और भी बहुत सारे ऐसे चैप्टर है जो की नहीं है जब पूछा गया जब मैंने पता किया एस्वेल में कि सर ये बुक तो गलत प्रिंट है स्लेवर्स के अकॉर्डिंग ही नहीं बहुत सारे बच्चे न स्टडी मिट्रियल के पीछे भागते रहते हैं तो आपका सिब्दास का टैनियर आता है वह भी नियर भाइ मार्केट में आपको कहीं भी मिल जाएगा तो आपका अभी बागी टैनियर बाद में करेंगे पहले आप इसकी बुक को अच्छे से कर लीज सब्जेक्ट हो गया जैसे कि बिजनस लौ हो गया आपका जैसे कि बिजनस और्गनाइजेशन एंड मैनेजमेंट हो गया यह आप सकते हो और अधर राइटर के से भी पढ़ सकते हो अकाउंट कभी भी नहीं पढ़ा जाता एस विल के बुक्स है यह ध्यान रखना हो कि बच्चे कहा है सर आउट्सेंडिंग सेलरी एड होगा एंड सेलरी में एड नहीं करा मैंने आउट्सेंडिंग सेलरी मैंने अलग से दिखा दिया नहीं balance sheet, trial balance में दे रखा था, trial में दे रखा था, हाँ trial balance में जो outstanding salary है ना trial balance वाला हमेशा आप adjustment अगर आपने सुरू से देखा हो तो एक ही entry होता है that is balance sheet के liability में, इसमें add नहीं होगा जीया, ठीक है? बताइए कोई डाउट फटाफट नोटिंग करिए फिर या पीडियाप सेर कर देगा है आप देख लो अजस्मेंट कैसे कैसे है इसमें यह लॉग के सारे चेप्टर अपलोड है कंटेंट पे उसकी लाइब लास भी नहीं होगी कुछ एक चेप्टर की बस ख्लास और एड़ ओन होने एक आप चेप्टर है बाकि सारा अपलोड है आपकी कौन कौन से टैनियर अविलेबल है मेरा टैनियर वैसे शिवदास के सारे टैनियर आते हैं लेकिन अकाउंट का स्पेशली जिसको मैंने अपने हिसाब से कस्टमाइज किया हुआ है पूरा वह अकाउंट का मिल जाएगा आपको और नियर भाई अभी पहले बुक से क करिये का एक बाद हाँ वोइस चेक करिया वोइस क्लियर है आपको चेक करिया वोइस क्लियर सब ओके अदेश आप छुट्टी पे थे लास्ट क्लास में चलिए यह तो है 11 पा आज हमने डिसाइड किया था कि हम क्या करेंगे सिर्फ और सिर्फ हम कुश्चंस करने वाले कुश्चंस के अट्जिस्मेंट समझेंगे ठीक है ना उसके बाद पर जीस्टी और फिर आगे चलिए अलीशा कभी आ गया क्रिश्चंस कर गया इसमें देखो फार्स कोश्चंस तो हर बच्चे का हो गया है तो इसमें मुझे कुछ कराना नहीं है फार्स कोश्चंस डन मैं लिख भी देता हूं अब बताते जाएगा सेकिंड कोश्चंस भी डन हो चुका है अब जो भी डाउट हो न पूछ लेना मैं कराता चला जाओं थार्ड गुस्चंस में डाउट कोई भी स्टूडेंट हो लाइव वाला स्टूडेंट हो या फिर डाउट आपने लिख देना ठीक है न बुक कौन सा है सर जे आर मुंगा है बुक आप सभी को पर्चेस करना है नियर वाई शॉप से मिल जाएगा नहीं तो मैंने चैट कमेंट में भी डाला हुआ है गुरुप में जाकर देखेंगे, आपको मिल जाएगा बुक J-R मोंगा है और आप BOOK जाकर देखेंगे तो आपको कमेंट में भी मिल जाएगा उसमें ठीक है न? तुशार J-R मोंगा एक ही बुक है प्रोग्राम और आरॉणरस सब ही के लिए Question Number पर आपका ये भी हो गया था कुश्चन नमबर कौन सा है सर कुश्चन फाइव इसको मुझे करवाना है ना नहीं दिया चलो आज ये कर लेते हैं इसको तो मैं ही कराऊंगा पूरा इसमें बताईए डाउट इसमें एक डाउट आया मैनेजर कमीशन तो मैनेजर कमीशन जो आफ्टर वाला था ना आपका आफ्टर वाला जो कि हम पांच बटे में एक सो पांच करते थे वैसे करोगे हो जाएगा ठीक है फिफ्ट कोश्चन में यह आफ्टर वाला नहीं बिफॉर है जब कुछ नहीं बोला हो तो बिफॉर वाला है ठीक है यह बिफॉर वाला होगा आज आपकी फर्स क्लास है फाइनल अकाउंट हमारा एंडिंग स्टेज पे है तुशार और डाउट का आप एक बार चैट में भेजो डाउट नंबर कौन सा गीवन है चैट में भेजो जैसमिन और किस पे सेंट कर रहे हो आप डाउट चलिए इसमें अरजस्मेंट तो है नहीं बताने वारा यह हमने कर लिया यह तो वीडियो आपको होगा और टेटी बस मुझे अरेंज करके बताना है यह भी कर लिया हमने आ जाते हम चलिए इस कोश्चन को होमवक में दिया गया था 11 को मैं हर एक अरजस्मेंट को अच्छे से समझा देता हूँ और कर देता हूँ आपका काम रहेगा इसको करना ठीक है ना कुश्चन नंबर 11 मैं यहाँ अरजस्मेंट चलिए एक एक अरजस्मेंट पढ़ते जाते हैं और आपको समझाते जाएंगे फास्ट अरजस्मेंट कहता है अरजस्मेंट का मार्केट वैल्यू और कॉस्ट तो हमें यहाँ पर लेना होता है दोनों में से लोवर तो यहाँ पर यह लिया जाएगा तो अरजस्मेंट नंबर वन आपका जो क्लोजिंग स्टॉक है वो अमाउंट मैंने सी एस लिखा है क्लोजिंग स्टॉक को लिखना है आपने 25,600 और यह अमाउंट कितनी जगह चले जाएगा सर दो जगह जाना है यह एक चला जाएगा यह ट्रेडिंग में ट्रेडिंग के क्रिडिट में और एक चला जाएगा बैलेंच शीट के है न चलो जी दूसरे अजस्मेंट मैं सारे अजस्मेंट ऐसे कर दूंगा जिसे सिंपल हो जाएगा आपके लिए कुई पूरा कुश्चन करने में तो बहुत टाइम लगेगा कहता है छे हजार पेड मिस्टर रेड अगेंस बिल्स पेवल डैबिट बाइम टेक मिस्टर ग्री इंक्लूड इंडर लिस्ट ऑफ संड्री डैटर हमने पेड किसको किया हमने पेड किया है रेड जो कि बिल्स पेवल था कि इस बिल्स पेवल तो अब हमारा यहां पे सेकेंड अजस्मेंट में हमने बीपी पेड किया है तो इसका correct क्या करना पड़ेगा और गलती से भी यार कर दिया तो लेस हो जाएगा आपका BP में से लेस फ्राम बिल्स पेबल और दूसरा क्या होगा सर दूसरा लेस फ्राम टेटर चेक कर ये आप बुक में चेक करते जाएए साथ के साथ हां तुशार नेक्स चेप्टर से कर सकते हो और बात बाकी आप इसके साथ साथ में चली जॉप यह कौन सा चल रहा हैं वह Sing अब देख लेते हैं आपका यह इलिस्ट्रेशन नंबर 11 है कृष्णा यह 11 है यह 11 है इलिस्ट्रेशन नंबर क्योंकि मुझे स्पेस चाहिए था अब सेकिन्दर शेस्ट्रेशन चै Orchestra सेल्स रीपर्रजेंटरिफ रेवारा इक सीट्रेवलिंग की कट्रेशन ठर्टीफ, में पर दैशन नंबर 13 जै सचाहिए सेल्ज री पर्सेंटिटिब स्यूंस ट्रैवलिंग एक्स्पेंस इस है इस दो जगा जाना है एक तो इसी स्पेंस को प्रॉफिट से डेबिट में दिखा देंगे क्योंकि आपने दिखाया ही नहीं होगा जो आप ट्रमान चुके होगे तो और दूसरा क्या करना है इसको debtor में से minus कर देना है less कर देना है किस में से debtor में से तो मैं एक एक करके detail बताता जाओंगा आपको बस adjustment implement करना है ठीक है ना चलिए sir adjustment number 4 depreciation furniture and fitting 10% adjustment number 4 depreciation हमारा 10% है तो अगर हम depreciation 10% की बात करें यह तो simple सी बात है sir less कर दोगे किस से asset से और दूसरा चला जाएगा हमारा profit and loss के debit में amount जो भी आए निकल के अब amount तो नहीं निकाल सकते न हम ठीक है आगे बढ़ते हैं provide provision for doubtful debts 5% और इससे बाद देख लें कोई debtors related कोई बाते कर रहा है यह और कोई बात नहीं है तो adjustment नमबर पांच प्रोविजन और यह और देटर सर यह दो जगए इंट्री चली जाएगे अब पांच परसेंट आपको डेटर में से निकालना है लेस फ्रॉम डेटर लेटर और दूसरा कहां चला जाएगा आपका profit and loss के debit में क्योंकि यह adjustment का पांच है जो मैं बता रहा हूं आप बता देना समझ में आ रहा है क्या करना है सिर्फ मैं adjustment करा रहा हूं ताकि आपके लिए काम असान हो जाए चलिए थोड़ा space बना लिया हमें अगले adjustment पर चरहें adjustment नंबर छे goods costing पंदरा सो यूज बाइदा प्रोप्राइटर तो adjustment नंबर छे goods use हाला कि यह हमने पहले करा हुआ है तो जगह entry जाएगे सर एक less हो जाएगा कहां से purchase से और एक less हो जाएगा कहां से सर capital से और capital से किस नाम से less होगा as a drawing और purchase में से भी किस नाम से यूज होगा as a drawing दोनों जगह से माइनस हो जाएगा चलिए कहता है salary include बारास रुपे पेड सेल्स रिपर्जेटिटिटिव फू फर्दर एंटाइड टू कमीशन 5% और नेट से अब यहां पर बात करते हैं salary में इंक्लूड है adjustment number 7 कि आपको सबसे पहले यहां पर जानना पड़ेगा कि भी यहां पर कमीशन सेल्स कितना है पहले तो यहां पर बताईए मुझे बुक में देखके सेल्स कितने हैं कि बिल्कुल दोनों ही पढ़ना होगा किरिश्णा कितने हैं कि सेल्स दे रखा है हमें साथ हजार कि साथ सु देखके सेल्स बताना है पर्चेस रिटन से क्या मतलब है सेल्स का हां बिल्कुल 59 59720 माइनस करके ठीक है 59 720 अब आगे देखते हैं कहता है कि सेल्स सेल्री अब सेल्री भी बता दो कितना है में Souls 1780 कहते हैं वह सेल्री में 12,000 रुपे बारा हज़ा कि सेल्स कुल्स रे पर्जेंटिटिव उसको वां में जोड़ा हुआ है यान्य इसके अंदर sales representative का है कितने जुड़े हुए है 12,000 यहां से minus हो गया अब यहां से minus करो चाहे मत करो अगर यहां से minus करोगे तो एक और new column एक और new नाम से लिख दोगे sales representative और यहां 12,000 लिखोगे पहले तो इस 12,000 का निफ्टारा देखो फिर हम बात में बात करेंगे इसका देखिए पहले ठीक है आपने minus कर दिया sales में से और दूसरी entry अलग से sales representative के नाम से कर दिया या फिर आप minus भी ना करें उसी में जुड़ा रहने दे कोई फरक नहीं पड़ता है ठीक है आगे बढ़ें who further entired a commission on net sales देखें यहां net sales की बात चल रही है यहां पर आगर आप देखते हैं तो किसकी बात चल रही है सर net sales की बात चल रही है यहां पर देखा जाए तो net sales की बात चल रही है तो net sales पर 5% commission अब यह commission इस पर मिलेगा तो commission जो इसका निकलेगा यानि 59720 जीरो इन्टू में 5 डिवाइड़ बाइ 100 अब ये कमीशन दो जगह चला जाएगा 2986 ठीक है अब इस कमीशन का अलग ट्रीटमेंट लेना है आपने और इसका अलग ट्रीटमेंट ले लिया और ये अलग से आ गया जी अब ये जो कमीशन निकला है एक तो इसमें एड हो जाएगा कमीशन सेल्स रिपर्जेंटिटिव का यानि पीएंडल के डेबिड में ही होगा ये भी 2986 ये भी जो मैं काम कर रहा हूं ये कहां पे कर रहा हूं मैं पी एंडल के डेबिट में ही है ठीक है और दूसरा ये चला जाएगा सेकिंड एंट्री बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में आउट्सेंडिंग के नाम से आउट्सेंडिंग के नाम से देखिया आगे देखिया आगे देखिये ये नहीं भी करोगे तो चलेगा लेकिन कमीशन वाला करना पड़ेगा कैसे होगी प्रॉब्लम आप एक ही जगे से माइनस करके दूहीं पर दिखा रहे हो तो बात तो दून ठीक है इसे कहीं और लेके नहीं जाना लाइबिलिटी एसेट्स वगरा में चलिए साहब अगली एंट्री इस्टेशनरी चार्ज बा आउट सेंडिंग होनी के वज़े से एक तो लाइव लेटी चला जाएगा एक एड़ हो जाएगा स्टेशनरी पूराने में अगर नहीं है तो सेम चला जाएगा वाद पर चेज इंक्लूड ओपनिंग स्टॉक परचेज में इंक्लूड तो आपने क्या करना है पर चेज में से माइनस कर देना है अट जिस्मेंट नमबर नो कहता है परचेज इंक्लूड है न कितने रुपए साथ हजार तो दो एंट्री करो भाई साब इसके सर दो एंट्री क्या करोगे एक तो लेस कर दोगे आप किसमें से और दूसरा ओपनिंग स्टॉप में दिखा दो एड कर दो अगले पर चलते हैं सेल्स री पर्जेटिर फर्दर एंटाइड एक्स्ट्रा कमिशन फाइव परसंट नेट आफ्टर चार्जिंग सच एक्स्ट्रा कमिशन यानि पी एंडल में से जो फाइनल आंसर आएगा यानि दसवे अड्जिस्मेंट का सबसे पहले तो आप पी एंडल बनाएंगे कुछ इस तरीके से और सब कुछ लिख देना इसका कमिशन री पर्जेंटिटिव का सब कुछ आ जाएगा और जैसे माल लेते हैं के मेरा जो जीपी है ये आ गया सपोस करो दो लाग और यहाँ पे सब कुछ कमिशन वगेरा पुराने वाला माल लेते हैं के पचास अजार आ गया अब जो फाइनल प्रोफिट आया है हमारा डेड़ लाग का इसके उपर कमिशन निकालना है फाइव बाइव वन जिरो फाइव और जो ये कमिशन निकलेगा इस कमिशन को दो जगह दिखाएंगे एक तो यह आ जाएगा profit and loss के debit में commission के नाम से extra और एक दूसरा आ जाएगा हमारा balance sheet के liability side में और एक आ जाएगा profit and loss के debit में तो यही काम करना है आपको इस adjustment के साथ यह 10 के 10 adjustment हमने पूरे discuss कर लिए हो जाएगा question अब हो जाएगा आगे बढ़े अगले कुश्चन पताईए कोई कमी आप पी एंडल मैंने बताएं न कि profit and loss बनाएंगे और बनाने के बाद simply charge करेंगे और कुछ लिए अगला कुश्चन यह भी homework में दिया गया था तो इस question को भी देख लेते हैं कि अट्जेस्मेंट में सभी का करा देता हूं सो देट आपको दिक्कत नहों कि इसमें तो कम ही अट्जेस्मेंट है ना यह कुण सा कुश्चन है सर कुश्चन नंबर भी लिखने जरूरी हैं कुश्चन नंबर करने जा रहे हैं पहला कहता है डेप्रीशेशन बिल्डिंग फाइफ परसेंट फरनीचर मसीनरी पर दस परसेंट इसमें मेरे कराने लाइक कोई चीज नहीं है आगे कहता है अलावड सॉरी ट्रेड एक्स्पेंस पच्चिस सो रुपए वेजिस पैंतिस सो हैज नौट बिन येट पेड येट पेड मतलब यह सर आउटसेंडिंग है तो आपको भी पता है आउटसेंडिंग क्या करेंगे एक तो पी एंडल में एक ट्रेडिंग में जहा तो सबसे पहले आपको लिखना है कैपिटल और कैपिटल पे इंटू जो पांच बटे सो है ये निकालोगे और जो भी ये पॉइंट हमारा निकल करके आएगा इसकी दो जगहें एंट्री दिखा देनी है एक तो एड़ कर देना है सर कैपिटल में और दूसरा एंट्री करेंगे प्रॉफिट एंड लॉज के डेबिड में जो भी अमाउंट आता है भी मुझे अमाउंट पता नहीं है तो मैंने ये बता है आपने कैलकूलेशन करनी है बस आगे कहता है मे का प्रॉविजन पर डाउटफूल डेट्स फाइफ परसेंट ये भी बताने के जुरत नहीं है अगले पॉइंट पे चलते हैं कहता है मसीनरी इंक्लूट दो लाक रुपए मसीन परचेस ओन दिसंबर एंड वेजिस इंक्लूट सत्तावन सो इंस्टॉलिश याने अडजर्जेस्मेंट नंबर पाँच अगर आप मुझे बताएं मसीनरी पहले से कितने लाक रुपचे इनक्लूट है मसीनरी परचेस इनक्लूट हें मसीनरी पर चेस में तो इसके दो टुकड़े करने हमें यानि एक हो जाना है छे लाख और एक हो जाना है दो लाख और इसके साथ साथ वेजिस में भी इंक्लूड है तो सर वेजिस भी लेना है वेजिस में से आपने माइनस कर देना है कितने माइनस कर देना है 5700 ये अलग adjustment हो गया एक तरीके से ये तो हो गई साथ के साथ और इसको plus कर देना है कहां 5700 यानि ये हमारा हो गया 2500 रुपए December में अब हमें ये चेक करना है कि machinery पे depreciation कितना है 10% तो इस वाले part पे तो पूरे साल का लगाया जाएगा इस यहां पे depreciation जो लगेगा वो लगेगा साथ हजार इस वाले part पे चूकी आपने December 20 में खरीदा है और ये क्या है accounting ये चेक करके बताओ मार्च है तो दिसमबर में तो खरीदा है तो जन्वरी फर्वरी मार्च तीन महीने का डैप लगेगा तो यहां पे जो depreciation आप चार्ज करोगे वो तीन महीने का करोगे कैसे सर तीन महीने का लगेगा 25700 इन्टू 3 बाइ 12 इन्टू 10 बाइ 100 तो सर यहां पे आएगा 20 सकता 500 इन्टू में 10 परसेंट डिवाइट 12 इन्टू में 3 यहां गया 5142 तो अगर हम total depreciation की बात करें मसीनरी की तो दो depreciation लग गया एक लग गया हमारा यह देट इस सिक्स्टी थाउजन और एक लग गया यह देट इस एक क्यावन सो ब्यालिस ओ सरी तो आप बुक में चेक करेंगे तो 65 एक सो ब्यालिस दिखेगा चेक करिए एक रुपए देखो वो तो राउन फिगर है तो 65142 यह 43 आपको depreciation साइड में शो होगा तो यह इन दोनों को add कर गया है समझ गया बात कैसे आए ठीक है इसके बाद स्टॉक मेरे हिसाब से यह बताने की कोई अवशक्ता नहीं है तो इसमें में एड़ेस्मेंट जो था सरिफ एक यह था और एक इंट्रस वन क्यापटल वाला जो दोनों बता दिया बताईए किसी को कोई दिक्कत इसमें ऐसे थोड़े जल्दी निपट जाएंगे प्रैक्टिस देखो आप नहीं करने मैं सारे कुश्चन नहीं करा सकता क्योंकि इतने बड़े-बड़े कुश्चन करेंगे हमें एक्जाम को ध्यान में रख के भी काम करना है ना सारा सिर्फ हम सोचे एक चेप्टर कर लें वहाँ निपटा हूँ आपका थोड़ा से लेबस फास्ट करूँ मैं चीक है बढ़ जाएं आगे चली अभी देंगे प्रॉपर नोटिंग का टाइंग अगेन आ जाते हैं कुश्चन नंबर तेरा चलो तेरा है ना वैसे मेरे को कराना है तेरा मैं कुश्चन 4-13 बता है यह कुश्चन मैं इसलिए छोड़ रहा हूँ बार बार यह सिर्फ यह प्रॉपर्टी प्लांटेट एक्विप्मेंट है ना यह कॉंसेट बताना है इसलिए मैं इसको छोड़ के चल रहा हूँ ठीक है न तो यह मुझे कराना है मेरे काम है दो ही कराना एक पी पी और दूसरा जी एस टी एक सवाल ठीक है और कोई भी नहीं कराना है ठीक है चलिए ये पार्ट्नर्शिप बाल है क्या तो यह भी मुझे कराना एक इसको भी रहने देते हैं ये मेरे तरफ से रहेगा इसे कीओ पर कुछ भी झेलिख है सरफ मांक कर रहते हैं यह यह मुझे नहीं कराण इसे पूरा कॉश्चन यह भी मुझे कराना है त्रीक है चार कॉश्चन होगे मेरे लाइक अब देखते हैं ये भी पार्टनर्शिप है क्या हाँ ये भी मेरे लिए ही है पांच कोश्चन हो गए अब आ जाते हैं गुड्स ओन अप्रूवल बेसे साइद ये कोश्चन कर लिया था या नहीं किया नहीं ये हमने अभी चलो इसको भी देख लेते हैं जीएस्टी है इसमें ओके जीएस्टी है तो आज जीएस्टी तो खतम कर लेंगा नहीं तो ये कर लिया हमने इस कोश्चन में भी जीएस्टी है इसमें नहीं है कोश्चन नमबर उन्निस मैं पहले जुतना हमने टॉपिक कर लिया उससे रिलेटेड सारे पार्ट करा दूँ और हम आपकी क्लास कल भी रखेंगे ठीक है कल मेरा मुद्दा है इस चेप्टर को फिनिस करना चलिए अर्जेस्मेंट थोड़ा बड़ा बड़ा दिख जाए आपको चीज़े समझ में पहला अर्जेस्मेंट मंजीत गेट सेलरी बारा हजार रुपे पर एनम तो सिंपल सी बात है सेलरी दिया जा रहा है तो दो जगाए इंट्री चली जाएगी एक आउट्सेंडिंग के नाम से चला जाएगा क्यूंकि आप पहले देखोगे सेलरी नहीं किवन होगा मंजीत का तो पी एंडल के डेब अच्छा यह 2.5 है वन बाइ 4 2.5 कैसे होता है वन बाइ 2 है तो यहां पर थोड़ा से एरर है मेरे में यह 2.5 परसेंट है डेटर बेडेट्स प्रोविजन ध्यान दीजिएगा 10 परसेंट नेट प्रॉफिट जनर रिजर्व अब इस जनर रिजर्व का डी वाला पार्ट करत है यानी एक, दो, तीन, चार्ड डी आप ने सबसे पहले निकालना है नेट प्रॉफिट सबसे लास्ट का काम होता है इस नेट प्रॉफिट का आपने 10% निकाल के और दो जगह भीजना है एक तो उसी पी एंडल में भीज देना है यानि एक तो profit and loss के debit में ही आ जाएगा और एक चला जाएगा balance sheet के liability में इस टाइप का हमने एक adjustment और question भी दिखा है शायर मुझे जहां तक याद आ रहा है है ना चलिए it was discovered first April को stock कहता है कि भीया हमने क्या पाया एक अप्रेल बीस यानि साल के स्टाक में दो stock 31 March यानि एक चार 2020 में क्या पाया जो 31 March 2019 यानि सर इससे पिछले साल की बात कर रहा है इससे पीछे साल की बात कर रहा है 31,3,2,019 यानि साहब एक वर ओवर कास्ट बाए 1000 हाववर नो इंट्री पास यानि इस साल का जो हमारा पिछला साल था और इस साल में आके तो यानि हमारा कहने का मतलब है अगर बाल कर रहे हैं तो किसकी बात कर रहा है डेट पिछले साल के क्लोजिंग की तो साहब पिछले साल का क्लोजिंग कहता है इट वस डिसकावर एक अपरेल बीस में मिला है ये बाते और क्या मिला ये बात कि भाई 31 मार्च 2019 यानि एक दो साल पहले जो इसका क्लोजिंग स्टॉक था वो हजार रुपए से जादा था इसका मतलब भया अब जब आपने फाइंड किया होगा फैक्ट तो वो क्लोजिंग स्टॉक ना रहे के इसका क्या बन गया होगा ओपनिंग स्टॉक इस अरजस्मेंट को हमने अच्छे से किया हुआ है जो बच्चे नए है ना वो सारे को टॉपिक वाइस भी अरेंज करा दूगा आपके वीडियो में तो सर यह हजार ज्यादा है तो इस केस में क्या करेंगि on आइनस कर देंगे एक हजार एक entry और दूसरी entry less कर देंगे कहां से capital में से 1000 यह हला कि पहले हमने किया है इसलिए मैं ज़्यादा detailing में नहीं जा रहा चीक है clear चलिए sir opening stock ही नहीं तो फिर purchase से minus करी यह opening stock नहीं है अब आगे देखते हैं depreciation plant and machine div और premises इसमें और मेरे like कुछ कराने like नहीं था सिर्फ stock वाला point था आप चेक कर यह purchase में से minus कर दिया होगा जब opening stock थीक है तो अगर नहीं है तो मान लेते हैं सारा खतम हो गया तो हम purchase से करेंगे ठीक है चलिए sir इसके अंदर भी GST नहीं है मेरा ही काम है यह भी यह homework में दिया था ना ठीक है पिछला कोशन नंबर क्या था बता दो कि पिछला कि लास्ट कोश्चन जो था ना अभी किया है यह कोश्चन नंबर उननेस और यह वाला कोश्चन नंबर क्या है यह 20 करने जा रहे हैं ठीक है आपको स्टॉक दे रखा है इसकी अर्जस्मेंट कराने की जूरत है नहीं इंक्लूड इंडेटर आठ हजार ड्यू फ्रॉम राम एंड क्रेडिटर छे हजार अर्जस्मेंट नंबर दो यह होगे हमारा कॉमन डेट अब यहाँ पर कॉमन डेट निकालते हो तो कॉमन आठ और छे में से आएगा छे और यह दो जगह इंट्री वाइनस हो जानी है एक चला जाएगा क्रेडिटर में से लेस और एक डेटर में से लेस ठीक है दो जगह मैंने कराया था यह अलग से सेपरेट एक क्लास के अंदर जिसमें समझाया भी था होता क्या है कहता है बिल्स रिसीविवल इंक्लूड बिल पांच हजार रुपे रिसीव रॉम बरुन विच हैस बिन डिसॉनर्ड अर्जेस्मेंट नंबर तीन बियार डिसॉनर्ड सर जब बियार डिसॉनर्ड की बात चल रही है तो कितने जगह जाएगा इंट्री बताओ डिसॉनर्ड दो जगह यह भी हमने हाला की करा है एक तो क्या होगा लेस हो जाएगा प्रॉम पिल्स रिसीवेबल डिस्काउंटिंग नहीं है दूसरा एड हो जाएगा सहाब कहां पे टेटर के अंदर जाके एड हो जाएगा और प्रोविजन का खासा ध्यान रखिएगा सारे अड्यस्मेंट के बाद लाच में प्रोविजन लगता है अमाउंट क्या रहेगा यही 5000 रुपे सेम जो मैंने बत सेल्स में इंक्लूड है यानि सेलिंग प्राइज है और अप्रूवल बेसे सेट अट प्रॉफिट 25 परसेंट ऑन कॉस्ट अप्रूबल नॉट रसीव तो अब देखा जाएं यहां पर तो हमें सेल्स गीवन है पांच हजार जो जुड़ा हुआ था और प्रॉफिट गीवन है that is कितने परसेंट और 25 परसेंट ऑन कॉस्ट है और कॉस्ट आपको नहीं पता तो सबसे पहले तो कॉस्ट निकाल लिए तो सेल्स इस इस इकल टू कॉस्ट प्लस में जीपी सर सेल्स है पांच हजार कॉस्ट को एक्स मान लीजिए जीपी हो जाएगा आपका एक्स तो एक्स का वेल्यू आ जाएगा चार हजार अब एंट्री कहां जाना है एंट्री दो जगार मूब करेगा एक तो सेलिंग प्राइस होगा और एक होगा कॉस्ट प्राइस यानि सेलिंग प्राइस देट इस कितने हो गए एक तो छे हजार की पांच हजार की एंट्री जानी है एक 5000 की एंट्री जानी है और एक 4000 की एंट्री जानी है जिसका 5000 की एंट्री दो जगा जाएगा लेस हो जाएगा कहा से sales से और दूसरा less हो जाएगा कहां से debtor से है ना और sales पता है trading में होगा debtor assets में होगा इसकी बात करें तो इसकी entry दो जगह जानी है add हो जाएगा closing stock trading account और add हो जाएगा हमारा closing stock balance sheet में और 44,000 रुपे ये entry होना है adjustment number कितना है 4 है 6 4 चलिए अगला कहता है wages include 5,000 spent on machinery तो simple सी बात है wages के अंदर से क्या करोगे आप minus कर दोगे और add कर दोगे किसमे machinery में ये तो हो जाएगा create a provision 5% on debtor जैसे करते आए हैं prepared rate insurance तो दो जगह entry चली जाएगा minus expense में से और दूसरा assets में से चला जाएगा ठीक है सारे illustration कर लेंगे practice करनी पड़ेगे आपको ये सवाल आपके exam में 20 number का आएगा एक सवाल ध्यान रखना तो करना तो पड़ेगा depreciation आपका कितने है 10% advertisement include advertisement include है 20,000 का spent at the time of launching new product new product को launch करने के time पे 20,000 रुपे का advertisement किया गया its policy to the business return of such expense five year चल यह सर इस expense को देख लेते हैं तो कहने का मतलब है एक मैंने advertisement किया अब company की policy क्या कहते है कि इस बीस हजार को आप पांच सालों में write-off करोगे पांच सालों में यानि different different हर साल दिखाओगे तो अगर मैं इस साल की बात करूँ तो इस बीस हजार रुपे में से अगर मैं पांच से write-off करूँ तो इस साल का खर्चा तो आ जाएगा 4000 जो कि कहां चला जाएगा P&L के debit में यह खर्चा चला जाएगा P&L के debit में इसके दिखाने के दो तरीके हैं आप advertisement लिखोगे कहां लिखोगे सार profit and loss के debit में अगर आपने 20,000 लिख दिया है तो आपने दिखाना तो सरफ 4 है तो less कर दोगे कितने 16,000 और अब बच जाएगा कितना आपका 4000 और जो 16,000 है वो चला जाएगा balance sheet के assets में यह 16,000 आजाएगा balance sheet के assets में क्योंकि हमने एक तरीके से पांस सालों में दिखाना है तो बाकी के 4 साल आगे जाएगे तो advance हो गया तो इस तरीके से रहेगा यह adjustment number है मेरा 9 adjustment number 9 चलिए यह question भी खतम हो गया कौन सा question था यह आगे चलते हैं इसके बाद question अ इसके बाद question अ इसके आद कुन सा कुश्चन है और जर्नल मेनेजर रहे जाएगा चार पहले से भी टीजमेंट है तो पहले से जो एड़ीटीजमेंट है वो रहेगा उसमें 4000 और एड हो जाएगा है ठीक है तो टल 29 कुश्चन है और हम कितने पर पहुंच पाए हैं भी बीच में भी करते हैं क्लोजिंग स्टॉक में सेपरेट करके दिखा सकते हैं आदर्स आदेश समझ में नहीं आ है आपका कुश्चन अब इसमें से कौन सा नोटिंग करना है बताओ फिर मैं आगे बढ़ू नहीं तो मैं पीछे से दिखा देता हूं कौन सा कि इससा पूरा नहीं देख रहा हूं कि आज हमने जो किया है कि नहीं बेजिए अरे वह जो भीजने वाला आज कल बोलत कल तो चुटी है उसकी कले बताओ आज हमने यहां से स्टार्ट कि आएगा कि इसमें बताओ नोट करना है तो किसे को करिए नोट कि कल भी क्लास रखेंगे अगर अगर जीएस्टी और वह एक और टॉपिक है ना कि कल ही खतम करूँ है कि हाथ बीच में जीएस्टी तो आया हुआ इसलिए छोड़ा हुआ है आगे भी सारा जीएस्टी है इसलिए छोड़ा हुआ है कि इस क्लास की वीडियो आपको एक से दो घंटे में और टोमेटिक लाइव सेक्शन में आ जाएंगी आपकी करें स्टार्ट कि आज सबसे पहले जीएस्टी करेंगे है ना कि अभी सबसे पहले जीएस्टी करेंगे और फिर जीएस्टी से रिलेटिड कोश्चन करेंगे फिर पी-पी वाला जो उसको देखेंगे हम ठीक है तो सर कौन सा कोश्चन बताया 19 कोश्चन नमबर और पार्टनर्शिप देख लेंगे आज हलांकि पार्टनर्शिप का कोश्चन एक्जाम में आता नहीं है तब भी देख लेंगे कौन सा कोश्चन नमबर था 17 यही है मुझे यह भी कराना था और यह क्यों कराना था मुझे क्यों कि यह था पार्टनर्शिप चलों करने के चलिए थोड़ा सा रीकॉल कर लेते हैं सर जी एस्टी क्या बताया था जी एस्टी दो तरीके के हो सकते हैं एक हो सकता है आपका इनपूट एक हो सकता है आउटपूट ठीक है अब इनपूट का मतलब एस्ट हमारा पैसा है हमें लेना है आउटपूट का मतलब लाइबिलिटी हमें देना है पैसा इनपूट की हम अगर बात करें तो इसके अंदर भी पैसिकली तीन यूटी जी एस्ट को हम छोड़के चल रहे हैं ठीक है ना सी जी एस्ट आ जाएगा और क्या जाएगा अगर हम आउटपूट की बात करते हैं तो आउटपूट में एक्जेक्टली सेम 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 यहीं आ जाएगे तो यह हमारे कुछ GST के नाम है जिस नाम को हमने अच्छे से explain कर लिया था GST के basic theory वाले lecture के अंदर जिस student जो बच्चे नए है तो पहले वो lecture देख लें देखने के बाद फिर आगे करेंगे आयान का कहना है सर आठ में sound नहीं है फिर बाद में अगली क्लास में अगली में चेक करेंगे तो उसमें प्रॉपर साउंड वगरा सब चीज़े मिलेंगी अब ठीक है कृष्णा मैं जो भी लॉंग वीडियो है मैं उसको मैनेज कर देता हूं आज पूरा ना देखके खुद अच्छे से छोटे अट्जस्मेंट के अलग वीडियो कर देता हूं और कोस्टन के कोशन नंबर भी डलवा देता हूं ताकि आपको आसानी हो कि कौन से कूश्चन आपको देखने हैं कौन से नहीं देखने हैं आपको ये कल ओके होके मिल जाएगा यहां तक clear सभी को ठीक है अब कहानी थोड़ा आगे लेके चलते हैं सर एक है cgst और एक है sgst ठीक है और एक है igst सेम इधर भी cgst sgst igst अलग अलग नाम हो है न एक सकेंड प्रिक है अब सर आप मुझे एक बात बताईए बड़ी सिंपल सी बात है किसका पैसा किस पे जाता है इसका पैसा कौन लेगा इसका पैसा center यानि center में हमारे परधान मंतरी इसका पैसा state यानि कौन बताओ state में दिल्ली हैं तो केजरी बाल जी केजरी और इसका पैसा कॉल लेता है बताओ यह भी center लेकिन आपको अच्छे से अगर थोड़ा याद हो तो इसमें दोनों का पैसा फस गया था जब एक राज्य से दूसरे राज्य डिस्टी डिस्प्यूटेवल अमाउंट है और इस पैसे को आई जी स्टी को सेंटर गर्वर्मेंट ने का भया हम स्ट्रीट को भी दे देंगे चिंता मत करो ठीक है कि सर यहां पर हम बात करते हैं आउट्पुट और यहां पर बात कर लेते हम इनपुट अगर हम आउट्पुट की बात करें और इनपुट की बात करें तो इनपुट में हमें पैसे क्या करना है बताओ में हमें पैशा सरकार से लेना है और बराउन चुछ में हमें देना यह उल्टा कर देता हूं पूर कि पहले लेना जल्डी समझ मैं Everybody इदर अउट पूट do द्घर इन हो से कि जी को अलग अलग करते है झाल झाल भाई सब आप हमेशा लेट आते हो क्या चक्कर है तो थोड़ी इसकी दूरी बढ़ा देते हैं अब ठीक है अब इसका पैसा जो है यह पैसा इन्पुट का मतलब क्या है पैसा देना है या लेना है लेना है और आउर्पुट का मतलब क्या है पैसा देना है एक सिंपल अंडेस्टेंडिंग डेवलप कर लेते हैं अब मुझे बताईएगा जैसे मान लेते हैं यह 100 है और इसको मान लिया जाए 150 है तो बताओ क्या करें अब हमें 50 गवर्मेंट को देने होंगे यह हमारा क्रेडिट था और यह तो इसका मतलब नेट लाइबिलिटी मेरा 50 रुपए सरकार को देना है हम जन्रल एंट्री पता है कैसे करेंगे इसकी वैसे आएगा नहीं पेपर में लेकिन आपको पता होना चाहिए यह हमारा पैसा लेना है हमारे लिए एसेट होता है तो अब हो जाएगा जी एस्टी सी जी एस्टी क्रेडिट हो जाएगा और यह हो जाएगा डेविट हमारा लाइंबिलिटी था cgst debit हो जाएगा ये वाला हो जाएगा output और ये वाला हो जाएगा setup कर रहे हैं इसे बोलते हैं setup करना that is 100-100 setup हो गया ये 2 नहीं लगाए मैंने general entry में और बाकी 50 देने हैं तो कौन से पैसे देने हैं 50 रुपे इसको तो हमारा आजाएगा output cgst to bank तेकिए पहले हम set off करेंगे यानि इसका इस्तमाल करेंगे assets है debit होगा इस्तमाल करोगे तो credit करना पड़ेगा liability है इसका भी इस्तमाल कर रहे है liability है credit है तो इस्तमाल करोगे debit होगा तो debit credit करके last में final payment हमने कर दिया यहां तक समझ में आया है चलिए आगे बढ़ते हैं और भी मैं छोटे-छोटे question पूछता जाऊँगा यानि इस वाले example में अगर payment ना किया जाए तो हमारे पास liability बचेगा पचास रुपए जो की हमें पता है कहां दिखाना है balance sheet के liability में अगर मान लो मैंने इसको लिखा 500 और इसको लिखा मैंने 300 अब इसका मतलब क्या समझे हैं फन् समझे हैं तो सर इसका मतलब है हमें सरकार से लेना है अगर आपको ऐसे सिचुएशन मिलती है जहां पर कि आपके 500 रुपए लेने वाले है यानि input वाले है और 300 रुपए आउटूट वाले है तो ऐसे सिचुएशन में 200 रुपए और लेने है तो हमें 200 रुपए balance sheet के asset side में दिखाना होगा ऐसा मनहीं करना कि हम 300 दिखा देंगे liability में और 200 दिखा देंगे assets में ऐसा नहीं net करके दिखाना होगा ठीक है चलिए अब यहां आते हैं मान लिजिए यह है वैसे हला कि हमेसा याद रखिएगा क्योंकि यह हमेसा आधा आधा होता है तो generally अकेला आपको ये नहीं दिखेगा इसके साथ ये भी दिखेगा और same amount ही दिखेगा आपको है यहाई एस सीच्यूएशन में अब हमारे पास 200 रुपए हमारे बचेंगे और 200 रुपए किस चीज के बचेंगे हमारे पास CGST के भी बचेंगे और SGST तो दोनों amount को assets में दिखाएंगे लेकिन assets में दिखाएंगे input के नाम से या output के नाम से input क्योंकि हमारे पास बच रहा है दुकानदार के पास बच रहा थे that is assets और assets हमारा क्या होता है यह होता है assets यह input यह asset है ठीक है तो आप क्या करोगे ऐसे situation में asset side में आप CGST भी दिखा दोगे input और asset side में SGST भी दिखा दोगे input क्लियर यानि हम CGST को CGST से SGST को SGST से minus plus करके फिर net दिखाते है चलिए और थोड़ा आगे बढ़ते हैं मालेते हैं यह 800 है मालेते है 600 है और यह माल लیते है 900 है कि अब यहाँ पर कहानी यह आई कि हमें यहाँ पर कितने रुपे लेने हैं 200 रुपे इसके लेने हैं दो से इस अब सबसे पहले IGST का पैसा होता किसके पास है कौनसे गवर्मेंट तो हम क्या करेंगे भीया सेंटर गवर्मेंट के पास जब जाएंगे मूदी के पास तो हम उसे 100 देंगे और 200 लेंगे इससे अच्छा हम क्या कर सकते हैं इन दोनों को एक नेट अफ कर देंगे यानि हम बोलेंगे अभी भी स्टिल हमारे पास CGST बचा हुआ है लेकिन 200 ना बचा के कितना बचाओगे अब आप 100 रुपय बचाओगे यानि अगर IGST नेगिटिव आ जाए तो हम नौक अफ कर सकते हैं इसको ठीक है चलिए सपोस करिए ये ग्यारा सो हो तो इसका मतलब क्या होगा ये 200 लेना है ये 200 लेना है और ये 300 ये नेगिटिव है तो Angy प्यूसर हम सेंटर सेंटर को देख लेते हैं तो में यहां से 200 लुपय नौक अफ हो जाएगा यानि हमारे पास ये तो 0 बचे अब ही भी ये स्टिल हमारे पास सो किसमे है माइनस है ना या प्लस है माइनस है तो अब हम इससे को इससे भी नौक आफ कर देंगे अब हमारा यह सौ बचेगा यानि IGST का पैसा तो दोनों का ही होता है तो इसलिए अगर IGST में हमारे माइनस पैसे हो और हमारे CGST और SGST में प्लस पैसे हो तो दोनों में से minus करने की हमें permission given है लेकिन आप पहले किस से करते हैं totally depend on you तो मेरा priority रहेगा पहले CGST का काम करिए फिर किसका करिए यहाँ पे दो उत्तर हो सकते हैं बच्चों के कोई बच्चा बोले मेरा तो CGST बचा है 100 रुपे कोई बोले नहीं नहीं मेरा तो CGST बचा है 100 रुपे तो दोनों possible हो सकता है और 100 रुपे आपके बच रहें इट मेंस आपका क्या होगा liability में चलाए assets में चला जाएगा 100 रुपे इस example के हिसाब से क्या जाएगा assets में 100 रुपे CGST या SGST CGST चला जाएगा 100 रुपे जितने live में बच्चे हैं वो भी जवाब दीजिएगा मैं mount example चेंज करूँगा अगर ये चीज़े दिमाग में set हो जाती है तो फिर आसान हो जाएगा हमारे लिए मान लो ये कर दिया मैंने 1200 रुपे इसका मतलब ये हमारे पास मैं माइनस करके चलना हूँ जो बच्चे late join हुए वो देख लेजेगा पहले हम क्या करेंगे 2400 है तो हम पहले CGST से knockout मतलब के बराबर कर लेंगे तो अगर CGST से बराबर करेंगे तो 200 है ना अब 200 नेगेटिव भी बच्चे अभी भी 200 ये नेगेटिव भी चलो इससे CGST कट गया और CGST यहां से माइनस हो गया और हमारा बच्चा 0 अभी भी 200 रुपे माइनस में खड़ा आईए अब इसमें से भी माइनस 200 कर देंगे तो अब ये कितना बच गया यानि GST की entry कहीं भी balance sheet में नहीं दिखानी है समझे बाता चलो एक और example मान लो ये 1300 अब ये बचा 200 ये बचा 200 और ये बचा 500 और ये भी माइनस का तो पहले हम क्या करेंगे इस 200 से नौक अफ कर देंगे फिर इस 200 से नौक अफ कर देंगे यानि 400 रुपए तो हम अर्जस करने में कामियाब होगे 100 अभी भी माइनस का बच गया अब हमें 100 रुपए liability side में दिखाना है बताओ किस नाम से दिखाएंगा जल्दी बताओ output IGST output IGST इस वीडियो को आपको बार-बार क्योंकि मैं मिटा मिटा के सामने करवा रहा हूं यह पॉसिबल नहीं कि हर एक्जामपल की अलग से स्लाइड बना लूँ फिर उसमें बहुत ज्यादा कॉंप्लिकिटिट हो जाएगा बस अंडेस्टेंडिंग डेवलप कर रहे हैं चलिए माल लेते हैं 500 तो यह भी 500 होगा है ना और यह माल लेते हैं 600 और यह 600 अब ऐसे सिच्वेशन में पहले इनकी बात पताओ क्या होगा अब बताओ क्या डिटमेंट है जितने बच्चे में बताएं सीजीट का क्या डिटमेंट करोगे 100 रुपए क्योंकि हमें 500 रुपए अर देन 600 है तो इसका मतलब 100 रुपिया बचा अब यह 100 रुपए कहां जाएगा लाइबलिटी में जाएगा किसके नाम से जाएगा आउटपुट CGST, ऐसे ही 100 रुपए कहा जाएगा, SGST में जाएगा, किस नाम से जाएगा, आउटपुट SGST, यहां तक समझ में आए, यानि यह भी 100 रुपए माइनस में आगे आप तो हमारा, और यह भी माइनस, हमें देना नहीं होता, हम सेट अफ करते हैं, हमें पेइमिंट की एंट्री अभी नहीं सीखनी है, और ना हमारे स्लेवर्स का हिस्सा है, आगे देखें, यहां तक तो क्लियर होगे है सर, अब मान लो, अब क्या होगा बताओ, अब हमारे पास, यह माइनस का सिंबल मत समझना, एरो लगाया है, ठीक है, अब हमारे पास 100 रुपए यहां पे प्लस में है, फाइनल एंट्री आपने करनी है, तो अब इसके केस के अंदर भाईया, यह 100 है, तो पहले किस से इसको हम सेट अफ कर दें, CGST, यानि CGST और IGST तो हो गए 0, अभी स्टिल बच गए हैं 100 रुपए हैं, कौन से बच गए हैं 100 रुपए हैं, SGST अब बताओ इसे कहां ले जाएं, इसे लाइब लिटी में ले जाएंगे SGST के नाम से, कुछ आंसर ऐसे भी हो सकते हैं, कि वो इससे सेट अफ कर दें, और वो CGST, तो इसमें कन्फ्यूज नहीं होना, क्योंकि IGST का नेचर है, वो कहीं से भी सेट अफ हो सकता है, ठीक है, चलो एक्जामपल बदल दें, अब बताओ क्या होगा, अब हमारे पास जो बचेगा, तो सो, अब एंट्री, ठीक है, चलो और बदले एक्जामपल को, अब बताओ क्या होगा, यहां पर बचेगा, धाई सो, अब क्या होगा, हमारे धाई सो बचेगे, सो इससे काट देंगे, अभी भी पचास पोजेटिव बच रहा है, और पचास हैसेट्स में हम ले जाएगे, समझ में ही बात आपको, यहां तक सब को क्लियर है, पॉइंट हैं एकदम, ठीक है, टौ हम अगर देखें, इसको कंक्लूड करें, तो सर, cgst, cgst से होता है, sgst, sgst से होता है, लेखिन igsť कहीं से भी हो सकता है, ठीक है न, इस बात का आपको ध्यान रखना है, पहले हम sgst, sgst को match करेंगे, स्वारी पहले CGST CGST को मैच करेंगे फिर SGST SGST को मैच करेंगे फिर IGST IGST को मैच करेंगे अब अगर IGST में कुछ बच रहा है तो उसको CGST SGST जिससे भी इच्छा उससे कर देंगे लेकिन हम priority CGST लेके चलें ठीक है चलिए आपके सामने जो सवाल है ना इसी सवाल का मुझे आंसर देना आपके बुक का ही एक सवाल अभी हम इसके इसमें भी adjustment है इस पर हम नहीं जा रहे हैं अभी यहीं का सवाल पूस्ते हैं देखते हैं कौन बच्चा बताएगा मैं कर देता हूं यहां पर यहां पर कुछ आपको यह गीवन है इसी से मुझे जवाब देना बस है यह चोटा सवाल है चलिए इस से जवाब दीजिए जो arrow करा है मैंने आपके सामने दिख रहा होगा सिर्फ इतना जवाब दीजिए कि अगर यह data हमें अभी लेबल हो तो हमें balance sheet में कितना और कहां और किस नाम से दिखाना है करिए calculate हां नहीं आप बताइए सब एक बर देखिए जूम करना है लीजिए सर जूम कर देते हैं आपके लिए यह लीजिए जूम कर देते हैं और बताइए अब दिख रहा होगा आपको यह लीजिए जूम कर देते हैं अब यह कि करके पूछेंगा रूप पहले निकाल लो आप जितने बच्चे लाइव हैं सभी निकालें सभी आंसर लिखें हैं क्रिष्णा आउट्पुट क्या दस अजार आपने आउट्पुट बता है बड़ प्रॉपर नाम लिखिए C GST, S GST, IGST जितने बच्चे भी है खुशी जितने बच्चे भी है लाइव में सभी मुझे बता दें फटाफट से क्या आएगा अगर आपने अभी समझा है तो चाहें गलत बताएं लेकिन आंसर देने के बाद ही पता चलिए कर लिए नोट कर लिए निकाल लिए आप बताओ आउट पूट और इंपूट में बताओ आउट पूट लिए सी जी एसटी है हजार और आउट पूट लिए एस जी एसटी कितने हजार है प्लस ताउट पूट बोला तो प्लस कैसे होगा है अब बताओ आउट पूट एस जी एसटी एक हजार यह लाइबिटी में जाएगा अब बताओ सी जी एसटी और यह आपका सेम सेम है आपने दोनों आउट पूट आउट पूट बोल दिया आपका यह गड़बड हो गया थोड़ा सरबूट सी जी एसटी एन एस जी एसटी हजार हजार लेकिन इंपूट और आउट पूट क्रिशना दोनों अलग अलग है चलिए एक बार हम भी चेक कर रहें किस बच्चे का सही है इसको करने के लिए मैं वही काम कर लेता हूँ जो पहले किया था क्या काम किया था सर पहले हम लिख लेते हैं इधर आउट पूट आउट पूट नहीं इधर इनपूट लिखते है इनपूट cgst sgst igst हम लिख लेते हैं ताकि हमारे लिए जानकारी के लिए आसान हो ठीक है इधर आ गया हमारा सर इनपूट ठीक है अब चेक कर लेते हैं क्या क्या जानकारी है और पूट कर देते हैं कहता है आॉडपर्ट एस जी एस टी 2000 तो इधर अपट एदर है कि कहता है आउडपर्ट क्या है कि कहता है आउडपर्ट सी जी एस टी 2000 तो डेट इस इधर लिख देते हैं 2000 हजार इसके बाद देता है output sgst 4000 4000 sgst है तो यह इधर लिख देते हैं इसके बाद input cgst 3000 है इधर लिख देते हैं इसके बाद input sgst 3000 इधर लिख देते हैं अब net करते हैं यह तो आ तो यह चला जाएगा लाइबलिटी में और यह होगा इनपुट अब चेक कर लिजे किसका किसका क्या जवाब आया था यही था ठीक है कैसे निकालेंगे क्लियर है अब चलिए इस पूरे सवाल को करेंगे क्योंकि सिर्फ यह जीस्टी नहीं होगा अर्जिस्मेंट में भी जी जीस्टी को लेके एड़ उन करके फिर एक नेट अमांट निकालना पड़ेगा ठीक है यहां तक बेसिक बिल्कुल क्लियर हो गया कि क्या करना चाहिए हमें चलिए सर चलो वापस चलते हैं वहीं जहां से थे आजाएं ही वापस अब मजे की बात इसके सभी अड़ेस्मेंट में भी जीस्टी इंक्लूडिड है जैसे कि सेल्समेंट में है और कहां कहां है उपर है काफी जगह मैं देख पा रहा हूं यहां पे जीस्टी है हमने इस वाले GST को तो take care सीख लिये हैं लेकिन अब adjustment वाले GST को कैसे हम संभालेंगे वो सीखना है अगर ये भी सीख लेते हैं तो बस खतम simple GST का concept ही खतम हो जाएगा इससे ज्यादा हमारे GST में कुछ है नहीं ज्यादा detail में GST तो आप पढ़ोगे च्छटे समिस्टर में जाके तो चलिए इस सवाल को हम एक पेच पर ले जाएं कि कुश्चन नंबर 17 कर रहे हैं आपकी किताब का मैं इसे उपर कर देता हूं क्योंकि जितनी जानकारी चाहिए उतनी लिख रहा है है कहां रखें इसको चलो यहां GST के उपर रख देते हैं बस इसके नीचे कुछ डिजिट्स हैं जिसको आप किताब से बताईएगा क्या है मैं थोड़ा कोशन को दिखने के लिए मैं ऐसे कर देता हूं कि इसके नीचे अजस्मेंट भी है जनल एक्समेंस के नीचे की जानकरी आपने बताना है तो चलिए आईए अकाउंट रो कर ले हम इधर पी एंडल बना लेते हैं और एक बैलेंशिट बना ले यह लीजे यह थोड़ा बड़ा रहेगा तो बड़िया रहेगा कि अमाउंट कि आगे लिखेंगे इसमें ठीक है ना चलिए सहाब इसको अगले पेज पर ले जाए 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 कि कंट्रोल सी कि और आजाए यह नेक्स्ट पेज़ पर और कंट्रोल भी इसको बनाने जा रहे हम प्रेडिंग एंड प्रॉपिट एंड लॉस अकाउंट टेट पके रहे लिखिएगा पर्टिकुलर और दूसरे वाले को बनाते हैं बैलिंग शीट एट इस लाइवलिटी और यह इस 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 इनको थोड़ी वीज्वल में दिक्कत होगी मैं नीचे कर देता हूं कि बैलिंग शीट में ज्यादा से ज्यादा काम अड़्जस्मेंट का होगा इसलिए मैं अड़्जस्मेंट यहां बढ़ा कर देता हूं ठीक है यह रहा अड़्जस्मेंट आजाओ भाई आजाओ इसका काम ना के बराबर होगा तो इसको चुपा दे और लेगा इस चलिए सब्सक्राइब एक बार सबसे पहले ना हमें अड़्जस्मेंट ध्यान देना पड़ेगा कि किस किस पर क्या क्या पॉइंट है ठीक है सर सबसे पहले बात करता है cost of goods is stock यानि closing stock तो यह तो simple है कहता है हेम लता हेम लता ने विड्रो किये गुड्स 5000 और गुड्स यानी परचेस के उपर उसके उपर GST वाली भी बात कही जा रही है इसको भी देख लेंगे यह क्या करना है इसमें भी GST का रूल नहीं है परचेस इंक्लूड फर नीचर यह चलो परचेस पर अर्जस्मेंट जादा बन रहा है डेटर इंक्लूड बेड़ेट्स यह नॉर्मल आता है क्रेडिटर इंक्लूड बैलेंस 4000 रुपए दा क्रेडिटर जयांत हिस हैंड भी सेटल अंडी बाई 1000 चलो यह भी हो जाएगा सेल्स इंक्लूड वर्थ 15,000 सेंट टू दा कुमार एंड अप्रूवल बेसिस इस पे भी जीस्ट की बात कही जारी है प्रोविजन फूर बैड़ेट्स सबसे लास्ट महीं बनेगा डेप्रिशेशन लगाना है यह बेर सिंपल है कमीशन दिया जाएगा 10% सेल्स एक्सक्लूडिंग जीस्टी जीस्टी हटाने के बाद पे आपको दिया जाएगा ठीक है चलिए अब हम एक एक करके हमारे माइंड में एक आइडिया लग गया कि किस के लिए जगह छोड़नी है और किस के लिए नहीं छोड़नी सबसे पहला पॉइंट है सेल्स और सेल्स जो दिया जा रहे है चार लाख पंद्रह हजार तो पाई साइड में सेल्स कितना है एक बात हमेशा याद रखिएगा जब कभी भी ये सेल्स लिखा होता है तो सेल्स के अंदर जीस्टी का पैसा नहीं इंक्लूड होता है क्योंकि मान लो मैं 10 रुपे का बर्गर अगर मैं 12 रुपे में बेच रहा हूँ तो मेरा सेल्स 10 रुपे माना जाएगा ना कि 12 रुपे माना जाएगा इस वात का ध्यान रखना क्योंकि simply आपने मैंने बोला था कि 10 रुपे जीस्टी लग गया आप बेच रहे हो तो आप क्या करो कि मेरे पास कैश तो 12 आया लेकिन सेल्स कितने का हुआ 10 का और 2 जीस्टी कितने का हुआ 2 का जेर्नल एंट्री यही करते है तो क्या सेल्स के अंदर इंक्लूड हुआ है य झाल कि यहां तक आपको सारी बाते समझ में आ गई है और जो चीजे में बताता जाऊना तो सबसे बड़े समस्य क्या होता है हमें उन चीजों को नोटिंग कर लेना चाहिए और समझ में रखना चाहिए क्योंकि हमारे जब चेप्टर इंक्लूड होते जाएंगे जूड़ते जाएंगे न तो पीछे के चीज ओटोमेटिकली इरेज होता जाता है रहता तो है हमारे दिमाग में कि हाँ कुछ तो बताया था लेकिन क्या बताया था वो दिमाग से निकल जाता है तो इसलिए आप पहले से लिख करके और प्रैक्टिस जरूरी है यह चप्टर मेरी तरफ से खतम हो जाए आपकी तरफ से खतम हो जाए लेकिन यह कोशिस रखना के हफते में दो दिन इस चप्टर की कोश्चन करने एक उठा के बस ताकि आपका पूरा रिकॉल रहे है तो आपका एक्जाम कहीं अच्छा जाएगा अब देखिए ओपनिंग स्टॉक दे रहा है पचास अजार तो मैंने यहां लिखा ओपनिंग स्टॉक कैशिन हैंड कह रहा है तो यह तो एसेट्स में चला जाएगा तो यह पर्चेश भी है पर्चेश सबसे पहले है तीन लाख दस अजार इस पर खूब सारे अज्जस्मेंट है तीन लाख दस अजार इसके बाद था हमारा क्या कैश इन यह एसेट्स में आ जाएगा दिखनी रहे हैं लेकिन वहने लिखा हुआ कि इतने 2100 इसके बाद क्या है बताईए कैश एड बैंक है इसके बाद क्या है कैपिटल के जगा लिख देते हैं 288 600 म 16 इसके बाद ट्रॉइंग है माइनस कर देते हैं द्रोइंग इसे धितन्य चार doubles इसके बाद कर लिया कर लिया कर लिया कर लिया कर लिया कुझा कर देख दो पर्रोफ dicht प्रेट एंड टेक्स पीडल का पार्ट है तो मैं मान के चल रहा हूं मेरा जी पीडल ट्रेडिंग यहां तक बन जाएगा और यहां तक बनने के बाद कि यहां पर टू कि क्या है रेट हैं टेक्स है ना कि रेट एंड टेक्स कितने हैं पांच हजार इस पर इस पर भी कोई अज्जेस्मेंट था नहीं सेलरी टू सेलरी कि 32,000 और ओस्टेज एंड टेलिग्रम इस पर था साय तो पोस्टेज स्टेशनरी एक ही होता है कि यहां पर अलग है चलो कोई बात में फिर तो नहीं है कितने है ग्यारा ग्यारा पांच अब बताते जाहिए तो थोड़ा जल्दी हो जाएगा इसके बाद कि सेल्समें कमीशन यहां डालेंगे हैं कि सेल्समें 35,000 इसके बाद इंसॉरेंस अब इंसॉरेंस में ध्यान डखना है कि लाइफ तो नहीं है अगर लाइफ हुआ तो नहीं होगा इंसॉरेंस कितने 9,000 इसके बाद क्या चले भी यहां गया 17,000 इसके बाद फरनीचर फरनीचर एसेट्स है इस पे है फरनीचर अमाउंट 22,000 अदर लिख रहे हैं और प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी इस पे भी अदर लिखूंगा तीन हजार इसके बाद मोटर कार एसेट्स है मोटर कार अमाउंट 48,000 इसके बाद बेड़ डेट्स तो यह तो पी इंडल में आ जाएगा यहां लिख देते हैं टू बेड़ डेट्स दो हजार इसके बाद डिसकांट अब डिसकांट चेक करिए डेबिड में है, क्रेडिट में है तो डेबिड में है यहां आ जाएगा डिसकांट कितने हैं 4,000 टू जर्नल एक्स्पेंस जर्नल एक्स्पेंस वो भी यहीं आएगा चलिए उसको थोड़ा उपर ले जाए नाम में क्या रख़ा है नाम तो हट जाता है तू जर्नल एक्सपेंज कितने चौदा हजार और कैरीज इंड वर्ड तो यहाँ पर्चेस के बाद लाइन छोड़ते हैं थोड़ा यहाँ लिखते हैं कैरीज और कितने का इसके बाद कैरेज आउट वर्ड अच्छा कैरीज आउट वर्ड चलिए इसके नीचे है एड़्जेस्मेंट के पीछे यह मैं दिखा भी देता हूँ तो बच्चे सोचें कहां से आ रहा है यह सो चलिए कैरेज आउट वर्ड आपको पता होना चाहिए कहां कौन सा जाता एक्सपेंस कितने हो गए 22,000 इसके बाद वेजिस यह हां जाएगा वेजिस टू वेजिस अमाउंट वेजिस इसके बाद आउटसेंगिंग लाइबिलिटी फोर एक्सपेंस इस पे भी अड़्जस्मेंट है बताएए ग्यारा सब अंदर रख रहे हैं इसको इसके बाद क्या है क्रेडिटर कितने हैं चालिस हजार इसके बाद इसके फिर हमारा है डिटर डिटर है हमारा तो फिर क्रेडिटर कितना था चालिस टॉपने गलत कर वा दिया है 40 ठीक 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 डिक डिटर अब बिलकुल अंदर लिख देता है क्रेडिटर भी है और आगे अब cgst का मामला हम सबसे last में take care करेंगे क्योंकि यही वाला नहीं आना है इसमें तो हमें minus plus करके दिखाना है directly transfer तो होगा नहीं तो हमेज़ा याद रखिए का cgst hgst तो final जाता है हमारा इसको नहीं लिख सकते हैं अब adjustment करके करते हैं फॉस्ट adjustment क्लोजिंग स्टॉक एक लाख पैंतालिस अजार का adjustment मैं कर देता हूं किस मार्कर से इससे करते हैं तो adjustment के लिए मैं थोड़ा इसको और आपको दिखाने के लिए कि सो देट एक प्लेस प्लेस आप देखा हूँ आप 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 चलिए सहाब ठीक है चलिए closing stock दो जगा जाएगा एक इधर लिख लिए हमने वाई क्लोजिंग स्टॉक कितने रुपए एक पैंतार इसकी double entry चले जाएगा balance sheet के assets में क्यूंकि इसमें approval basis है that's why इसको हमें लिखना होगा अंदर 145 ठीक है और इसको थोड़ा नीचे लेकर चलते हैं क्योंकि sales पे भी है चलिए balance sheet के assets में आ जाते हैं closing stock 5000 का जो समान निकाला drawing उसने जो 5000 का drawing किया यानि हेम लटन ने drawing किया drawing किया 5000 अब 5000 के अंदर gst जोड़ोगे जैते c gst और यह c gst कौन सा है आपने समान निकाला है तो समान निकालते time पे यानि आपका purchase निकाला जा रहा है तो purchase के time पे कौन सा gst होगा वो connect करने आपको दिमाग में क्योंकि क्योंकि समान निकाला है और समान जैसे निकालोगे purchase माइनस होगा तो इसका मतलब purchase के time पे लगा होगा कौन सा gst input या output input खरीदते time पे क्या लगता है और बेचते time पे input लगता है तो यहां पे हम add जो करने वाले हैं that is input यहां पे करेंगे input cgst और add कर देंगे input क्या करेंगे एस जी स्टी अब कितने परसेंट है पांच परसेंट इच है तो 200 और 200 इसका मतलब जो ड्रॉइंग है ना वह ड्रॉइंग पच्पन सो माना जाएगा लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा यह हमारा reverse हो रहा है goods निकल के जा रहा है एक तरीके से sale हो रहा हम return तो नहीं कर रहे है एक तरीके से क्या हो रहा है हमारा sale हो रहा है तो यह पच्पन सो रुपए का मेरा क्या हो जाएगा अब purchase में से जो माइनस होगा न वह मात्र 5000 होगा और जीएस्टी जो होगा वहां से भी माइनस होगा अब हम जीएस्टी को पहले अलग से मार्क कर लेते हैं कि भीया जीएस्टी को तो हम बात में देखेंगे ही यह वाला point तो अभी रह जाएगा लेकिन अब दो entry क्या करना है सबसे पहल सो रुपे का है तो लेस कर दो गुट सी यूज और परचेस से जो माइनस करोगे ना फाइनली तैस आप मानोगे 5000 लेकिन 500 रुपे और रहे गए वह 500 रुपे माइनस किससे होगा आपका cgst से माइनस होगा और sgst से माइनस होगा इनपुट वाले से ठीक है ना माइनस होगा यह भी ध्यान रखना क्योंकि यह यूज हो गया है तो मैं यहां पर माइनस का सिंबल लगा देता हूँ ठीक है ताकि यहाद रहे चलिए एक अर्जेस्मेंट कर पाए हम यहां पर अगला प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी एक्सपेंस ग्यारा हजार रिलेटिंग टू 19 और 20 नाइंटीन और 20 का मतलब हमारे यह किस साल के लिए बनाये जा रहे है हां एक किस के लिए यानि कभी पुराना ग्यारा हजार था accounting year had not been provided in the year in that year मतलब भया ग्यारा हजार का किसी को पैसे देने रहे होंगे मैंने इसकी accounting भी नहीं कर रखी है और मैंने payment इस साल कर दिया है ठीक है जब आप इस साल payment करोगे और आपने debit क्या कर दिया है यहां पे बट वियर पेड दिस इयर पाई debiting outstanding liability तो सर जब आपने पहले record ही नहीं किया था देखो क्या कहता है printing and stationary ग्यारा हजार रुपे relating to 2019 बीस accounting year had not been provided उस साल नहीं provide किया था in that year उस साल बट वर पेड दिस इयर दिस इयर पेड होगा लेकिन गलती से मैंने अपने liability को debit किया हुआ है तो सबसे पहले तो अगर आप payment करोगे ना तो आपका cash कम हो जाएगा है कि नहीं cash या bank whatever है वो कम हो जाएगा तो मैं bank से minus कर दूँ क्या इसको इसको अंदर रख लेते हैं पहले paid कर देते हैं हां कहीं से भी देखो cash bank बोला नहीं है बस paid बोला है तो हमारी मर्जी है ऐसा थोड़ी किताब में जो लिखा है वही करेंगे आपको तो understanding develop करना भाई यह बोला ऐसा है तो ऐसा करेंगे हमारी मर्जी मेरा मन करता मैं cash में से कर इसलिए मैं बैंक पर जा रहा हूं तो क्रेडिटर को आपने printing कितने रुपए लेकिन आपने गलती क्या करा था लेकिन लाइबिलिटी माइनस नहीं होना चाहिए था आपका क्योंकि लाइबिलिटी तो दिखाए नहीं तो आप बापस से लाइबिलिटी में प्लस कर दोगे कितना था लाइबिलिटी हमारा सबसे पहले बताओ यह मैंने क्या कर दिया लिट कर दिया ठीक है पेमिंट हो गया अब आपने पेमिंट किया तो पहले एड नहीं करना कहता है कि debit हमने आउटस dessa कर दिया था यहां क्लाने कैडि को areas थी यह वह दिखाया हुआ है आपने क्या कर दिया है यहां से 11,000 माइनस करो और इसको 0 दिखा देखें गलती से नहीं किया और आगे देखो पढ़ो कहता है प्रिंटिंग स्टेशनरी 11,000 नहीं पेमिंट किया था बर पेड दिस यह एंड यह बाइड डेबिटिंग आउट्सेंडिंग लिएटी बोलता है पेमिंट करो आउट्सेंडिंग लिएटी को डेबिट करके करो ठीक है क्लियर है इसर बोथ जी एस्टी सी जी एस्टी ओके अभी चेक करेंगे देखना कैलकूलेशन तो यह वाला पॉइंट समझ में आ है एक एक अट्जिस्मेंट में बताता जा रहा हूं आप अच्छे से देख लिए बहले एक कोश्चन हो लेकिन क्लियर तो हो क्योंकि मैं एक ही कोश्चन कराऊंगा जी एस्टी बाके सारे होंब यह भी हो गया यह भी हो गया परचेज इंक्लूट 10,000 फरनीचर तो परचेज इंक्लूट फरनीचर 10,000 है अब हमें क्या करना होगा एड करना होगा पहले तो फरनीचर में नियू फरनीचर तस और परचेज से क्या करना होगा माइनस चलो जी ये भी हो गया डेटर इंक्लूड पांच हजार रुपए बेड़िट्स तो डेटर में से माइनस करेंगे बेड़िट्स पांच हजार और दूसरा कहां चला जाएगा प्रेंटिंग इस्टेशनरी पर कोई बात बनी नहीं और इसको भी उठाके ले चलते हैं बहारी आ जाईए सर ये भी हो गया जरीना को इसने चार हजार रुपए इंक्लूड है और एक हजार पेमिंट करने के बाद जरीना का हिसाब किताब खतम हो गया तो यहां हमारा हो जाता है फाइदा चार हजार देना था जरीना को लेकिन हजार में ही वो मान गई तो ऐसे सिच्विशन में क्या होगा तीना जार का तो सबसे पहले तो भाई यह मान गई है तो इसको हम पहले हजार पैसे दे कर रफा देफा करें तो यह लोग पेड़ कर देते हैं हाँ पे पेड़ कर दे माइनस जरीना हजार अब यहां तो कुछ भी नहीं बचा भाई साथ अब जरीना को पेड़ कर दिया अब लाइबलिटी मेरी पूरी माइनस होने वाली है चार हजार की तो माइनस पेड़ जरीना अब पेड़ गल्त वर्ड हो गया वैसे सेटल लिख दो माइनस सेटल कितने का चार हजार इसकी वज़े से फाइदा हो गया कितने का तो बाई सेटल लाइबलिटी कितने का तीन हजार और ब्रैकेट में लिखना जाटो जरीना समझे एड़जस्मेंट क्लियर यहां तक बताओ कोई डाउट अगले पॉइंट में यह भी होगी है सर दीरे दीरे देखो कितने जल देल दी खतम हो रहा है मजे की बात है इसमें दोनों चीज़े दे रही है अब सेल्स में पंद्रह हजार जुड़ा हुआ है और कॉस्ट में दस हजार दीज गुड्स इन्वाइज सीजी एस्ट और हजीस्ट का साथ चलिए इसके लिए अलग पेच पर समझ लेते हैं हमारा सेल्स था पंद्रह हजार इसमें कभी भी जुड़ा हुआ है तो क्या जीएस्ट इसके अंदर इनक्लूड होगा जवाब है नहीं होगा सर और पर्चेज जिसको हमने किया था इसकी कॉस्ट कितनी थी दस अजार तो जब दस अजार की कॉस्ट रही होगी तो अब करेंगे क्या बहुत सिंपल सी बात है अब इस पर जीएस्ट भी लग रहा होगा तो जब हमने बेचा होगा सेल्स करके तो जीएस्ट लगा करके बेचा होगा है ना ऐसे तो नहीं कि मैंने सबसे पहले जब GST लगा के बेचा होगा तो इसमें प्लस कर रहा होगा हमने बेचते टाइम पे और प्लस किया होगा आउट पूट सीजी अस्टी ठीक है कितने साथ सो और मैंने बोला होगा भाई तू सोलह हजार पांसो मेरे को देगा ठीक है और परचीज भी किया होगा तो मैंने इसके अंदर इन्पूट सी जी एस टी सी और इन्पूट कि एस जी एस टी करा होगा दैट इस 500 और पानसो यानि यह समान समान जो मैं खरीद के लाया होगा तो मेरा 11,000 का रहा होगा मैं आप अब देखो मैं दोनों का सेपरेट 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 सोचना है आप Chief अब सबसे पहले हम इसकी बात कर देते हैं दो जगह से माइनस होता है selling price से माइनस तो selling price से sales का amount माइनस होगा तो that is हमारा आ गया selling price पे low जी low selling price से माइनस कर देते हैं sales on approval basis कितने रुपए हैं दूसरा debtor से माइनस लेकिन debtor से माइनस करेंगे तो जब मैंने उससे पैसे लेने होंगे debtor बनाया होगा तो कितना बनाया होगा खुद सोच के बताओ चाहब debtor मेरा बना होगा 16,500 का अब burger वाला जब आपको समान बीचता है that is कितना माइनस करना होगा कहां गया debtor माइनस में sales approval basis कितने 16,500 अब यह amount बच गया हमारा क्या बच गया हमारा GST वाला amount क्योंकि debtor में से माइनस हो गया और यह sales में से माइनस हो गया ठीक है तो यह debit और credit अभी यह रह गया तो इसको हम किस से माइनस करेंगे that is हम करेंगे जो हमारे पास GST का amount पढ़ा हुआ है ना वहां से हम माइनस करेंगे इसको settlement करके कौन से वाले से सर output और input वहां पर देखेंगे ठीक है ना अभी और पहले पढ़ा हुआ है और एक यह भी पढ़ा हुआ है तो हम final result निकालके फिर करेंगे ठीक है अब इदर आ जाते हैं सर यह purchase से माइनस हो जाए और stock closing stock में add हो जाएगा तो closing stock without GST दिखाते हमेशा तो 10,000 add होगा closing stock में 10,000 add करते हैं sales on approval 10,000 इसके बाद यहाँ पर भी add हो जाएगा sales on approval 10,000 अब जो यह text बच गया है हमारा इस text को हम GST में करेंगे मतलब अभी देखेंगे final क्या निकलता है conclusion तब मैं लेकर जाओंगा तो समझाओंगा अभी नहीं एक की साथ सामने लिख दूँगा और सारा करता है ठीक है बताओ कुछ बोल रहे थे हैं अच्छा 10,000 चलो ठीक है चलो जी यह भी हो गया जी एस्टी वाले पार्ट यहां भी पेंडिंग और वहां भी पेंडिंग क्योंकि उसे नेट करके करना होगा प्रोविजन फॉर बैडेट्स फाइफ पॉरसेंट उनसंड्री डेटर तो भाई यह डेटर के उपर प्रोविजन बनाई है डेटर के उपर प्रोबेजन बनाई है डेटर है कितना एक लाख पांच हजार सोला पांसो और एक लाख माइनस पांच हजार माइनस सोला पांसो सेवेंटी एट आ रहा है मेरा तो माइनस क्या करते हैं कि पी एफडी कितने परसेंट पांच यह उन्तालिस सो पच्चिस इसको यह माइनस कर देते हैं चौहत्तर पांसो पच्चतर तो आ जाते हैं इसकी डबल एंट्री उन्तालिस सो पच्चिस की कि इन्तालिस पत्चिस थर्टी आइन ट्विंटीपव ने छलिए सर यह भी हो गया यह रो कि डैप्रिषेशन फरनीचर पर 10परसेंट लगा दो मोटर पर 20 परसेंट लगा दो मोटर पर 20 परसेंट डेप्रीशेशन डेट इस अड़तालेश च्छ्यानवे सो और फरनीचर पर कितने तो यह 32,000 है तो माइनस कर दो डेप्रीशेशन तो यह च्छ्यानवे सो और प्लस बत्तिस सो डेप्रीशेशन मैं एक खट्टा दिखा रहा हूं 12800 जगह नहीं है इसलिए तो डेप्र च्छ्यानवे सो प्लस बत्तिस सो तो बाराट सो ठीक है चली आगया जागी लास्ट रजेस्मेंट कहता है सेल्समेन को कमीशन देना है एंटाइड कमीशन 10% ऑन टोटल सेल एक्सक्लूडिंग जी एस्टी यानि सेल्स पर दस परसंट कमीशन मिलेगा तो भाईया मेरा सेल कितने का है चेक करो सेल चार लाग का सेल है क्योंकि पंदरह हजार तो भिका ही नहीं न तो सेल कितना कहलाएगा चार और चार लाग पे कितना कमीशन मांग रहा है वो 10% ठीक है तो चार लाग पे 10% that is 40,000 इसको कमीशन देना है तो कमीशन की दो जगह एंट्री एक आ जाएगा यहाँ पे कमीशन कितना हो गया चार लाग पे 40 दूसरा लाइबलिटी में आ जाएगा सेल्स कमीशन पेमिंट किया नहीं अभी हमने तो देखो सारे अड़जस्मेंट कर लिया है बस एक काम रहे गया हमारा जीस्ट का बताईए यहां तक अगर कोई दिक्कत है आपको तो आप पूस सकते हैं नहीं तो फिर हम आगे बढ़ जाएं कहां से जीस्टी नहीं होगा अब जो वह हजार है ना वह हजार को हम अभी सेट अफ करेंगे अब लिखाव है अज्जस्मेंट में नहीं अपरूव हुआ आगे दिखो हां तो यह अंसोल्ड ही रह गया जो कि था इतने का दा गुड्स वर 10,000 दा गुड्स इंवोईस जीस्टी यह है तो कि सो अप्रूव है अभी तक अप्रूवल नहीं मिला तो अजंशन भी ले लेंगे कि अप्रूवल नहीं हुआ तो सेल्सन अप्रूवल ही ठ ठीक है से बढ़ जाए हागे कोई दिकत नहीं है ठीक है आगे बढ़ जाया जाया आप छलिए सर अगे बढ़ indulent की बात करते हैं अब ढीश्टी को थोड़ी सी बाते समझे हैं मैं पहले वह बना लेताओ है वह मेरे लिए मुझे थोड़ा सा आसान लगता है समझाने में आप जैसे मर्धी केल्कूलेशन करिए वह आपके इच्छा है पहले मैं लिक लेता हूं इन्पुट वाला ना किटी कि सिगे स्टी इस जी असी हाला कि है नहीं लेकिन लिख लेते हैं चलिए सहाव यहां जाएगा हमारा आउट पुट लिख लिया ठीक है सबसे पहले हम ट्राइल बैलेंस वाले अमांट को लिख लेते हैं आपे ट्राइल वाले को फिर हम अड़ेश्मेंट में जो तीन जगे बच रही है न हमारे उसको लिखेंगे तो ट्राइल वाला बताओ हमें सबसे पहले क्या दे रखा है पहले तो output दे रखा था CGST कितने का ये दे रखा था 2000 और ये दे रखा था 4000 ये दे रखा था 3000 और ये दे रखा था 1000 तीन हजार ठीक है अब आगे मुद्ध की बात आते है अब देखें ड्रॉइंग है तो ड्रॉइंग यानि जब कभी बिजनस से समान लेके जाओगे तो एक तरीके से ये माना जाता है कि समान बिका है पर्चेज कम हुआ है अब आपने पर्चेज के उपर input लगाया था क्या इस पैसे का आप सरकार से वापसी लोगे जब आपने यूज कर लिया तो क्योंकि last users कभी भी GST को claim नहीं करता समझना बात अब जैसे मान लो बर्गर के मैं एक्जामपल लेता हूं दस रुपए का बर्गर था दो रुपए टेक्स लगा बारा रुपए का मैंने इसको consume कर लिया यह customer ने use कर लिया खा लिया अब जो customer बारा रुपए है क्या आपने जीवर में कभी कोसिस करा है कि दो रुपए सरकार से जाके मांग लू चिप्स के packet लिये हैं आपने चिप्स में inclusive tax होता है कभी सोचा है कि इसके tax सारे निकाल के सरकार से ले लेंगे हम जाके नहीं जो last end user होता है वो सरकार से नहीं मांग सकता वो तो उसका देना ही देना ज्यादा होगा क्योंकि यह जुड़के होगा तो हमें input GST को ठीक करने की यवशकता है और यहां से हमें धाई सो माइनस करने की यहां से कितने वह यह यह था ही नहीं हमारा कभी क्योंकि हमने इसको यूज कर लिया धाई सो यानि input GST अब इतना बचा हुआ है हमारा अब थोड़ा सा entry भी दिमाग में घुमाओ हमने क्या करा था माइनस किया था purchase से कितना अब debit credit वाला भी दिमाग लगाना है purchase से माइनस कितना किया ट्रॉइंग कितना माइनस किया पर्चेस से माइनस करने का मतलब क्रेडिट और कैपिटल से माइनस करने का मतलब डेबिट आपने एक जगा 5000 रुपे क्रेडिट कर रखा है लेकिन आपने डेबिट कर रखा है 500 रुपे इसका मतलब आपका क्रेडिट तो 5000 हुआ लेकिन डेबि से भी मैंने 500 रुपे देखो अलग-अलग जगह से क्रेडिट कर दिया है पता ही ड्राइंग होगा तो नहीं देखो GST अगर यूजज हो गया है लास्ट यूजर है एंड यूजर है ऐसा ही मालो पर्चेज रिटन होता सपोज करो तो पर्चेज रिटन होता तो जो हम इंपुट लेकर बैठे हुए हैं वह इंपुट तो हमारा होता ही निक्योंकि पर्चेज रिटन में समान खरीदा तो इंपुट बन गया और समान वापस करा यह तो इनपुट वापस भीज़ दोनों उसको या सिर्फ goods भेज होगा, बोलो कर नहीं, input मैं रख लेता हूँ, ऐसा तो होगा नहीं, हमें दोनों देना होगा, same purchase तो हमारा goods तो minus हो गया, लेकिन उसका हम जब तक नहीं बेचेंगे, तब तक तो input हमारा पढ़ा होगा ना, setup में, तो वो input हमारे input liability में पढ़ा होगा, और वो input हम कभी output करेंगे ने, क्योंकि हमने goods को खुद ही use कर लिया है, तो वहाँ input से यह हटा दीजे, क्योंकि यह आपका GST last user वाला concern था, अब sales and approval basis पर सोचें, मैंने बेचा, मैंने अपने output में जोड दिया होगा, कि मेरा यह आएगा, है ना, और input में से मैंने, क्या करा होगा, यह तो बिग गया, ऐसा ही किया होगा मैंने, तो अगर मैंने बेचा समान, यह रहा सामने है, मैंने बेचा, तो मैंने output में जोड दिया होगा, तो इसका मतलब यह output में तो अब होगा ही नहीं, क्योंकि यह बिगा ही नहीं actual में, तो हमें क्या करना चाहिए, यहां से भी minus कर देने चीए कितने हैं, और लेकिन वो समान मैंने जब बेचा, तो मैंने input को भी खतम कर दिया होगा, कि बिग गया, तो चलो सेटल होगा, लेकिन वो input वापसी आ गया, आपके पास written होगे, तो अब हमें यह input में 500 रुपे यहां प्लस कर देना होगा, अब थोड़ा सा logic लगाईए अब accounting पे, ठीक है न, चलो यह तो मैंने वैसे बताया है, जो कि होना चाहिए, अब accounting में logic लगाईए, sales से कितना minus किया था, 15,000, यानि debit हो गया 15,000, और debtor से कितना minus किया था, तो यानि credit हो गया कितना, 16,500, यानि हमें debit और करना बाकी है, कितना debit करना बाकी है, 1500, तो देखो मैंने यहाँ पे liability में minus किया तो हो गया debit, और यहाँ भी minus किया तो हो गया debit, यानि हमारी accounting भी से ठीक चल रही और concept भी ठीक चल रहा है, ठीक है, सेम ऐसे अब आजाओ इस पे, हमने purchase से कितना minus किया, यानि credit कर दिया पच्छे, 10,000, और ले पे, और input, हमने stock से 10 ही minus किया था ना, purchase से 10 और stock से भी 10, यह 500 रुपय का हमारे क्या था, input GST, तो input GST हमने एक जखा क्या कर दिया, 500, plus कर दिया है, plus कर दिया है, और यह, यह accounting में हमने क्या करा, जब हमारे यह, CGST खतम होगा, इसको ऐसा करते हैं, तो net कर देते हैं, हम यहां से हटा देते हैं इसको, क्योंकि इसका impact तो हुआ ही नहीं, अभी समझ लेंगे, रुक जाओ, पहले हम टूटलिंग कर लेते हैं, इसको, यह कितना आ गया, 32, और यह भी कितना हो गया, अच्छा, आएगा यह, कितने, 27,50, और यह आ गया, 27,50, यह आ गया, एक हजार, और यह आ गया, ठीक है, अब चलिए आ जाते हैं, नेट करने के लिए, यह हमारा पॉजिटिव और यह नेगेटिव, यानि हमारा यह पॉजिटिव बच गया, इसको मैंने दिखाया है नहीं, अभी बात करेंगे, क्यों नहीं दिखाया है, अच्छा, मैंने दोना एक जगर लिखे दिया, चलिए, यह पॉजिटिव पॉजिटिव, यानि पॉजिटिव में रह जाता है, हमारे पास कितना, पंद्रा सो, और यह पॉजिटिव और यह नेगिटिव, पान सो, चेक करो एक बार, पंद्रा सो किसमें आ गया, फाइनल आंसर में चेक कर लो, कितना आ गया, पंद्रा सो रुपे हमारे कहां आ गया, अइसेट्स में, और पान सो आ गया, आउट्पूट में, ठीक है, अब देखो, इस वाले को हमने क्यों नहीं किया, और मैं बूल रहा हूँ, मैंने इस वाले को कर भी दिया है, यह इसको ऐसा कर देते हैं, यहां कन्फ्यूजन क्रिएट ना हो, यहां पे हम, परचेज में, सिर्फ और सिर्फ आपके लिए, क्योंकि कन्फ्यूजन ना हो, जी एस्टी नहीं एड करेंगे, सिर्फ गुट्स दोनों जगह माइनस हो जाएगा, यहां से माइनस हो जाएगा, परचेज से, आप इतना याद रखिएगा, और माइनस हो जाएगा, क्लोजिंग स्टॉक से, दोनों जगह से, नहीं, एड होगा, दोनों जगह, अपने गलत बता दिया, एक क्लोजिंग स्टॉक में यहां भी एड और यहां भी एड, यह रखना है, ठीक है न, मैं कुछ GST के यह भी बता दूँगा, जैसे ट्रॉइंग वाला GST कहां कहां जाएगा, एक ऐसे भी चार्ट बना दूँगा, है न, कि बहिया, रेंट वाला GST होता अगर, तो रेंट हमारा P&L के डिबिड में आता, GST कहां जाता, तो इस तरीक ऐसे दिखा देता, तो यहां पे हमारा, यह 1500 बन गया, और यह बन गया 500, तो हम balance sheet पे जाएंगे अब, और balance sheet पे भड़ गई जाए हमारी तॉप, सबसे पहले यहां पे लिखना है, input GST, कितने रुपे, 1500, और यहां पे लिखेंगे, output, कितने था, 500, ठीक है, अब बस totaling का process, कोई और adjustment नहीं रहा, देख लिजिए आप, यहां पे GST का कोई मुद्दा ही नहीं था, excluding GST बस वर्ड लगा दिया था, डराने के लिए और कोई मुद्दा नहीं था, ठीक है, चलिए आ जाएए इस पे, फटा-फट से totaling करेंगे, और अब बताते जाएएगा, इस में से दोनों माइनस हो गया, तीन, दस में से तीन और पांच, दो पिच्च्यानवे, और यह चार लाग, और एक लाग पच्पन हजार, पांच लाग पच्पन हजार, और इधर भी पांच पच्पन, क्या आ रहा है, बताओ, जीपी, जीपी आ गया, एक असी, और बाई साइड में आ गया, जीपी, एक असी, अब यहाँ पे कुछ ऐसे करना नहीं है, नीचे चलते हैं, यह आ गया, वन एटी, थ्री, और यह भी आ गया, वन एटी, थ्री, अब एटी, क्या आ गया, बताओ, क्यालकुलेट किया है, देखके बता रहा है, ने, क्यालकुलेट करना है, वह गया तो सकते हैं, क्यालकुलेट करना है, यह तो नहीं आ रहा है, एक बड़ चेक करो, दो हजार, पांच हजार, बत्तेस अजार, ग्यारा, ग्यारा पांसो, फैंगतेस अजार, नो हजार, यह नहीं आ रहा है अच्छा चालिस से मानिस करना है न लॉस आ रहे हैं तो यह 32,000 रही है न देखना है कर दो कहीं 32 कहीं है मांट और यह तो यह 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 पूर और अच्छा पूस्ट रहा है यह अच्छा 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 हमारा सेल्स कमिशन टोटल कितना निकला था कि सेल्समें एंटाइड कमीशन था हमारा 10 परसंट यह थोड़ा एरर हो गया सर कि अधिया कि हमारा पहले भी तो था सेल्स कमीशन तो इसको कुछ ऐसे दिखा देंगे 35 पहले था है न और प्लस चालिस टोटल हो रहे थे न तो पांच आउटसेंडिंग तो टोटल कितने आ गए चालिस और यहां पर भी आउटसेंडिंग आ जाएगा पांच अभी भी देखो क्या एरर रहे गया इंसॉरंस ठीक है क्योंकि बड़े बड़े अमाउंट ज्यादा देख रहे है मुझे डप्रीशेशन देखो दो हजार माइनस पांच हजार माइनस बत्तेस हजार सेलरी डन पोस्टेज 11500 चालिस हजार नौ हजार सत्रह हजार तीन हजार पांच हजार चार हजार चौदा हजार और यह 22,000 है काटेज आउटवर्ड और वाराइस अजार और आठ सो प्रॉफिट कितना था नेट प्रॉफिट 1775 आ रहा है नेट प्रॉफिट क्या है ठीक है नेट प्रॉफिट आगे 1775 ठीक है यही आए चलिए आ जाते हैं एड नेट प्रॉफिट 1775 प्लस 288600 माइनस में 9500 यह 280 आठ सो प्रॉफिट प्लस चालिस पांच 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 और यह आ जाएगा हमारा 36 यह आ गया 362 375 यह आ एच्विट आठ यह जिरो अठाइस क्पांच न इच्विट्र हाट सो अड़तेस चारसो अग पच्पर माइनक पांच पांच आ ज आ इतेसं चार सो अगिएयक पच्पर रामी आज़ंगे गारित तर गमदा करने क्पने माज़ान में अज़ंग के ज़्ड़ आ इस फ और क्या रहे गया कि तीन बारा कि यह माइनस प्लस चेक करो एक बार अठासी पीचा तर्ट यह गलप लग रहा है मुझे कि यह तो ठीक है यह 11-0 हो गया क्रेडिटर हमारा ठीक है 36 सेल्समें सेल्समें कमीशन हमने 40 लिख दिया नहीं जबकि 5000 लिखी चुके हैं तो माइनस कि तीन बाइस तीन सो पच्छतर कि रेटर कितना है कि यह कि चारा जारी तो मैंने इस हुआ था कि सेटल्मेंट कितने का हुआ था तीन का हुआ था चार का हुआ था कि बुक में क्या है अपका अरे इधर देख लो लिखने दो पिक तीन बाइस कि अब इसको टोटल कर लेते हैं माइनस एक किस सो अभी पता चल जाएगा कुछ एड्जेस्मेंट वह एक साथ कर देते हैं त्री 8400 एक बच्पन त्रीक्ष मांट लिखुक्ष था ट्रीश्में अच्थ्यजव था था छुट्टी है कर्का जादा त्री अरो है कि दिश्चार्ज कि प्रिपेट वगर भी था गया प्रिपेट रहे गया माइनेस करना जी स्टी हो गया यह गया एक फ़र चेक करो कोई एसेट तो नहीं रहे गया माइनेस लिखना यह माइनेस करना देखो फटा-फटा कि अब बारा है तुम्हें देख रहा हूं क्या है कि कैशेट बैंक कि पारा हूं कि माइनस निवा पेइमेंट जो किया हमने और कहीं दिखा रखाओ देखो लाइबलेटी में दिखा रखाओ पारा जाएक पर दिखाओ इन्होंने यहां से नहीं तो यहां सेटल मारा हूँ ना जाइब देखाओ अब तो बात वही होगे इस मैंने इधर कर दिया उसने किसे माइनस कर दिया एग अधार होगा ना दिखातों 37 क्रेटर में से माइनस कर रखा है जो हमारा 36 आ रहे हैं कि माइनस नहीं किया होगा प्लस किया होगा इनुन 37 आ रहे हैं कि भी कर दो कि अब दिया है कि तीन बारा थीन सो पिचतर है ना कि क्योंकि हम डबिड लेके चल रहे हैं बारा हजार हमने माइनस किया कि क्रेडिट किया है पहले से यह था ना हमारे पास 11000 ट्राइल बिलेंस में आउटसेंडिंग लाइबिटी था ग्यारा हजर पहले से ट्राइल में तो है ना ट्राइल की बात कर रहा हूं गाई जाई गाई विदाव ट्रें के कैसे कर सकते हैं है तो हमने इसको जिरो कर दिया वहां से माइनस चार हजार तीन हजार तो हमारा यह सीरो पच्छिया जिए अबस्तर यह जिए जिए जार आई हमने एक लाना जार नमारा यह सब्सक्राइब कॉना रफिल्लाव कि आपको बाइस हदार रुपय का कोई असेट्स और दिखे आपको कि आप दिखे और शुकूर्स करों मैं दूंड़ कर से भाइब क्या रहे हैं कि मैं चैश्थ में ठीक रहे हैं इसको चैक कर लेता है आप इसको नोटिंग प्रिस्वी तोि अ क्या है रहे हैं क्या है कि हम कहां भूल गए हैं एकवर क्या सारा आप ने बूला था अब पहले यह देखो यहाँ पर outstanding expense न डेबिड में था book में देखो गलती क्या कर रहे है outstanding liability for expense हमने outstanding तो देख लिया लेकिन यह है debit में side ने देखा तो यह भी तो गलती हो गई न यही तो 22,000 रुग है जिसे हमें debit लिखना चाहिए हम credit में लिखके बैठे है ठीक है न तो जो आपका error है मैं बता देता हूँ क्या error है यह debit में था तो यहाँ पर भी नहीं आएगा यह क्योंकि payment की बात ही नहीं होगी यहाँ पर आ जाएगा आपका 11 समझे आपने सिर्फ outstanding check कर लिया लेकिन यह नहीं चेक कर आब इसको कैसे दिखाना होगा हमें दिखाना थे outstanding expense 11,000 और minus यहीं पर कर दो यह paid भी हो गया 11,000 और यह आगया 0 हमारा यह क्योंकि यह debit दे रखा है पिछले साल का खर्चा है और पिछले साल मैंने अगर खर्चा नहीं दिखाया तो कहीं न कहीं पिछले साल का profit बढ़के आया होगा और पिछले साल का profit बढ़के आया होगा तो इस साल का capital भी बढ़के होगा है ना तो इसलिए हमने क्या करा इसको कैपिटल में से सीधा माइनस कर दिया स्रिफ और ग्यारा हजार रुपे क्योंकि ये पिछले साल का था तो माइनस आउट्स्टेंडिंग एक्सपेंस डेबिट था भी ग्यारा हजार और हेर यहाँ पे रहता है हमारा समझे क्या एरर था हसाथ कि तू एट टीएट शिक्संडर्ड चार हजार टू एट शिक्संडर्ड माइनस 11000 माइनस पिच्चेनवे सो प्लस 1770 तो आपने डेबिट ग्रेडिर भी चेक करना है देखो जबश से कर अठानवे 75 प्लस 36,000 प्लस 5,000 प्लस 500 यह आ गया 311 बुक में क्या था 12 हाँ 1000 रुपे वो अलग लेके चल रहे हैं कोई दिक्कत नहीं 311, 375 ठीक है बुक वाले ने इस 1000 रुपे का जो जरीन को पेड़ किया है न वो पेड़ ना दिखा के बाद में दे देंगे यह लिखा है अगर हम बाद में दे देंगे तो एक्चॉल तो 3000 ही माइनस हुआ 1000 नई कोई नोट नहीं हाँ पे बोल दिया सेटल है तो नोट डालना चाहते हो कि पेमिंट कर दिया हम यह मान के चल रहे हैं पेमिंट करके सेटल हो गया है बुक वाले मान रहे हैं अभी सेटल हुआ है पेमिंट बाद में करेंगे ठीक है तो चलिए और यहां पे भी आगे आपका 311 11375 चलिए यह हो गया हमारा दिखा दे एक पेज़ पे सारा आगया हमें एक कोश्चन स्टार्ट करने जा रहे है और सामने कोश्चन विज्वल है बैलेंशीट के नीचे थोड़ा लिखा हुआ जरूर है लेकिन फिर मैं कोश्चिस करूँगा जैसे जैसे कोश्चन होगा इस कोश्चन को मैं अड़िज़स्ट करता जाऊंगा जिनके पास किताब है किताब में कोश्चन नम्बर गीवन है हाँ हो सकता है में भी कुछ बच्चों के किताब में ना हो तो मैंने सामने already question display कर दिया उसके according लेके चलेंगे सारा हम सर इसके अंदर क्या सीखने वाले हैं अब थोड़ा सा adjustment पीपीटी का है और एक adjustment important है जो कि हम करने वाले हैं सवाल के अंदर क्या कहता है सर सबसे पहले सबसे पहली बात करता है capital दे रखा है आपको इसके बात कहता है furniture सर दो हजार का है थोड़ा gap देखे furniture दो हजार रुपे इस पर तो काफी adjustment है purchase and sales आपका purchase 6000 है सबसे पहले two opening stock two purchase sir purchase जो दे रखा है 60 हजार है और buy sales और sales इस सवाल में देखें तो कितने का एक लाग 27000 आगे देखा जाए तो return return की बात करें 1750 तो sir यहाँ से जो return होगा न अब मुझे बताईए purchase return और ध्यान दीजिए sales return purchase return और sales return यहाँ यह तो नहीं बता है सवाल में कि आपका purchase return है के sales return जस्त इसने एक word बोल दिया return नहीं पता purchase return तो अब आपको देखना पड़ेगा जो debit में है जो debit वाला है हमारा that is हमारा क्या होगा sir यह sales return और जो credit वाला होगा वो purchase return return के case में इनका side उल्टा हो जाता है तो debit वाला हमारा क्या है sir purchase return that is 1,000 रूपेज और credit वाला sales return that is 750 रूपेज 1,000 debit वाला हाँ मैंने उल्टा लिख दिया है debit वाला sales return तो यह हमारा 1,000 और यह 750 आगे आ जाते हैं stock तो stock आपको देता है 30,000 का मैंने stock लिख दिया stock के बाद बाद करते हैं discount अब देखें यहाँ पे सवाल में ना सिर्फ discount बोला हुआ है तो आप यहाँ पे देखेंगे discount दोनों तरफ है debit में भी credit में भी जो debit के अंदर discount है न मैं यहाँ से यहाँ तक पार्ट छोड़ देता हूँ trading का इसके नीचे पी अंडल है तो two discount सब्सकाउंट कितने का है discount है 425 का सरफ debit में ही नहीं आएगा यह credit में भी आएगा buy discount और यह हमारा 800 रुपेज इसके बाद debtor and creditor है तो सर जो debit में है debtor और जो credit में है creditor तो पहले मैं creditor लिख दूँ सर क्रेडिटर कितने का है creditor हमारा given है 25,000 debtor भी लिख देता हूँ मैं यहाँ पर although लिख देता हूँ नीचे लिख देता हूँ buy debtor बाद में इसे उपर कर देंगे buy मैंने क्यों लिख देता है buy तो आए कहीं नी सिर्फ debtor बाद में इसे उपर shift कर दूँगा तो debtor MR है कितने का 45,000 बाद में उपर करेंगे इसको salary देता है 7550 to salary 7550 7550 देखो जैसे मैं question कर रहा हूँ और मुझे एक tension हो रही है कियार किस पर adjustment है किस पर नहीं है इस tension को दूर करने के पर है न एक बार adjustment थोड़ा सा overview ले ले लेते है sir closing stock पे है doubtful debts पे है ठीक है इसे भी अंदर लिखना था बाहर लिख दिया plant and machinery पे भी है और personally use addition ये किस की बात कर रहा है purchase के उपर भी है goods taken by the proprietor purchase furniture के उपर भी है sir September को management ने decide किया हमारा balance machine के उपर भी है तो overall idea लग गया sir इसके उपर तो नहीं है salary के उपर तो इसको अब हम 75,00 कहां लिख देंगे sir ये थोड़ा gap कम कर दूँ हमे और मैं यहां लिखने वाला हूँ to salary सर्फ 75,00 कहां ठीक है manufacturing wages पे भी नहीं है 10,000 तो मैं two side में purchase के नीचे लिखूँगा manufacturing wages short form लिख दिया थाथ है W कर दिया wages carriage outward 1200 outward प्रिंडल का पार्ट होता है 1200 रुपए carriage outward के बाद provision for doubtful debts अब ये वाला पताईए provision for doubtful कहां जाएगा कहां गीवन है पहले तो ये चेक करो trial में अब trial में लिखाता है तो कहां लिखते है credit side by provision कितने रुपए sir 525 rent rates and taxes 10,000 रुपए इस पर भी कोई adjustment था ही नहीं liability थोड़ी है अच्छा लिख दिया मैंने liability में पांसो बच्छेस है ना ठीक है rent rate taxes कितने काई sir 10,000 sir इसके बाद given advertisement 2,000 एक इस पर adjustment करेंगे भी आब आज पीछे से नहीं आनी चाहिए 2,000 इसके बाद advertisement के बाद है cash 6,900 that is also assets है तो मैं इसके उपर थोड़ा सा circle लगा लेता हूँ star लगा लेता हूँ बाद में लिख लेंगा कोई बात नी जब मैं इस question को हटा हूँआ तो फिर पीछे लिख लूँआ ठीक है न अब adjustment कहता है closing stock है तो sir closing stock तो यहाँ आ जाएगा मतलब कहाँ shift करें इसको छोटा कर देते हैं question को although आपको देख गया होगा है ठीक है debtor भी दुबारा लिख लेंगे और closing stock भी सबसे पहले लिख लेते हैं closing stock closing stock 34,220 इसके बाद अगला point आ जाता है provision for doubtful debts तो पहले debtor लिख लेते है debtor कितने हैं का debtor 45,000 minus PFD अब कहता है कितने percent है यह percentage ना देके इसने amount दे दिया 500 रुपे तो अब इस PFD को हम इधर दिखा देते है book वाले कुछ अलगी करते है book वाले पता ही क्या करते है इस 500 में से ना कभी इधर minus कर देंगे वो कभी इधर कर देंगे तो थोड़ा बच्चा ना confused हो जाता है debit में minus करें कि credit में एक जगा बताओ ना वहीं कर लेंगे हम इसका मैंने simple सा solution निकाला कि जो भी trial balance में दे रखा है ना उसे credit में लिखो जो adjustment में उसे कहां लिख दो debit में सीधी से कहां नहीं है आप book में देखो कि कई बार वो trial वाला PFD ना इधर ले रहा होगा कई बार trial वाला PFD इधर ले रहा होगा लेकिन मैंने simple simple सा बोला जो trial वाला इधर लिखो इधर sir answer पर कोई फरक नहीं पड़ेगा कोई भी फरक नहीं पड़ेगा वो totaling में automatic adjustment लग जाएगा उसके चिंता करनी ही नहीं आपने the depreciation plant and machinery बाद में देखेंगे अभी the proprietor has taken goods 5000 रुपे proprietor कहता है कि भाईया हमने 5000 रुपे का goods taken किया है personal use के लिए additional distribution goods वर्थ 1000 रुपे दो चीजे हैं sir सबसे पहले proprietor यूज कर रहा है तो drawing कितने का 5000 रुपे का तो आपको बताया था एक goods use वाला adjustment दूसरा capital में से minus हो जाएगा as a drawing 5000 और एक बताया था free sample है वो भी minus हो जाएगा कितने रुपे है एक हजार रुपे इसकी double entry यहाँ जाएगी to advertisement कर दो या फिर free sample कर दो आपकी इच्छ है दोनों में से कोई भी शब्द का इस्तमाल कर सकते हैं कोई marks नहीं कटने वाला इसके अंदर इधर हटा देते हैं फिर इसका total सीधा यहाँ चलेगा आगे दिखा जाए तो क्या कहता है सर purchase a furniture 920 pass through the purchase book इसका मतलब क्या है हमने कोई purchase furniture कर रही खरीद लिया और इसको मैंने entry कहां कर दिया purchase book के अंदर इसका मतलब मेरा furniture जो लिखा हुआ है मैंने कितने का खरीद है 920 का has been passed through the purchase book तो purchase गलत लिखा हुआ है यहाँ पर जो यह purchase लिखा हुआ है ना सर यह गलत लिखा हुआ है सर क्या गलती है इस purchase के अंदर इस purchase के अंदर हमारा furniture भी जुड़ा हुआ है हम बात करें ना इस purchase के अंदर हमारा एक furniture जुड़ा हुआ है तो मैं क्या करूँगा यहां से माइनस कर दूँगा फर्नीचर कितने रुपे का 900 और दूसरा इस फर्नीचर में एड़ कर देंगे फर्नीचर 920 यानि जो अब हमारा फर्चेज होने वाला है कितने का होने वाला है 3900 यानि 2920 रुपे है सिंपल सी बाद अब बात करते हैं सर यहां फर्नीचर पर डेप्रिशेशन है ही नहीं जब फर्नीचर पर यहां डेप्रिशेशन नहीं है तो कोई टेंशन वाली बात भी नहीं है जैसे हमने करना था नॉर्माली कर लिए अभी इसकी जर्नल भी करेंगे क्योंकि हम न एक्जामनेर करना थोड़ा सा पेपर बनाने का ट्रेंड चेंज हो चुका है हम उसके हिसाब से अभी सभी क्या जर्नल एंट्री भी कर लेंगे ताकि अगर question में आता है तो कुछ भी पूछ लें हम जवाब देश पाएं उसका अगला point कहता है management ने decide किया कि भाईया हम जो है न मसीनरी जो मसीनरी है उसकी value 75,000 रुपे होनी चाहिए हमारे इसाब से लेकिन हम तो बोल रहे हैं कितना है सर 78 यानि revaluation की वज़े से मेरे assets की value down हो गई कितने रुपे का down हो गया सर 3,000 तो यह नुकसान है तो मैंने एक revaluation assets वाला आपको adjustment कराया था याद हो तो उसमें मैंने बताया था कि अगर बढ़ता है तो क्या treatment है घटता है तो क्या treatment है अगर आपका बढ़ जाता था तो हम reserve create कर लेते थे किदर liability side में और घट जाता है तो पी एंडल के debit में दिखा देते थे तो यहाँ पे हमारा plant and machinery revaluation हुआ है कितने रुपे का नुकसान हो गया बीच में? तीन हजार का अब जो plant and machinery यहाँ 78 लिखने का कोई मतलब नहीं बनता आपका आपको यहाँ पे जो plant and machinery लिखना पड़ेगा न वो नई वाली value दिखाना पड़ेगा that is 75 depreciation कहता है 10% इसके उपर minus करेंगे depreciation सर आप कितने 750 और यह depreciation आपका इधर आ जाएगा 2 depreciation 750 पहले आप यह देख लीजिए एक बाद यह देखिए adjustment कल से regular class होगी पच्चे पुछने कब से होगी कल से होगी मैं भी timing बता दूँगा कल की timing 11 बज़े है सुबह की अच्छा 75,100 एक जिरो और लगे है ना चली हो कोई दिक्कत ने एक cash का balance लिखना छोड़ दिया था हमने that is cash का balance है 6,900 किसी को कोई दिक्कत किसी को कोई दिक्कत है कि यह यह तक नहीं पटा पट से adjustment कर लेते हैं 60,000 माइनस 750 माइनस 5000 माइनस 1000 माइनस 920 यह आ गया 52 यह आ गया 126 126 प्लस में 34 220 250 नहीं 126 34220 160 220 160 220 160 220 2GP सर GP की बात कर रहे थे GP माइनस कर लेते हैं 30,000 52,330 चेक करिएगा GP 67 890 बाइ साइड में आ जाएगा GP 67,890 सर यहां से क्या निकालोगे N भी निकाल लेंगे यहां से जी 67,890 प्लस 800 प्लस 525 यहां गया सर 69,215 69,215 सर इसके बाद क्या आएगा यहां पर 2NP NP माइनस करते हैं 525,75 12,100 10,000 2,000 500 1,000 36,040 चेक करिए NP यही आ जाएगा यहां पर प्लस NP यही है ना 36 अब एक चीज़ नोटीस करना आपके पास बुक है जिनके पास आंसर में देखना PFD ऐसे नहीं किया होगा उनोंने PFD उसने कुछ और कर रखा है लेकिन आंसर नेट प्रॉफिट सेम आएगा तो उसमें घबरानी की ज़रत नहीं है मैं हर बार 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 रिपीट करता हूँ लेकिन बच्चे बार बार पूछ लेते हैं इसलिए बोल रहा हूँ माइनस पाँच हजार एक इक इकत्तेस जीरो चालिस प्लस पच्चेस हजार बार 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 बैलेंस शीट का टोटल चेक करिए पैंथालेस शव वालेस शव वालेस मैंने बहुत तीन बार पूछ लिया, टोटल बताईए ठीक है अब इसकी जर्नल एंट्री की बात करते है सर सेम है अभी क्लास का टाइमिंग का देख लेते हैं अब जर्नल एंट्री देखो मैं नए पेच पे चलता हूँ कले रेजिस्टर चेक करेंगे अफलाइन वाले बच्चों के सारे कोशन के देखिये आज कोशन देखें कल देखते हैं भी उसके बाद में बात करते हैं कैसे क्या है नहीं है अब नए अडजेस्मेंट कहता है कोशन की इसमें कह रखा था कोशन ने नीचे के प्रिपेर प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट एंड बैलेंस शीट वो तो हम बना चुके एंड कहते मैंने कहा दिया औल्सो पास जर्नल औल्सो पास जर्नल तो जर्नल एंट्री जो इसके अंदर होता है ना इनका कभी भी जर्नल एंट्री पास नीं होता क्योंकि जर्नल एंट्री पास हुआ था फिर लेजर बना और फिर वहां से उठके आया यहां ट्राइल में इसका जर्नल एंट्री पास होई चुका है ये वो item है जिसका journal नहीं हुआ leisure भी नहीं हुआ trial balance के अंदर भी नहीं गिया तभी तो trial balance के बाहर रही है तो journal entry सिर्फ इसका पांस होगा एक बात आपको ध्यान रखना exam में journal entry इसका without GST with GST वो सारी बाते कर लेंगे हैं closing stock का क्या होगा sir पहला journal entry closing stock का closing stock कहां जाता है trading में जाता है न और trading के जाता है buy side में trading के buy side में जाता है तो आप एक चीज़ द्यान रखिएगा journal entry अगर कोई दिक्कत आती है न तो कई बार account से भी आप थोड़ा सा दिमाग लगा सकते हैं जैसे buy में क्या है हमारा closing stock तो buy वाले को आप debit में लिखेंगे हमेशा और two वाले को हमेशा लिखेंगे credit में तो मैं इसकी entry करने वाला हूँ closing stock two trading two trading और याद रखिएगा balance sheet के अंदर जो जाता है न उसकी कभी journal entry नहीं होती जो P&L के अंदर होगा उसी की journal entry होगी always तो पहली entry हमने done कर दिया जो की amount तो वही रहने वाला है किसी को दिकत 34.220 अगले point की बात करते हैं sir next point number two देखिए point number two provision for doubtful keep 5% provision for doubtful की वजह से हमेशा याद रखिएगा debtor में से minus हाला की कर देते हैं हम लेकिन normally debtor पे फरक नहीं पड़ता है इस चीज का धियान रखिए अगर debtor में से हम minus कर देते हैं लेकिन debtor पे फरक नहीं पड़ता है तो provision for doubtful debts की entry क्या करोगे शराप provision for doubtful debts की entry वैसे यहाँ debtor से impact में हम लेंगे तो खर्चा एक तरीके से हमारा यानि debtor assets है debtor क्या हो रहा है हमारा कम हो रहा है तो इसकी entry हो जाएगी हमारी debtor को कम करेंगे हम तो debtor हो जाएगा क्या हमारा credit हो जाएगा अगर आपका debtor कम होता है तो debtor क्या होगा credit होगा और PFD कहाँ चले जाता है profit and loss के debit side में चला जाता है बड़ी simple सी बात है PFD यानि as a PFD को आप खर्चा मान लेते हो और debtor को आप reduce कर देते हो तो ऐसे ही entry कर देंगे हम provision for doubtful debt to debtor हाला कि आपने 12th class में ये entry नहीं करी होगी revaluation में जाता था महाँ पे तो वो entry यहां नहीं करेंगे हम सर जो भी adjustment से निकल के आया जैसे हमारा है 7500 तो 7500 तीसरा नहीं 500 आया था ना 7500 तो machinery का आया था 500 रुपे तीसरा depreciation plant and machinery 10% 7500 आया था तो depreciation debit to plant and machinery to plant and machinery 7500 सर डेप्रिशेशन debit क्यों depreciation खर्चा है debit planted machinery घट जाएगा credit हो जाएगा लेकिन planted में चलो आगे देखेंगे अगले point को देखते है प्रोप्राइटर ने goods taken कर लिया तो सर ड्रॉइंग अकाउंट debit ड्रॉइंग अकाउंट debit कितने अच्छा है ड्रॉइंग अकाउंट debit और एक और एक और points उसने क्या करा था redemption free sample और two में क्या लिखें सर two में purchase मैंने बताया था जब कभी भी goods use होगा न तो एक ही कहानी आएगी purchase सर इसका being क्या होगा जो adjustment वही being होगा जैसे की closing stock और इसका being हो जाएगा provision made on the debtor इसका depreciation charge on plant and machinery goods used by the proprietor and distributed as a free sample तो ये कितने का है और और ये चौथी पाँचवी entry पाँचवी entry क्या कहता है purchase furniture include in the purchase book तो सर purchase को कम करो और furniture को बढ़ाओ तो entry होगा furniture account to purchase 920 रुपए 920 रुपए चलिए अगले point की बात करते है 6 number अगला कहता है कि revaluation हुआ assets revaluation के बज़े सा आपको नुकसान हुआ तो revaluation debit और 2 किस पे नुकसान हुआ plant and कितने रुपए का बस ये journal entry हो गया तो मैं 2 से 3 question बताऊंगा journal entry वाले हला की तो आपने question देखा है कि इसके अंदर पहले हमने पूरा question कर लिया अब पूरा question करने के बाद फिर हमने इसका क्या देख लिया सर journal entry तो examiner का point देखे कभी भी ऐसा question नहीं आएगा कि आपसे trading account बन भाई P&L और journal entry भी हो सकता है examiner क्या कर दे ये पूरा question देगा और इसमें से उसने बना दिये कितने 10 point 10 number का question दिये इसमें से बनाए उसने 10 point 10 point क्या बनाया कि net profit बताईए GP बताईए case study type का case point number 1 एक number का net profit बताईए GP बताईए आप plant and machinery पे after depreciation value बताईए जो कि हमारा क्या आ रहा है 67,50 यानि आपको question तो solve करना ही पड़ेगा क्योंकि आप से NP पूछ लिया उसने तो भी NP कैसे निकालेंगे solve करना पड़ेगा GP कैसे निकालेंगे solve करना पड़ेगा 3 question 4 question पूछ लेगा adjustment क्या होगा ऐसे तरीके से 10 question पूछ लेए हम तो कौन से practice कर रहे है सर इस बे में practice कर रहे है और paper में पता चला है MC क्यों आ गया है तो और दूसरा कुछ पार्ट क्या आ गया journal entry का तो वहाँ पे हमारे क्या होता है हम यह सोचते के paper tough आ गया tough नहीं आ गया examiner ने थोड़ा सा trend change किया है तो अब आपको न उस trend के हिसाब सभी में बताता जाओंगा कि भाया इस question के अंदर ऐसे सवाल में क्या-क्या पूछा जा सकता है क्योंकि मैंने जो last time का paper था ना corporate account पे वहाँ भी final account है उनमें यह पूरा account ही नहीं पूछा वहाँ पे पूछ लिया उनसे related सिर्फ mcq तो इसलिए हर चीज को आप factor मान के चलेंगे और किताब को अच्छे से पढ़ेंगे किताब के अच्छे से question को भी solve करेंगे इस मात का ध्यान रखना है सिर्फ एक चीज पर dependent होके जाओगे ना तो paper हो सकता है कि paper का pattern वही रहे जो कि पहले चलता आया था final account में तो कोई दिक्कत नहीं है सर लेकिन जहाँ paper का pattern बदला ना तो result ही होता है बहुत सारे बच्चे क्या होता है उसमें फेल हो जाते हैं तो मैं यह नहीं चाहता आप सारी चीजे करके चलना है आपको plant and machinery का अगर क्योंकि valuation होके इसने बोल दिया था 570 हो गया तो revaluation वाली value लिखिये मैंने यह मैंने 3000 वहाँ घटाने की बज़ाए मैंने directly 570 कर दिया उसको नहीं तो होना यह था 870 फिर पहले minus 3 बसता 570 और 570 पर 10% का depth लगाते हैं मैं space बचाने के लिए मैंने ऐसा कर लिया है कोई दिकत फटा फट से नोट कर लिजिए आपके किताब का national rent के नाम से topic होगा important है आप सभी मुझे यह भी बता दीजिएगा question visual होना चाहिए format बना लिजिए फटा फट ताकि हम आगी question कर पाएं मुझे तो यहां स्क्रेइन पर विज्वल दिख रहा है आपको भी विज्वल होना जरूरी है फटा फट से एक format बनाई है सभी बच्चे अंगी बाते नहीं करना आपने फटा फट एक format बनाई है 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 यहां जो लोड़ी नह जानगा है हैं जानगा डियम मेरेश से लिघर गुबन मेरेश से लिखेश ए दो भी जो जानगा है झाल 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 चलिए सर थोड़ा कंजिस्टिड रहेगा लेकिन डोंट वरी अबाउट इट सारे चीज़े क्लियर दिखेंगे आपको टापिक का नाम दिखने रहा है नूशनल रेंट कैसे करेंगे नहीं करेंगे फटा फट से देख लेंगे हम ध्यान दीजिएगा अब अब सीधा फोकस सबसे पहले हमें एक एक करके आईटम क्या करना है यहाँ पर ट्रांसफर करना है जिन बच्चों की पहली क्लास भी होना तो वो नोटिंग से ज़्यादा ध्यान आपको देना है फोकस के सर कैसे कैसे काम चल रहा है काम करने का तरीका एक है कि इस पेज पे आपको रखना है प्रॉफिट और लॉस एंड ट्रेडिंग अकाउंट और उसके साथ वाले पेज पे रखना है पूरा बैलेंशिप फॉर्मेटिंग जो फर्स क्लास के अंदर मैंने करवाय था वही लिखना है जो कि फोर्दा इयर एंडिंग एज और जो भी डेट वगरा डालना है उसके साथ से मैं एक एक पॉइंट को देखता जाऊंगा और मैं करता जाऊंगा कि क्या इटम कहां जाना चाहिए सबसे पहला पॉइंट है आपका परचेज एंड सेल्स तो अब कुछ बच्चे बोल सकते हैं परचेज एंड सेल्स तो जो डेट वाला है वो क्या मानेगे हम परचेज और क्रेडिट वाला सेल्स लेखिन परचेज से पहले मैं एक फॉर्मेट बना लेता हूं यानि एक बात लिख लेता हूं opening stop हमारा होगा opening stop ये तो हर सवाल में होता ही होता लग बगए नहीं होगा कोई बात नहीं लिख लेते हैं to purchase purchase हमेशा अंदर लिखेंगे इस पर adjustment रहता है और sales buy side में आ जाएगा buy sales अगर to purchase की बात करें 699 200 अगर हम sales की बात करें तो 740 ये आ गया अगली बात करते हैं wages wages 900 रुपए इस पर adjustment है इसलिए मैं अंदर लिख रहा हूँ सर आपको कैसे पता चला इस पर adjustment है मैं पहले adjustment एक पर read भी कर देता हूँ कहता है rent and insurance include यानि rent and insurance पर adjustment है सर और कहता है 30 September देख लेंगे national insurance आपका given है उसके उपर भी कुछ adjustment है आगे कहता है wages are so net after the deducting above the employee मतलब wages जो है कुछ minus plus करके बता रहा है owing nature employment purpose house building बात कर रहा है sales के अंदर भी adjustment है कहता है sales in the trial balance में show कर रहा है उसके अंदर कुछ बात है जुड़ी हुई है जैसे कि आपका मोटा मोटा पट रहा हूँ मैं भी the manager get commission 10% net profit after the such commission manager को commission भी मिलने वाला है यहाँ पर आगे बात करते है depreciation building by 5% आज इसी सवाल को करेंगे इस सवाल के अंदर हम काफी time use करेंगे और साथ के साथ एक दो adjustment भी cover up हो जाएगा ठीक है sir तो यह मोटी मोटी बाते चलेगी building अब हम पहले transfer कर लेते हैं उसके बाद धीरे धीरे करते जाएगे national insurance national insurance national क्या है sir national नाम दे दिया sir company का नाम है आपका national insurance तो हम यहाँ पर लिख लेते है two national insurance या सिर्फ आप insurance लिखोगे तब भी चलेगा और इस पर बहुत सारे adjustment है that's why मैं इसको inside में लिखूँगा और inside में amount जो आ जाएगा कितने रुपे का है हमारा नहीं नहीं वो तो capital है 300 रुपे का है 300 एक point मैंने छोड़ दिया है capital यहाँ जाएगा sir capital हमारा है 48500 48500 ठीक है थोड़ा इसका thickness कम कर लेते है इसके बाद sir क्या given है carriage inward carriage inward is 400 तो यहाँ पर आएगा तो wages के बाद जगह छोड़ देते है to carriage कितने रुपे 300 रुपे 400 ए 300 अच्छा अब outward का 500 है है तो sir इसका है हमारा 400 रुपे और outward भी है तो outward यहाँ जाएगा sir outward यहाँ जाएगा थोड़े line छोड़के लिख देते हैं to carriage outward कितने रुपे 500 रुपे 500 रुपे sir 500 रुपे मैं भी सिर्फ amount transfer कर रहा हूँ जो trading में जाएगा trading में लिख रहा है जो पेंडल में जाएगा ठीक है न इसके बाद अगला देखें तो carriage outward भी हो चुका है sir इसके बाद lighting है sir lighting 600 रुपे हम मैं पेंडल में डाल देता हूँ lighting two lighting कितने रुपे sir 600 रुपे इसके बाद क्या है मारा rate rent and insurance बहुत सारा adjustment है 400 रुपे तो मैं rate rent and insurance इसको मैं rent कर देता हूँ ठीक है कितने रुपे 400 रुपे इंसाइड में लिख दिया इसके बाद देखा जाए तो stock यहां पे stock जो है वो साल का ending date है तो इसका मतलब closing है ये तो closing stock है तो सिर्फ balance sheet में आएगा आपका stock कितने रुपे का है आपको करवाया था कि closing stock अगर sir adjustment में होगा तो कहा जाएगा सिर्फ और सिर्फ जाएगा इसमें trial balance adjustment में होगा तो दोनों जगह जाएगा लेकिन अगर trial balance के अंदर होगा तो सिर्फ एक जगह जाता है वो कहां जाता है balance sheet के asset side cash in hand भी यहीं आ जाएगा sir cash in hand देखा जाए आपके सामने 1750 रुपे इसके बाद sir यहां पे discount है debit में भी credit में तो debit वाले discounts यहां जाएगा to discount to discount कितने रुपे और credit वाला इधर आ जाएगा by discount by discount 600 रुपे इसके बाद discount भी हमने कर लिया discount के बाद है आपका building building 30,000 रुपे का है इस पे adjustment भी है जाएगा 30,000 debtor और creditor debtor को debtor की जगा पहुचा देते हैं debit वाले debtor होगा that is 6000 और यहां creditor होगा कितने रुपे पीस हजार furniture कहता है 8,000 है furniture कितने का है 8,000 कहता है dividend 300 dividends और income होता है इसलिए कहा जाएगा P&L के credit side में dividend 300 पहले तो आप मुझे सभी बच्चे जितने बच्चे live हैं वो भी बताएंगे comment में कि जो मैंने item को transfer किया है transfer का मतलब जो trading में जाना था trading में लिखा P&L में जाना था P&L में लिखा balance sheet में जाना था तो balance sheet में लिखा किसी को इसमें दिक्कत है गया यह तो बड़ा basic सा था सबको समझ में आता है 11 वी में अगर नहीं पड़ा तो 12 वी में इतना तो हमें पता चली जाता है सर यह assets है तो assets में जाएगा यह liability है तो liability में भी जाएगा आगे बात करते हैं adjustment का एक एक करके adjustment हम पढ़ते जाएंगे और उसको हम करते भी जाने वाले हैं सर adjustment में क्या है देखते जाएए पहला कहता है rates and insurance include premium 300 रुपे per annum up to 30 September 2021 तो पहला adjustment है rates का rates और insurance कैता है सर और ये rent rates और और ds दोनों अलग-अलग चीजी है ध्यान देना एक है national insurance तो आप मुझे बड़ी सी बात बताईए केता है rates और आप देखिये न यहाँपे एक है national insurance और दूसरा है rates और हलाकि मैंने यहां रेंट लिखके गलती कर दिया, मुझे रेट्स लिखना चाहिए है आपर, ठीक है ना, रेट्स लिख देते हैं, तो कहता है कि जो रेट्स हमारा 400 रुपे गीवन था ना, उसके अंदर 300 रुपे वाला वो अमाउंट जुड़ा हुआ है, कहता है रेट्स insurance include premium 300 रुपे पर एनम, paid up to 30 September 2021, कहता है यह वाला जो 300 रुपे जुड़ा हुआ है ना, और यह हम पर एनम, यानि हम annual कहता है कि पर एनम, मतलब कहने का मतलब है सर, यह 12 महिने का ही है, आप समझ यह बात को, जैसे की, insurance, और आपके सामने मैं यह पूरा एक साल बना देता हूँ, ठीक है ना, यह साल मेरा यहां खतम होगा, इसके बाद एक new year स्टार्ट हो जाएगा सर, इसके बाद new year स्टार्ट हो जाएगा, जब भी यह साल स्टार्ट होगा, whatever name call, whatever year, एक चार से स्टार्ट हो जाएगा, या एक खतम कब होगा हमारा एक अत्यस तीन को यह एक आनी है जो हम प्रॉफिट एंड लॉस या पी इंडल बनाते हैं जो प्रॉफिट एंडल बनाते हैं जो प्रॉफिट एंडल बनाते हैं इस प्रॉफिट एंडल के अंदर कितने साल का होता है सर एक साल का यानि प्रॉफिट और जो P&L बनाएंगे वो एक साल का होगा, that is यहां से यहीं तक का होना चाहिए, ऐसा तो नहीं है, डेट साल का खर्चा देदे तो डेट साल का बना देगे, यानि सर आपका खर्चा हो सकता है बारा महीने का, और ऐसा भी हो सकता है, लेस देन 12 मुन्त का हो, लेकिन ऐसा कभी नहीं होगा के 13 महीने का खर्चा दिखा दो, माल लेते हैं के मैंने एक एक इंपलोई को इस डेट पर हायर किया, माल लेते हैं एक जनवरी को, नए साल को एक एंपलोई हायर किया, तो मार्च तक कही आएगा, तो कितने महीने का दीया С Silent तीन मेने का अगर मैं यहां पर employee को रखता तो कितने महने का होता लेकिन मैं employee को 13 महने का तो नहीं कर सकता इस बात को समझना कि हमारा जो भी P&L बनेगा सर वो P&L ना हमारा हो सकता है possibility कि 12 महने का P&L खर्चा जाए और ये भी possible है कि 12 महने से कम का जाए लेकिन 12 महने से ज्याद चार सो रुपए का एक insurance giver ने कितने का 400 कहता है सर इस 400 में एक ऐसा खर्चा है included एक ऐसा खर्चा 2021 को हमारा साल ही खतम हो जाता है लेकिन ये कहा जा रहा है 30 September 2000 यानि कहीं न कहीं साल को cross करके जा रहा है यानि इसका कहने का मतलब है सर के हमने जो ये खर्चा किया है ना ये 30 September अगर मैं बात करूं यहाँ पर 2021 में हमारा साल खतम है सर लेकिन ये चला गया कुछ आगे 30 September 2021 यहां तक पहले बात समझ में आ रही है यानि बट ओवेस है कि ये जो खर्चा दे रहा है ना ये हमारे साल से अंदर नहीं है साल के बाहर भी जा रहा है क्योंकि हमें खर्चा कहां से कहां तक लेना चाहिए था सर्फ हमें खर्चा यहां से लेके यहां तक का लेना चाहिए लेकिन यह खर्चा क्रॉस कर रहा है अब यहां दो कहानी हो सकती है या तो यह 300 रुपे जो रिलेट करता है वो यहां से लेके यहां तक करता है यह कहानी हो सकती है समझना बात को वैसे मैं कुशन पीछे नहीं जा रहा है या तो यहां से यहां तक का आपको एक्जामनर दे सकता है यहां से यहां तक अगर एक्जामनर ने दिया तो आप इस खर्चे को यहां से कट मार दोगे जितना जितना यह खर्चा बन रहा है ना यह वाला यह प मतलब सर यह 300 रुपय का जो खर्चा है वो 18 महिने का है 18 महिने से डिवाइड करते ही आपको कितने महिने का खर्चा मिल गया बताईए एक महिने का कितने महिने का खर्चा मिला तो कितने महिने का रिजल्ट मिला यह उप पास जो भी रिजल्ट निकल के आता है मैं एक बार रिजल्ट बताता हूँ यहां पर क्या आता है निकलके सर तीन सो डिवाइड़ बारा इंटू में तीन और सुरी दो सो पच्छतर यही आ रहा है नाव दो सो पच्छतर रुपे हमारे पी एंडल में जाना चीए सर what about extra amount दो सो पच्छतर में दो सो पच्छिस आएगा शै तीन सो डिवाइड़ बाइड़ बाइठारा गलत बता दिया रुख जाओ रुख जाओ खब्राओ मत दो सो रुपे आएगा हाँ दो सो रुपे बारा मेने का और यह मैं नहीं बता रहा यह गणित बता रहा है आपका कि भाईया यह 300 रुपय 18 महीने का है तो एक महीने का जो भी निकला 12 से multiply करा 2 महीने का कितना हो गया मतलब 12 महीने का कितना हो गया 300 तो सर आप 300 रुपय खर्चा P&R में नहीं ले जा सकते इसी साल का ले जा सकते इसका मतलब जो 100 रुपय का खर्चा आपका बच रहा है वो कौन सा है वो यहां से यहां तक का है अगर मैं यहां से यहां तक का खर्चा निकल भाऊ तो एक यह तरीका निकालने का 1800 इंटू में कितने कर तो 6 तीन कह दिया मैंने गल्थी से 6 यह बनेगा कितना 100 दो तरीके हैं आपको खर्चे को बाइफिकेट करने का है या तो इस 300 में से मुझे 6 महिने का बता दो तो मैं निकाल लूँगा या 300 में से 12 महिने का बता दो तो निकाल लूँगा अगर आप बोलते हैं सर 300 में से 6 महिने का 100 है तो मुझे समझ में आ गया है 200 में से बाहर वाले का 100 है तो बाकी इधर का होगा जो कि कितना बनता है हमारा 200 कहानी यह समझ में आ रही है तो ऐसे situation में हम क्या करेंगे जो हम P&L account बनाते है ना P&L account के अंदर हम क्या करेंगे सबसे पहले insurance लिखेंगे insurance 400 रुपए है 400 में से हमारा 300 की कहानी बोल रहा है गड़ बढ़ी है लेकिन 300 में से पूरा 300 गड़ बढ़ थोड़ी है 300 में से 100 रुपए का गड़ बढ़ी है तो सिर्फ कितना माइनस करेंगे और हमारा ठीक हो जाएगा पहले कहानी देखो समझ रहे हैं बात को अगर मैं बात करूँ कि 400 रुपए total खर्चा था उसमें 300 रुपए ऐसा था जो कि relate कर रहा था बहुत बिनों तक का तो मैंने क्या करा उसमें से वो point निकाल के बाहर कर लिया जो कि इस 12 मंत के अंदर आई नहीं रहा जो कि आपने बोला सर 100 रुपए शिर ऐसा है जो कि नहीं यहारा that is आप advance खर्चा करके चल रहे हैं जिसको क्या नाम देते हैं prepaid जिसको क्या नाम देते हैं तो यहां से हम क्या करेंगे पी एंडल में 100 रुपए माइनस करेंगे, दूसरा कहां चले जाएगा सर, बैलेंशीट के, एक तो ये पॉल, पहले ये बात समझ माईए आपको, कि सर अगर ऐसा हुआ तो ये, लेकिन कई बार एक्जामनर ना, इस 300 के आगे एक वर्ड लगा देता है सर, क्या वर्ड लगा देता है, एन्वल, जैसे कि पिछले सवाल में है, अगर कोई वर्ड नहीं लगाया ना, सिर्फ बोलता है 300 रुपए रिलेटिट टूदा, 30 सप्टमबर 2022, तो मैं माल लूँगा, कि ये 300 रुपए सर, ये 18 महीने का है, ये 300 रुपए कितने महीने का है, अगर कुछ ना बोला जाए, लेकिन अगर डेट दे दिया जाए, तो हमें डेट के हिसाब से चलना होगा, अगर मैं बात करूँ, इसी सवाल के अंदर मैं जो पीछे में लेके चल रहा था, तो सब्सक्राइब जो पीछे लेके चल रहा था, उसके अंदर क्या डेट गीवन था, देख लेते हैं, अगर हम पीछे की बात करे चलिए आज़ेगे, पीछे सवाल में देखते हैं पीछे कहता है ध्यान से पढ़िया है rates and insurance include premium 300 हाँ भाई, rates and insurance से 300 रुपे जुड़ा हुआ है per annum paid per annum paid का मतलब ये एक साल का ही paid किया गया है लेकिन ये हो गया 30 September 21 का सर इसका मतलब समझ में नहीं आया कहने का मतलब है सर, कि आपको जो मैं ये खर्चा दे रहा हूँ जो आपको ये खर्चा दिया जा रहा है that is आपका इसके अंदर 300 रुपे एक ऐसा खर्चा है जो की annual है जो की annual है, annual का मतलब एक साल का ही है that is एक साल का सर अगर मैं यहां से लेके अगर मैं यहां से लेके यहां तक के डेट की बात करो तो साल भर का तो होई नहीं सकता अठारा मेन हो जाता है लेकिन जब यह बोल रहा है कुर्शन यह साल का है तो इसका मतलब साल का है तो यह इतनी दूर कैसे जा रहा है उसे तो इहीं पर रुख जाना चाहिए था साल का बोल रहा है तो अब इसे एक possibility बन सकती है क्या पता आपने insurance यहां कराया हो मान लेते हैं आपने insurance जो करवाया एक October को करवाया हो suppose तो एक October को जब insurance करवाओगे तो आप 12 महिने का payment करोगे annual का मतलब है बारा महिने का payment करोगे तो बारा महिने जब count करोगे तो यह वाला साल तो cover होगा इसको आगे निकल जाएगा यह ओर तो जब यहां पर बोला इसने के बारा महिने का तो ऐसे situation में क्या है कि बारा महिने का तो रहेगा और आगे निकल जाएगा यहाँ पे देखा जाए तो यह अब insurance में से आपको determine करना पड़ेगा कि सर यहाँ से यहाँ से यहाँ से यहाँ से जो time है 6 महिने का इसी साल का खर्चा होना चाहिए और बाकी इस date से जैसे cross कर रहा है जो कि 6 मेने बच गए वो कब का खर्चा होना चाहिए next year का तो यहाँ पे prepaid अगर निकाला जाएगा तो मैं क्या करूँआ सर 6 300 को हमें divide किस से करने वाला हूँ पिछले वाले example में मैंने 300 को किस से divide किया था 18 से क्योंकि वहाँ पर पता ही नहीं था कि यह annual है या क्या है जब हमें नहीं पता था कि यह annual है क्या है तो हमने मान लिया थाब यह 18 महीने का है और इसके लिए ना exam में note देके आने पड़ेंगे आपको specifically अगर आपको बता देता है particular date that means sir यहां से यहां तक जा रहा है तो that is sir advance कितने में इसमें से आप advance निकालत के बाहर कर तो that is आएगा 150 यानि 1500 रुपया का हिस्सा जो है वह से related ही नहीं है वहicides přे रिलेटिट है तो इसका मतलब वह क्या हो गया prepare हो गया तो मुझे क्या करना होगा P&L बनाके P&L बनाने के बाद मुझे यहां पर जो मुझे insurance दे रख था इसर 400 रुपए का इस 400 में उसे मात्र कितना minus करके मैं बाहर कर दूँ सिर्फ 1.500 तो वही चीज मैं करने वाला हूँ यहां पर जो मुझे यहां पर insurance दे रखा है ना इसमें से मैं less करूँगा देखो आपका कितने रुपए क्योंकि annual वाला पार्ट था तो मैं यहां से minus करने वाला हूँ और यह prepaid मैं दिखाने वाला हूँ assets में पहले यह बताईए किसी को दिक्कत समझ में आया है मैंने दोनों आस्पेक्ट ले लिया यहां पर एक जो सवाल में कह रखा था वो तो करा हमने और जो नहीं कह रखा था उसको भी हमने देख लिया कि ऐसा हो सकता है आपके सामने situation किसी को दिक्कत है यहां तक बताईए नहीं यहां तक सब कुछ समझ में आ रहा है बिलकुल चलिए adjustment number two पे चलते है sir adjustment number two क्या कहता है national insurance यानि sir अब इसकी बात कर रहे है कहता है national insurance balance include employee contribution of 150 also क्या कहता है employee contribution सबसे पहले यह बात समझना होगा sir यह क्या कहानी है employee contribution 150 also wages are so as a net after the deduction of the above employee contribution पहले समझते यह employee contribution होता क्या है आपका business law है देखे होता क्या है generally देखे यह हमारा business है यह business है इस business को चलाने वाला होगा मालिक जो इस business को चलाएगा वो होगा मालिक और इस मालिक को हम अगर individual है तो proprietor बोल देते हैं इस honor बोल लेते हैं लेकिन इसे हम एक और बहुत ही नाम देते हैं employer इसको सर हम employer भी बोलते हैं ठीक है ना अगर employee बोलेगा तो employee मालिक बोल ले या फिर employer बोल ले हिंदी का शब्द है मालिक और थोड़ा सा अगर हम टेक्निकल शब्द में चले जाएं तो employer अब इसके अंदर बहुत सारे इसके पास बहुत सारे लोग बाग काम करते होंगे इसके अंदर में या इसके साथ माल लेते हैं यहाँ पे काम करता है ये एक्स काम कर रहा है वाइप काम कर रहा है जेड काम कर रहा है तो यह जितने भी पॉइंट है इधर ध्यान दीजिए आप जितने भी पॉइंट है इन सभी को बोलेंगे हिंदी शब्द में नोकर अच्छा नहीं लगता तो थोड़ा standard word दे देते हैं employee क्या नाम दे दिया employee चीक है ना एक employer एक employee चीक है ना sir employer और employee यानि business के अंदर employer employee होता है यह employee ना business के लिए इतना dedicated होता है कि अपने starting से लेके यानि sir अपने जवानी से लेके बुड़ापे तक का सारा energy इसी के लिए काम करता है 25 साल के उमर में नोकरी करता है मान लेते हैं एक बार को पहले भी से भी कर सकता है और 60 साल तक इसी के पास काम करेगा इसने इसका मतलब सर इसका सारा मेहनत सारी चीजे जो है इस employer ने benefit उठा है अब employer क्या करे कि भीया तू 60 साल का होगी अब यहां से निकल चल तेरा कोई काम नहीं है तो 60 साल के बाद इसके हालात वो हो जाएगा जिससे की ना तो यह काम कर सकता है ना तो कुछ कर सकता है ऐसा भी नहीं है कि भीया इतनी ज़्यादा ताकत बच्ची इसके पास कि कोई ऐसा काम कर ले hard working वाला इसने तो इसको निकाल दिया गॉर्मेंट इसी चीज के लिए बनाती है हमारा labor law act क्या बनाती है labor law यानि सार labor को मानते हैं यह employee है मानते हैं यह knocker है लेकिन मालिक आप इसको knocker मानिए employee मानिए लेकिन इसका आपको अगर काम कर रहा है आपके पास तो अभी से लेके बुढ़ापे तक का आपको इसका इंतजाम करना पड़ेगा और बुढ़ापा छोड़ो मरने तक का आपको देखना पड़ेगा labor law यह कहते है labor law उसी में से एक point आता है प्रोविडन्ट फंड उसी में से point आता है क्या जिसको बोलते है EPF employee provident fund चाहे employee सरकारी हो चाहे employee private हो यह सब के उपर अपलाई करता है government कहता है भाई जो employee है अपने कम age के अंदर अपने future की चिंता नहीं करता है वो सोचता देख लेगे ना हो जाएगा ना कर लेगे ना और जो बुढ़ापा आता है तो उस time पे इसके पास कोई option बचता नहीं है तो ऐसे situation में government ने instruction दिया है किसको employer बोला देख employer तेरे पास ex employee काम करता है क्या उसने बोला sir x नहीं धेरों सारे employee मेरे पास काम करते हैं बोलते हैं बात जिस organization के अंदर 20 से ज़्यादा employee काम करते हैं उसको wages act apply होता है आपका ESI act होता है employee provident fund act होता है उसके उपर apply होता है इसके पास बोला भाई आ तिरे पास ex काम कर रहा है छोटे मोटी दुकान जिस पर एक दो employee उस पर apply होता हम मान लेते हैं कि कि इसको कितनी salary देता है बोला इसको salary जो हम देते हैं ज्यादा तो नहीं दे रहे हैं हम 10,000 रूपE salary दे रहे हैं उसने बोला X का salary जो है वो है 10,000 रुपए, बोला आज के बाद उसे 10,000 मत दियो, मैंने इसे देखा है, कि ये कितना खर्चीला है, इसके 10,000 नहीं देने, इसमें से तु 10% काट ले, और इसको कितना देना, अगर वो ज्यादा कुछ बोलता है, तो उसका address मुझे भीज देना, मेरा address देना, मेरे से बात कर लेगा, कि ये 9 क्यों मिलता है, employee ने बोला, employer से, sir, आपने तो 10,000 की बात करे थी, आप 9 दे रहे हो, बोला, मेरे उपर कोई नहीं है, ये government की policy है, आप government से बात कर लेगा, अब ये employee बोलेगा, मैं छोड़ दूगा, ये काम ही नहीं करूँगा, तो जहां भी जाएगा, उसके साथ ये ही होगा, ये कि wages act जो है, वो हर जगए apply होता है, employer ने बोला, government के पास जाके, sir, आपने बोला था, काट लिया, मैंने पैसे, आप इसका करना क्या हम रख ले, बोला, नहीं, इसे मेरे पास लेके आओ, इसे मैं जमा करूँगा, government ने, बोला के भाया, इस पैसे को हम जमा करेंगे, इस पैसे को हम जमा करेंगे, तो हजार रुपे जो कि किस के पास पढ़ा हुआ है, sir, हजार रुपे पढ़ा हुआ है, मालिक के पास, ये हजार रुपे इसे किस को जाके दे देना चाहिए, ये हजार रुपे, ये जाके देगा गौर्वर्मेंट को, गौर्मेंट कहता है सर, इस हजार रुपए को जो दिया जा रहा है, इस हजार रुपए को आप मेरे पास दीजे, मैं ब्याज के साथ, मुसीबत के समय पे मैं लोटा हूँगा, एक्स को, ब्याज के साथ, एम्प्लॉयर ने बोला, ठीक है सर, मैं हर साल कर दिया करूँगा हर महीने हर महीने इसके सेलरी में से काट लूँगा आपको जमा करा दूँगा गोला ठीक है बड़ी बात है Employer जाने लगा Government कहता है Employer अभी तो सुन ये तो Employee की बात थी अब तू हजार रुपे अपने pocket से भी निकाल और ये हजार रुपे भी तू उसकी भलाई के लिए ये मज़ सोच के तू पूरे साल उससे काम करा लेगा पूरी जिंदगी उसकी खराब कर देगा तू काम करवा करवा के अब हजार रुपे तू अपने pocket से भी डाल और कहां डालना है सर गवर्मेंट के पास और ये गवर्मेंट कौन है सर प्रोविडंड फंड जिसको EPF बोलते हैं Employee Provident Fund मैं डेली की बात करूँ तो डेली के अंदर यहीं पर भी बना हुआ है बजीरपू डीपू के अंदर और भी जगह हर स्टेट के अंदर बना हुआ होता है EPF बोलते है तो यानि एक Employee क्या करता है अपने Employee की Salary में से पैसे काट लेता है और वो पैसे काट के कहां जमा करवा देता है गवर्मेंट को सिर्फ वोही पैसे जमा नहीं करवाता उसके साथ और पैसे मिला के जमा करवा देता है किसको इसे बोलते हैं employer contribution जो ये हजार है न ये ये जो हजार है ये red कर देता हूं इसको जो ये हजार है न रेड वाला ये किसका है किसका contribution है जिसको employer, er लिख दिया और ये किसका है employee का अब P&L बनाते हैं थोड़ा समझेगा बातों को ये बनाया है आपके लिए P&L ठीक है अब employee के pocket में कितना गया 9000 employee के pocket में salary के नाम का कितना गया और 1000 तो उसी का कटा तो मैं अगर salary यहां पर दिखाओं तो salary तो मैं यहां पर 10,000 दिखा दूँ आप बोलूगा भाई तेर को तो मैंने 10 ही दिये तेरे पैसे वहाँ पढ़े जाके ले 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 ना अपने पैसे लेकिन मेरे pocket से भी इसी की वज़े से चले गए 1000 जिसे बोलेंगे contribution दे दिया हमने कितना 1000 यानि मैं अपने P&L में कितना दिखाऊंगा मेरे को एक employee X को रखने का मेरे लिए खर्चा कितना पढ़ रहा है नो उसके pocket में गया employee और दो government के पास गया तो कितना हो गया 11,000 लेकिन अगर मैं एक mistake कर दूँ मैं अगर employee को बात करूँ कि कितना payment कर रहा हूँ employee को payment कितना कर रहा हूँ तो मैंने बोला सर सेलरी जो payment जा रही है ना वो सिर्फ 9,000 रुपए जा रही है employee को सेलरी तो इसको बोलते है net क्योंकि net गया ना इसके पास नेट में जाके तो net salary अगर मैं यहाँ पे 9,000 रुपए दिखाता हूँ तो मेरा P&L गलत है सर आपको कितना दिखाना चाहिए क्या रहा दिखाना चाहिए ना क्योंकि एक हजार तो उसका जो हमने जमा करवाए ultimately जो मेरा cost होगा वही होगा यानि सर यहाँ पे wages या salary जो भी whatever name हो यहाँ पे 2000 रुपए और add हो जाना चाहिए यही कहानी है मैंने गलती से क्या कर दिया एक कहानी सुनना पहले यहां तक आपको employer contribution employee contribution clear है EPF clear है किसका क्या खर्चा पड़ेगा मैंने 9000 रुपए का wages दिया मैंने यहां लिख दिया और insurance जिथा इस insurance में मैंने 2000 रुपए गलती से मतलब 6000 का insurance था पहले मैंने insurance करवाई क्या account rate ने देखो क्या करा 6000 रुपए का insurance था और बुला अरे यार wages तो मैंने उपर net दिखा दिया है इस insurance में जोड़ देते हैं डैबिड ही तो जाना है यह ट्रेडिंग बन चुका है तो अब कहां से छेड़ खानी करूं यहीं पर जोड़ देते हैं क्या जोड़ देते हैं सर वेजिस को जोड़ देते हैं खतम करो ना क्या फरक पड़ता है net profit तो वही आएगा मैंने यहां 8000 सुधार कर दिया कि नेट प्रॉफिट पर कोई फरक नहीं पड़ेगा लेकिन टेक्निकली क्या हो गया गलत हो गया अब इसको सुधार ना है कैसे सुधार को बताओ गलती क्या है गलती समझ में आई आई आपको कि यह वाला जो वेजिस का पीफ का कॉंट्रिबूशन वाला ठीक हो सकता है नहीं हो सकता तर बिल्कुल ठीक हो जाएगा हमारा यह ठीक हो जाएगा पहले यहां तक समझो जो मैं समझाने की कुछिस कर रहा हूं फिर अब एक बार आ जाते हैं उसी कम टूदा पॉइंट उसी अर्जस्मेंट पे जो कि अर्जस्मेंट कह रहा था क्या कह क्या कहा रहा था अब आपको समझ में आएगा चला यह कहता है कि सर नेशनल इंसारेंस बैलेंस इंक्लूड इंप्लॉई कॉंट्रिवीशन का देड़ सो रुपए इंसारेंस में है और इंप्लॉई कंट्रिविशन है जाना कहा था यह यानि एक वरकर था है उसको वेजिस देना था उस वेजिस को मैंने नेट दिखारा है नेट का मतलब मेरे वाले example में समझो 10 के जगा कितना दिखा रखा है 9 यहां पे net दिखा रखा है तो गलत होगे ना यहां पे तो वह भी 1000 जोड़ के और और employee contribution भी दिखाना चाहिए यह कहते है सर नेट दिखा रखा है और गलती से जो contribution इससे काटा था ना वो मैंने कहां दिखा रखा है सर अब मुझे ठीक करना होगा इसको मुझे यहां से क्या करना होगा माइनस क्या employee मैं डबल ही लिख रहा हूँ employee contribution कितने रुपे सर और यहां add कर दूँगा प्लस employee contribution 150 रुब है कोई दिक्तत यहां तक देखिए यह adjustment यही कहता है एक बाद पढ़ लेजिए यहां पे employee का मैंने एक extra point भी यहां discuss कर लिया सर कौन सा employer का paper बड़ा ही technical आ सकता है आपका ऐसा मत सोचेगा तो इसलिए आपको जिस बच्चे को जो पता है ना कि यह ऐसा होता है क्योंकि school के अंदर क्या रहता है fix है यह 8 का आएगा यह 6 का यहां कुछ fix नहीं है यहां कुछ भी हो सकता है हो सकता है कि final account के 15 नंबर के mcq दे दे हो और हो सकता है final account पे 15 नंबर का पूरा question हो जाए तो कुछ भी fix नहीं है बच्चा paper वही attempt कर सकता है जिस बच्चे को depth में knowledge है अदर्वाइस नहीं कर पाएगा become का paper कुछ भी हो सकता है income tax का भी मैं बता हूँ परसो का मैं पिछले 10 या 12 साल से अगर मैं देखू मैं पढ़ा रहा हूँ तो हर बार question number two salary का आता था इस बार salary का question ही नहीं दिया income tax के अंदर 15 नंबर का आता था हर बार वो fix रहता कर दे जी 15 का तो आए गई आए गई इस बार और वो question ही नहीं दिया उसके जगह पर दे दिया salary का पूरा theory चीक है ना यहां पर ऐसा भी आपके सास्थ situation हो सकता है इन adjustment को दे दे और बोले explain करो क्या करोगे treatment मैं कह रहा हूँ ने mcq दस point दे दिये और बोले explain करो इसका treatment क्या होगा और वो आपको लिखना पड़ सकता है तो हर किसी के इसाब से प्रिपेर रहे है लिखना के मतलब के बोल देंगे सर यह employee contribution है यह wages के अंदर हो जाएगा और यह minus हो जाएगा हमारा insurance that's it एक नंबर का equation एक नंबर मिल जाएगा तो पेपर आप prepared जब तक आप चीज़े को सीखोगे नहीं न इसलिए मैं थोड़ा सा बता रहा हूं आपको ताकि आपको पता चल जाए यहां employee दे रखा एक्जामनर ने twist करके वहाँ पर क्या दे दिया employer तो पता हो भाई समझ रहे बात को आप यहां तक कोई दिक्कत है बताईए आप कोई दिक्कत नहीं यहां तक चलिए यह वाला समझ में आगए दो adjustment अब तीसरी adjustment पर आए एक बढ़ पढ़ लेते हैं क्या कह रहे हैं कहता है owing on the nature of employment same employee house in the building of the business rented value 500 रुपे पर एन्नम दुबारा line पढ़ते हैं owing मतलब खुद का to the nature of employment मतलब जो employment का nature मतलब मालिक और नौकर का relation से related है some employee कुछ employee employee are house कुछ employee घर में रह रहे हैं in the building of the business business के building में रह रहे हैं are the rented value of rupees 500 और वो rented value कितना है सर 500 रुपे का है कहानी समझेगा यह क्या है यह क्या कहना चाह रहा है बड़ी simple सी बात कहना चाह रहा है लेकिन word कुछ इतने भारी भारी यूज़ कर लिए इन्होंने मान लिजिए यह घर है घर ने building office सर यह फैक्टरी है और आपने देखा होगा फैक्टरी के आज पास के काफी सारा एरिया होता है अब इस फैक्टरी के अंदर बड़े सारे employee काम कर रहे है अगर आप देखोगे इस फैक्टरी के अंदर बड़े सारे employee काम कर रहे है और employee इतने सारे काम कर रहे है इस फैक्टरी के अंदर कुछ employee का घर कहा होगा मतलब मान लेते हैं हमेशा फैक्टरी होता है आउटर एडिये में अगर मैं बात करूँ गुडगाओं तो कुछ एम्प्लॉई जो हैं वो जो गुडगाओं में गुरुग्राम में रहते हैं वो तो फटा-फट फैक्टरी पहुंच जाते हैं समय से लेकिन जो एम्प्लॉई मान लेते हैं कि वो रहते हैं बिल्कुल अपोजिट रहते हैं सपूज करो वो नुईडा रह रहा है या फिर सोनी पत पानी पत रह रहा है अलग जगह पर रह रहा है लेकिन वो एम्प्लॉई जो है इतना टैलेंटिड है कि वो फैक्टरी के अंदर या कुछ ऐसे वर्कर हैं आगर मैं किसी वर्कर को बोलू भाई तुम्हारी सेलरी है कितनी मैं डेली के 500 रुपे दूँआ लेकिन तुम्हें जाना पड़ेगा हिसार गुर्गाओं जाना पड़ेगा खाम करने के लिए गुर्गाओं से आगे बुल मैं गुर्गाओं की बात क प्रुग्राम जाना पड़ेगा तो उसको कितने जाने आने के लगे जाएगा देखो मेट्रों से जाएगा तो 50 जाने का 50 उसके बाद भी बस कुछ भी लेना पड़ेगा तो वहां भी 50 खर्चा तो डेट सो लगी गए मैंने 500 दिहारी देट बचे कितने साधे 300 उसके बाद काउंट करेगा या 2 घंटे जाने में 8 घंटे काम कराएगा 10 घंटे के बाद साधे 300 रुपर मैं नहीं करूँआ जाए यह कैलकुलीशन जाएगा मैं उस इंप्लॉई को बोलू चिंता मत कर मैं तेरे लिए घर बना रहा हूँ एक building बना रहा हूं और तेरे office के अंदर भी u 경 g इना दिया। हर तुम रहो तुम अपने परिवार के साथ रहो कोई फरक नहीं पड़ता है है अब यहां पर आपको एक building दे दिया गया रहने को तो यह जो घर है वो कहां पर factory के एरिया के अंदर है अब employee से पूछते हैं कि भाई employee बता अब ठीक है अब तु काम कर लेगा बोलेगा हां कर लेंगे हम तो काम अब मैंने employee को बोला एक बात बता अगर तेरे को जैसे बाकी के employee आते हैं एक दूसरे जगह से जैसे बाकी के employee एक दूसरे जगह से आते हैं एक बात बता, अगर तू भी वहीं से आता, तो घर वहाँ पे भी किराये पे लेता, जनरली देखा जाए, तो तो 2000 रुपे किराये पे लेता ही लेता ना घर, तो फैक्टरी के अंदर रह रह रहा है, हम तुमारे लिए काम खर्चा कर रहे हैं, तो हम तुमसे प्रॉफिट थोड़ी खमाएंगे, बस तुमसे पता है कितना किराये लेने वाले हैं, 500 रुपे, कितना किराय लेंगे, जिसे बोलते हैं नाम मातर का, जिसे क्या बोलते हैं नाम मातर, जिसको बोला जाता है नाम मातर को क्या बोलते हैं, बहुत कम, बस नोशनल रेंट लिया जा रहा है इससे, अब जब बिजनस अपना पी एंडल तैयार करेगा, बिजनस जब अपना पी एं बाफिट है अब बिजनस का जो मालिक है बताओ माले तें इसकी सेलरी है 5000 तो इसको पहले 5000 रुपे दे फिर बोले ला 500 रुपे वापस तो फिर ये दूसरे जेव से 500 रुपे निकाल के दे कैसा होगा नहीं होना ऐसे इसको कितना देदेगा 4500 रुपे देदेगा यानि इसको Net सेलरी कितनी है क्या 4500 या 5000 है 5000 ही इसकी सेलरी है समझ रहे बात को और अगर मैंने नेट लिख रखा है तो इसका मतलब तुमने उसका सेलरी पहले से क्या दिखा रहे काम अगर मैं अपना पी एंडल बनाओ और पी एंडल के अंदर इसका वेजिस लिखो 4500 रुपए सर ये गलत है 4500 तो ही नहीं कितना लिखना चाहिए एक तो आपको यहां 5000 लिखना चाहिए दूसरा पी एंडल में आप पैसा कमा रहे और रेंटल इंकम दिखाओं यहां पर 500 रुपए तब बात बनेगी यहां पर दोनों कहानी होनी चाहिए समझ में आ रहे बात आपको तो इसको बोल मिलेगा उसे पींडल के अंदर क्या दिखा देना पड़ेगा क्रेडिट क्योंकि यह क्या है मेरी इंकम है जो कि आपको यह वाला पॉइंट कहने की कोशिस कर रहा है अब पढ़ लेते हैं एक बार पॉइंट को कि एप सर क्या कहता है पॉइंट कहता है ओइंग डा नेचर फट इंप्लोइमेंट सम इंप्लॉई हाउस इन दा बिल्डिंग ऑब बिसनस समझ में आ रहे है कुछ एंप्लॉई है हाक।स बिल्डिंग इन बिजनस के इंदर ही घर है जो बनाया था डा रेंटिड वेली ओप पूरे पॉइंट में क्या नहीं है तो यानि वेजिस की बात चल रहा है और वेजिस यहां पर कह दिया उसने शो सब कुछ ने वाला भी जो आगे होगा देने लेने का वह भी निट कर दिया तो इसका मतलब सर इसका जो वेजिस है यह नो सो नहीं हुआ होगा डेड़ सो तो इंप्लॉई कंट्रिविशन प्लस रेंट के भी पैसे से काट ली होंगे कितने रुपे पांसो रुपे और यह रे वापिक का नाम है तो यह जो टोटल वेजिस आएगा ना हमारा नो पांस चौदा पंद्रा सो पचास रुप है कि समझ मैं तीन अट्जस्मेंट हम डन कर चुके किसी को कोई दिक्कत है तो बताईए कि तीन अट्जस्मेंट क्या कर चुके हम डन ठीक है न कोई डाउट कोई दिक्कत है तो बताईए आगे देखें चलिए सर अट्जस्मेंट नंबर चार कहता है सेंस आर सो जो सेंस सोन करता है ट्राइल बैलेंस के अंदर ओल्ड फरनीचर 30 सेप्टेंबर 2020 दो सो रुपए टुक दा बुक वेल्यू फरनीचर 300 रुपए connected with the rate of depreciation on the assets all along with 20% यानि बड कि क्या समझाने वाला है यहीं पर बात करने जो तुम्हारे ट्राइल बैलेंस में सेल्स है ना और अब सेल्स कितने का 7,700,000 कहता है तो सेल्स और इन द ट्राइड बैलाइंस इंक्लूड सेल और ओल फरनीचर 30 सेप्टेंबर 2020 यानि 30 सेप्टेंबर को एक पुराना furniture बेचा गया था उससे जो पैसा आया वो इसके अंदर जुड़ा हुआ है तो भाईया sales तो यहां goods का होना चाहिए furniture बेचा वो sales यहां पर नहीं होना चाहिए वो तो अलग बाते हैं तो इसका मतलब sir वो गड़बड कर दिया realizing the assets कहता है कि कितने का है वो sir 200 रुपए इसके अंदर included है कहता है sales show the trial balance include old furniture जो 30 September को बेचा था realizing मतलब कितने का बेचा था sir 200 रुपए का इसको हमने sold किया था जुड़ा हुआ है तो sir 7,40,000 200 घटा देंगे हमारा sales क्या हो जाएगा perfect हो जाएगा आगे कहता है the book value of the furniture 300 रुपए at the commencement rate of depreciation बोलता है कि यह जो 200 रुपए का बेचा ना यह असलियत में था 300 का book value का मतलब इतने रुपए का था यानि 300 का समाना आपने कितने का बेच दिया sir 200 रुपए का बेच दिया sales में तो आपको कितना included है 200 रुपए included है sales में तो sir यह sales में से माइन आपका नहीं जाना चाहिए था ultimately यह किस में से assets में से माइनस होना चाहिए था यानि जो आपका sir यहाँ पे क्या था यह furniture था ना तो furniture यहाँ पे आपने गलत दिखा दिया यहाँ पे नहीं होना चाहिए था आपको क्या करना चीह था सर? यह furniture जो है हमारा कितने रुपे का था सर? 8000 का, 8000 में से माइनेस हो जाना चीह है furniture, sold. समझो बात, 8000 क्या हो जाना चीह है? माइनस होना जात, इसका मतलब सर मेरा sales गलत है, मैं सेल्स को ठीक करूँगा, सेल्स में 200 रुपे जुडा हुआ है, उसको तो पहले हटा हूँगा उससे पहले मुद्दे की बात, सर तीन सो वाला समाना अपने 200 में बेच दिया तो नुकसान भी वह होगा लेकिन बेचा है आपने साल के बीच में तो डैब भी लगा होगा यानि कहने का मतलब है सर कहने का मतलब है कि आपका ये पूरा साल है सर इस डेट पे आपके पास फरनीचर आठ हजार का है, ओके और आपने साल के बीच में जिसकी कीमत 300 रुपए था उसको बेचने जा रहे है तो सर इसकी कीमत 300 बचा ही नहीं, यहां से यहां तक 6 मेने इस्तमाल कर लिया तो डैप्रीशेशन तो लगी गया तो 300 वाले समान पे अगर 20% का डेप्रीशेशन कॉल करते हैं और वो भी 6 महिने का सर तो कितना आता है, इसका 60 यानि 30 रुपए 30 रुपए बनते हैं, इसका मतलब सर इस डेट पे जिस दिन बेचने गए ना इसका रियल वेल्यू जो बना था ना वो बना था 200 और उसको आपने बेच दिया तो नुकसान हो गया कितने का, समझ रहे हो, तो यानि सर ये नुकसान पे एंडल में जाना चाहिए, कितने रुपए 70 रुपए, पेंडल के अंदर कितना नुकसान जाएगा, 70 रुपए, पेंडल में डेप भी जाना चाहिए, कितने रुपए यानि 30 रुपए P&L में depreciation जाएगा और 70 रुपए P&L में नुकसान जाएगा, मेरा furniture भी minus हो जाना चाहिए कितने से 300 furniture तो मेरा पूरा book value निकलेगा ना, तो कितना minus हो जाना चाहिए, तो इसका treatment यह रहेगा 300 से क्या minus furniture minus अब P&L के debit में कितना चला दे गया, 100 रुपए आप एक बार accounting treatment भी समझना सर कहने का मतलब होता है, सर सीधी सी बात है, जिसने भी बनाया, उसने एक ही बात बोला account खतम यह बात लिखा, debit is equal to credit खतम account, अब पूरा इसी process में जाना है, तो आप P&L के debit में कितना दिखा रहे हो debit हो गया, furniture में से कितना minus कर रहे हो, यानि यह क्या हो गया, यानि credit 300 हो गया, debit कितना हो गया 100 हो गया, यानि debit और 200 करना है, sales में से अगर हम minus कर दे 200 रुपए तो यह भी क्या हो गया sales credit item में credit item को minus करेंगे, तो क्या बनेगा debit हो गए तो debit में 300 पूरे हो गए तो यह adjustment या नहीं ठीक हो जाएगा फिर हमारा तो इसका मतलब सर इस adjustment में करना क्या होगा करना यह होगा मैंने पीछे calculation बता दिया है सबसे पहले तो आपको sales minus करना पड़ेगा sales minus करना पड़ेगा किसके नाम से old furniture कितने रुपे का sales आपका 200 रुपे का हटा दो इधर आपको loss बुक करना पड़ेगा loss on sale कितने 70 और depreciation 30 रुपे और बाकी वाले furniture पर मैं इहीं पर जोड के दिखा दूँगा क्योंकि अभी हमारा पूरा furniture sold out नहीं हुआ यहां से स्रिफ कितने निकले हैं 300 अभी भी मेरे पास 7700 रुपे का है जिसके ओपर हमारा जो depreciation लगना चाहिए वो कितना लगना चाहिए सर पूरे साल का लगना चाहिए ना तो इस पर पूरे क्योंकि यह थोड़ी ना बेचाए that is 1540 रुपीस आपका कहा जाएगा यहां 1540 अब 1540 में अगर हम 30 प्लस कर दें तो 1570 का total डेप आ गया सर 1570 का total डेप आ गया सवाल मुश्किल नहीं है language थोड़ा सा मुश्किल दे रख़ए बस यहां भी मैंने minus कर दिया यही बताया था पहले यह देख लो एक पर तसलिस adjustment क्या क्या हुआ है यानि सर हमें सारी चीज़े सोच नहीं होती loss भी हुआगा बेचने के बाद यहां से भी हटेगा वो सारी चीज़ों को ले के चलना हुआ उसको ले के चलने के बाद दिमाग में कैलकुलेशन लेके चलना है सर यह debit हो रहा है यह credit हो रहा है दोनों साइड अगर settlement debit credit ब्रावर ब्रावर कर दिया तो हम सही चल रहा है कहीं आप एक one-sided सोच लो कि हम sales में से minus कर देते हैं 200 और नुक्सान और यह सोच लिया आपने furniture में से minus नहीं कहा तो गलती आएगा आपका कभी भी balance sheet match ही नहीं होगा फिर यहां तक clear है यानि हमने यह भी adjustment done कर लिया कहता है मैंनेजर वाला भी देखेंगे कहता है depreciation 5% on building पर 5% का depreciation है तो building के ओपर माइनस कर देते हैं depreciation सर 5% का तो 5% बोले तो कितना बनता है 30,000 पर 1500 रुपे और इस depreciation को यहां दिखा देते हैं यहां पर जगह बच रहा है हमारे पास तो यहां पर दिखा देता हूं depreciation को तू depreciation जहां जहां जगह मिलेगा मैं दिखाता जाओंगा ठीक है ना अब एक adjustment बच गया क्या पढ़ें इस adjustment को कहता है the manager get commission 10 by 1 by 10 1 by 10 का मतलब भी 10% होता है क्योंकि 10% को solve करोगे तो 1 by 10 बनेगा 1 by 10 net profit after charging his commission अब after charging का मतलब कहने का मतलब है पहले हमें net profit निकालना होगा और net profit यहीं नहीं लिख लेना कहीं हम बाहर अलग से लिखेंगे उसके उपर 10% है तो 10 बटे एक सो 10 करके आएगा फिर हम यहां manager का commission दिखाएंगे और फिर फिर फाइनल हमारा net profit निकलने वाला है यहां पर बात समझ में आ गई आपको यहां पर क्या करना है चलिए इसका मतलब सर एक बात तो इससे प्रूफ हो जाता है कि जब भी manager commission वाला point आएगा ना तो वह हम सबसे पहले करी नहीं सकते वह सबसे कपों का adjustment apply सबसे end में क्योंकि जब तक हमारे पास वह आएगा नहीं तब तक हम कर नहीं सकते बड़ी सीरी सी बात है चलिए हम पहले GP निकाल लें almost सारा adjustment done हो चुका है अब GP निकाल के फटा फट से calculation start कर देते हैं sir calculation के लिए white में use कर लेता हूं sir 7,440,000 minus में 200 that is 798,39 699,800,699,200,739,739,739 minus में 699,200,1550,400 sir 38, check कर ये 38,650 आपके किताब में answer होगा सही है by GP चेक कर लिया 4,000,50 अब इस में से minus करते हैं साधे 300 में से minus होगा तो 1,500 और ये भी minus होगा तो कितने बचेंगा 500 32,000 आ रहा है 35,310 आ रहा है कमीशन आ गया 32,000 कैसे निकाला है इसको मैंने solve किया अब इसके बाद finally क्या आएगा और इस कमीशन को यहां भी तो दिखाना है है ना अब finally आएगा net profit तो net profit निकालने का दू तरीके या तो फिर दुबारा से आप calculation कर लो या 35,310 में से स्रीफ 32,10 घटा दो 35,310 में से 32,100 ठीक है यह net profit यहां add हो जाएगा कुछ बच्चे 32,100 बता रहे थे देखके बता रहे थे वो बैलेंस शीट का टोटल वन जीरो बैलेंस शीट का टोटल चेक कर लें आप चलिए सर इस सवाल को हमने भले ही थोड़ा टाइम लिया हो लेकिन इस सवाल में कुछ adjustment भी cover किये हैं यानि एक adjustment कराता तो मैंने इसी सवाल के अंदर cover करके वो कर दिया बताए कोई doubt इसमें आपके सामने adjustment है देखो अभी मैं कह रहा हूँ कि doubt नहीं आएगा ऐसा भी possible है लेकिन घर पे करने जाओगे तो शाहिद doubt आ जाए इसमें तो सबसे पहले आप एक बार adjustment आपके पास किताब एक बार पढ़ लीजिए और इसको cross verify कर लीजिए ऐसे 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 इस तरीके से हुआ है आपके वाया ुख हुआ हाँ झाओगे घसना आपके जो आपके बार इसमें आपके पर लीजिए नहीं आपके प्साइब कि आपके प्साहँ प्साइब कोई डाउट है फटा फट बदाएं आप में से किसी का कोई डाउट एक बार सारा अड़्जस्मेंट एक्स्प्लेन कर दूँ देखिए सबसे पहले अड़्जस्मेंट क्या था फटा फट देख लिजए यह पहला अड़्जस्मेंट था रहंट इन इंसरेंस में 300 और ऐसा इंख्लूड है जो कि अगले साल से रिलेट कर रहा था तो अमने क्या करा तो पता करा हमने तो कितना आया हमारे छे महने तो हमने तीन सो को बारा से डिवाइड करा इंप्लॉई का कंट्रिबुशन डेट सो रुपए था जो की इंक्लूड था और जो वेजिस शोक जहां भी कर रहा है और जो एक कर दिया आपका किसके नाम से इंप्लॉई को मैंने रहने के लिए घर दे दिया कहाँ रहने के लिए अपने प्रेमिसीज के अंदर ही दिया और उससे एक national rent लिया करते हैं कितने रुपे 500 रुपे तो सर 500 रुपे ये आपके business का income होगा जो कि कहाँ चले जाएगा आपके P&L के credit side में ये 500 रुपे दूसरी बात net wages दे रखा था तो ये wages में भी plus होगा तो इसलिए मैंने कहां कर दिया इसको wages के अंदर plus कर दिया इसके बाद अगल लगा है ये था कितने का तो पता लगा भी है इस पर 30 का depreciation लग गया तो 270 का बनना था 200 का बेज दिया 70 का loss हो गया 70 का loss P&L के debit में दिखा दिया और 30 रुपे का depreciation हमने दिखा दिया P&L के debit में furniture हमारा बूरे 300 रुपे से चला गया क्योंकि बिग गया बाकि जो furniture बचा उसके बाद तो हमने जो net profit निकाला इसको जो white वाला मैंने यहां लिखा है इसको करने से पहले 35-310 आया उसके पर 10 बटे 110 किया तो इधर आ गया और इधर आने के बाद फिर हमने minus कर दिया और यह आ गया हमारा पूरा का पूरा net profit important question कह सकते हो और tricky question कह सकते हो क्योंकि examiner ने इस question क बनाया ना तो जो हम सीखते हैं bed dates का कोई मतलब नहीं दिया जो कि major major adjustment था हमने देखा था sales on approval basis नहीं दिया loss by fire नहीं दिया कुछ भी नहीं दिया सिर्फ logical base पे बना दिया तो यह question काफे सारे बच्चों ने exam में गलत भी कर दिया होंगे क्यों कर दिया होंगे पहला adjustment चलो समझ में आया दूसरा आया तीसरा coordinate करना तो तो इसलिए question इस तरीके का करा दिया है मैंने हाँ बिल्कुल manager commission balance sheet में भी show होगा मैंने देखो यह commission के नाम से दिखा दिया है बिल्कुल अभी समझ में आ गया है तो definitely इस question को आप दुबारा एक बार self भी करके देखेंगे